नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। दोस्तों, हमें जब इतिहास जानना होता है तो हम किसकी मदद लेते हैं? ऑफ कोर्स हम उन फैक्ट्स का ही मदद लेते हैं जिनसे हमें सच्चा इतिहास मिले, जैसे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, भाषा विज्ञान, या फिर जो विदेशी ट्रैवलर्स जो आए हैं वो जो नोट्स छोड़ के गए हैं उनकी मदद से ही हम इतिहास को पता करते हैं। और भी कई माध्यम हैं, लेकिन ये सबसे प्रमुख माध्यम होते हैं। तो इसमें से मैंने फर्स्ट पार्ट आपको ऑलरेडी किया हुआ है, जो आपने SJL95 देखा होगा huensung का, वहाँ पे आपको फर्स्ट पार्ट है, आज सेकेंड पार्ट है। तो आज का भी चर्चा काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसलिए क्योंकि आज के जो चर्चा परिवेश है इसमें हम चर्चा करने वाले हैं जो बनारस जगह है उसके बारे में। और जैसा कि आप जानते हैं आज बनारस जो है वो गढ़ है ब्राह्मणिकल सिस्टम का, लेकिन जब huensung आए थे तब बनारस का परिवेश क्या था उसके बारे में हमें जानना है। तो इसीलिए जो भी उन्होंने बातें लिखी है उसको आपको समझना होगा कि जब huensung 645 ईस्वी में जब यहाँ से भारत से गए थे, 629 ईस्वी 629 एडी में जब भारत आए थे, तो उन्होंने जो 15-16 साल जो अपना अध्ययन किया था उस बीच में भारत के जिन जिन जगहों का देखा था उसके बारे में वो खुद लिख कर गए थे। तो उन्होंने बनारस के बारे में क्या लिखा है? दरअसल बनारस उस समय नाम भी नहीं था, काशी भी उस समय नाम नहीं था। ये आपको दोस्तों ये बात याद रखनी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको Disclaimer दिखा देता हूँ। हमारी जो भी चर्चा होती है इसका एकमात्र स्पष्ट क्लियर उद्देश्य है साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना। अच्छा चलिए इसके बाद से ये, ये बुक है आपको huensung की Bharat Yatra, और इसके जो अनुवादक हैं वो हैं ठाकुर प्रसाद शर्मा, संपादक हैं शांति स्वरूप बौद्ध और प्राकथन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह का। और जैसा कि आप जानते हैं कि ठाकुर प्रसाद शर्मा जी ने का ही अनुवाद पूरे भारत में चलता है, चाहे ये किसी भी पब्लिकेशन से छापी जाए, चाहे वो क्यों ना सम्यक पब्लिकेशन ही छापे, तो जो अनुवाद किए हैं वो ठाकुर प्रसाद शर्मा जी हैं, जो ऑलरेडी ब्राह्मणिकल हैं। तो बहुत सारी जगहों पे इन्होंने थोड़ी बहुत गलतियां भी कर दी हैं, क्योंकि ब्रा-, ब्राह्मण थे तो इन्होंने इनको शब्दावली पता नहीं थी बौद्ध मार्ग की, तो अनुवाद करते समय अपनी ब्राह्मणवादी शब्दावली इस्तेमाल कर दी है। तो अब जब लोग कुछ लोग पढ़ते हैं तो उनको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है, उनको लगता है अरे कहीं हमारी तो बात नहीं हो रही ब्राह्मण धर्म की, लेकिन वास्तव में वो पूरी तरह से बौद्ध मार्ग की बात होती है। तो जहाँ जहाँ पे किसी को डाउट होगा वो आगे मैं क्लियर करते भी जाऊंगा।
अच्छा, यहाँ पे दोस्तों मैं एक बात और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब भी हम इतिहास खोजते हैं, पढ़ते हैं, तो जो विदेशी ट्रैवलर्स जो भारत में आते हैं, तो ध्यान दीजिएगा वो दो बातें लिखेंगे। एक बात लिखेंगे, उन जगह को विजिट करेंगे, देखेंगे, आंखों देखा हाल, जो ग्राउंड रिपोर्ट होती है वो वहाँ पे दर्ज करेंगे। और एक दूसरी बात होगी जब वो एक कहानी सुनाएंगे कि यहाँ के लोग क्या कहते हैं इस जगह का इतिहास, इसके बारे में क्या कहते हैं, तो वो बातें बताएंगे। तो यहाँ पे दो बातें आपको देखने को मिलेंगी किसी भी विदेशी ट्रैवलर्स में। एक जो उन्हों उनको लोगों ने क्या कहानी बताई उस जगह के बारे में वो, और दूसरा उन्होंने आंखों देखा हाल क्या लिखा। तो जब आपको हिस्ट्री पता लगानी हो ना कि एक्चुअल हिस्ट्री क्या है, तो आपको आंखों देखा वाला हाल जो है ना उस पे फोकस करना होगा, न कि उन कथा कहानियों पे जो उनको किसी या वहाँ के लोगों ने सुनाया, जो हो सकता है कि आपको थोड़ी सी सुपरस्टिशियस भी लग सकती है, अंधविश्वासी भी लग सकती है, क्योंकि आपको पता ही है कि जब huensung भारत में आए थे तब तक बुद्ध को जाए गए हुए भारत से लगभग 1300 साल हो चुके थे। तो 1300 साल में सोचिए कितनी कथा कहानी उनके साथ जोड़ दी गई होगी, कितने जो है अंधविश्वासी कथा कहानियां भी लोगों ने उसमें जोड़ रखी होगी। तो इसीलिए जब भी आपको ये बात समझना होगा कि एक्चुअल हिस्ट्री क्या है, तो आप फोकस करें कि इन्होंने आंखों देखा हाल क्या बताया। जो कहानियां बताएंगे वो लोगों की मान्यताएं हैं, उस पर हम लोग कुछ नहीं कर सकते और उससे एग्जैक्ट इतिहास भी नहीं पता चल सकता। आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग सकता है, लेकिन इतिहास उससे नहीं पता चलेगा। इतिहास हमेशा वही पता चलेगा जो आंखों देखा ये बता रहे हो। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए huensung के बारे में क्या लिखा गया है। सबसे पहले तो थोड़ा सा समझिए, इनके कई सारे नाम हैं। huensung जो है इनके कई सारे नाम हैं। हम लोग भारतीय लोग जो हैं huensung कहते हैं, कहीं कहीं पे इनका नाम युआंग ध्वांग कहा जाएगा, कहीं पे युआन चुआंग कहा जाएगा, कहीं पे युआन त्यांग कहा जाएगा, कहीं पे चेन कहा जाएगा। तो ये अलग-अलग नाम से इनको कहा जाता है और वो इसलिए हो जाता है क्योंकि अलग-अलग देशों में उच्चारण जो है अलग-अलग होता है, तो लोग उस हिसाब से अपना उच्चारण करके बना लेते हैं। अच्छा, huensung जो है ये जो जो भारत में तो ऐसे बहुत सारे जगहों का ये घूमे थे और उनके बारे में लिखे हैं, लेकिन जो मुख्य इनकी जगह थी, जो केंद्र था बौद्ध मार्ग का, वो था गंधार, कश्मीर, पंजाब, कपिलवस्तु, बनारस, बोधगया, कुशीनगर। इन महत्वपूर्ण जगहों की इन्होंने चर्चा की है और इन्हीं को आधार बना के जो कनिंघम महोदय थे उन्होंने एक्सकवेशन शुरू किया था और वो सारी चीज़ें सच पाई गई।
अच्छा, जब ये आए थे तब महाराजा हर्षवर्धन का शासन था। आप लोगों को एक फेक न्यूज सुनाई गई होगी कि हर्ष नामक एक राजा था कश्मीर का और वो जो है पूरी दुनिया पर राज कर दिया था और वो हिंदू राजा था। दरअसल वो फेक न्यूज है। वास्तव में जो हर्षवर्धन थे वो कन्नौज के राजा थे, वो बुद्ध मार्गी राजा थे। इनका आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी मिलता है और पूरे नोट्स में इनकी ही चर्चा है और ये बौद्ध राजा थे। तो ये कन्नौज में गए थे और वहाँ से इनको आदर सम्मान भी मिला था और अंतिम में कन्नौज से ही अपने देश के लिए रवाना भी हुए थे। अच्छा, ये जैसे मैंने बता भी दिया कि जो ठाकुर प्रसाद शर्मा जी ने इसका अनुवाद किया हुआ है। अच्छा, ये कैसे भारत में पहुँचे थे तो आपको इस बात को समझना होगा कि जैसे मैंने बताया था आप लोग इनके पास पास नहीं था, तो ये पूरे तरह से हिमालय पर्वत को लांघ कर बहुत जोखिम उठा के यहाँ पे पहुँचे थे। अच्छा, ये भारत में जब पहुँचे ना, नालंदा जो पहुँचे थे तो वहाँ पे ये 15-16 साल तक रह के पढ़े भी या पढ़ाए भी थे। लेकिन एक घट एक चीज़ आपको समझनी होगी कि जब ये भारत में आए huensung, इनसे पहले फाहियान आ चुके थे। जब huensung भारत में आए तो इन्होंने काफ़ी तब्दीली देखी भारत में। इन्होंने देखा कि भारत में तो बौद्ध मार्ग को कोई मूर्तियों को तोड़ फोड़ रहा है, वो तो देख रहे हैं कि कई जगह पे टूटी-टूटी मूर्तियां हैं। अब इनका जो है मन उतर गया थोड़ा सा कि मैं तो बड़े उसमें आया था कि मैं बुद्ध के देश में जा रहा हूँ और यहाँ तो देख रहा हूँ कि बुद्ध के देश में ही षड्यंत्रकारी आ गए हैं, बुद्ध को ही नहीं मान रहे हैं, बुद्ध की मूर्तियाँ तोड़-फोड़ कर रहे हैं। इस तरह की चीज़ें इन्होंने देखा। तो कुछ लोगों ने ये आधार बनाकर ये बताने का प्रयास किया कि भारत में बुद्ध मार्ग जो है सिर्फ बुद्ध के बाद 500 साल ही रहा था, उसके बाद से खत्म हो गया था। लेकिन ये झूठी बात है। आपको समझना होगा, यहाँ पे देखें आप नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस पूरे नोट्स में इस पुस्तक के पृष्ठों का अध्ययन करने पर पता चलेगा कि huensung के समय में भी भारत भर में बौद्ध धर्म और बौद्ध धर्मावलंबी उपासक और भिक्षुगण किसी न किसी अवस्था में मौजूद थे। भले ही बौद्धों के मूर्तियां तुड़ी उड़ी गई थी, कुछ कुछ जगहों पे खंडहर बन गया था, मरम्मत नहीं की गई थी, कुछ लोग उपद्रवी लोग आने लगे थे, लेकिन तब भी उन्होंने पूरा भारत घूमा तो बौद्ध ही मार्ग मिला। ये बात समझिएगा। तो वो जो एक घटना है ना कि किसी ने कह दिया था कि अरे बुद्ध ने कहा था कि मेरे महिला अगर शामिल करोगे तो 500 साल बाद खत्म हो जाएगा, इसीलिए पहली सदी में खत्म हो गया था, ईसा पूर्व में ही बौद्ध मार्ग खत्म हो गया था भारत से। ये झूठी बात है दोस्तों, ये आपको समझना होगा।
अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि बनारस के बाद, अच्छा तो यहाँ पे हम्म ये थोड़ा सा एक पॉइंट और देख लीजिए। huensung और फहयान को मिलाकर चीनी बौद्ध यात्रियों की संख्या करीब सौ बताई जाती है। सौ से ज़्यादा जो है भारत में यात्री आए थे। किसी ब्राह्मण ग्रंथ ने आपको बताया है आज तक कि विदेश से कोई आया था हम लोगों को हमारी स्टडी करने के लिए भारत में, कोई हम लोगों की सभ्यता संस्कृति देखने लिखने या पूरा लिख लिख के गया था? नहीं बताया ना इन लोगों ने। इन लोगों को, इन लोगों ने तो सिकंदर तक के बारे में नहीं लिखा। सिकंदर भारत में आया, लड़ाई किया, लड़ाई करके चला गया, इन लोगों को पता ही नहीं है। इन लोगों ने किसी भी विदेशियों के बारे में लिखा है डिटेल्स में कि कौन आया भारत में, कैसे किया, क्या किया, कुछ नहीं लिखा है। इतने यूनिवर्सिटी चलाए गए, लिखा नहीं लिखा ना इनने। इनको पता ही नहीं था दरअसल, क्योंकि ये धर्म ही उस समय नहीं था, ना ये लोग इस फॉर्म में थे। भारत में पूरा का पूरा बौद्ध मार्ग था और huensung के समय से चेंजेज आने शुरू हो गए थे। huensung इसका वर्णन करता है। और ये भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इसके समय में लोगों ने तरह-तरह की कहानियां बनानी शुरू कर दी थी, यानी कि जो बुद्ध मार्ग एक्चुअल है उसको कोई तोड़-फोड़ तो शुरू ही हुई थी, और जो एक्चुअल जो कहानी थी उसकी जगह पर कथा कहानी परोसी जानी शुरू हो चुकी थी। ये भी है। हालांकि पूरी तरह से बौद्ध मार्ग खत्म नहीं हुआ था। और इसको पढ़ने के बाद आपको एक चीज और क्लियर होगा कि बौद्ध मार्ग के जगह पर अभी कोई दूसरा भी नहीं आया था। जैन जरूर थे, बुद्ध भी थे, बौद्ध मार्गी मतलब बौद्ध मार्गी भी थे, लेकिन उनमें बदलाव आ रहा था और कोई ना कोई ऐसी चीजें थी जो तोड़फोड़ कर रही थी, उपद्रव कर रही थी, जिसको हूणों को कहा जाता है कि हूणों ने तोड़फोड़ की थी। चलिए, तो ये देखिए यहाँ पे लिख रहे हैं कि इन सभी की यात्रा के दौरान महान चक्रवर्ती सम्राट अशोक के पराक्रम के प्रमाण यत्र तत्र भग्नावेश में, भग्नावस्था में ही सही पर भारी मात्रा में मौजूद थे। देखिए ये ये बात यहाँ पे लिखी जा रही है कि जब वो आए थे तो सम्राट अशोक के जितने भी सबूत थे, जो चीजें उन्होंने बनवाई थी, वो भले ही खंडहर के रूप में या फिर बिखरे हुए फॉर्म में, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में उपलब्ध थे। सोचिए सम्राट अशोक हुए ईसा से ढाई सौ तीन सौ साल पहले के, तब से लेके सात सौ इधर सात दो नौ सौ, साढ़े नौ सौ साल तक सम्राट अशोक की बनाई हुई चीजें मौजूद थी। ये बात समझ में आ रहा है। लेकिन उसकी देख रेख करना जो है सेवेंथ सेंचुरी से लोग धीरे धीरे छोड़ना शुरू कर चुके थे। ये बातें भी यहाँ से पता चलती है कि हूणों के आक्रमण के बाद से जो है बौद्ध मार्ग पर काफी प्रभाव पड़ा था, इफेक्ट पड़ा था। अच्छा, इसके अलावा जैसी अवस्था में उन्होंने बौद्ध धर्म का स्वरूप तथा बुद्ध विहार, महाविहार, संघाराम, शिलालेख, धम्म स्तंभ आदि देखे थे, आज उनमें से भी अधिकतर अस्तित्व विहीन कर दिए गए हैं। अच्छा, इससे ये भी पता चलता है कि जब huensung जो थे उन्होंने जो जो चीज़ें देखी थी या जो मेंशन किया गया है वो आज की डेट में ख़त्म कर दिया गया है, अस्तित्वहीन कर दिया गया है। तो इसीलिए ये नोट्स पढ़ना जरूरी है अगर आपको भारत का इतिहास जानना है कि कम से कम सेवेंथ सेंचुरी तक तो बुद्ध थे, और क्या-क्या चीज़ वो देखे थे या क्या-क्या चीज़ चीज़ें जो है ना गायब करनी शुरू कर दी गई, आज कितनी चीज़ें गायब कर दी गई, और जो गायब कर रहा है, जो बुद्ध विरोधी है, ऑफ कोर्स उसी ने किया होगा, ये भी तो आपको क्लियर होगा ना। अब सेवेंथ सेंचुरी में भारत में <clears throat> मुगल और अंग्रेज तो नहीं आए थे, मुस्लिम तो नहीं आए थे सेवेंथ सेंचुरी में, तो फिर ये काम कर कौन रहा था? यही तो आपको पकड़ने की जरूरत है कि भाई सेवेंथ सेंचुरी में कौन से ऐसे लोग धीरे-धीरे पैदा हो रहे थे जो नाइन्थ सेंचुरी में शंकराचार्य बन के पैदा हो गए, उसके बाद से जो है ग्यारहवीं बारहवीं सदी में रामानुजाचार्य बन के पैदा हो गए हैं, फिर धीरे-धीरे इनका सिलसिला ही आगे बढ़ते आ गया, तो बीज जो है पड़ना शुरू हो गया था सेवेंथ सेंचुरी में। यहाँ से ये चीज समझ में आता है। चलिए आगे देखते हैं। वाराणसी को जब huensung आए थे तो उसका नाम था पौलोनिसी, याद रखिए पौलोनिसी, बनारस नाम भी नहीं था। ये बोलते हैं ना कि बनारस काशी जो है दुनिया का सबसे पुराना शहर है, ये लोग एक गंदगी मचाए हुए हैं। शंकर भगवान के त्रिशूल पर बसा हुआ है और शंकर भगवान के गले में जो सांप है उस सांप के फन पर पृथ्वी है, और शंकर भगवान के हाथ में जो त्रिशूल है उस त्रिशूल की नोक पर काशी है। ये तो कहानी इन लोगों ने प्रचारित की है, ऐसे ऐसे ढपोरे लोग हैं। लेकिन सच्चाई ये है कि सेवेंथ सेंचुरी में उसका नाम पौलोनिसी था, ऐसा उच्चारण किया है huensung ने, जिसको हम लोग यहाँ पे अनुवाद करके वाराणसी या बनारस कहते हैं। अब कोई ये पूछ सकता है कि भाई ये आप लोग कैसे अनुमान कर लेते हैं कि इस ये वाराणसी ही होगा, पौलोनिसी को ही वाराणसी क्यों कहा जाए? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आप ये समझ सकते हैं कि ये पूरा ना इनने क्षेत्रफल दिया है, और पौलोनिसी पहुंचने से पहले ये कुशीनगर गए थे। कुशीनगर से उन्होंने बताया कि इस दिशा में इतनी दूरी चलकर हम पौलोनिसी पहुंचे थे। अब फिर यहाँ से ये आगे बताएंगे चैप्टर खत्म होने पर कि इतना ली आगे बढ़कर इस दिशा में गए तो उस जगह पे पहुंचे। तो फिर ये बताएंगे कि इसमें कौन सी नदी थी, उसके किस किनारे पर क्या था। तो पूरा सारा चीज मैच करा के तब इतिहासकार जो है ये अनुमान लगाते हैं कि किस जगह की बात हो रही है। ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो, हो गया होगा। तो ये बताते हैं बनारस के बारे में तब कि फोर थाउजेंड ली है इसकी क्षेत्रफल।
राजधानी की पश्चिमी सीमा पर गंगा नदी बहती है। गंगा नदी का भी जिक्र आ गया, थोड़ा सा और आपको क्लियर हो गया होगा। और इसके भीतर कंघी और दांतों के समान बने हैं। आबादी घनी है, उस समय भी घनी आबादी थी। लोगों का आचरण कोमल और सभ्य है। वे विद्याभ्यास में दत्तचित्त रहते हैं। अधिकतर लोग विरुद्ध धर्मावलंबी हैं और बौद्ध धर्म के अनुयायी बहुत थोड़े हैं। ये ध्यान दीजिएगा इन पॉइंट्स को, यहाँ पे लिख रहे हैं ना बौद्ध धर्म के अनुयायी बहुत थोड़े हैं, लेकिन ये जो बोल रहे हैं ना कि धर्मावलंबी विरुद्ध लोग हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि ब्राह्मण धर्म की बात कर रहे हैं। ये दिगंबरों की बात करेंगे, ये जैनियों की बात करेंगे कि जैन थे ये लोग। जो बौद्ध धर्म के अनुयायी के जो विरुद्ध जितनी इन लोगों ने बातें कही है जहां जहां पे, वो पूरा चीज आप पढ़ेंगे तो उनके विरुद्ध में जैन मार्गियों की चर्चा होगी। बौद्ध मार्ग और जैन मार्ग, यही श्रमण परंपरा जो है उस समय जीवित थी, उस समय अस्तित्व में थी। ये ध्यान दीजिएगा, अभी देखिए आगे आ भी जाएगा। तो अब बौद्ध धर्म अनुयायी थोड़े बहुत थे, पहले बहुत ज्यादा थे, धीरे धीरे कम होते गए थे सेवेंथ सेंचुरी में। इसके बाद से प्रकृति कोमल, पैदावार अधिक, वृक्ष फलयुक्त और घने घने और सबके सब सम्मतीय पंथानुसार हीनयान बौद्ध धर्म के महा के अनुयायी थे। ध्यान दीजिएगा, अब आ गया ना यहाँ पे कि सब के सब सम्मितीय पंथानुसार हीनयान बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं। तो ये जितने भी थे वहां पे बौद्ध, वो सब हीयानी थे। तो महायानी जो है उनकी भी चर्चा होनी अभी बाकी है। आइए देखिए, महेश्वर की आराधना करते थे। तो अभी यहाँ पे जो बात आ गया ना, बौद्ध धर्म के अनुयायी बहुत थोड़े हैं, इनमें ये सब के सब ही यानी हो गए। अब महेश्वर की आराधना करते थे, ये भी आ गई। अब कोई सोचेगा कि महेश्वर तो शिव को कहा जाता है, तो नहीं भाई साहब, महेश्वर शिव को नहीं कहा जाता है। महेश्वर जो है बुद्ध मार्ग में अवलोकितेश्वर बुद्ध को कहा जाता है। आप उठा के खोज लीजिए, गूगल पे सर्च मार लीजिए, चारों बगल पता लगा लीजिए। जिनको नहीं शब्दावलियां पता है वो लोग बेवकूफ़ी करते हैं। एक को मैंने देखा था, एक बेवकूफ़ जो है बता रहा था, ज्ञान दे रहा था साइंस जर्नी एक फोर्थ। अब बोलता है क्या कि इसमें देखो, इसमें लिखा है ना कि महेश्वर की पूजा आराधना करते थे। अबे धपूर संग, जब महेश्वर की पूजा आराधना करते थे तो उसके पहले क्या लिखा हुआ है कि सब के सब सम्मितीय पंथानुसार ही यान बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, महेश्वर की आराधना करते हैं। ये क्या इसका मतलब निकल रहा है बताओ तो हमें, क्या इसका मतलब निकल रहा है? अरे ये इनकी बात हो रही है, यानी बौद्ध बौद्ध मार्गियों की बात हो रही है। इसके आगे वाला स्टेटमेंट पढ़िए। एक्चुअल में होता क्या है कि जो अनुवादक हैं वो हैं ठाकुर प्रसाद शर्मा, खुद ही ब्राह्मण हैं। तो अनुवाद करते समय ये लोग कुछ इस तरह की शब्दावली इस्तेमाल करेंगे, कुछ इस तरह का स्टेटमेंट रखेंगे ताकि लोग थोड़ा सा भ्रमित हों। अपने बच्चों के लिए लोग जानबूझ के मटेरियल देते हैं, अनुवाद इस तरह ढंग से करेंगे कि वो जो है ना खोज के लोगों को भ्रमित कर सके।
आगे देखिए क्या लिखे हैं ये, कुछ अपने बालों को मुड़ा डालते हैं। अब बताइए बाल मुड़ा के कौन रखता है, हैं? और कुछ बालों को बांधकर जटा बनाते हैं तथा वस्त्र त्याग करके दिगंबर रहते हैं। आ गया ना, जो बाल मुड़ा के रहते हैं वो तो आप समझ गए कौन है फिर, बौद्ध मार्गी। और कुछ बालों को बांधकर जटा बनाते हैं तथा वस्त्र त्याग करके, अब वस्त्र त्याग करके कौन रहता है, तो दिगंबर रहते हैं। आ गया ना यहाँ पे कि वस्त्र त्याग करके दिगंबर रहते हैं और शरीर पर भस्म का लेप करते हैं। तो ये यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सिर्फ दो की बात हुई। किसकी बात हुई? हीनयान बौद्ध मार्गियों की बात हुई। और दूसरा किसकी बात हो रही है, तो जैन दिगंबरों की बात हो रही है। तो ये लोग वहां पे थे, ब्राह्मण धर्म की बात ही नहीं हो रही है। अगर ब्राह्मण धर्म की बात होती तो बोलता ना यहाँ पे कि यहाँ पे जो है ब्राह्मण रहते थे, यज्ञ हवन करते थे, इस तरह की बात लिखता। क्या दिक्कत है जब जैनियों की बात बोल दिया कि भाई दिगंबर रहते थे, वस्त्र त्याग करके नंगे रहते थे। अब नंगा कौन रहता है, ब्राह्मण नंगा रहता है क्या? हम्म, पता लगाइए, अगर नंगा रहता होगा तो कुछ बात बन सकती है। तो ये लिख भी रहे हैं आगे कि वस्त्र नंग त्याग करके दिगंबर रहते थे, हैं? तो जो ये बाल मुड़ाने की बात है, फिर वस्त्र त्याग करने की बात है, तो यही दो लोग वहां पे रहते थे, इसकी बात आ रही है। ये आप लोगों को समझना होगा। ये सब आप लोगों को फर्जी अनुवाद दिखा के इसी शब्द को अपना मन चाहे वो करके दिखा देंगे, कोट करो देखो ये तो हमारी बात हो रही है वहां पे huensung. तो ये आप लोग यहाँ से क्लियर हो गया होगा कि नहीं बौद्ध और जैनों की बात हो रही है। आगे देखिए, जैन भी बहुत कम थे, तो इसने तो अनुवाद में ये लोग इतना घपला कर दिए हैं कि आप लोगों को समझ में ही ना आए। ये देखिए आगे क्या लिखते हैं, आ, कहाँ गया, हम्म, तो इसके बाद से ये बताते हैं कि यहाँ पे जो मुख्य राजधानी है वहाँ पे 20 से ज़्यादा देव मंदिर है। एक मिनट, अच्छा इसका पेज नहीं, नहीं आया है, मैं आपको बता देता हूँ क्या लिखा है। यहाँ पे लिखा है कि ये जो मुख्य राजधानी है वहाँ से 20 देव मंदिर है, जिसके मंडप और कमरे इत्यादि पत्थर और लकड़ी से सुंदर प्रकार की चित्रकारी या इत्यादि खोदकर बनाए गए हैं। तो ऊपर जो है ना इसका लाइन ये छूट गया है, यहाँ पे लिखा हुआ है मुख्य राजधानी में 20 देव मंदिर है। जब भी देव मंदिर की बात आए तो आप समझ जाइए किसकी बात हो रही है। देव मंदिर मतलब क्या होता है, देव मंदिर की बात हो रही है, इसका मतलब बात हो रही है बुद्ध मार्ग के जो महायानी है उनकी बात हो रही है। हीनयानी की हो गई, जैनियों की हो गई, तो बाकी लोग कौन थे? महायानी लोग थे, उनकी बात चल रही है। देव कौन हुए? बुद्ध को कहते हैं, भिक्षुओं को कहते हैं, बोधिसत्व को कहते हैं, देवादेव, उनके मंदिर थे, ये बात आ गई।
अच्छा, चित्र चित्रकारी इत्यादि खोद कर बनाए कहते हैं। आपको पता है कि प्राचीन काल में जो शिल्प कला थी वो बौद्धों ने कितनी जबरदस्त थी। ब्राह्मण धर्म का तो नामो निशान नहीं है, पूछ दीजिए तभी कहेगा कूद के कि अरे जी हम लोग की ना मंदिर, हम लोग मूर्ति पूजा करते ही नहीं थे जी, ये मूर्ति पूजा तो पुराने काल में आ गया, मुगलों काल में आ गया, बोलेगा, खुद ही बोल देगा वो। अच्छा, यहाँ पे देखिए, इन स्थानों में वृक्षों की घनी छाया थी, पवित्र जल की नगर इनके चारों ओर बनी हुई थी। महेश्वर देव की मूर्ति 100 फीट से कुछ कम ऊंची तांबे की बनी हुई थी। देखिए तांबे से बनाने की जो मूर्ति कला थी, ये भी आगे मैं दिखाऊंगा, बुद्ध की बनती थी। महेश्वर जो है ये बोधिसत्व थे, इन्हीं की बनी हुई थी। 100 फीट उस समय तांबे की बनाई गई थी, महेश्वर देव बोधिसत्व की बनाई गई थी। इसका स्वरूप गंभीर और प्रभावशाली है तथा यह सजीव सी विदित होती है। मतलब लगता था कि बिल्कुल वो है, जिंदा है, इस तरह से। राजधानी के पूर्वोत्तर बरना नदी के पश्चिम तट पर सम्राट अशोक का बनवाया हुआ 100 फीट ऊंचा, ये देखिए यहाँ पे एक चीज समझिए, 100 फीट ऊंचा एक स्तूप है। अब ये बता रहे हैं कि वहां बनारस में उस समय जो है ये 100 फीट ऊंचा स्तूप बनवाए थे सम्राट अशोक, ये इनको दिख गया था। आज आपको जाएंगे तो आपको नहीं दिखेगा, गायब कर दिए हैं सब। पूरा बनारस से ये सब गायब कर कर के आ सब वहां पे झाड़ू फूक टोना टटका लेके बैठ गए हैं सब। नदी घाट में आप जाएंगे, आप देखेंगे सारे पंडा पुरोहित। ये सोचिए आज से जो है सेवेंथ सेंचुरी में ये बंदा बता के जा रहा है कि वहाँ पे ही यानी और ये महायानी और जैन दिगंबर यही सब वहाँ पे इन रहते थे। और आज की डेट में देखिए पंडा पुरोहित कैसे रिप्लेस कर दिया इन लोगों ने, ये समझना होगा आप लोगों को। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आप लोगों को इतिहास जानना जरूरी है। कुछ लोग सोचते हैं कि अरे तुम लोग बुद्ध का नाम क्यों ले लिए, क्यों ले लिए, इसीलिए ले रहे हैं ताकि इतिहास सही से पता चल सके। आगे देखते जाइए। इसके सामने पत्थर का एक स्तंभ कांच के समान स्वच्छ और चमकीला है। इसका तल भाग बर्फ के समान चिकना और चमकदार है। इसके प्रायः छाया के समान तथागत बुद्ध की परछाई दिखाई पड़ती है। बरना नदी के पूर्वोत्तर की ओर लगभग 10 ली चलकर हम एक संघाराम में आए। देखिए 10 ली आगे चले हैं ना, तो अब ये पहुंचेंगे। इस संघाराम का नाम मृगदाव था। मृगदाव आप समझे, ये सारनाथ की बात हो रही है। आप आज भी बनारस से 10-11 किलोमीटर आगे चलेंगे ना, 13 किलोमीटर आगे चलेंगे तो आपको सारनाथ मिल जाएगा। और आज भी वो बौद्धों का ही गढ़ है। काशी पर तो इन लोगों ने कब्जा कर लिया, लेकिन सारनाथ पर ये लोग नहीं कब्जा कर पाए। सारनाथ में आज भी बौद्ध मार्ग है। और वहाँ पे चूंकि राजा जो है ना, 11वीं 12वीं सदी में जो जयचंद्र राजा थे, उनके उनके जो वो थे दादाजी थे, उनकी दादी जो थी कुमार देवी, उन्होंने गिफ्ट दिया था, बनवाया था वहाँ पे स्तूप वगैरह, बहुत पैसा दे के उन्होंने, वो बुद्धिस्ट लोग थे तो उन लोगों ने बनवाया था, तो पूरा जगह संरक्षित रह गया बारहवीं तेरहवीं सदी तक, इसीलिए वो बच गया सारनाथ, नहीं तो सारनाथ को भी गायब कर दिए होते सब, उसको भी काशी बना दिए होते पंडा पुरोहित बैठ के, तो इसीलिए बच गया क्योंकि बारहवीं तेरहवीं सदी तक जयचंद और उनके पुरखों ने उसको बचा के रखा था। तो तो ये यहाँ पे अब बात आ रही है कि मृगदाव यहाँ पे चलने की बात आ रही है। अच्छा, अब जब ये सारनाथ पहुँचते हैं तो देखते हैं कि पूरा एक कंबाइंड है उसका और उसके आठ भाग कर दिए गए हैं। इस संघाराम के ऊपरी खंड के मंडप छज्जे बरामदे बहुत मनोहर हैं, बहुत सुंदर था। कोई 1500 भिक्षु इसमें निवास करके सममितीय पंथानुसार हीयान के सिद्धांतों का अध्ययन करते थे। देख लीजिए वहां पे उस समय 1500 भिक्षु निवास करते थे, ये बात चल रही है सेवन सेंचुरी में, और हीयान सिद्धांत का अध्ययन करते थे। अब जी सोचिए, जरा सोचिए कि जिस जगह पे इतने सारे भिक्षु रहते हों तो ऑफ कोर्स वहाँ के अगल-बगल के क्षेत्र के जो लोग होंगे वो बौद्ध मत का ही तो पालन करते होंगे ना। कहीं किसी देश में आप जाएंगे और वहाँ के अगर भिक्षु रह रहे हैं इतने बड़े अमाउंट में, तो इसका मतलब अगल-बगल के लोग और वहाँ के लोग जो हैं उसी मार्ग का पालन करते हैं, ये भी इससे प्रमाणित होता है। बड़ी चार दीवारी के भीतर एक संघाराम 200 फीट ऊंचा है। देखिए उस समय 200-200 फीट ऊंचा ये लोग संघाराम बनवाते थे, जिसकी छत पर सोने से मढ़ा हुआ एक आम्र फल का चित्र है। देखिए सोने से मढ़ा हुआ आम्र फल ऊपर लगा हुआ था, ये सब राजा बनवा के दे देते हैं। इस संघाराम की बुनियादें और सीढ़ियां पत्थर की हैं, परंतु मंडप और आले आदि ईंटों के बने हैं। चारों ओर कोई सौ आले लगातार बने हुए हैं, जिनमें से प्रत्येक में तथागत बुद्ध की एक सोने की मूर्ति है। देख लीजिए सोने की मूर्ति जो है बुद्ध की उस समय ये लोग बनाए हुए थे। सारनाथ जाइएगा ना, आपको गोल गोल मिलेगा एक बहुत बड़ा, अभी भी है वो अवेलेबल है, ईंटों का बना हुआ। और और लोग बताते भी हैं कि इसी में सोना का जो है वो बना हुआ है, ऊपर सोना का वो बना हुआ है या भीतर इसके रखा हुआ है। और बिहार के मध्य में बुद्ध भगवान की एक मूर्ति तांबे की बनी हुई थी। देखिए आ गया ना, भगवान बुद्ध की मूर्ति तांबे की बनी हुई, तांबे की बनाने की, महेश्वर की भी वहां तांबे की बनाई गई थी, बोधिसत्व की महेश्वर, और यहाँ पे भी भगवान बुद्ध की तांबे की मूर्ति बनी हुई है। इसके बाद से इस मूर्ति की ऊंचाई मनुष्य के बराबर है और ऐसा मालूम होता है मानो खड़े होकर धर्म का चक्र संचालित कर रहे हों। तो ये बता रहे हैं कि इतना सब होने के बावजूद भी वहां पे बनारस जो है पूरा बुद्धिस्टों का ही गढ़ था।
बिहार के दक्षिण पश्चिम में पत्थर का एक स्तूप सम्राट अशोक का बनवाया हुआ है। देखिए सम्राट अशोक का बनवाया हुआ सारा स्तूप अभी तक मिल रहा है। अशोक के जाने के 900 साढ़े नौ सौ साल बाद भी यद्यपि वह खंडहर हो रहा है तो भी जो कुछ दीवारें बाकी हैं उनकी ऊंचाई 100 फीट या उससे अधिक है। ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा, खंडहर हो रहा है, टूट रहा है, उसके बाद भी उसकी ऊंचाई 100 फीट है, तो सोचिए वो कितनी ऊंची ऊंची उस समय वो लोग बनवाते थे, कितनी ऊंची ऊंची उस समय शिल्प कला में भारत कितना आगे निकल चुका था। हम लोग कहते हैं ना कि भाई 2 मंजिला, 4 मंजिला, 5 मंजिला घर आप कैसे बनाते हो? देखिए 100-100 फीट का खंडहर मिल रहा है तो सोचिए वो हाइट उसकी कितनी ऊपर हो। इसके सामने पत्थर का एक स्तंभ 70 फीट ऊंचा बना हुआ है। देखिए स्तंभ भी मिल रहा है। ये पत्थर का एक स्तंभ जो हम कहते हैं ना अशोक स्तंभ, वो भी 70 फीट ऊंचा था उसके सामने, आज इसको गायब कर दिए हैं सब। ये जितने भी अशोक स्तंभ थे ये यात्री सब बता बता के गए हैं कि सम्राट अशोक इतना सारा स्तंभ बना गए, तो वो सब गायब कर दिए हैं। हर स्तंभ पर कुछ ना कुछ लिखा होता था, अब मिलेगा तब उसको पढ़ते तब तो और कुछ पता चलता ना कि सम्राट अशोक और क्या लिखवाए हैं। बहुत कुछ गायब कर दिए हैं सब। गाजीपुर का भी इन्होंने इसी तरह से बताया, बहुत सारे स्थलों पर बताया है कि कैसे कैसे ये सब गायब कर दिए, भारत का इतिहास ही गायब कर दिए, लिखित इतिहास। अब फिर कहेंगे कि भारत में इतिहास ही नहीं लिखा जाता। अरे भारत में इतिहास लिखवाने वाला आज से साढ़े तेईस सौ साल पहले, साढ़े बाईस सौ साल पहले भी लिखवा रहा था। ये तुम लोग नहीं लिखते हो, तुम लोग ये पुराण वेद और पता नहीं क्या कोरी गप्पे जो है वो हाँकते रह गए। लिखवाने वाला साढ़े बाईस सौ साल पहले भी इतिहास लिखवा रहा था। इसके बाद से यहाँ आप देखते हैं कि इनका पत्थर साफ, चिकना और चमकीला है। जो लोग यहाँ पर प्रेम और उत्साह से प्रार्थना करते हैं और अपनी भावना स्वरूप अच्छा या बुरा अवश्य देखते हैं। सम्यक संबुद्ध के उपरांत भगवान बुद्ध इसी स्थान पर से धम्म के चक्र प्रवर्तित करना प्रारंभ किया था। देखिए यहाँ से भी क्लियरफाई होता है कि जो तथागत बुद्ध थे वो पहली बार गए थे वहाँ पे सारनाथ, वहीं से उन्होंने धम्मचक्र प्रवर्तन किया था। और यहाँ से ये भी बात सत्यापित होती है कि ये सेवेंथ सेंचुरी में भी huensung ये बात कह रहे हैं कि उन्होंने बुद्ध धर्म की स्थापना नहीं की थी, बल्कि धम्मचक्र प्रवर्तित किया था, उसमें बदलाव किया था धम्मचक्र में। यानी कि धम्मचक्र बुद्ध से पहले भी चल रहा था, उन्होंने अपडेट किया था। ये सेवेंथ सेंचुरी में huensung भी अपने नोट्स में लिख रहा है, यानी कि बुद्ध से पहले भी बुद्धों की परंपरा ऑलरेडी थी, बुद्ध ने उसमें कुछ अमूलचूक परिवर्तन किए, इस कारण से उसको कहा गया धम्मचक्र प्रवर्तन। अच्छा, इस स्थान की बगल में थोड़ी दूर पर एक स्तूप उस स्थान पर है जहां पर अज्ञात कौंडिन्य आदि अपनी तपस्या को छोड़ बुद्ध के साथ हो लिए थे।
आ गया ना कि यहीं पे जो सारनाथ है वहाँ पे एक स्तूप है और वहाँ पे एक अज्ञात कौंडी, कौंडीय जिसको कहते हैं सब कि ब्राह्मण था, बुद्ध के साथ तपस्या करने गया था, बाद में जब बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो फिर जाके वो उनका चेला बन गया। ये झूठी बातें हैं, ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं था। अरे कौंडीय था, जंगल में लोग जाके अपना कुछ करते रहते थे, खोजते रहते थे, कुछ ना कुछ चिंतन मनन करते रहते थे। देखा कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गया तो उनके पीछे चल लिया होगा। ये ब्राह्मण ब्राह्मण कहने की इन लोगों की आदत है ना, किसी भी महान हो उसके पीछे अपना ब्राह्मण घुसा दो। सबके सबके गुरु ब्राह्मण बनाते हैं, लेकिन इनकी औकात कभी नहीं हुई कि बुद्ध के गुरु ब्राह्मण बना दे। गुरु बुद्ध के चेले ही ब्राह्मण बना पाए ये लोग। इन्हें उनके पांच चेले थे, वो ब्राह्मण थे। इनकी औकात तब भी नहीं हो पाई कि बुद्ध का गुरु बना दे। सबका गुरु ब्राह्मण बनाए हैं, याद रखिएगा ये, चाहे शिवाजी महाराज हो चाहे चंद्रगुप्त हो, सबके पहले लाके ब्राह्मण ब्राह्मण खोदे हैं, लेकिन बुद्ध के पहले इनको औकात नहीं हो पाई थी कि बुद्ध का गुरु बना दे ब्राह्मण था कोई। तो इसीलिए ये हमेशा जो है इस तरह की चीजें करते हैं, ये चेला बना देंगे यहाँ पे, नहीं फिट हो पा रहा है तो। तो वो भी आगे अभी पोल खोलूंगा, उसकी भी पोल खुल जाएगी कि वो पांचों जो थे ना वो कौन सी ब्राह्मण थे या क्या थे, उसका भी मेंशन किए हैं ये। ये इसीलिए मैं आज बनारस का खोज के लाया क्योंकि इस पे बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है, वो भी अब क्लियर हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद से क्या है कि इस स्तूप उस स्थान पर है जहां पर 500 प्रत्येक बुद्ध एक ही समय में महापरिनिर्वाण को प्राप्त हुए थे। तो वहां पे 500 प्रत्येक बुद्ध, मतलब किसी ने बताया होगा, मैंने क्या कहा आप लोगों को कि जहां जहां इन्होंने आंखों देखा हाल लिखा है, एक कहा सुना हाल लिखा है। तो अब 500 प्रत्येक बुद्ध जो है वहां पे महापरिनिर्वाण को प्राप्त हुए होंगे, तो ये कहानी किसी ने उनको सुनाई होगी तो उन्होंने लिखा है। सच्चाई कितनी है, सुनी सुनाई बात है, सच्चाई कितनी है इस पर हम लोग नहीं जाते हैं कि, क्योंकि इतिहास को देखने का जो नजरिया है वो आंखों देखा हाल पर भी हम लोग बिलीव करते हैं। तो इसीलिए आपका भी नजरिया जो है यहाँ पे क्लियर होना चाहिए कि जो उनको वहाँ के किसी बंदे ने सुनाया होगा उस पर आप भी बिलीव मत कीजिएगा, ठीक है ना। चलिए, अच्छा, इसके अतिरिक्त तीन और स्तूप है जहां पर गत तीन बुद्धों के उठने बैठने के चिन्ह पाए गए हैं। अब देखिए ये आंखों देखा हाल है कि इन्होंने बोला कि यहाँ पे तीन चिन्ह पाए गए हैं और तीन जगह वहां पे है, तो तीन बुद्ध का ये बात बता रहे हैं। और 500 बुद्ध वाला किसी ने बताया है कि यहाँ पे परिनिर्वाण हुए थे, यहाँ से 500 जो बुद्धिस्ट थे वो लोगों की मृत्यु हुई थी यहाँ से। अच्छा, इस अंतिम स्थान के पास एक स्तूप उस स्थान पर बना है जहां पर मैत्रेय बोधिसत्व को अपने बुद्ध होने का विश्वास हुआ था। अब देखिए इनको एक और कहानी यहाँ पे सुनाई गई है। इस कहानी में बताया गया है कि एक मैत्रेय नाम का बोधिसत्व था, वो जो है कर रहा था विपश्यना वगैरह कर रहा था। तो बुद्ध जो है, बुद्ध कहे थे उससे कि भैया देखो एक समय आएगा जब इंसानों की आयु बहुत अधिक हो जाएगी। मैं कहानी है, किसी ने इनको सुनाया था। तो बहुत ज़्यादा जब हो जाएगी ना, तब जो है एक बंदा जो है उसको त्रिपिटक का ज्ञान होगा और वो उपदेश देगा। तो वहाँ पे ये जो बोधिसत्व थे मैत्रेय, वो कहे कि अच्छा क्या मैं हो सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि हाँ। अब ये किसी तीसरे ने इनको कहानी सुनाई है और ये आपको पता ही होगा कि फिफ्थ सेंचुरी में ही सोलह और अठारह तरी अठारह तरीके के विनय पिटक हो चुके थे। अब विनय पिटक जो है ना वो भिक्षुओं के ही आचार विचार संहिता है। तो अलग अलग मान्यता भी थी इसमें। बहुत लोगों का क्लेम है कि बुद्ध जब मर रहे थे तो बैठ के वो आके चार शिष्यों को अलग अलग बातें बता के गए थे। वो उनकी मान्यता है, सब लोग नहीं मानते हैं। अलग अलग भिक्षु संघ की अलग मान्यता है। तो ये भी एक मान्यता है मैत्रेय का कि मैत्रेय किस दावा इन लोगों ने किया था, ये सारा काम दावा करने वाला हुआ था सम्राट अशोक के बाद काल में। तब जो है मोगलीपुत्र तिस्स ने हड़काया था सम्राट अशोक के समय में, कथावत्थु किताब लिख के धर धर के बजाया था इन लोगों की। तो ये पूरी फैक्ट चेकिंग है कि जो कथा इन्होंने सुना है वो हमें कथा के रूप में ही लेना है, उसको बहुत ज़्यादा वो नहीं समझ लेना है कि ये सच्चाई है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद से क्या होता है कि आगे फिर ये लिखते हैं कि इस स्थान के निकट दक्षिण दिशा में गत चारों प्रत्येक बुद्धों के उठने बैठने आदि के चिन्ह हैं। यह स्थान नीले पत्थरों में बनाया गया है जिसकी लंबाई पचास पग और ऊंचाई सात फीट है। ऊपरी भाग में टहलती हुई अवस्था में तथागत भगवान की एक मूर्ति है। देखिए यहाँ पे इस समझिए इस बात को कि कितनी मूर्तियां भरी पड़ी थी सेवेंथ सेंचुरी में भी। ये जब बोल रहे हैं वहां पे बनारस में गए हैं तब भी जो है पूरा भरा पड़ा हुआ है। यह मूर्ति मनोहर और दर्शनीय है। तो मैंने जो शुरू में बताया था ना कि जब आए थे तो इन्होंने बोला था कि भारत में बुद्ध मार्ग खंडहर हो रहा है, मेरा मन दो टूक हो गया, मैंने जितना सोचा था जितना अच्छा होगा उतना नहीं है, यहाँ के लोग जो हैं कुछ तोड़ फोड़ भी किए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी देखिए इन्होंने जो नोट्स लिखे हैं उसमें हर जगह बुद्ध ही बुद्ध दिख रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे लिखते हैं कि सिर के ऊपरी भाग में चोटी के स्थान पर बालों की गुथ बड़े विलक्षण प्रकार से लटकाई गई है। देखिए बुद्ध की ना चुटिया बना दी गई थी, मतलब जो चोटी होता है उसके स्थान पर बालों को गूंथ करके अब बड़े विलक्षण प्रकार से लटकाई गई थी। तो सेवेंथ सेंचुरी में आप देखिए कि उस समय जो है बुद्ध को कोई चोटी बना के मूर्ति में लटका रहा था। अब ब्राह्मण भी आज चुटिया लटकाता है, ये समझ जाइए कहाँ से चोरी किया है। मैं बार बार आप लोगों को कहता हूँ कि चुटिया जो इन लोगों ने लाए हैं ये कहीं और से नहीं लाए हैं, बुद्ध मार्ग से चोरी किए हैं। आप चले जाइए थाईलैंड में, आप चले जाइए चीन में, मंगोल में, वहाँ पे थोड़ा सा eleventh twelfth century ninth tenth century के बाद का स्टडी कीजिए, आप पाएंगे कि वहाँ के भिक्षु चुटिया रखते थे, उसी का इन लोगों ने कॉपी करके चुटिया लटकाया है। इन लोगों ने, ब्राह्मणों ने, इनका हर चीज ही चोरी का माल है।
तो इनकी मूर्ति में देखिए उस समय कोई जो है चुटिया लटका रहा था। अच्छा, इसके बाद से इस मूर्ति में आध्यात्मिक शक्ति और देवी प्रभाव विलक्षण रीति से सुस्पष्ट होते रहे हैं। तो आ गया ना कहानी पूरा कि चुटिया लटकाया, अब क्या बता दिया यहाँ पे कि मूर्ति में आध्यात्मिक शक्ति और दैवीय प्रभाव विलक्षण आ रहा है। तो इससे भी आपको ये पता चलता है कि जिसने भी चुटिया लटकाया वही जो है बुद्ध मार्ग में दैवीय शक्ति और ये चीजें घुसेड़ने का प्रयास कर रहा था। एक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि कैसे जो है सेवेंथ सेंचुरी में बुद्ध मार्ग का जो स्वरूप है वो बदला जा रहा था, दैवीकरण किया जा रहा था और उस तभी चुटिया भी लटकाया उसने। इसके बाद आगे देखिए, संघाराम की चार दीवारी के भीतर कई सौ स्तूप और कुछ विहार आदि मिला मिलाकर असंख्य पुनीत चिन्ह हैं। हमने केवल दो तीन का विवरण दे दिया, संपूर्ण का विस्तृत वृत्तांत देना कठिन है। तो यहाँ से आपको पता चल गया होगा कि सौ से ज्यादा स्तूप थे या कुछ विहार थे। ये बोल रहे हैं कि बस दो तीन का मैं विवरण दे पाया हूँ, सबका मुश्किल है इतने सबका वो देना विवरण यहाँ पे लिखना। तो समझ जाइए कि उस समय कितनी चीजें थी वहां पे। अच्छा, इसके बाद से आता है कि संघाराम के पश्चिम में स्वच्छ जल की एक झील थी। इसमें जो है एक का ए, वहाँ पे भी इनको एक कहानी बताई गई थी कि इस झील में जो अच्छा आदमी होता है वो नहाएगा ना तो इसमें जो भीतर जो मगरमच्छ होते हैं उनको कोई हानि नहीं पहुंचाएंगे, और जो बदमाश होगा ना, जो दुष्ट होगा, वो जब जाएगा तो मगरमच्छ उसको खा जाएंगे। इस तरह की कहानी उनको बताई गई थी। इसके बाद से जो है आगे आप देखेंगे, हम्म, हाँ, तो उसी में दिखाया गया था कि जो पापी मनुष्य नहाएगा वहाएगा उसको जो है भीतर जो जलाशय होगा, जलाशय में जो रहता है नाग रहता है, आंधी तूफान कर देगा, उसको डरा देगा, पीड़ित कर देगा। आपने एक कहानी सुनी है ना, गंगा नहाने से पाप धुल जाते हैं। ये वो चीज भी यहीं से चोरी की गई है। वो बता रहा है कि उसमें जो पुण्य आदमी, कहानी उल्टी है, थोड़ी सी उल्टी है कि इसमें जो पुण्य है, जिसमें ऑलरेडी तो जो अच्छा आदमी है वो नहाएगा उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, और जो पाप करके आया है वो नहाएगा <laughs> तो उसको मगरमच्छ मार के खा जाएंगे, उसके साथ कुछ दिक्कत हो जाएगी। ये एक्चुअल कहानी है सेवेंथ सेंचुरी की। इसको ब्राह्मणों ने बदल के क्या कहानी बना लिया कि कोई पापी आदमी भी नहा लेगा ना तो उसका पाप धुल जाएगा। इस तरह से दो, दोस्तों पब्लिक को जो है सब्ज बाग दिखाया जाता है, ख्वाब दिखाकर अब ब्राह्मणों ने लूटा है। एक्चुअल कहानी ये है, इन लोगों ने कहानी भी बदल दी है। तो इसके बाद से जो है आगे और भी कई सारी कहानियां आती हैं। बेसिकली इसमें इन्होंने कई सारी जातक कथाएं भी, ये पता चलती है कि सेवेंथ सेंचुरी में जातक कथाओं का भी परिवेश आ गया था। ये जो huensung अपनी बातें रख रहे थे उसमें कुछ कुछ जातक कथाओं जैसी कहानियां उनको सुना दी जाती थी कि इसके पीछे ये कारण है, ये कारण है।
अच्छा, और मैं आप लोगों को, हाँ, इस स्थान से थोड़ी दूर पर एक जंगल में एक स्तूप है। प्राचीन काल में इस स्थान पर देवदत्त और बोधिसत्व नामक मृग जातियों के दो राजाओं ने एक मामला तय किया था। तो देखिए यहाँ पे अब देवदत्त की भी बात आ रही है कि यहाँ पे देवदत्त कभी थे और दो मृग राजा थे। मृग का मतलब पशु होता है। पशु जो होता है, इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपने देखा होगा, एक इंसान जो है उस इंसान के ऊपर दो सिंह रहते हैं। तो जो दो सिंह रहते हैं उस तरह की जो आकृति होती है उसको पशु राजा कहते थे, मृग राजा कहते थे। बेसिकली पाली में मृग का मतलब जो है वो होता है पशु। कुछ लोग मृग का आज बना दिए हैं हिरण, हिरण नहीं होता है, पशु होता है। तो ये लिखते हैं जिसमें मृगों के दो यूथ झुंड जिनमें प्रत्येक में 500 मृग रहा करते थे। उस समय देश का राजा मैदान और जलाशयों में शिकार खेलता हुआ उस स्थान पर पहुंचा। मृग राजा बोधिसत्व ने, देखिए बोधिसत्व है मृग राजा, ध्यान दीजिएगा, मृग राजा बोधिसत्व ने उसके पास जाकर निवेदन किया, महाराज एक तो आपने अपने शिकार स्थान के चारों ओर आग लगवा दी है, ऊपर से अपने बाणों से मेरी जाति वालों को आप मारते हैं, इससे मुझे भय है कि सवेरा होते होते मृग विहार आहार में विकल होकर भूखे मर जाएंगे। तो ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कहानियां भी जो है जातक कथाओं की तरह यहाँ पे बताई गई हैं, बनाई गई हैं। आ, इसीलिए प्रार्थना है <clears throat> कि आप अपने भोजन के लिए नित्य एक मृग ले लिया करें। आपकी आज्ञा होने से आपके पास उत्तम और पुष्ट मृग पहुंचा दिया करूंगा। हमारी जाति का बहुत कुछ अधिक दिन तक जीवित रह सकेंगे। ये आपको याद होगा, ये कहानी जो है महाभारत में इन लोगों ने चोरी करके लिखा हुआ है, ये जातक कथा की कहानी। जब भीम जो है जाता है जंगल, वहां पे अज्ञात अपने माता और भाइयों के साथ रहने के लिए, तो वहां पे एक घटना आती है कि एक जंगल में एक राक्षस रहता था। उसने कह रखा था इस गांव में जो रहेगा उसको अपने घर से एक आदमी भेजना पड़ेगा खाने के लिए, और जिस दिन नहीं भेजेगा तो वो आके पूरे गांव में किसी को खा जाएगा। तो लोग हर दिन जो है खाना पीना भेजते थे और एक इंसान भेजते थे। तो भीम एक दिन खाना पीना लेके आया और वो खुद भी गया, फिर उसने जो है उसको मार गिराया था। तो ये पूरा कहानी जो है यहाँ से चोरी किया गया है। ये कहानी देखिए, ये मृग की बात है कि लोग तय करते हैं कि एक एक हम मृग तुम्हें दे दिया करेंगे और तुम ऐसे ना सबको मत मारा करो। तो राजा इस शर्त पर प्रसन्न हो गया और अपने घर को लौटकर चला गया। उस दिन से बारी बारी करके एक एक मृग देने लगे। तो ये यहाँ से घटना आती है। देवदत्त के देवदत्त के झुंड में एक मृगी गर्भवती थी। अपनी बारी आने पर उसने अपने राजा से कहा, मैं तो मरने के लिए उद्धत हूँ, परंतु मेरे बच्चे की बारी अभी नहीं आई है। मृगी ने बड़ी लंबी सांस लेकर उत्तर दिया, हे राजा, जो अभी उत्पन्न नहीं हुआ है उसका मारना न्याय संगत नहीं कहा जा सकता है।
उसके उपरांत मिर्गी ने अपनी दुख कथा को बोधिसत्व से निवेदन किया। बोधिसत्व मृगराजा ने उत्तर दिया, वास्तव में बड़े शोक का स्थान है, माता का चित्त क्यों न उसके लिए दुखी हो जो अभी सजीव नहीं हुआ है। अस्तु, तेरे स्थान पर आज मैं जाऊंगा और प्राण दूंगा। देखिए, ये जो बोधिसत्व दिखाया गया है कि जो मृग है वो इतना दयालु है, इसीलिए उसको बोधिसत्व कहा गया। जातक कहानियों की यही खासियत है कि वो कहता है कि नहीं तुम मत जाओ, मैं जा रहा हूँ, मुझे खा लेगा, तुम्हारे पेट में बच्चा है, उसको खाएगा तो तुम्हारे साथ एक और प्राणी मर जाएगा, तुम यहीं रहो, मैं जाता हूँ। जो लोग कुछ रास्ते से होकर निकलते थे और यह समाचार को जानते थे, उन्होंने राजमहल में जाकर सबसे कहा कि मृगों का राजा, आ, मृगों का बड़ा राजा आज नगर में आता है। राजधानी के छोटे बड़े सभी आदमी देखने के लिए दौड़ पड़े। तो ये यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि ये जातक कथाओं की भी यहाँ पे घटना आई है और इसमें देखिए आगे अब क्या होता है। राजा ने इस समाचार को असत्य समझा, परंतु द्वारपाल ने जब इसे विश्वास दिलाया कि वह द्वार पर उपस्थित है, तब उसे निश्चित निश्चय हुआ कि उसने मृगराज को बुलाकर पूछा, तुम यहाँ क्यों आए हो? मृगराज ने उत्तर दिया, झुंड में एक बड़ी मृगी गर्भवती है, उसकी आज बारी थी, परंतु मेरा हृदय इस बात को सहन न कर सका कि बच्चा जो अभी उत्पन्न नहीं हुआ है उसको उसके साथ मारा जाए। यही कारण है कि मैं उसके स्थान पर प्राण देने आया हूँ। राजा ने इसे सुनकर शोक से उत्तर दिया कि वास्तव में मेरा शरीर मनुष्य का है, परंतु मैं मृग तुल्य हूँ। मृग तुल्य हूँ। देखिए कहा ना कि मैं मृग तुल्य हूँ, मतलब पशु समान हूँ। मृग मतलब पशु ही होता है, और तुम्हारा शरीर मृग होने पर भी मनुष्य के समान है। फिर उसने दया करके उस मृग को छोड़ दिया तथा उसी दिन से वह नित्य की हत्या भी बंद हो गई और वह वन भी मृगों के ही अर्पण कर दिया गया। इसी कारण से वह मृगों को दिया हुआ वन उस दिन से मृगवन कहलाता है। तो ये कहानियां ये लोग बनाए थे और जैसा कि मैंने बताया कि जातक कथाएं हमेशा ही शिक्षा देती थी लोगों को, शिक्षाप्रद कहानियां थी कि लोग उससे सबक सीखें और उसको वो लोग बोधिसत्व से जोड़ देते थे, कभी बुद्ध से जोड़ देते थे, ताकि लोग जो है ना, इतना बिलीफ था बुद्ध पे, क्रेडिबिलिटी थी। अब देखिए ना, जब एडवर्टाइजमेंट आता है तो बड़े-बड़े जो सेलिब्रिटीज होते हैं उनको लाया जाता है प्रोडक्ट लॉन्च में एडवर्टाइजमेंट के लिए। क्यों? कि लोग इनकी क्रेडिबिलिटी के आधार पर इस एडवर्टाइजमेंट के जो प्रोडक्ट है उसको खरीद लें। तो यहाँ पे बुद्ध जो हैं वो उनका इतना ज़्यादा क्रेडिबिलिटी थी भारत में, भारत के पूरे विश्व में, आज भी है। देखिए ना, I am Buddha बना के अब विदेश से पैसा फंड इकट्ठा कर कर के आ, कितनी नफरत फैला रहे हैं सब। देख लीजिए, बुद्ध के नाम पे विदेश से चंदा आ रहा है, अब वो बुद्धिस्ट नहीं है, जाके उनका पता लगा लीजिए, मजहब धर्म, अब बुद्ध के नाम पर विदेश से चंदा मांग मांग के अपनी झोली भर भर के आप बौद्धों को ही उनका संहार करने में, बौद्धों को ही गाली देने में पैसा वो फंड यूज हो रहा है। ये हाल चल रहा है अभी।
चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। तो वो क्रेडिबिलिटी यूज करके जातक कथाओं के माध्यम से पब्लिक को एजुकेट किया जाता था। तो ये चीज़ें ना बनारस का जो इन्होंने नोट्स लिखा है उसमें इस चीज़ को दिया है कि वहाँ पे जो मृगवन है उसके बारे में हमें ये जातक कथा बताई गई है। फिर ये वहाँ से आगे चल के देखिए ये सब लिखते हैं ना कि उस स्थान को छोड़कर संघाराम से दो तीन ली दक्षिण पश्चिम की ओर चलकर एक स्तूप 300 फीट ऊंचा मिलता है। देखिए 300 फीट ऊंचा स्तूप उनको उस समय मिला था सेवेंथ सेंचुरी में। 300 फीट आप समझते हैं? आज ये लोग बनवा रहे हैं ना वो कितने फीट, दो सौ चौरासी फीट, इतने फीट, इतने फीट ऊंचा। उस समय जो सोचिए तीन तीन सौ फीट ऊंचा ये लोग स्तूप ऑलरेडी बनवा रखे थे। इस उसके आसपास भी बहुत सा स्थान घेर कर एक ऊंची इमारत बनाई गई है जिसमें बहुमूल्य वस्तुएं जड़ी गई हैं और अनेक प्रकार की चित्रकारी खोदकर पत्थर लगाए गए हैं। इसमें आलू की कतारें नहीं बनाई गई है। और यद्यपि शिखर के ऊपर सलाका लगी हुई है, परंतु सलाका मतलब जो लकड़ी होता है, लकड़ी का वो होता है, परंतु उनमें घंटियां नहीं लटक रही हैं। इसके निकट ही एक और छोटा स्तूप है। यह वह स्थान है जहां पर अज्ञात कौंडिन्य, कौंडिन्य इत्यादि पांच मनुष्यों ने बुद्ध भगवान के अभिवादन न करने का निर्णय लिया था। आप देखिए यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखाऊंगा अब आप लोगों को पूरी कहानी इनकी कि ये लोग जो प्रचार फैला रखे हैं कि पांच ब्राह्मण थे, अब वो जो है बुद्ध के शिष्य बने थे। ये huensung के नोट से इसका खुलासा होता है कि वो ब्राह्मण नहीं थे। ये देखिए क्या लिखते हैं। ये पहले तो इन्होंने अज्ञात लिख दिया, अज्ञात कौंडिन्य इत्यादि पांच मनुष्यों ने बुद्ध भगवान के अभिवादन न करने का निर्णय लिया था। अच्छा, क्यों निर्णय लिया था इसके पीछे भी कहानी बताएंगे। यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छा ट्विस्टेड जो कहानी परोसी गई है उसका भी आपका भंडाफोड़ देखने को मिलेगा। आदि में सिद्धार्थ अप, अ, अपनापा भूलकर और कर्म के, देखिए फोर्थ फिफ्थ सेंचुरी से लोग बुद्ध को सिद्धार्थ कहना शुरू कर चुके थे। उनका नाम सुगीति या सुकिति ये नाम था, लेकिन चूंकि जो अश्वघोष हैं उन्होंने सिद्धार्थ लिखा था तो फिफ्थ सिक्स सेंचुरी तक लोग सिद्धार्थ कहना शुरू कर चुके थे। तो सिद्धार्थ अपना नाम भूलकर धर्म के जिज्ञासु बनकर पहाड़ों में बसने के लिए और घाटियों में तपस्या करने के लिए नगर से निकल गए थे। उस समय शुद्धोधन राजा ने तीन सजातीय पुरुषों को, याद रखिए क्या लिखा इन्होंने, तीन सजातीय, सजातीय मतलब अपने ही जाति का, मतलब जो शाक्यवंशी लोग थे तो उन शाक्यवंशियों को तीन शाक्यवंशी थे। और आगे देखिए, अच्छा यहाँ का भी पेज गायब हो गया लगता है, एक मिनट, हम्म, यहाँ का भी एक पेज गायब है।
हम्म, मैं बता देता हूँ। तीन सजातीय पुरुषों को और दो मातुलों को यह आज्ञा दी कि मेरा पुत्र सिद्धार्थ ज्ञान संपादन करने के लिए घर से निकल गया है। उस समय वह अकेला पहाड़ों और मैदानों में घूम रहा होगा अथवा वन से एकांतवास कर रहा होगा, इसीलिए मेरी आज्ञा अनुसार तुम लोग जाकर पता लगाओ। तो देखिए, तीन सजातीय यानी उनके ही जाति के थे, जिस जाति के बुद्ध थे। वह जाति मतलब उस समय जाति तो होती नहीं थी, वंश थी, शाक्यवंशी लोग थे, तो उनके ही जो खर खानदान के लोग होंगे वो लोग होंगे, कबीले के उनके जो लोग होंगे, तो वो लोग। और दो मातुल थे, मातुल मतलब जो उनके उसमें रहे होंगे सेना वगैरह में, जो उनकी आज्ञा वगैरह पालन करते होंगे वो लोग थे। तो ये पांच लोग जो हैं गए थे और इनको भेजा किस लिए था, तो ये इनने भेजा था, इनके पिता जो शुद्धोधन लिखा जा रहा है वो भेज रहे हैं। और पता है यहाँ पे से क्या पता चलता है, यहाँ से एक बहुत बड़ा भंडाफोड़ होता है कि ये पांच बंदे गए थे बुद्ध का साथ देने के लिए, बुद्ध को घर वापस लाने के लिए नहीं गए थे। ये देखिए, इस बात को समझिए कि बुद्ध को ये जो बंदे हैं ये गए थे उनका साथ देने के लिए, क्योंकि इनके पिताजी कह रहे हैं कि भाई ये जो है ना वो अके एकांतवास में वो कर रहा है, घूम रहा है जंगल में, पहाड़ में, तो तुम लोग जो है आज्ञानुसार जाकर उसको पता लगाओ कि वो कहाँ रहता है और उसका साथ दो। ये ये कह रहे हैं सेवन सेंचुरी में ये कहानी प्रसिद्ध थी। आज आप, आपको क्या बताया जाता है कि पांच ब्राह्मण वहां तपस्या कर रहे थे और बुद्ध गए तो वो सब जो है इनके साथ तपस्या करने लगे, और फिर जो है जब बुद्ध उधर से आ गए ज्ञान प्राप्ति करके तो ये उनके चेले बन गए। सच्चाई ये नहीं है दोस्तों, दोस्तों ये सच्चाई है कि वो इन्होंने उनके पिताजी ने खुद भेजा था कि अरे तुम लोग जाओ उसके साथ, और लोग क्या कहते हैं कि अपनी पत्नी को और बेटा को छोड़ के चल दिए थे। अरे बेवकूफ़ो, जो बंदा अपनी पत्नी को और बेटे को छोड़ दे देगा, उसके पिताजी उसका साथ देने के लिए पांच लोगों को और घर से थोड़े भेज देंगे हैं कि जाओ उसको सहायता करो, उसको देखो कहाँ पे है, उसका सहायता करने के लाने की बात नहीं हो रही है, सहायता करने की। इसका मतलब ये हो रहा है कि ये लोग सब लोग सहमत थे कि हाँ ठीक है आप गए हैं, दैट इज ओके. और वहां पे जो जल बंटवारा और जो निष्कासन की बात आई थी वो यहाँ से कहानी ज्यादा सत्यापित और सही प्रतीत होती है huensung के नोट से। अब आगे देखिए इसमें क्या लिखा है। ये लिखते हैं, इसीलिए मेरी आज्ञा अनुसार तुम लोग आगे तुम लोग जाओ, पता लगाओ और उसे सहायता दो। इस काम के करने में तुम लोग अपनी मेहनत में कुछ कसर न रखना, क्योंकि तुम्हारा संबंध उसके बहुत पास का है। अब कह रहे हैं कि तुम्हारा संबंध उसके बहुत पास का है, मतलब तुम लोग उसके बहुत करीबी हो। पांचों आदमी आज्ञानुसार साथ साथ जाकर देश विदेश में उनको ढूंढने लगे। वे पांचों आदमी जब ढूंढते ढूंढते उस स्थान पर पहुंचे जहां पर राजकुमार थे, तब उनमें से दो पुरुष जो कठिन तपस्या के विरोधी थे। अब देखिए जो जो ये जैनी वगैरह थे, आजीवक लोग थे, जैनियों का तो नहीं पता चलता, आजीवकों का पता चलता है।
तो वो लोग जंगल में रहते थे, श्रमण लोग तो वैसे भी जंगल में रहते थे, तो वो लोग तपस्या करने का मतलब अपना चिंतन मनन जो भी करते होंगे तो वो करते थे। तो इन सब के ये जो है ना, ये दोनों लोग विरोधी थे। जैसे कोई अगर व्रत व्रत कर रहा है, ये कर रहा है, तो उनके ये दोनों विरोधी थे। तो इससे ये भी पता चलता है कि ये लोग जो कहानी बना रखे हैं कि जंगल में जो साधु थे, साधु ऋषि लोग थे, या बुद्ध गए थे, तो उनका विरोधी बुद्ध के घर वाले कैसे हो सकते हैं? इसका मतलब कि जो जंगल में जो जिस जिस वर्ग के लोग थे उसके ठीक उल्टे वर्ग के बुद्ध के घर के लोग थे, तभी तो उसका विरोधी होगा ना। तो यहाँ पे ये बात लिखा हुआ है कि वो जो दो पुरुष, पांच में से जो दो पुरुष थे वो कठिन तपस्या के घोर विरोध विरोधी थे और राजकुमार को देखकर कहने लगे, इस प्रकार की तपस्या सन्मार्ग के विपरीत है, ये अच्छी बात नहीं है, ये तपस्या उपस्या बेकार चीज है, क्योंकि ज्ञान की प्राप्ति सुखपूर्वक साधन करने से होती है। यही बुद्ध मार्ग का भी नियम है कि भैया ये सब बकवास चीज है, शरीर को कष्ट देना, ये बुद्ध मार्ग का नियम है ना। लेकिन बुद्ध ने इन चीजों को भी छोड़कर हर उस घाट का पानी चखा जो उस समय प्रचलित थी कि भैया तपस्या लाओ मैं तपस्या कर देता हूँ, मतलब वो निराहार रहना है, ला भाई मैं निराहार भी रह के देख लेता हूँ, व्रत करना है, ला भाई व्रत करके भी देख लेता हूँ, सारा काम किए थे। तो ये मना कर रहे थे दो, परंतु राजकुमार कठिन तपस्या कर रहा है, इस कारण हम उसके साथ नहीं रहेंगे। अब वो दोनों कह रहे हैं कि यार ये तो हमारी बात ही नहीं मान रहे हैं, हम लोगों के यहाँ ये सब तपस्या फपस्या ये सब होता नहीं है, देखो ये कर रहे हैं, अब आप इनके साथ नहीं रहेंगे। यह विचार करके दोनों चले गए। अच्छा, जब दोनों चले गए और ज्ञान की प्राप्ति के लिए अलग रहने लगे। राजकुमार ने छह वर्ष तक तपस्या करके भी जब ज्ञान नहीं पाया, तब अपने व्रत को छोड़कर खीर खाने के लिए, जो सुजाता नामक एक कन्या दी थी, वो जब दी थी, मतलब व्रत में एक दिन बहुत उनको दिक्कत हो गई। तो अच्छा यहाँ पे आ गया, ये सामने आपको यहाँ पे दिख रहा। हाँ, तब अपने व्रत को छोड़कर खीर खाने पर प्रस्तुत हो गए और कदाचित ऐसा ही करने से परम ज्ञान प्राप्त हो जाए। मतलब ए, हुआ क्या, देखिए इसका भी इन लोगों ने बहुत ब्राह्मणीकरण किया इस स्टेटमेंट का, इस चीज को ध्यान से समझिएगा। ये व्रत कर रहे थे, खाना पीना नहीं खाए थे। जब खाना पीना नहीं खाए थे और लगातार व्रत कर रहे थे, तो इनको हुआ क्या कि ये मरने की स्थिति में थे। अभी आप जाएंगे तो पाकिस्तान में एक मूर्ति मिली है जिसमें इनके ना पेट की हड्डियां हड्डियां दिख रही हैं। तो वो चीज दिखाया गया कि बिल्कुल हड्डी हड्डी हो गए थे। तो फिर इनको लगा ना कि अब मैं मर जाऊंगा, बेहोश हो गए थे। तब वो लड़की जो थी उधर से गुजर रही थी सुजाता, वो लाके उन खीर लेके जा रही थी, वही खीर दी उनको कि लो तुम ही खा लो, मर जाओगे। तब वो खाए थे। इस स्टेटमेंट को इन लोगों ने क्या बता दिया है कि खीर खा के उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। खीर खा के उनको ये ज्ञान की प्राप्ति हुई कि व्रत नहीं रखना चाहिए, ठीक है ना। <laughs> उनका दोस्त जो है, उनके घर परिवार वाले जो दो थे, वो पहले ही बता चुके थे कि भैया ये मत करो, ये सब बकवास चीज है व्रत व्रत। आ ये खीर खा जब खाएं तब इनको पता चला कि सुकून जो है खाने पीने में है, बकवास चीज है निराहार रहना। ये ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
तो तब इन तीन आदमियों ने इस बात पर शोक करते हुए कहा। अब देखिए पांच में से तो दो इसके विरोधी थे, वो तो कहते थे कि नहीं खाना पीना चाहिए, तीन ऐसे थे जो ये कहते थे कि नहीं व्रत रखना चाहिए। तो वो जो तीन थे व्रत रखने की बात, तो उन्होंने कहा कि इसका ज्ञान अब परिपक्व होने को ही था, परंतु सब नष्ट हो गया। छह वर्ष की कठिन तपस्या एक दिन में ही मिट्टी पलीद हो गई। मतलब कह रहे हैं कि छह साल से ये काम हम लोग कर रहे थे, यहाँ पे थे, और छह साल तक हम लोगों ने जो जो चीजें थी विधि थी, अब अंतिम विधि थी कि भैया भूखे रहना है, तो ये तक खाना पीना खा लिया, खाना पीना खा लिया तो अब तो भ्रष्ट कर दिया, अब इसको कहाँ से ज्ञान मिलेगा। तो ये तीनों आदमी वहां से उठकर उन दोनों आदमियों को ढूंढने के लिए वहां से निकल लिए। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से कई चीजें भंडाफोड़ हो रही है। पहला भंडाफोड़ ये हो रहा है इनका कि लोग कहते हैं कि छह साल तक भूखे थे, वो फेक न्यूज है। छह साल तक यहाँ भूखे रहने की बात ही नहीं हुई है। यहाँ पे तो बात हो रही है कि छह साल में अलग अलग विभिन्न अवस्था में विभिन्न विभिन्न कर्म किए थे। कभी एक पैर पर खड़ा होकर रहे थे, कहीं पे विपश्यना किए थे, कभी निराहार रहे थे। वो तो छह साल वाला वो बात फर्जी है, फेक है, झूठ, फेक न्यूज है। जिसको फेक चेकिंग करवानी हो आके पढ़ ले नोट्स, ये huensung का लिखा हुआ है सेवन सेंचुरी का। अच्छा, इसके बाद से वो बात भी झूठी निकल गई कि ये पांचों ब्राह्मण थे, एक वो भी झूठी निकल गई। तीसरी बात कि ये घर से भाग के गए थे, ये बात भी झूठी निकल गई, क्योंकि इनके पिताजी पांच व्यक्तियों को सपोर्ट के लिए भेज रहे हैं, ये भी देख लीजिए। अच्छा, अब इसके बाद से क्या होता है, निकले जो पहले से अलग थे, मतलब वो तीनों चले आए उन दोनों को ढूंढने के लिए कि भैया तुम लोग कहाँ हो, तो लगा खाने पीने, वो तो धर्म भ्रष्ट कर दिया। तो उन लोगों को पाकर वे तीनों बड़े ही दुख से कहने लगे, राजकुमार स, सर्वार्थ सिद्ध ने शून्य घाटियों में निवास करने के लिए राजभवन त्याग दिया था तथा रत्न और, देखिए अब बुराई चल रही है उनकी, अब वो खाना खा लिए है ना, व्रत तोड़ दिए हैं तो बुराई चल रही है। क्या कह रहे हैं सब कि राजकुमार स्वार्थ सिद्ध ने शून्य घाटियों में निवास करने के लिए राजभवन त्याग दिया था तथा रत्न और वस्त्र हटाकर मृग चर्म को धारण किया था। यह पुरानी बात हम लोगों की जानी हुई है। यहाँ आकर देखा तो उनको सद्धम और उसके फल को प्राप्त करने के लिए पूर्ण बल और बुद्धि के सहित कठिन तपस्या करते पाया, परंतु अब उन्होंने उस तपस्या को भी छोड़ दिया है और एक ग्वाला पुत्री, ये देखिए क्या लिख रहे हैं, ग्वाला पुत्री, वो जो लड़की उनको खीर खिलाई थी वो लड़की ग्वाला की बेटी थी। ये पॉइंट आपको ध्यान दीजिएगा। अभी आज की डेट में जितने भी ग्वाला लोग हैं उन लोगों को किसी ने पकड़ा दिया है, कृष्ण का एक झुंझुना पकड़ा दिया है, वो लोग समझ नहीं पाते हैं कि उनका जो कनेक्शन है वो बुद्ध से है। यहाँ पे भी बात आती है कि वो लड़की जिसने बुद्ध की जान बचाई वो ग्वाला लड़की थी। अच्छा, कुछ आजकल ये प्रचारित कर दिए हैं कि जो यादव लोग हैं, जो ग्वाला लोग हैं, विदेशी हैं।
ये देखिए ब्राह्मण कितना चतुर है, खुद विदेशी का तमगा हटाने के लिए ही <laughs> ग्वाला लोग को ही विदेशी बता दिया है। जबकि यहाँ पे साफ-साफ ये बात आ रहा है, सेवन सेंचुरी में लिख रहे हैं कि बुद्ध के समय में जो लड़की उनको खिलाई थी वो ग्वाला पुत्री थी, यानी कि उस समय भी जो ये यादव लोग थे, जो ग्वाला लोग थे, उस समय अवेलेबल थे, उस समय भारत के मूल निवासी लोग में थे। ये बात यहाँ से भी सत्यापित होती है। तो और दूसरा चीज कि ये लोग ब्राह्मण धर्मी नहीं, ये तो बुद्ध का सपोर्ट कर रहे हैं। तभी तो जो सुजाता हैं, जो ग्वाला पुत्री हैं, इनका तो स्तूप मिला है बोध गया में, इतना बड़ा भयंकर मिला है, लिखा भी हुआ है वहां पे। ऐसा नहीं है कि केवल स्तूप मिल गया लोगों ने क्लेम कर दिया ये सुजाता का है। जैसे ये लोग किसी भी मिलता है कुछ भी बोल देते हैं हमारा ब्रह्मा विष्णु में, नहीं भाई साहब, उस पर लिखा हुआ है बाकायदे कि ये सुजाता का स्तूप है बोध गया में, मैंने दिखाया है वीडियो 117 में। तो ये अब यहाँ पे देखिए कि उनके हाथ से इन्होंने खीर ग्रहण किया है, तो अब ये कहते हैं कि अब हमारा विचार है कि वो बंदा अब कुछ नहीं कर सकता है। ये ये यहाँ पे ये बात चल रही है, ये आपस में डिस्कस कर रहे हैं। अब उन दोनों आदमियों ने उत्तर दिया, वाह महोदय, आपने अब जाना कि राजकुमार <laughs> पागल सरीका है। अब ये जो दोनों आए थे सहायता करने, वो उनकी बात सुनिए, वो कह रहे हैं कि अच्छा राजकुमार तो पागल है, ये तो हम लोग बहुत पहले बोले थे। अजी जब वह अपने घर में रहता था और आदर सत्कार के साथ सब प्रकार के आनंद भोग करता था, उस समय पागलपन के ही कारण तो वह अपने चक्रवर्ती राज्य को छोड़कर निकृष्ट पुरुषों के साथ जीवन व्यतीत करने के लिए निकल आया। देखिए यहाँ पे लिख रहा है निकृष्ट पुरुषों, मतलब जंगल में जो लोग रहते थे उनको ये बोल रहा है कि निकृष्ट पुरुषों के साथ ये यहाँ पे व्यतीत करने आया। तो यहाँ त्याग की बात आ रही है कि बुद्ध ने एक बड़ा त्याग किया था। और कौन मूर्ख व्यक्ति होगा जो इनके त्याग को कहेगा कि गलत कर दिया। अरे वो त्याग कर रहा है बंदा, भोग नहीं रहा है, त्याग कर रहा है। राम की जो काल्पनिक कहानी परोसी गई है उसमें राम जो है बीवी को ही त्याग कर दे रहा है, जंगल में गर्भवती बीवी को फेंक दे रहा है और खुद राज भोग रहा है। यहाँ पे बुद्ध जो है बीवी बच्चे इनके राज में हैं, राज भोग रहे हैं, ये खुद ही कष्ट उठाने आ गए हैं। यहाँ पे ये बातें चल रही हैं। तो यहाँ पे जो है अब ये कह रहे हैं कि उसका नाम सुनते ही दुख उमड़ आता है। इधर भगवान बुद्ध का यह वृतांत है कि वह सम्यक संबुद्ध बनकर देवता तथा मनुष्यों के शास्ता हो गए और निरंजना नदी में स्नान करके बोधिसत्व के नीचे आसीन होकर विचरने लगे। किसको विशुद्ध धर्म का उपदेश देकर सन्मार्ग पर लाऊं? उनका ध्यान उद्धक रामपुत्र की ओर गया और वह व्यक्ति तपस्या करके नव संज्ञान संज्ञायतन ध्यान की अवस्था तक पहुंच चुका है। उसे यदि उपदेश दिया जाए तो अवश्य फलीभूत होगा और वह उसे ग्रहण भी शीघ्र कर लेगा। और दो मातुलों को आज्ञा दी। अच्छा, पेज इधर उधर हुआ था, यहाँ पे वो पेज था जो उस समय मिस कर गया था कि उन्होंने पांच जो है आदेश दिया था। हम्म हम्म। तो यहाँ पे अब आते हैं कि स, हाँ, तो उसी समय, हाँ, अभी उनको फिर एक से कहानी सुनाई गई है यहाँ पे, ठीक है ना, एक और कहानी सुनाई गई है।
एक मिनट, पेज थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है। हम्म, या अच्छा, ये जो खीर वाला है कि ये जो सुजाता लड़की है ये खीर दे रही है बुद्ध को, उसका ये चित्र है। हम्म, तो अब यहाँ पे बुद्ध जो हैं वो ये कहते हैं कि भगवान तथागत बुद्ध को अपने अपूर्ण ज्ञान पर फिर शोक हुआ तथा पुनः विचार करके उन्होंने कहा कि मृगदाओं में पांच परिव्राजक हैं, तो जो अवश्य सर्वप्रथम उपदेश को ग्रहण करेंगे। तो अच्छा, उन्होंने पहले जो सोचा था कि उस लड़के को दूंगा तो उसको नहीं दिए थे और वो चले गए थे। पांच जो ये आए थे इनको वो चले गए थे अपना ज्ञान देने के लिए, जो अवश्य सर्वप्रथम उपदेश को ग्रहण करेंगे। यह विचार कर तथागत भगवान बोधि वृक्ष के नीचे से उठे तथा अपने प्रकाश से दिशाओं को प्रकाशित करते हुए अनुपम छवि को धारण किए हुए मृगदाओं में पहुंचे। मृगदाओं मतलब वही सारनाथ की बात हो रही है। और उन पांचों परिव्राजकों को धर्मोपदेश देने के लिए निकट गए। वे लोग उनको दूर से देखकर कहने लगे, अरे ये देखो सिद्धार्थ आते हैं, वर्षों तपस्या करने पर भी बुद्धत्व लाभ कर तब धैर्यच्युत होकर हमारे पास आते हैं, परंतु हमें इस समय चुप रहना चाहिए, यहाँ तक कि इनकी आओ भगत के लिए अपनी जगह से हटना उठना भी न चाहिए। अच्छा, ये तिरस्कार की बात कर रहे हैं सबके। अच्छा, आ गए, गए थे ज्ञान प्राप्ति करने, मिल गया ज्ञान, मतलब तिरस्कार की भावना इन लोगों के मन में आ रही है। तब तथागत भगवान अपने मनोहर स्वरूप से संसार को विमोहित करते हुए ऐसा रीति से धीरे धीरे उनके निकट गए। वे लोग अपनी प्रतिज्ञा को भूल गए तथा बड़ी श्रद्धा से उठकर दंडवत करते हुए उनके चरणों में गिर पड़े। तथागत भगवान बुद्ध ने शनैः शनैः उनको विशुद्ध धर्म का उपदेश देकर कृतार्थ किया। विश्राम के समय समाप्त होने पर लोग पुनीत फल के अधिकारी हो गए। तो ये दोस्तों आपको बनारस और सारनाथ की जो नोट्स इन्होंने कंपाइल किया है उससे पता चलता है कि जो बुद्ध को कहा गया है कि उन्होंने आकर भारत में कैसे किसको वो दिया था, ज्ञान दिया था, या जो पांच बुद्ध थे उनके बारे में बताया गया कि वो ब्राह्मण थे, वो चीज़ डिबंक होती है। कुल मिला के मुझे पूरी स्टोरी दिखाने का ये पर्पस था कि जब आप पूरा सीन ही देख लेते हैं इस पुस्तक का, तब आपको पता चलता है कि एग्जैक्टली सेवेंथ सेंचुरी में क्या कहानी थी और कैसे स्लाइटली आज इस कहानी को बदल दिया गया है। इतने बड़े-बड़े, मैं तो देखा हूँ कि अपने को कुछ लोग भंता बना रहे हैं, पता नहीं भंते हैं भी कि नहीं हैं, और वो ऐसा प्रचारित करते फिरते हैं कि बुद्ध जो है वो पांच ब्राह्मण उनके शिष्य थे। बताइए, ये आपने पढ़ा सेवेंथ सेंचुरी में, अब कम से कम जो अश्वघोष थे वो पहली दूसरी सदी के बताए जाते हैं, दूसरी तीसरी सदी के बताए जाते हैं। तो उनके बाद से जो नज़दीकी इस, उनका तो किताब मिला नहीं एक्चुअल, आज जो मिला है संस्कृत में लिख के इन लोगों ने ब्राह्मणीकरण कितना किया होगा वो अलग ही बात है।
लेकिन कम से कम सेवेंथ सेंचुरी में जो बंदा उस कहानी को लिख के जा रहा है वो तो ज़्यादा सच्चाई के करीब होगी ना। तो यहाँ से तो पता चल रहा है कि वो पांचों ब्राह्मण कतई भी नहीं थे, ये इनके ही जाति के लोग थे। अब कोई कह दे कि बुद्ध ही फिर ब्राह्मण थे, कहो ना फिर आके कि बुद्ध ही ब्राह्मण थे, सब लोग ब्राह्मण थे उस समय, सारा इंसान ही ब्राह्मण था, फिर आके कहो फिर फिर तो सारा मामला ही खत्म हो जाना है ना। तो ये आप यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि ये चीज़ जो है ना huensung से यहाँ से डिबंक होती है। और दूसरा चीज़ क्या मिलता है कि सम्राट अशोक के इतने स्तूप और सारी चीज़ें उस समय बनारस, सारनाथ इन सब में अवेलेबल थी और ब्राह्मण धर्म का तनिक भी नामो निशान नहीं मिलता है तब भी। फिर इसके बाद से जो है आगे इसी तरह की बातें जो है आती जाती है, ये सारा चीज़ दिखाते जाते हैं कि कैसे कैसे और वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बनी थी। कुछ कहानियाँ भी जो उनको सुनाई गई थी वो यहाँ पे वो बताते हैं। और इस तरह से पूरा बनारस का जो है वृत्तांत वो दिखाते हैं। हम्म, अच्छा यहाँ पे एक और कहानी है, उसको भी मैं दिखा देता हूँ क्योंकि उसको भी सोशल मीडिया में ना बहुत ही गलत ढंग से प्रचारित किया गया है। ये लोग कहते हैं कि बौद्ध मार्ग में कहा गया है कि चांद पे खरगोश रहता है। तो दरअसल ये जातक कथा है और <laughs> जातक कथा में ये बात है भी नहीं कि चांद पे खरगोश रहता है। इसका भी मेंशन किया है huensung ने। ये देखिए कितनी भ्रामक चीजें लोग प्रचारित करते हैं, एक्चुअल में नोट्स वो सही से पढ़ते नहीं हैं। नोट्स में क्या लिखा हुआ है आपको ये बात समझना होगा। यहाँ पे एक कहानी आती है, इसको थोड़ा सा समय लगेगा, शुरू से ही बता देता हूँ। इस झील के पश्चिम में एक स्तूप तीन जानवरों का है। इस स्थान पर बोधिसत्व ने अभ्यास काल के दिनों में अपने शरीर को भस्म कर दिया था। कल्प के आरंभ में तीन पशु अर्थात एक लोमड़ी, एक खरगोश और एक बंदर। यहाँ शरीर को भस्म करने का मतलब ये नहीं है <laughs> कि वो जल के मर गए थे। शरीर को भस्म करने का मतलब जब वो व्रत में थे और उनकी हड्डियां हड्डियां दिख रही थी, उसकी बात हो रही है। तो यद्यपि इन तीनों की प्रकृति भिन्न थी। देखिए तीन जानवर हैं, कौन-कौन? लोमड़ी है, खरगोश है और बंदर है। ये कहानी उनको बताया गया था सेवेंथ सेंचुरी में, तो जातक कथा थी बेसिकली। तो परंतु वास्तव में वह परस्पर परम मित्र थे और बोधिचर बोधिसत्व चर्या का अभ्यास करते थे। एक दिन देवराज शक्र, देखिए यहाँ पे लिखा है ना देवराज शक्र लिखा हुआ है। अब बेसिकली ये तलाबे स भी नहीं है, स क क है, ये क्र लिख दिया गया है हिंदी में। बेसिकली दंती स वाला स, आधा क अ क, ये लिखा होता है। ये लोग अब क्या कर दिए हैं कि जहां जहां शक्र लिखा होगा वहां वहां इंद्र लिख देंगे।
ये भी इन लोगों ने चोरी किया हुआ है, इनका इंद्र भी चोरी का माल है ब्राह्मणों का। तो ये इसमें कहानी आता है कि एक दिन देवराज शक जो हैं, इन तीनों की परीक्षा के लिए एक बूढ़े मनुष्य का स्वरूप बनाकर उस स्थान पर आए और उन तीनों को संबोधन करके पूछा कि तुम लोगों को कुछ कष्ट और भय तो नहीं है? तो उन्होंने उत्तर दिया, हम लोगों को कोई दुख नहीं है, हम लोग बड़ी प्रसन्नता से कालयापन करते हैं, यहाँ जहाँ हमारी इच्छा होती है विश्राम करते हैं, जहाँ इच्छा होती है सैर करते हैं, हम लोगों ने परस्पर मेलजोल भी बहुत है, इस कारण हम लोग बहुत सुखी हैं। वृद्ध पुरुष ने उत्तर दिया, हे मेरे बच्चे, इसी बात को सुनकर कि तुम लोग बड़े प्रेम और मेलजोल से रहते हो, मैं बहुत दूर से चलकर तुम्हारे पास आया हूँ। तो ये एक कहानी बनाई जाती थी जातक कथाओं के, पूरा यही थीम इन लोगों ने अपने ब्राह्मणिकल सिस्टम में कॉपी किया है। इनका भी बेस बदल के आ जाता है इंद्र चमत्कारिक शक्ति से, इससे उससे, इस तरह से। तो देखिए आगे अब ये क्या कहते हैं कि उसके प्रेम में मैंने वृद्धावस्था और पौरुषहीनता का कुछ विचार नहीं किया और तुमसे मिलने यहाँ तक चला आया, बूढ़ा का रूप धर के आया था। परंतु इस समय मैं क्षुधा से बहुत पीड़ित हूँ। अब बताओ तुम लोग कौन सी वस्तु मुझे खाने के लिए दे सकते हो? तो उन्होंने उत्तर दिया, आप थोड़ी देर का अवकाश कीजिए, हम लोग जाकर भोजन का प्रबंध करके लाते हैं। तो देखिए तीन जानवर थे और तीनों जो बोलते हैं कि भैया आप यहीं रुकिए, हम आप लोग खाने का प्रबंध करते हैं। अब देखिए ये कैसे प्रबंध करते हैं। यह कहकर वे तीनों विभिन्न मतावलंबी भोजन की तलाश में निकले। यद्यपि उन तीनों का अभिप्राय एक ही था, परंतु भोजन प्राप्त करने का ढंग अलग-अलग था। लोमड़ी एक नदी में घुस गई, उसमें से एक बड़ी मछली पकड़ के लाई कि ये भैया हम खिलाएंगे शक राजा को। और बंदर ने जंगल में जाकर अनेक प्रकार के फल और फूलों को इकट्ठा किया तथा दोनों अपनी अपनी भेंट लेकर वृद्ध के निकट पहुंचे। तो देखिए क्या हुआ, लोमड़ी मछली लेकर आई और बंदर जंगल से फल फूल इकट्ठा किया, ये लेकर आ गए। अब खरगोश जो है इधर उधर बहुत दौड़ धूप करके करता रहा, उसको कुछ नहीं मिला, वो खाली हाथ ही चला आया। अब बूढ़े आदमी ने उससे कहा कि मुझे मालूम होता है कि तुम्हारा मेल इन दोनों लोमड़ी और बंदर से नहीं है। मेरी इस बात की सत्यता इसी से प्रकट है कि वे दोनों, वो दोनों ले आए थे ना, लोमड़ी और बंदर ले आए थे, खरगोश ही नहीं ले पाया था। तो इंद्र कह रहे हैं कि तुम्हारा इन लोगों से मेल नहीं है, तो मेरे लिए बड़ी प्रसन्नता से भोजन का प्रबंध कर लाए ये दोनों, परंतु तुम खाली ही हाथ लौट आए, तुमने मुझे कुछ भी लाकर नहीं दिया। खरगोश को यह बात सुनकर बड़ा शोक हुआ। उसने बंदर और लोमड़ी से कहा, भाई यहाँ पर एक ढेर लकड़ियों का इकट्ठा कर दो तो मैं कुछ भेंट कर सकूंगा। उन दोनों ने उसकी आज्ञा अनुसार इधर उधर से लाकर लकड़ी का घास का ढेर लगा दिया और जब वह ढेर अच्छी तरह जलने लगा तब खरगोश ने कहा, हे महाशय, मैं एक छोटा और अशक्त जंतु हूँ, यह बात मेरी सामर्थ्य के बा, से बाहर है कि मैं अप, आपके लिए भोजन प्राप्त कर सकूं, परंतु मेरा यह शरीर अवश्य आपकी क्षुधा को मिटा देगा। देखिए कितनी जबरदस्त कहानी है। एक खरगोश जो है वो कहता है कि मैं भी किसी दूसरे को पकड़ के लाऊंगा जीव को, उसको आप खाइएगा। अब मैं भी तो एक जीव ही हूँ। लकड़ी जला दीजिए, जला दो दोस्तों, मैं उसी पर बैठ जाता हूँ, आप जल भुन जाऊंगा, आप मुझे ही खा लो। दूसरे की हत्या करने के बजाय मैं अपनी ही जान दे दूंगा। तो देखिए जातक कथाएं जो होती थी ना, कितनी मर्म स्पर्शी होती थी कहानियां। ये चीजें यहाँ पे है। अभी देखिए आगे क्या होता है इसमें। यह कहकर वह अग्नि में कूद पड़ा और भस्म हो गया। तब वृद्ध मनुष्य ने अपने असली स्वरूप को प्रकट करते और उसकी हड्डियों को बटोर कर बड़े संत संपत मन से लोमड़ी और बंदर को संबोधित करके कहा, मैं इसकी वीरता पर मुग्ध हो गया हूं। इसने वह काम किया जो आज तक किसी धर्मिष्ठ से न हो सका था। इस कारण मैं इसे चंद्रमा की मूर्ति में स्थान देता हूं। देखिए चंद्रमा को जब आप ध्यान से देखेंगे तो आजकल ये लोग प्रचार फैलाते हैं कि देखो चंद्रमा में ना खरगोश जैसा आकार दिखता है। ये कहानी जो है यहाँ से आती है कि इन्होंने उस इस कहानी में बताया गया, आप किसी ने पूछा होगा कि भैया वो जो अ, अ, चंद्रमा है उ, अ, उस पर ये कैसा चिन्ह दिख रहा है। कुछ लोग बोलते हैं कि अ, उसने दो टुकड़े कर दिए, अ, मोहम्मद ने दो टुकड़े करवा दिए थे। कोई बोलता है कि पहाड़ उसमें दिखते हैं। तो ये उस समय कहानियां सेवेंथ सेंचुरी के समय में ये चीजें फैलाई गई थी कि उ-, उसका आकार अगर खरगोश की तरह दिखता है तो वो इंद्र ने उसको आशीर्वाद दिया था, इस तरह की चीजें। तो ये कथाएं हैं दोस्तों, ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी कि ये कथा उस समय भी प्रचलित हो चुकी थी। तो वही यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं huensung कि ये कथा ब-, बताई गई थी। तो अब इसमें क्या होता है कि हाँ, म-, इस कारण मैं इसे चंद्रमा की मूर्ति में स्थान देता हूं जिससे इसकी कृति का कभी नाश न हो। तो इसी कारण लोग अब भी कहा करते हैं कि चंद्रमा में चौगड़े मतलब खरगोश का वास है। इसी घटना को लेकर लोगों ने इस स्थान पर स्तूप बनवाया है। तो ये स्तूप उनको देखने को मिला था वहां पे। यहाँ पे थोड़ा सा हमें ये बात समझना होगा दोस्तों कि इसमें जो कथानक है वो कह रहे हैं कि मैं जो चंद्रमा की मूर्ति है वहां उसका स्थान मैं दे रहा हूं। यहाँ पे ये भी बात नहीं हो रही है कि चंद्रमा पर मैं तुम्हें जीवन दे रहा हूं कि वहां पे खरगोश रहता है या तुम जाके वहां पर रहोगे, ऐसी कोई बात नहीं हो रही है। या चंद्रमा पे जीवन है इसकी भी कोई बात नहीं हो रही है दोस्तों। ये चीज आपको समझनी होगी। मैंने देखा सोशल मीडिया में बहुत सारे लोग इस तरह का भ्रम फैला रखे थे कि, अ, जो बुद्ध हैं उन्होंने कहा है कि चंद्रमा पे जीवन होता है। यहाँ पे बुद्ध का जिक्र ही नहीं है दोस्तों।
ये सेवन सेंचुरी में huensung ने वो कहानी बताई कि ये यहाँ पे एक स्तूप है और वो स्तूप को कहा जाता है कि ये खरगोश जो है, एक खरगोश जलकर भस्म हुआ था, उसके लिए ये स्तूप डेडिकेटेड किया गया था और उसके पीछे ये कहानी है, इसकी बात हो रही है। चंद्रमा पे जीवन है या खरगोश रहता है, इसकी यहाँ पे कहीं बात ही नहीं है। तो वो पूरी तरह से फेक न्यूज है दोस्तों, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो इसके बाद से फिर जो है अब आगे यहाँ पे समाप्त हो जाता है बनारस का सेक्शन। इसके बाद से वो चेंचू देश में चले गए 300 ली आगे चलकर गंगा पार करके। तो ये थी दोस्तों आज का जो हम बताना चाहते थे आप लोगों को, जो दिखाना चाहते थे कि बनारस के बारे में क्या-क्या चीज़ें huensung ने लिखी है, कुछ लोग किस तरह से इस, इसको गलत ढंग से प्रस्तुत करते हैं, सच्चाई क्या है, वो दोनों चीज़ मैंने आप लोगों को दिखा दी, कहानी भी दिखा दी। बाकी आप सब जो है, अ, समझ सकते हैं कि एग्जैक्टली किस तरह से भ्रामक प्रचार किया जाता है। अच्छा चलिए अब देखते हैं कि कुछ साथियों के सुपर चैट आए थे इस माध्यम इस बीच में, तो उसको भी हम लोग चेक कर लेते हैं। और तब तक मैं जो है लिंक भी आप लोगों को प्रोवाइड करा देता हूँ। अ, जिन भी साथियों को जुड़ना है, जिनको डिबेट करना है, बेसिकली मैं चाहता हूँ कि जो नए साथी हैं वो लोग जुड़ें, जिनको कुछ डाउट्स हैं वो लोग जुड़ें, और साथियों उनको भरपूर मौका दीजिए। जो लोग डिबेट करना चाहते हैं ना उनको मौका दीजिए, उनको आने दीजिए, क्योंकि वो लोग जब तक आएंगे नहीं, उनकी व्यथा क्या है, दिक्कत क्या है, वो रखेंगे नहीं, तब तक, अ, चीज़ें क्लियर नहीं हो पाएंगी। तो मैं चाहता हूं कि जो लोग डिबेट करना चाहते हैं वो लोग प्रेफरेंस दूंगा मैं उनको, आए वो। और जिनको, अ, नहीं मिल पा रहा है लिंक, वो प्राइवेट चैट में भी, चैट में बता सकते हैं, उनको मैं अलग से फिर से प्रोवाइड कराऊंगा मैं। अच्छा, यहाँ सुपर चैट आया था राजकुमार जी का, ये लिखे थे जय भीम जय मूल निवासी 85 सर जी नमो बुद्धाय जय संविधान। जी बहुत शुक्रिया आपका राजकुमार जी। इसके बाद से आया था प्रयाग सिंह जी का, आपका भी बहुत शुक्रिया। अमित तिवारी जी का आया था जय भीम आप सबको, आपका भी बहुत शुक्रिया अमित जी। और आर एस जी जी का भी सुपर स्टिकर था, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रकाश पर्व, इनका भी आप, इन्होंने लिखा था जय भीम जय Bharat, warm regards to rational world. जी बहुत शुक्रिया आपका प्रकाश जी। और वर्ल्ड ह्यूमैनिटी जी का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया वर्ल्ड ह्यूमैनिटी जी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखें कौन-कौन लोग आए हुए हैं। हम्म, चलिए यहाँ पे राकेश कुमार आए हुए हैं, इनको लेते हैं, बात करते हैं इनसे, क्या कहना चाहते हैं ये। जी राकेश जी बताएं।
हुँ। आपकी काफ़ी ज़्यादा बैकग्राउंड साउंड आ रही है।
हेलो।
राकेश कुमार आप हमें सुन पा रहे हैं? हाँ, बोलें, बोलें।
हाँ जी सर, आपको आवाज आ रही है मेरी सर?
आ रही है आ रही है।
सर आपको आवाज आ रही है मेरी? हाँ सर, मैं ये जानना चाहता था कि
आ रही है आपकी आवाज़, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
सर ये जानना चाहता था कि मैं मेरा एक दोस्त है मेरा जो फ्रेंड है, क्षत्रिय अपने आप को बोलते हैं।
हुँ, बोलें। अच्छा।
तो वो बोलते हैं कि हमने हमने कभी भी किसी के साथ गलत नहीं किया।
हुँ। अच्छा जी।
तो ये सही है सर? मतलब जात पात नहीं करी किसी के साथ।
तो उनको ले आइए ना, वो आएँगे तो वो वो तो बिल्कुल सही ही बोल रहा है कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है, उन्होंने गलत थोड़े किया है। गलत करने के लिए एहसास होना ज़रूरी है ना। अगर आप कोई गलती करते हो, जैसे डकैत है, वो डकैती डालता है, तो वो जाएगा, एक उसने मूर्ति बना ली है और एक डरावनी औरत की मूर्ति बना ली है, उसकी वो पूजा-पाठ करता है, उससे प्रार्थना करेगा, कहेगा कि अ, हे माता आप जो है मुझे आज के खाने की व्यवस्था कर दो और कुछ भूल-चूक हो गई है तो मुझे माफ़ कर दो।
अच्छा सर।
फिर वो जाएगा गाँव में डाका डालेगा, लूट-पाट करेगा वहाँ पे, ज़रूरत पड़ी तो किसी को मार भी देगा, दूसरों के मेहनत की चीज़ें उठा लाएगा, लाके खाएगा। तो उसको एहसास थोड़े ही है, उसको तो लग रहा है कि वो अपने पेट की व्यवस्था कर रहा है ना, तो अब दूसरा कोई कहे कि भई उसने ज़ुल्म कर दिया। अब आप बताओ कि उसने ज़ुल्म किया या उसने अपना पेट भरा? क्या किया उसने डकैत ने?
सर डकैत ने तो डकैती डाली।
हुँ।
जुर्म जुर्म ही है सर वो तो।
जुर्म है ना? अच्छा डकैत को एहसास है इस बात का कि वो गलत कर रहा है?
नहीं सर, उसको तो एहसास नहीं है, उसको तो लगेगा मैं तो अपने उससे ठीक कर रहा हूँ।
हुँ, बस यही चीज़ होता है ना।
लेकिन जिसके जिस, जिसके ऊपर जुर्म जुल्म हो रहा है उसको पता है ना सर ये तो।
हुँ। बस एग्ज़ैक्टली यही बात है। जब तक एहसास नहीं हो जिस बंदों को कि हमा- हमने या हमारे पूर्वजों ने क्या गलती की है, तब तक वो उस कर्म को ही अपना अच्छा कर्म समझता है। आप देखिए लोग हत्यारों की जय-जयकार करते हैं। आपने सुना होगा कि अभी रशिया और यूक्रेन का वार चल रहा है, चल रहा है ना?
हाँ जी सर।
दोनों में से कौन खराब है?
दोनों में से तो सर कोई नहीं है खराब।
नहीं खराब है, फिर भी लोग मर रहे हैं ना?
हाँ जी सर।
तो बस वही है ना, दोनों में से किसी को एहसास ही नहीं है। दोनों तो अपने को सही समझ रहे हैं।
हाँ जी।
तो एहसास की बात होती है, जब तक एहसास नहीं हो तो आपको लगेगा कि हाँ मैं सही हूँ, उसको लगेगा मैं सही हूँ।
हाँ जी।
लेकिन देखा जाता है कि विक्टिम कौन है, किसको जो है कौन अपनी बात को थोप रहा है, भले वो एहसास करे या ना करे। कौन जो है प्रभावशाली है, किसके पास ज़्यादा जो है ज़मीन पर या संसाधन पे कब्जा है, किसका वर्चस्व है, वो चीज़ देखी जाती है। और जिस पे ये अधिकता पाई जाती है, माना जाता है कि उसी ने कुछ बुरा किया होगा, क्योंकि जो ऑलरेडी विक्टिम है वो क्या कर पाएगा, उसके आगे वो कुछ है ही नहीं, तो उसको इसका बेनिफिट भी मिलता है। तो इसीलिए जो भी अपने को ये बात कह रहे हैं उनको आकर सामने बताना पड़ेगा ना, अपना पूरा इतिहास खोलना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। और दूसरी बात कि वो छतरी कैसे हैं, छतरी कैसे हो जाएंगे? छतरी शब्द तो पिछले स-, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हजार, डेढ़ हजार साल पहले से पहले उसका अस्तित्व ही नहीं है कोई छतरी वतरी का।
हाँ जी सर, मैंने वही कहा, मैंने मैंने आपकी बहुत सारी वीडियो देखी थी क्षत्रियों का इतिहास।
प्राचीन। हम्म।
आपकी वीडियो में देखता रहता हूँ, मेरे को उससे बहुत जानकारी मिली है जितनी भी तक मैंने देखी है वीडियो। तो मैंने यही कहा, मैंने भाई साहब ऐसा नहीं है कि हमारा इतिहास जो है, हम तो मूल निवासी हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आप जो आप जो आए हो हम पे अलग अलग वो करके हम पे थोप के कि आप ये हो वो करके हमको बांट दिया और हम पे आपने रूल किया। सब कुछ हमारे ही है जो आपके पास है अभी।
हम्म। ठीक है, ठीक है, ओके। और कुछ पूछना था आपको?
नहीं सर, यही पूछना था।
ठीक है, ओके, चलिए। अच्छा, अच्छा साथियों, बहुत से ऐसे भी साथी होते हैं जो नहीं जुड़ पाते हैं, उनको दिक्कत आती है जुड़ने में, और, और बहुत से ज़्यादा भी सवाल होते हैं, तो आप लोग सुपर चैट के माध्यम से भी सवाल अगर रखेंगे ना तो उसका भी मैं उत्तर दूंगा, प्रेफरेंस भी दूंगा उनके सवालों का मैं। चलिए और देखते हैं और कौन लोग आए हुए हैं। और जिन साथियों से बात हो जा रही है वो लोग बॉक्स भी खाली करते जाएं ताकि जो है नए लोग भी जुड़ सकें। डिबेट के लिए मैं चाहूँगा साथियों जो डिबेट के लिए आना चाहते हैं वो लोग आएँ। वर्ल्ड, वर्ल्ड लाइफ आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं world life.
Hello hello sir. Hello sir.
hmm, hmm, Hello जी बताएं।
Sir आवाज़ आ रही है?
आ रही है।
सर अ, मेरे कुछ सवाल थे। अ, मैं पिछली बार भी ऐड हुआ था तो नहीं कर पाया था, उसमें लिमिटेड टाइम था।
बोलें।
तो सर मेरे ये सवाल था कि ये जो चंडाल्स जिनको बोला जाता था, कि आपने बताया अभी प्रेजेंटेशन में कि बुद्धिस्ट लोग मतलब जो लहसुन या मतलब मांस नहीं खाते थे और चंडाल्स जो खाते थे, तो वो जब आते थे तो वो शोर कर देते थे कि यार हमारे यहाँ आप हमसे दूर हो जाइए, आप भिक्षु हो, आप ये हो, जो भी बोलते थे, तो क्या उन्हीं को बाद में शूद्र बना दिया गया?
अच्छा।
नहीं, नहीं, इसका कोई जिक्र नहीं है।
जब ब्राह्मणिज्म आया।
नहीं, इसका कोई जिक्र नहीं है। आप ये देखिए कि इन्होंने, आपने आज का प्रेजेंटेशन देखा आपने?
अ, हाँ सर, आधा देखा, थोड़ा सा छूट गया।
हाँ, तो थोड़ा थोड़ा सा साउंड आपके बैकग्राउंड में साउंड आ रहा है, उसको या तो दूर रखिए माइक से मुंह, या हवा से देखिए क्या करना है, या म्यूट कीजिए।
हाँ, अब नहीं आ रहा सर।
हाँ, देखिए एक चीज समझिए पहले, फिफ्थ और सेवेंथ सेंचुरी में क्या सिचुएशन थी एग्जैक्टली उन्हीं लोगों को बाद में शूद्र या अछूत बनाया गया, ऐसा तनिक भी पॉसिबल नहीं है। आपने देखा अभी कि जिन जो बुद्ध के ही अपने तीन सजातीय लोग थे और तीन जो उनके मौतूल थे, उनको ही बाद में किसी ने ब्राह्मण कह दिया, प्रचारित कर दिया कि बुद्ध ने पांच ब्राह्मणों को पहली बार शिक्षा दी थी। लेकिन huensung अपने नोट्स में बताता है कि वो तीन तो उन्हीं के अपने सजातीय थे और दो उनके मौतूल थे जो उनके यहाँ काम करते थे। तो आप ये देखिए कि किस कहानी जो है ना पिछले एक हजार साल में बहुत तोड़ फोड़ करके बदली गई है। जिनको जिनको सत्ता से हटाया गया, जो हाशिए पे ढकेले गए, उनमें से ही लोगों को अछूत बनाया गया, नीच बनाया गया, इस तरह की चीजें हुई हैं। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि जो उस समय जिसको ये चंडाल कह रहे थे उसी को ही वो बनाया गया, शूद्र बनाया गया। अगर ऐसा रहता तो सोचिए भारत में बहुत ऐसी, ये सिर्फ मथुरा की बात थी, वो जो मैंने दिखाया था ना, सिर्फ मथुरा में ऐसा हुआ था, पूरे भारत की नहीं, पूरा बंगाल मांसाहारी रहा है लगातार। तो पूरे म- जितने मांस खाते थे बंगाली, वो तो सारे के सारे शूद्र होने जाने चाहिए थे। नॉर्थ ईस्ट पूरा का पूरा मांस खाता था, तो पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट जो है वो शूद्र हो जाने चाहिए थे, अछूत हो जाने चाहिए थे। इधर बिहार झारखंड के लोग मांस खाते थे, वहां का तो ब्राह्मण है वो आज भी आप चले जाइए तो जैसे ही दुर्गा पूजा होता है उसमें बकरा काटता है, महाराष्ट्र में काटता है, बकरा काटता है, भैंसा काटता है, काट काट के बलि चढ़ा के खाता है, तो वो सारे के सारे शूद्र घोषित हो जाने चाहिए थे, अछूत घोषित हो जाने चाहिए थे। मछली भी वो लोग खाते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि जो वहां पे जो प्रसंग उन्होंने कहा है फिफ्थ सेंचुरी में फाहियान ने, वो एक मथुरा जगह की बात हो रही है कि वहां पे ऐसी कंडीशन थी। वहां पे ये नहीं कहा गया है कि उनको शहर से इसलिए बाहर निकाल दिया गया है कि वो खाते हैं। ये कहा गया है कि वो लोग जंगल में रहते हैं और खाते हैं, और खुद ही जब अदस्यु कहा जा रहा है कि जब वो शहर में आते हैं तो बजा देते हैं कि भैया हम लोग आ गए हैं, जिसको वो करना है वो अलग हट जाओ, उनका ही वर्चस्व दिखाया जा रहा है।
अच्छा
हम्म।
सर, ये टुन्नी एक और चीज बोलते हैं कि जो पिछले टाइम पे रेपिस्ट होते थे, क्राइम करते थे, मारते थे, मर्डर करते थे, उनको भी बेदखल कर दिया जाता था जात को, तो वही शूद्र बन गए। अच्छा, लेकिन सर औरत को क्यों बना दिया शूद्र, वही क्वेश्चन आ जाता है फिर।
देखिए, हम्म, को इनको औरत को शूद्र इसलिए बनाना था ना क्योंकि औ- औरत को अगर ये पढ़ने लिखने का अधिकार देंगे तो इनकी सुनेगी नहीं ना, इनको तो सब पे हुक्म चलाना था ना।
इनको तो बच्चा पैदा करने के लिए औरत की ज़रूरत ही नहीं थी। ये तो घड़े में मटके से पैदा कर देते थे।
हाँ सर। सर
ये तो हिरनी को देख लेते थे, टपक जाता था कहीं पे, वहीं से बच्चा पैदा हो जाता था।
<laughs> सर मैं एक चीज आपसे शेयर करूंगा।
ये तो लकड़ी-वकड़ी रटते थे, मथते थे। तो इसीलिए हाँ, बोलें, बोलें।
सर आप एक एक चीज, सर आपसे मैं एक चीज शेयर करूंगा, मतलब आप मतलब सुन के मतलब आपकी मतलब सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि आप बोलते हो कि सर साइंस की तरफ जाइए, साइंस की तरफ से साइंस की तरफ पढ़ो, साइंस विज्ञान की तरफ जाओ।
हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन सर मेरा एक दोस्त है, वो मतलब उसको उसकी बहन थी, वो मतलब स्कूल में पढ़ती थी, वो भी अच्छा खासा स्कूल था वो, ठीक।
हुँ।
सर उसको साइंस सब्जेक्ट नहीं दे रहे थे just because of low caste. और सर वो स्कूल अच्छा खासा था, वो स्कूल अच्छा खासा है, बहुत बहुत अच्छा खासा है, मतलब ऐसा भी नहीं है कि कोई दरिया वरिया वाला स्कूल है, अच्छी खासी फीस है उसकी। सर कास्ट की वजह से नहीं दे रहे थे, और हिंदू स्कूल था वो, वैसे क्रिश्चियन स्कूल नहीं था।
अच्छा। ओके, ओके।
सर कास्ट की वजह से साइंस सब्जेक्ट नहीं लेने दे रहे हैं, बताइए सर, ऐसा मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, दो साल पहले की बात बता रहा हूँ आपको, ये अभी हो रहा है, ऐसा नहीं कि वो दस साल पुरानी बात बता रहा हूँ मैं।
ये तो बहुत ही वो है, दिक्कत वाली बात है अगर ऐसा कोई कर रहा है तो।
जब सर साइंस सब्जेक्ट, हाँ सर साइंस सब्जेक्ट नहीं दे रहे थे उसको। सर जब पुलिस की धमकी दी गई तब दिए हैं वो जाके।
Okay, okay.
और सर ये जो फेस्टिवल है दीपावली जो होता है, दिवाली और होली जो होता है, ये क्या बुद्धिस्ट से रिलेटेड है?
हुँ, हुँ। जी।
जैसे दीपदान करके कोई मतलब बुद्धिस्ट में था फेस्टिवल जो आगे चल के दिवाली बना दिया गया, क्या ये सच है?
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, तो बताया तो मैंने कि भारत के जितने भी पर्व त्योहार हैं, वो कहीं न कहीं जो बुद्ध मार्गियों के जो त्योहार थे, उसका रूप बदले गए हैं, कुछ-कुछ चीज़ें नई में जनरेट की गई हैं।
और सर एक और क्वेश्चन है।
कुछ नई-नई चीज़ें भी जनरेट की गई हैं।
सर
हुँ, बताएँ।
अच्छा अच्छा। था, थाईलैंड थाईलैंड में थाईलैंड में वो अ, अ, आप बोल थाईलैंड एक बुद्धिस्ट कंट्री है ना, तो थाईलैंड में वहां पे उनका जो नेशनल बुक है वो रामाकीन करके कुछ है, रामायण उनको अपना नेशनल बना लिया, तो उस पर बहुत गर्व करते हैं ये टुन्नी, बोलते हैं देखो बुद्ध भी बुद्धिस्ट कंट्री भी है, रामायण का लोहा मनवाती है, नेशनल बुक बना रखा है।
हुँ, हुँ। इ- इनसे इनसे पूछना पड़ेगा ना कि वो बुद्धिस्ट हैं तो वो रामायण को बना लिए हैं कैसे? इनसे पूछना पड़ेगा ना कि इनका रामायण से लेना-देना क्या है?
सर आप लिखोगे ना नेशनल बुक ऑफ थाईलैंड,
नहीं, वो लिखने से थोड़े फ़र्क पड़ता है। इनसे पूछिए ना कि रामायण से इनका क्या नाता है? इनसे पूछिए कि जा- जातक कथा जो है हाँ, तो सीता-राम तो जातक कथा में है ना।
ये बो, वो बोलते हैं उसमें सीता दिखाते हैं, राम दिखाते हैं।
इन्होंने पढ़ा नहीं है कभी जातक कथा, इनका तो पूरा का चोरी का माल है।
ये
इससे तो ये साबित होता है कि इन्होंने खुद रामायण चुराई हुई है। रामायण इन्हें खुद चुराई है ना।
जेनिस जैन रामायण कुछ अलग थी क्या सर?
हाँ, जैन रामायण वृस- देखिए, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिर से आपको बता देता हूँ। जो जातक कथा है बौद्ध मार्ग की, उसको एक्सटेंड किया गया है। देखिए, आपका फिर से बैकग्राउंड साउंड आ रहा है, आप पता नहीं क्या कर रहे हैं।
तो जो जातक कथा है उस जातक कथा को एक्सटेंड करके जैन रामायण लिखा गया। उसमें भाई बहन है बौद्ध जातक कथा में, जैन रामायण में पति पत्नी बना दिया गया। कहानी को और आगे बढ़ा दिया गया। जातक कथा में वो जंगल से जाकर लौट आते हैं, सीता और लक्ष्मण दोनों भाई बहन हैं इनके राम के, तो वो नौ साल पे ही लौट के चले आते हैं। राम पूरा तीन साल और अधिक रह के बारह साल पे लौट के आता है। जैन रामायण में कहानी को और विस्तार दिया गया, पति पत्नी बना दिया गया। अब जंगल में ही रावण उठा के ले जाता है सीता को, तब उसका जो है वध करने के लिए राम और लक्ष्मण जाते हैं, लक्ष्मण उसका वध करता है। तो जैन रामायण में कथा एक्सटेंड हो रही है, ब्राह्मणिकल रामायण तो बहुत बाद में आया है। ये आप देखिए huensung फाहियान आया, इनके समय में रामायण नाम का कोई किताब था भारत में? इतनी सारी चीज लिख के गए हैं, त्रिपिटक का नाम लिया उसने, जो है इतनी सारी चीजों का नाम लिया, कहीं पर लिया इन्होंने रामायण महाभारत का नाम? थे ही नहीं तो नाम कहाँ से लेगा? यही तो खास बात है। जातक कथाओं की इतनी सारी कहानियां आ रही है, आपने देखा इतनी सारी जातक कथाओं का उसने वर्णन किया है जगह जगह पे। रामायण महाभारत का क्यों नहीं? अब बनारस में गया था, बनारस में इसको कोई मिला ही नहीं। बनारस में इनके इतनी सारी जो घटनाएं हैं, साधु महात्मा हैं, हरिश्चंद्र और किसकी किसकी बातें करते हैं, क्यों नहीं उल्लेख किया है? मैं अयोध्या पे भी लेके आऊंगा, अयोध्या का पूरा हिस्ट्री लेकर आऊंगा। नेक्स्ट वीक जो है अयोध्या पे करूंगा कि जितने ट्रेवलर्स हैं वो <clears throat> क्या लिखे हैं अयोध्या के बारे में, वहां से आप लोगों को पूरा रामायण और राम और थाईलैंड में रामायण की पूजा हो रही है कि जातक कथा की हो रही है, सारा क्लियर हो जाएगा उसमें। जी वर्ल्ड लाइफ।
सर, सर वो जो मेगास्थनीज आए थे जिनको फादर ऑफ इंडियन हिस्ट्री भी बोला जाता है, वो उनकी वो लोग टुन्नी दिखाते हैं कि बुक वो जब आए थे तो एक मूर्ति उन्होंने देखा था जो बलराम की मूर्ति थी वो, तो उन्होंने कोई अपने ग्रीक गॉड जो होते थे उनसे कुछ कंपेयर किया था, ये तो हमारे ग्रीक गॉड जैसे दिख रहे हैं।
हम्म।
क्या ये सच है कि आप बलराम की मूर्ति कहाँ से आ गई सर, जब हिंदुइज्म था ही नहीं उस टाइम पे?
नहीं, वो झूठ बोलते हैं, उन्होंने कहीं कोई कृष्ण का नाम ही नहीं लिया है।
सर बुक का दिखाते हैं, मतलब वीडियो में भी दिखाते हैं यूट्यूबर्स।
नहीं, वो झूठ बोलते हैं। तो वो यूट्यूब वो फेक है ना, वो पूरा फेक न्यूज है। मेगस्थनीज को चाणक्य दिखा ही नहीं या इनका राम बलराम कृष्ण दिख गया। ब्राह्मण उसको एक भी ब्राह्मण नहीं दिखा पूरे भारत में, उसको वेद दिखा ही नहीं, ना रामायण दिखा, ना महाभारत दिखा, ना गीता दिखा, ना वेद दिखा, ना इनका ब्रह्मा विष्णु महेश दिखा। और उसको जो है वो हेराक्लिस की बात कर रहा है, हेराक्लिस ग्रीक गॉड है।
हाँ हाँ सर, हाँ हाँ सही बोले सही बोले सही बोले।
हाँ हाँ, तो हेराक्लिस अगर ग्रीक गॉड है तो माइकल जैक्सन, अच्छा ये बताओ आप, माइकल जैक्सन है वो माई का लाल जय किशन नाम है क्या उसका?
हाँ हाँ, ठीक है। <laughs>
है? जब उसका माई का लाल जय किशन नाम नहीं है तो हेराक्लिस में से हेरा हटा दो, अक्लिस को कृष्ण बना दो।
सर योगी जी रख देंगे, सर योगी जी रख देंगे।
है? मेरी बात सुने, किसी कि, देखिए मेरी बात समझें आप, इधर-उधर की बात करना ठीक नहीं है।
योगी जी रख।
आप बात को समझिए पहले, जो मुद्दे की बात हो रही है उसको लाइटली ना लीजिए। आप हेराक्लीज़ को कोई कह रहा है कि कृष्ण है, तो कृष्ण उसको लिख के जाना चाहिए था ना कि कृष्ण है, काहे नहीं लिख के गया वो कृष्ण?
सर बलराम की बात कर रहे थे ये लोग।
अरे तो बलराम वो लिख के जाएगा तब ना बलराम, कहाँ एक जगह नाम नहीं लिखा है कहीं पे बलराम।
वो जो इनका वेपन था उन्होंने लिए रहते थे ना एक ठो पीछे का कुछ, वही मूर्ति में कुछ देखा था तो बता रहे थे हरकुलिस।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, तो वो तो वो तो बोधिसत्व का है ना, वो तो बोधिसत्व का है। वो तो पूरा जातक कथा में है।
सर एक चीज से नफरत, एक चीज से नफरत बहुत दिख जाती है इनकी, जब आप हाथरस रेप कांड बताओगे आप, या जला दिया गया दिल्ली में, मतलब लो कास्ट बोल कर, तो ये लोग आइडेंटिटी वो करते हैं, जस्टिफाई करते हैं, बोलते हैं कि आप हमारे भी एक जनरल कास्ट के लड़के के साथ देखो ऐसा हुआ है, लो कास्ट वालों ने किया है, ऐसा ये लोग बोलते हैं, जो कि गिने चुने, अगर हुआ भी होगा तो गिने चुने हुए होंगे।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, मैं, लेकिन मेजोरिटी में तो हम ही लोग के, मतलब ओबीसी एस सी के साथ होता है। और सर आप एक चीज और नोटिस करेंगे ना, कश्मीर फाइल जो मूवी आई है उसको फुल प्रमोशन दिया गया, अप- सारे हिंदुओं ने दिया, लेकिन जय भीम जब मूवी आई थी तो किसी हिंदू ने कोई स्टेटस पर नहीं लगाया। कश्मीर फाइल को दबा दबा के पूरा प्रमोट किया गया है। कश्मीरी पंडित अ, वहाँ जेनोसाइड हुआ, ठीक है, मानता हूँ, मैं खुद बोलता हूँ, सपोर्ट करता हूँ, गलत हुआ, लेकिन सर जय भीम, what about जय भीम, वहां भी तो बहुत बुरा हुआ। राइजिंग ऑफ शूद्र मूवी भी आई है, उसको भी कोई नहीं, मतलब उनके साथ तो और भी बुरा होता था, बच्चों का जीभ काट लेते थे, इतने लोगों को मार दिया जात के नाम पे, कोई बात ही नहीं करता।
हुँ।
सिर्फ कश्मीर फाइल्स कश्मीरी पंडित की कहानी है तो उसको प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि वो लोग पंडित हैं, हिंदू, मतलब कितने मतलबी हैं ये लोग,
जी, जी। जी, जी, आपने बिल्कुल जी, वर्ल्ड लाइफ आपने बिल्कुल सही कहा है, आपके मुद्दे पर लौटते हैं।
देख के मतलब बहुत अजीब लगता है।
यहाँ पे श्याम कुमार हरदाहा जी लिख रहे हैं, मेरी सुपर चैट सेंड क्यों नहीं होती है सर? देखिए श्याम कुमार हरदाहा जी, आप ना जो मॉडरेटर्स हैं उनसे आप हेल्प ले लीजिए। अ, सेंड नहीं होने के कई कारण होते हैं, उसमें से एक कारण होता है अगर आपका डेबिट या क्रेडिट कार्ड जो है वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ नहीं है तो फिर वो नहीं सेंड करेगा। बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑफ होता है, ऑन करवानी होती है बैंकों से या फिर अ, नेट बैंकिंग यूज करते हो तो उससे आप कर सकते हैं। दूसरा जो कारण होता है न होने का, तो वो आप मॉडरेटर से देख लीजिएगा या आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना कैसे सुपर चैट करते हैं, तो वो आपको हेल्प कर सकते हैं, बता सकते हैं। शुक्रिया आपका। हाँ, तो वर्ल्ड लाइफ देखिए, आप ये जो कह रहे हैं ना कश्मीरी फाइल्स की जो बात कर रहे हैं कि एक मूवी आई है।
सर एंटी हिंदू बता देते हैं जय भीम मूवी को।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है वर्ल्ड लाइफ, अब मैं आपका प्रश्न ले लिया हूँ, अब सुने थोड़ा सा। देखिए अ, ये बात बिल्कुल सही है कि कश्मीरी फाइल्स आई है तो इसका प्रमोशन ज़ोरों शोरों से किया गया है और जो ब्राह्मणवादी लोग हैं इसका खूब ज़ोरों शोरों से प्रचार प्रसार कर रहे हैं। इससे ये भी पता चलता है कि वास्तव में ये लोग उसी का प्रचार प्रसार करते हैं जहाँ पे इनके मत की बात आती है, जहाँ पे ये प्रोपेगेंडा फैलाना चाहते हैं। भारत में तो बहुत मूवी आई थी ना, शूद्रों पे जो अत्याचार हुआ है उसके आगे तो जो कश्मीर पे अत्याचार हुआ है वो कुछ भी नहीं है। कश्मीर पे जो अत्याचार हुआ था उस समय जो गवर्नमेंट थी, उस गवर्नमेंट का हमें देखना पड़ेगा कि वो कौन सी गवर्नमेंट थी, कौन से वहाँ के उस समय लोग थे, किनके हाथ में पावर थी, क्या वो कुछ कर पाए थे, नहीं कर पाए थे, क्यों ऐसा हुआ था। देखिए, किसी के साथ बुरा होता है, कश्मीरी पंडित के साथ भी बुरा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि अ, हम लोग उसको अच्छा कहें, नहीं, खराब हुआ है, बिल्कुल खराब हुआ है। किसी के साथ भी, कोई भी जाति धर्म मजहब हो, उसके साथ अगर गलत होता है तो वो गलत है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये है कि उनको न्याय मिलना चाहिए, तो जैसे उनको न्याय का हक है वैसे ही भारत में हर बंदा जो पीड़ित है उसको भी न्याय का हक होना चाहिए। लेकिन हमारे देश में सबसे बड़ी विडंबना है कि यहाँ पे आवाज़ भी लोग जाति देख के उठाते हैं। अच्छा, ये मेरी जाति का है तो आवाज़ उठेगी, मेरी जाति का नहीं है तो आवाज़ को दबा दिया जाएगा, उसको एंटी हिंदू बता दिया जाएगा, उसके साथ कुछ गलत दूसरी घटना जोड़ दी जाएगी, उसको बदनाम किया जाएगा। तो ये हमारे यहाँ इससे पता चलता है इन घटनाओं को देखकर कि जो मीडिया है और जो लोग जातिवादी लोग हैं वो ही इस तरह का प्रोपेगेंडा चलाते हैं। जाति देखकर प्रचार करना किसी भी घटना को। मैं कहता हूं कि किसी के साथ भी बुरा हुआ तो बुरा मतलब बुरा हुआ, उसको हमको मानना चाहिए कि हाँ उनके साथ बुरा हुआ है, इसमें किसी को उत्साह अति उत्साह दिखाने की जरूरत नहीं है, बुरा हुआ। लेकिन सबके हर भुक्त भोगी जो है भारत में, मैं कहता हूं कि एक आप जो घोड़े पर नहीं बैठने देते हो उसका क्या गुनाह है? आप घोड़ा पर बैठ के शादी रचाने जा रहे हो, घोड़ा पर बैठ के जा रहा है तो उसके साथ दिक्कत हो गई है। आप पानी पीने नहीं देते थे, रोकने नहीं देते थे, आप जो है अपने मोहल्ले में रहने नहीं देते हो, हैं, फ्लैट वगैरह देने से मना करते थे, जाति पूछते हो, ये सब क्या है? तो वो ये तो लोग वैसे हैं कि जो कम से कम भागे नहीं यहाँ से, वो लोग डट के मुकाबला किए, किसी तरह रह लिए। आप वहां से भाग लिए, भाग लिए तो चलो ठीक है, भाग लिए, आपके साथ गलत भी हुआ, लेकिन आपके आपके नाम पर कितनी राजनीति हो गई है, ये भी तो देखना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे दोस्त ये राजनीति की बात है, इसको मैं ज़्यादा इस पर चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि ये पॉलिटिकल मुद्दा है। इस मुद्दे को सॉल्व करने की बजाय मैं देख रहा हूं कि लगातार इस पर राजनीति हो रही है। जिन लोगों के साथ दिक्कत हुआ है उनको भी मिलना चाहिए और उन लोगों को भी मिलना चाहिए जिनको दिक्कत होती है और उनका नाम हाईलाइटेड नहीं किया जाता है। पूरे भारत में घूम के आइए, पता लगा के आइए कितने जो दलित शूद्र ओबीसी पिछड़े हैं इनके साथ भी पूरा हो रहा है। इनका कभी गरीबी, इनकी इनकी जो दिक्कतें हैं वो किसी को नहीं दिखती है। आज भी मैं देखता हूँ कि लोग जो है एक गरीब ब्राह्मण का फोटो लगा के घुमा देंगे कि देखिए ब्राह्मण भी गरीब होते हैं। अरे शूद्र भी गरीब होता है, दलित भी गरीब होता है, पिछड़ा भी गरीब होता है, उसका कभी फोटो लगाए हो? कभी किसी ने लगाया है कि कोई राजपूत हो, गुज्जर हो, जाट हो, ग्वाला हो या फिर कोई एससी एसटी ओबीसी इसका बंदा हो, वो भी गरीब होता है? ऐसा कभी पोस्टर आपने देखा है? नहीं देखा होगा आपने। ब्राह्मण गरीब होता है ये जरूर दिखेगा। तो दोस्तों ये जानबूझकर ये पॉलिटिकली एक खड़ा किया गया इशू है और हम लोगों को इस बात को समझना चाहिए।
चलिए वर्ल्ड लाइफ, मैंने आपको काफ़ी समय दिया, आपकी बातें भी सुनी। ओके।
जी सर, जी सर।
हम्म। चलिए इसके बाद से और कौन आए हैं भाई डिबेट करने के लिए? कोई आया हो तो बताएं। कमेंट में तो बहुत सारे लोग दिन रात चिल्लाते रहते हैं, मुझसे डिबेट करो, मुझसे डिबेट करो। यहाँ पे जब मैं बुलाता हूँ तो यहाँ पे आते नहीं हैं। इंस्टा पे मैसेज पे मैसेज आते हैं कि मुझसे डिबेट कर लो, मुझसे डिबेट कर लो। भाई आप लोग आते क्यों नहीं हो डिबेट करने? केवल कमेंट वीर बनने का ही इरादा है क्या? जब आपके पास इतने सारे पॉइंट्स हैं, साइंस जर्नी अगर गलत है, Rational World अगर गलत है, आपके पास सॉलिड पॉइंट है, तो आके यहाँ सत्यापित कीजिए ना। ये तो और भी अच्छी, अच्छी बात हो जाएगी कि मेरे ही प्लेटफॉर्म पर आकर आप, आकर आप सबूत दिखा देंगे और सबूत दिखाएंगे तो आप गलत साबित कर देंगे, तो यहाँ के लोग आपकी बात को मान लेंगे। चलिए यहाँ पे आए हुए हैं, कहाँ गए? गुप्ता आए हुए थे, भाग गए क्या ये? नासा के वैज्ञानिक आए हुए थे। चलिए, हाँ चलिए इनसे बातें करते हैं। हाँ जी, अतुल गुप्ता नासा, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर, नमस्कार।
हम्म हम्म नमस्कार। बताएं बताएं क्या कहना चाहते हैं?
सर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। नहीं नहीं, मैं बस इतना ही कहूंगा कि सर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों को जातिवाद ढोंग पाखंड से जागरूक करने के लिए, क्योंकि आज लोग एक घटिया राजनीति के चलते धर्म और भगवान को हथियार बनाकर राजनीति की कुर्सी पकड़ रहे हैं।
वो
कोई भी लुटेरा ढोंगी बिजनेस करके देश को लूटने लगता है, और जो हमारे देश के लोग हैं उनको सामने बस धर्म और भगवान का नाम ले लो तो उनकी जो बुद्धि है वो काम करना बंद कर देती है। और फिर यही है अंधभक्त उन लुटेरे और ढोंगी का सपोर्ट करके उनका साइड लेने लगते हैं। बस यही आजकल हमारे देश में सबसे ज्यादा हो रहा है, मैं देख रहा हूँ खुद आजकल। और सबसे ज्यादा जो मेरे समाज के हैं, बनिया समाज के, वो लोग सबसे ज्यादा जो है ब्राह्मणों के गुलाम बनकर उनको अपना बाप बनाकर पूज रहे हैं, और ये लोग नहीं सोच रहे हैं। और ब्राह्मण इन्हीं को जो है सबसे ज्यादा हर चीज में उलझाकर इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन क्या बताएं, अब सच्चाई बोलो तो साले अपने ही लोग गाली देने लगते हैं, तो क्या बताएं।
अच्छा अच्छा अतुल गुप्ता, आप ये बताएं कि आप आत्मा मानते हैं क्या? गॉड पे बिलीव करते हैं क्या?
देखिए आप, मैं सर गॉड में बिलीव करता हूँ, लेकिन सब चीज नहीं मानता हूँ, अपने अनुसार चलता हूँ, किसी के कहने या नहीं कहने से मेरे
अच्छा, गॉड पे बिलीव भी करते हैं मतलब?
हाँ,
अच्छा अच्छा अच्छा, क्यों करते हैं गॉड को?
लेकिन उसको मैं जातिवाद नहीं मानता।
आपको ऐसा क्यों आ, ठीक है, कोई बात नहीं। आप क्यों, आपको क्यों लगता है कि गॉड है?
मुझे सर देखिए क्या है कि जब मैं देखिए जब मैं प्राकृतिक को देखता हूँ, अपने आप को देखता हूँ, शरीर शरीर को देखता हूँ, हर चीज परफेक्टली देखता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई अदृश्य शक्ति है जो बनाई होगी, ऐसा लगता है मुझे।
हम्म बताएं।
अच्छा, आपको ऐसा लगता है। आपको क्यों ऐसा लगता है? और भी तो बहुत सारे जीव हैं ना, नास्तिक भी तो हैं, उनको तो नहीं लगता है कभी कि कोई ईश्वर बनाया होगा?
जी सर। देखिए सर, जब मैं जीवों को देखता हूँ अपना म, म, जी सर, मैं अपना बता रहा हूँ, किसी किताब उताब का नहीं बता रहा हूँ, किसी धर्म का।
आपको ही क्यों लगता है? हुँ।
मैं बता रहा हूँ जैसे मैं किसी जीव को देखता हूँ, छोटे जीव को देख लीजिए, मान लीजिए आप गाय को देख लीजिए, तो उसको भी जो है तो कितना परफेक्टली बनाया है कि मतलब मारने के लिए सींग और मच्छर-वच्छर जो है दूर भगाने के लिए पूँछ दिया है, इंसानों के दिमाग दिया है। चींटी को देख लीजिए कितना दिमाग होता है कि जब बरसात आती है तो अपना भोजन
अच्छा मान ली अच्छा मान लीजिए अतुल अतुल गुप्ता अतुल गुप्ता मान लीजिए कि एक गाय जो है, उसके सर पर एक मक्खी बैठ जाती है, उसके आँख के पास मक्खी बैठ जाती है और बार-बार उसके आँखों पे दिक्कत कर रही है, उसको पलक झपकाना पड़ रहा है।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो वहाँ पे आप ये बताएँ कि अ, गाय का पूँछ वहाँ पे कैसे पहुँचेगा?
हुँ, हुँ।
आपने कहा कि पूँछ दिया है मक्खी आपने कहा कि मच्छर आपने कहा कि मच्छर और मक्खी हटाने के लिए जो है पूँछ दिया हुआ है, तो आँख पे कैसे हटेगा अगर मक्खी और मच्छर आँख पर बैठ जाए तो?
पूँछ नहीं सर, वो तो अपने आप का का बड़े कान होते हैं। हुँ, हुँ। वो तो सर ए, अपना मूड सिर हिला लेती है तो वो तो दूर ही भाग जाती हैं। तो मैं उदाहरण दे रहा था हर जीव का, ऐसा था सर मेरा।
तो वो बार-बार बार तब उसका सर इसीलिए बना हुआ है क्या कि मक्खी बैठे तो बार-बार वो सर हिलाती रहे?
अब क्या करें सर, <laughs> हाथ पैर तो चल, चलाएगी नहीं ना।
अच्छा ए- अच्छा चलिए। अच्छा अच्छा आप मान लीजिए आप रूम में बैठे हैं, आपके सर पर, आपके मुँह पर या नाक पर मक्खी बैठ गया तो आप क्या करते हैं?
मैं तो सर हाथ ही चलाऊँगा, इंसान हूँ।
हाथ चलाते हैं। इंसान हैं तो आपको लगता है कि आप उसको मार दें, भगा दें, करते हैं ना? तो ये इस तो आपका ईश्वर आपको इतना बे- वो बना दिया है कि आपको हाथ चला के मारना ज़रूरत पड़ रहा है और साइंस को देखिए, आपको मारने की भी ज़रूरत नहीं है।
हुँ, हुँ।
आप लगा लीजिए ना कुछ भी गुड नाइट या कोई भी चीज़ लगा लीजिए या ऐसा घर ही बना लीजिए कि वो मक्खी-मच्छर ही आपके घर में नहीं घुसे।
हुँ। नहीं सर, मैं साइंस को भी मानता हूँ।
तो अतुल गुप्ता यही तो मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से तो आपका ईश्वर भी नीचे प्रतीत हो गया ना, जिसको आप ईश्वर कह रहे हैं कि उसने बनाया है, वो तो बहुत डाउन में चला गया, उससे तो ऊपर साइंस निकल गया ना।
हुँ।
साइंस तो उससे भी ज़्यादा परफेक्ट कर रहा है कि वो सिचुएशन ही ना आए, उसको हम क्रिएट ही नहीं होने दें। आप सोच रहे हैं कि जो चीज़ हमें जैसा चीज़ चीज़ दिख रहा है, जो मिला है, वही भगवान का बनाया हुआ है, आप ये सोच रहे हैं। लेकिन साइंस क्या कह रहा है कि वो तो वो चीज़ उत्पन्न भी नहीं होने दे रहा, उस सिचुएशन को ही हटा दे रहा है। तो यहाँ पे आपका ईश्वर है कहाँ पे? फिर तो आपके ईश्वर से ज़्यादा परफेक्ट तो इंसान हो गया ना जिसने साइंस को बनाया।
हाँ, आज की मतलब जो भौतिक चीज़ें हैं, फिज़िकल चीज़ें हैं, वो तो सब इंसानों की ही then है।
हुँ।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जो प्राकृतिक जो चीज़ें हैं सर तो उसको देखते हैं।
अच्छा, आप नासा आप ये नासा क्यों लिखे हुए हैं? ये बताइए आप नासा क्यों लिखे हुए हैं?
ना।
देखिए सर, मेरा शुरू से सपना था कि मैं थोड़ा नासा में जाऊँ या इसरो में जाऊँ, और मैंने तैयारी भी किया था इसका।
हम्म।
और, अ, नौ टेस्ट होते हैं, तो एम टेक करने के बाद मैं टेस्ट, मतलब मेरा सपना यही था, कोई जॉब वॉब करने का नहीं था, बस इसी में जाने का।
अच्छा। हम्म। हम्म।
थोड़ा सा मुझे स्पेस के बारे में बहुत अ, अच्छा लगता था, पढ़ना हो या सुनना हो। लेकिन हो गया, दुर्भाग्यवश नहीं हो पाया या मैं उस लायक नहीं था, इसलिए मुझे लगा तो बस हो गया, इसलिए लगा लिया सर।
हम्म। अच्छा, इसीलिए आप लगा लिए हैं नासा। अच्छा ये बताइए, ये आपने नासा लगा लिया वो तो ठीक है, यहाँ पे एक आ रहा है सुपर चैट आ रहा है कि अ, कल ये हनुमान जी को ब्लैक होल बता रहे थे, गुप्ता जी सूरज निगलने वाली बात पे।
हो गया। नहीं सर, मैंने ब्लैक होल नहीं बताया। अ, अमित तिवारी सर नमस्कार।
हम्म।
मैं ब्लैक होल हनुमान जी को नहीं बता रहा था, बस समझा रहा था ब्लैक होल का सहारा लेकर कि मतलब ऐसे काम करते थे।
हम्म। अच्छा, अच्छा, ब्लैक होल का सहारा लेकर आपको ऐसा लगता है कि हनुमान जो है, हाँ, वो ब्लैक होल, ब्लैक होल से आपने तुलना कर दिया हनुमान की।
पूछ रहे थे सर बाद में, इसलिए। नहीं मतलब ब्लैक होल के, नहीं नहीं सहारा, नहीं नहीं सर, गल, आप गलत समझ रहे हैं।
हम्म।
ब्लैक होल का सहारा लेकर नहीं, मतलब ब्लैक होल जैसे काम।
हाँ, नहीं आप समझाएं हमें ना, हमें समझूंगा ना आपसे। हम्म।
देखिए ये ब्लैक, अब कल तो मैं समझाया हूँ अमित तिवारी सर को, जैसे ब्लैक होल होता है तो किसी भी चीज को जो है तो निगल लेता है।
नहीं नहीं, आप समझाइए ना, यहाँ पे समझाइए, मैं समझूंगा ना यहाँ पे। अच्छा, किसी चीज को निगल लेता है ब्लैक होल।
हम्म हम्म, वही बता रहा हूँ, जैसे ब्लैक होल होता है।
हम्म हम्म।
हाँ, जैसे मान लीजिए, लेकिन उसका साइज से मतलब नहीं है, कितना भी छोटा ब्लैक होल है, जैसे हमारे आकाशगंगा में एक ब्लैक होल है अभी बीचों बीच, है ना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो सूरज को निगल लेता है, ऑब्जर्व कर लेता है, फिर उसको जो है तब रिफ्लेक्ट नहीं करता। तो ऐसे ही मतलब हुआ होगा, नहीं कहता कि हुआ था, हुआ होगा हो।
अच्छा।
तो ये तो बहुत सालों की बात हो गई, तो उसका तो कोई आर्कोलॉजिकल एविडेंस है नहीं, तो दावे के साथ मैं नहीं कह सकता, लेकिन हो सकता है कि ऐसा हुआ हो।
अच्छा।
मतलब ये तो मैं उदाहरण दे रहा था उसके माध्यम से, ब्लैक होल के माध्यम से। मैंने ब्लैक होल नहीं बोला मैं कि बजरंगबली ब्लैक होल था, ऐसा था सर।
तो अतुल गुप्ता, आप ये बताइए मुझे कि आपको तनिक भी आइडिया है कि कंपेयर कैसे किया जाता है या कंपैरिजन कैसे किया जाता है? तनिक भी आइडिया है आपको? पता है ब्लैक होल जो होता है वहां पे लाइट भी जाती है तो रिटर्न होके नहीं आती है। अगर हनुमान ब्लैक होल होता तो हनुमान पहले धरती पे था ना, तो धरती पर जब था तो उसके तो पूरा धरती ही उसी में आ जानी चाहिए थी, फिर तो सूर्य को खींचा हुआ इसके अंदर आ जाना चाहिए था, क्योंकि सौर मल के सौ, सौर मंडल के अंदर में है ये सूरज भी, और सारे सूर्य के आने से पहले जितने भी ग्रह नक्षत्र हैं वो सब आ जाने चाहिए थे। आप कौन, अब मुझे समझ में आ रहा है कि आप नासा लगा के क्यों घूम रहे हैं। नासा में जाने के लिए आपकी जो सोच है ना, उसमें साइंटिफिक टेम्परामेंट होना चाहिए।
नहीं सर, आप
आप क्यों इन चीजों से चपके हुए हैं जिसका कोई साइंटिफिक टेम्प, आप, आपकी सो- देखिए ये भाग गई, ये भाग गई है भाई। इस हालात पे आप कहाँ गए गुप्ता, अतुल गुप्ता, इस तरह से आप नासा में जाएंगे? हम्म?
आपको ये तक नहीं पता है ब्लैक होल क्या होता है, हनुमान को आप ब्लैक होल बता रहे हैं और यहाँ पे जब जवाब देने की बारी आई तो आप भाग गए और बोल रहे हैं कि हाँ ईश्वर को मान लेता हूँ और आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। इस तरह से जो छोटी-मोटी जो प्रशंसा वाले आप लोग काम करते हो ना आके कि कह दूंगा वाहवाही ले जाऊंगा, ऐसे नहीं चलता है। इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि आप ईश्वर को मानते हैं? हाँ जी मानता हूँ, आप ये जवाब दे रहे हैं। तो गुप्ता महोदय ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है ना। इस तरह से आप लोग आओगे और भाग भाग के जाओगे। देखिए अब आए हैं ये। हाँ, तो अतुल गुप्ता आप ये बताएं, सुन पा रहे हैं मेरी बात को? देखिए फिर ये भाग गए, ये आके भागते रहेंगे। तब तक एक ले लेता हूँ प्रश्न। विजय कुमार सौ जो हैं ये लिखते हैं, जय भीम सर, डिबेट करने पर ये टुन्नी लोग मुद्दे पर बात न करके गाली गलौज पर उतर जाते हैं, कैसे डिबेट करें, आपकी राय क्या है, क्या राय है? जी बिल्कुल विजय कुमार सौ जी, देखिए एक बात समझिए, जिसके मन में छल हो, जिसे पता हो ना कि उसके पास पॉइंट नहीं है, उसके पास फैक्ट नहीं है, तो वो आपसे डिबेट कभी फेयर वे में करेगा ही नहीं। जिसके पास फैक्ट होता है, जिसके पास पॉइंट होता है, वो आपसे फेयर वे में डिबेट करेगा, आपकी भी बात को सुनेगा, उसकी भी बात को सु-, आपको भी सुनना पड़ेगा और आपको जवाब देना पड़ेगा, एक दूसरे का जवाब। यहाँ पे मैं इनसे जवाब लेने वाला था, जवाब दे रहा था, ये भाग गए। तो इस बात को आपको समझना होगा कि जो पहले ही गाली गलौज कर रहा है ना, उसकी बुद्धि पहले से ही संकुचित है, उसको कुछ नहीं आता है। गाली गलौज कौन करता है? जिसके पास फैक्ट नहीं हो, जो फैक्टलेस हो, जो बेवकूफ हो, मंद बुद्धि हो, उसे कुछ नहीं आता हो, वही तो गाली गलौज करता है ना। जिसको आएगा वो तो पहले आपके जो प्रश्न है या आपके जो आपने जो सवाल खड़े किए हैं उसका जवाब देने का प्रयास करेगा। वो नहीं कर रहा है, इसका मतलब वो लायक ही नहीं है आपसे डिबेट करने के। ये बात आप जो है ना, अ, खुली तौर पर इस चीज को समझने की जरूरत है। ठीक है विजय कुमार सिंह, और ऐसे लोगों को आपको भाव देने की भी जरूरत नहीं है। जो गाली गलौज कर रहा है वो क्या डिबेट करेगा, उसकी औकात है, उसकी औकात उतनी भर ही है गाली खाने की और देने की, उससे ज्यादा उसकी औकात नहीं है। जो डिबेट करता है वो गाली गलौज नहीं करता है, ये बात समझिए, सब लोग को ये बात समझनी होगी जी। अच्छा, इसके बाद से प्रवीण निगम कुछ लिखते हैं, सनातन धर्म की बखिया उधेड़ने वाले बहुजन नायक मान्यवर काशीराम जी की जयंती पर सत सत नमन। जी सत सत नमन। मान्यवर काशीराम जी का आज, अ, बर्थडे है, जन्मदिन है, और इसमें उनका जो योगदान है भारत में जो बहुजन वर्ग के लिए वो अतुलनीय है, उसका कोई तुलना नहीं किया जा सकता है। अच्छा, इसके बाद से और कौन आए हुए हैं? तो डिबेट के लिए जो आना चाहते हैं वो आए, मैं लिंक फिर से शेयर कर दे रहा हूँ। नासा में जाने के लिए सोचिए, एमटेक बंदा बता रहा है कि मैं एमटेक किया हूँ, नासा में जाना चाहता था और बोल रहा है कि कैसे जा पाएंगे। सोच ही अनसाइंटिफिक है।
सोच तक आपकी साइंटिफिक नहीं है, आप ख्वाब देखते हो नासा में जाने का, इसरो थोड़े समझ रखे हो आप, हैं? कि बैठ गए हो, लॉन्च करना है आपको, चंद्रयान टू लॉन्च करना है, आप बैठ के पंडा पंडे को बैठा के आप हवन करवा रहे हो, जाके नारियल फोड़ रहे हो, मूर्खतापूर्ण चीजें दिखाई जा रही है, कराई जा रही है। ऐसे ऐसे लोग जब हाई पोस्ट पर बैठे होते हैं तो शर्म का विषय होता है। मुझे तो शर्म आती है ऐसे लोगों पे। ये लोग भारत का भविष्य चलाएंगे? इस ये क्या मैसेज दे रहे हैं बच्चों को? तो इस तरह का जो चीजें हैं ना, हमें समझना होगा दोस्तों कि कैसे बच्चे जो हैं बर्बाद होते हैं। अब उसका बच्चा होगा वो क्या करेगा, कहेगा अरे हमारे पिताजी तो इतने पढ़े लिखे थे तो वो नारियल फोड़ते थे, हवन कराते थे, तो मैं भी कराऊंगा। तो समझिए इसे, ये लोग क्या चाहते हैं, क्या करवाना चाहते हैं, देश को बर्बाद कराना चाहते हैं बेसिकली। अच्छा, यहाँ पे जॉन मोसेस जो है, अच्छा membership, thank you, thank you आपका जॉन मोसेस। अच्छा जी, और कौन आया है डिबेट के लिए? साथियों मैं फिर से कहूँगा जो डिबेट करना चाहते हैं वही आए हैं, कॉमन लोग तो मतलब जो हमारी पब्लिक है वो तो आती ही जाती रहती हैं। तो जो डिबेट के लोग हैं ना वो आए, डिबेट होगी तो वो ज़्यादा मज़ेदार होगा, आप लोगों को भी कुछ सीखने को जानने को मिलेगा। सर इससे पहले विवेक जी लिखते हैं, सर इससे पूछें ब्लैक होल क्रिएट होने की अभी तक कितने अच्छा पोस्टुलेट साइंटिस्ट दावा दिए गए हैं। अरे इनको कुछ नहीं पता है, इनको तो ये तक नहीं पता है कि भगवान होता है कि नहीं होता है, अभी तो ये उसी में फंसे हैं। आत्मा मानते हैं, भगवान मानते हैं, हनुमान को ब्लैक होल बता रहे हैं, वहां जा रहा है। बताइए ब्लैक होल होता है वो खींचा हुआ जाता है क्या? कभी किसी ने सुना है कि जो प्यासा है उसके पास ही कुआं चला आया हो? हैं? ब्लैक होल अगर हनुमान है तो हनुमान के पास सूर्य आएगा ना खींचता हुआ, इसमें आके गिर जाएगा, हैं? और हनुमान कहाँ पे है? पृथ्वी पे। पृथ्वी की इतनी औकात है, 98-99% जो है द्रव्यमान वो सूर्य का है सोलर सिस्टम में। आए एक परसेंट में सारे आते हैं, सारे सोलर सिस्टम के क्षुद्र ग्रह से लेकर पूरे सारे प्लेनेट आते हैं। उनकी इतनी औकात, उसमें से पृथ्वी एक छोटा सा है, उसकी इतनी औकात है कि उस वो उस पर से एक छोटा प्राणी वो जा रहा है और उसको ब्लैक होल बताया जा रहा है सूर्य को खाने के लिए। तो विवेक जी समझिए उनकी मानसिक अवस्था जो है ना इनकी सही नहीं है, तभी वो भाग गए, उनको जवाब देना चाहिए था इस चीज का। अच्छा, यहाँ पे और कौन आए हैं? श्रमण आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी श्रमण बताएं क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम जी।
जी जय भीम। आपकी डबल साउंड आ रही है श्रवण जी, डबल साउंड आ रही है, क्लियर करें।
मैं जी हाँ, अभी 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 सही आ रही है।
अभी भी आपकी डबल साउंड आ रही है। आप एक काम करें, आप एक काम करें, आप पूरा अपना स्टेटमेंट रख दीजिए, फिर म्यूट कीजिएगा तब मैं बोलूँगा। जी।
हाँ हाँ हाँ। तो मैं ये कह- अ, इतने में पाँच दस सेकंड का ही कहना चाहता हूँ, बाद में तो मैं यूट्यूब पे जाके सुनूँगा कि जो अ, दलित है ये अगर हक मांगेंगे तब इनको अ, जब ये हक मांगने जाते हैं तब इनका इनको पता नहीं चलता कि भी हम हिंदू नहीं है। इनका हिंदू होने का भ्रम क्यों नहीं टूटता और पिछड़ों का भी क्यों नहीं टूटता? जब उन्होंने मंडल कमीशन लागू हुआ तब तब कितना विरोध हुआ, छप्पन परसेंट लोगों को इक्कीस परसेंट मिला, उसका भी विरोध हुआ। दूसरी बात यह है कि कब दलितों का अपना जो बेईमानी है वो उसका क्या अंत है, कैसे दूर होगा? मतलब बेईमानी तो है ना भाई, दूसरों के घरों में तो हम झाँक रहे हैं, हमें तो पता है कि कैसा है हमारे साथ, तो दूसरा आदमी जो बेईमानी कर रहा है, हम भी तो अपने समाज के साथ बेईमानी कर रहे हैं ना। जैसे दहेज प्रथा है, अ, जो अपने समाज की तरफ नहीं देखना है, ये बहुत सारी चीजें बेईमानियाँ हमारे अंदर है ना। इनका शॉर्ट में अगर तीस सेकंड में अगर आप जवाब दे दे, थैंक यू वेरी मच. ये मैं यूट्यूब पे जाके सुनूँगा, आप इसका जवाब दे दीजिए।
जी, ओके, ओके श्रवण जी। देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा है कि <clears throat> कुछ लोग तो हिंदू बने घूम रहे हैं और वो उन लोगों का हिंदूपन तब कहाँ चला जाता है जब इनके रिजर्वेशन पे बार वार होता है। बिल्कुल सही जायज़ प्रश्न है। दरअसल आप ये देखिए कि जब हम एक बड़े समुदाय की बात करते हैं तो बड़ा समुदाय जो है उसमें से कुछ लोग ऐसे ज़रूर होते हैं जिनको आसानी से अपने साथ मिलाया जा सकता है। और जो शोषक वर्ग है वो हमेशा ही यही काम करता है, कुछ दाने फेंकता है, कुछ लोग उसमें फंस जाते हैं। उनको लगता है कि यार पूरे भेर मेरी पूरी की पूरी जो पीढ़ियाँ हैं, जो मेरी पूरे बिरादरी हैं, उनको जॉब मिले या ना मिले, मुझे तो कुछ मिल रहा है ना, उसमें फंस जाते हैं वो। तो वो आपने सुना होगा ना कि कबूतर के लिए दाने बिछाया जाता है तो दो चार दानों के लिए कबूतर पूरे जाल में फंस जाता है। तो बस ये वही फंस जाते हैं, इनको एहसास ही नहीं होता है। तो जिनको एहसास ही नहीं है, उनको अपना फ़ायदा दिख रहा है, तो पूरा जो है उनका बिरादरी वहाँ पे तबाह होता है। और ये चीज़ ठीक उल्टी है इनमें ब्राह्मणिकल सिस्टम में। वो अपने भाई भतीजवाद को खूब बढ़ावा देते हैं। उनको हर जगह कहीं रिक्रूट करना होगा अपना भाई भतीजा, शादी विवाह करना होगा अपना भाई भतीजा, उनको जो है कहीं कोई काम करना होगा वो उसमें अपने ही लोग खोजेंगे। यहाँ पे ये लोग इस बात को भूल जाते हैं। तो यूनिटी तोड़ने का जो काम है वो यहाँ पे यूनिटी इसीलिए टूटती है और इसीलिए ये लोग फंसते हैं। दूसरा जो आपका प्रश्न था कि हम लोगों के अंदर ही जो अ अ, गद्दारी वाली चीज़ें हैं या जो हम लोगों के यहाँ जो बैड मैनर्स है, जो दह दहेज प्रथा हो गई, हम लोग अभी भी नहीं सुधर रहे हैं। अ, बिल्कुल सही बात है। जो भी दहेज ले रहा है वो कतई भी सही नहीं है। आप एक तरफ मूवमेंट की बात करते हैं कि हम बाबा साहब के मूवमेंट को चला रहे हैं, हम जो है आगे बढ़ेंगे और सब के सब दहेज ले रहे हैं। कौन ऐसा बंदा है भारत में कुछ गिने-चुने लोगों को, परिवारों को छोड़कर जो दहेज नहीं ले रहा हो? सबको बड़ा अच्छा लग रहा है दहेज लेना। और और एक और सच्चाई, अभी आप जाँच कर लीजिए, पता लगा लीजिए, इतने ये जो घूम रहे हैं कूद-कूद के कहने वाले की जाति नहीं होनी चाहिए, आप जाके देख लीजिए, क्या वास्तव में अमल कर रहे हैं? लगेंगे कुंडली दिखाने के लिए, कुंडली नहीं तो जात देखना शुरू कर देंगे, अच्छा किस जाति की है, किस बिरादरी की है। कुछ गिने-चुने परिवारों को छोड़कर कुछ बिल्कुल ही बहुत ही कम ऐसी संख्या है जो इस पर अमल कर रहे हैं, जो इससे बाहर निकल रहे हैं। तो ये जो कमियाँ हैं ना, इसको भी दूर करना होगा और बार-बार मैं कहता हूँ कि इंटरनल कमियाँ भी दूर करनी है। जहाँ से जो सोर्स है उसको तो दूर करना ही करना है, उसको तो लगातार प्रहार करना है, लेकिन जो इंटरनल कमियाँ हैं उसको भी सही करना होगा। नहीं तो पता चला कि आपने अ, लाइन तो पूरी बिछा दी और इंटरनल लॉस जो है लाइन का वो ज़्यादा हो रहा है, तो भी बिजली पहुँच नहीं पाएगी। इंटरनल लॉस भी वो वो भी कम करना पड़ेगा। तो ठीक है जी।
एक एक छोटा सा सवाल, एक सिर्फ अंत में एक छोटा सवाल है।
जी।
दहेज प्रथा आजकल कुछ लोगों ने नगद लेना बंद कर दिया है, नगद नहीं ले रहे हैं, वो सीधा शादी करके घर आ रहे हैं, बोले हम कोई दहेज नहीं लेते। लेकिन दहेज का रूप बदल गया है, मतलब बेईमानी देखिए आप, दहेज का रूप बदल गया है। जब लड़की देखने जाते हैं तो दस बार लड़की को देखते हैं, मतलब जैसे भेड़ बकरी को नहीं खरीदते ना वैसे खरीदते ना, वैसे वो सक्षम लोग जो अगर कहीं लड़की देखने जाते हैं तो अगले आदमी को ऐसा फील होता है कि जैसे ये कोई भेड़ बकरी खरीदने के लिए जा रहे हैं, तो पचास बार देखेंगे, बीस बार पूछेंगे, मतलब वो दहेज नहीं लेंगे। लेकिन ये ये भी तो दहेज है, ये दहेज लेने का तरीका है। या सक्षम लोग सक्षम लोगों में शादी कर रहे हैं, गरीबों में नहीं कर रहे हैं। गरीबों में लड़की नहीं दे सकते तो लड़की ले तो सकते हैं ना। तो दहेज का रूप बदल गया। दहेज मैं कहता हूं कि हंड्रेड परसेंट लागू है, एक भी बंदा ऐसा नहीं है इंडिया में जो दहेज नहीं लेता हो। मतलब दहेज लेने का तरीका बदल गया है, दहेज तो है और एक भी घर नहीं है। मेरे हिसाब से तो मैं कहता हूं कि इंडिया में एक एलोन एक भी घर ऐसा नहीं है जो दहेज नहीं लेता हो। पूरा के पूरे लोग वो सब गलत काम कर रहे हैं। अब मैं कहता हूं कि अगर अपने आप में सुधार कर लिया जाए ना, तो ये जो ब्राह्मणवाद है, ये वाद है, वो वाद है, वो ऐसे ताश के पत्तों की तरह ठह जाएंगे। बीमारी को हमने अपने शरीर में पाल रखा है ना, उसको खाद पोषण ये सब हम देते हैं। मिशन की बात करने वाले है, वो करने वाले है, खुद सुधर जाए ना, तो मैं कहता हूँ कि ये समस्याएँ ज़्यादा नहीं है। अब 90 लाख कर्मचारियों का जो समाज है, उस समाज को अ, कहीं घोड़ी पे घोड़ी से नीचे उतार रहे हैं, कलेक्टर को भी घोड़ी से नीचे उतार रहे हैं। बताओ पूरे जिले का मालिक है, उसको घोड़ी पे नहीं चढ़ने दे रहे, कहाँ का कलेक्टर हो गया। तो ऐसे इतने इतने बड़े कर्मचारियों का, इतने अधिकारियों का, जिनका समाज का लोग राष्ट्रपति है, उनका कुछ भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि खुद के अंदर बेईमानी है। तो thank you very much sir, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी, ओके, ओके। हम्म, ठीक है श्रमण जी, शुक्रिया आपका। अच्छा, यहाँ पे अर्चना कुलकर्णी जी दिखाई दे रही थी, ओके चली गई। अच्छा, एक प्रश्न आया है, इसको ले लेते हैं तब तक। वी एल हरि नायडू जी लिखते हैं, origin of Hinduism are the Brahmanical temples. जी बिल्कुल सही कहा है आपने, इनके अलावे उसका इतिहास ही नहीं है। मुंह से गप्पे छानने वाली बात बिल्कुल कोरी कल्पना है। जब से इनका इतिहास दिख रहा है तभी से जब ये मंदिर में बैठे हुए हैं हंड्रेड परसेंट रिजर्वेशन के साथ, वहीं से इनका इतिहास शुरू होता है। अच्छा, प्रवीण निगम आए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं प्रवीण निगम क्या कहना चाहते हैं। प्रवीण निगम अपनी माइक अनम्यूट करें। प्रवीण निगम अपनी माइक अनम्यूट करें, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? ओके, इनका तो कोई रिस्पॉन्स नहीं है। सुपरमैन आए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं सुपरमैन क्या कहना चाहते हैं। हाँ जी सुपरमैन, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
Hello sir.
हाँ जी हेलो। हाँ जी बोलें।
सर मैं ये पूछना चाहता था
आप कार्तिक हैं क्या?
कि अगर हमारे स्कूल के टीचर ही नहीं नहीं मैं अलग हूँ।
बोलिए बोलिए बोलिए। अच्छा, तो लगातार बोलिए ना, रुक रुक के क्यों बोल रहे हैं?
अगर अ, स्कूल में पढ़ाने वाले तो क्या करें?
आपकी आवाज़ ही नहीं आई। आप पूरा कंप्लीट सेंटेंस बोलिए ना, क्या पूछना चाहते हैं। सुपरमैन क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
स्कूल में अगर धार्मिकता सिखा रहे हो तो।
आपकी आवाज़ कट रही है। आवाज़ कट रही है, कुछ भी क्लियर नहीं आ रहा है। आप बस इतना स-
हेलो सर, स्कूल में स्कूल में पढ़ाने वाले टीचर ही अगर धार्मिकता
क्या बोल रहे हैं? चलिए, चलिए, रुक जाइए। रुक जाइए आप सुपरमैन, आप जो है आपकी साउंड एक तो क्लियर नहीं आ रही है। आप एक काम कीजिए, अभी तक मुझे जो समझ में आया है, आपका यही समझ में आया है कि आप ये कहना चाहते हैं कि स्कूल के टीचर जो हैं अगर वो धार्मिकता फैला रहे हों तो कैसे बदलाव आएगा। तो अगर आपका ये प्रश्न है तो मैं आपको बता दूँ कि बिल्कुल सही बात है कि स्कूल के जो टीचर हैं वो वो लोग फैला रहे हैं, ये बिल्कुल सही बात है। मैं खुद फ़ील किया हूँ, मेरे टीचरों ने ऐसी-ऐसी चीज़ें हमें बताई, ये-ये चीज़ें, इतने मंत्र क्या-क्या, ये सारी चीज़ें हमें रटवाई गई, पढ़ाई गई, अच्छा ये चले गए। तो धार्मिकता जो है ना वो तो फैला रहे हैं, लेकिन धार्मिकता तोड़ने के लिए आपको साइंस भी तो पढ़ाया जा रहा है ना। आपकी सोच साइंटिफिक रखिए ना, इतना तो माइंड में होना चाहिए ना कि आपको साइंटिस्ट नहीं साइंस को फॉलो करना है। उसी तरह से आपको टीचर को नहीं, जो ज्ञान विज्ञान जो किताब है उसको फॉलो करना है, जो साइंस है, जो साइंटिफिक टेम्परामेंट है उसको क्रिएट करना है और उसके लिए क्वेश्चन खड़े करने सीखने होंगे। टीचर से भी कीजिए ना, प्रश्न खड़े कीजिए। अगर टीचर ज़्यादा दिक्कत करें कि नहीं भैया हम प्रश्न का जवाब भी नहीं देंगे, उनका अपमान मत कीजिए या उनको ऐसा मत दिखाइए कि आप उनसे कुछ अ, उनको आंख दिखा रहे हैं या वो कीजिए। उनको लॉजिकल वे में बिल्कुल सभ्य तरीके से क्वेश्चन खड़े कीजिए। क्या पता हो सकता है कि आपके प्रश्न से उनके भी सोच बदल जाए। आप कुछ-कुछ ऐसे प्रश्न खड़ा कीजिए जिससे उनको भी लगे कि यार लड़के ही सही बोल रहे हैं, मैं ही कहीं गलत हूँ, मैं कभी ऐसा सोच ही नहीं पाया था। तो ये भी आप कर सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है। तो इसीलिए हताश या निराश होने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ें हैं वो हैं, आगे हमें देखना है ना कि आगे क्या करना है। जी सुपरमैन।
हमारे एक हिस्ट्री के टीचर है, वो मृत्युंजय मंत्र की बहुत गुणगान करते रहते।
हम्म।
जो मृत्युंजय मंत्र होता ना, वो वो मंत्र ब- कहकर मृत्यु पर विजय पा सक पा सकते हैं, ऐसा बोलते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
ओम ओम त्र्यंबकम यजामहे वो है ना,
<laughs>
सुगंधिम पुष्प, वो वो हर हर दिन बच्चों से पढ़ाते।
हम्म। Okay okay. नहीं तो ये इनकी तो आदत है ना, इनकी तो आदत है। ये लोग तो बैठ गए हैं ना सारे शिक्षा संस्थानों में, इनकी तो आदत है। और बैठ के वहां पे करेंगे क्या, आता जाता तो कुछ है नहीं, तो पढ़ाएंगे दो शब्द और चार शब्द जो है अपने धर्म का गुणगान करेंगे।
ये तो इनका पूरा धंधा है, चल रहा है। मैंने खुद झेला भी है ये चीज़ों को। तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन दोस्तों इसमें निराश होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें जो है आपको ऐसे सफिशिएंट बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन भी हैं, जो मूवमेंट्स हैं, उनके साथ जुड़िए, रेशनल मूवमेंट के साथ जुड़िए, बाबा साहब की किताबें पढ़िए, पैरेलल में आप किताबें पढ़िए ना। ये लोग जब पैरेलल में आपको एजुकेशन में ये चीज़ें परोस रहे हैं, तो आपको पैरेलल में साइंटिफिक टेम्परामेंट खुद से क्रिएट करना पड़ेगा ना। बाबा साहब की किताबें पढ़िए और भी जो रेशनल किताबें हैं उनको पढ़िए, फिर आपका भी पैरेलल में क्रिएट होगा ना। बाबा साहब भी तो जब इन्हीं के चीज़ों में पढ़े थे तो नहीं पढ़ने दिए थे ना इनको भी, स्कूल से बाहर रखते थे बाबा साहब को, स्कूल से बाहर, क्लासरूम से बाहर रह के वो पढ़ाई करते थे। पढ़ाने आए तो उनको प-, पानी नहीं पीने देते थे कि ये घड़ा जो है दूसरा प्रोफेसर पढ़ेगा, तुम नीचे जाति को तुम नहीं पी सकते हो। तो भी तो बाबा साहब संघर्ष करके इन्हीं लोगों के बीच में से फाइट किया ना, तो हमें भी तो ऐसे ही फाइट जारी रखनी है ना। इसमें निराश होने की जरूरत नहीं है, रास्ता निकालना जरूरी है। जी सुपरमैन, ओके।
हाँ सर बिल्कुल, हमने उनसे पूछा भी था कि अगर अ, ईश्वर ने अ, पूरा ब्रह्मांड यूनिवर्स बनाया है तो ईश्वर को किसने बनाया?
ठीक है।
तो उन्होंने जवाब दिया कि ईश्वर स्वयंभू है, उसे किसने किसी ने नहीं बनाया है, वो स्वयंभू है, इतना ही जवाब दिया।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, तो साथ में एक प्रश्न और खड़ा कर लेते ना उनसे कि अगर स्वयंभू है तो हर चीज क्यों नहीं स्वयंभू है? ये तो बहुत आसान है, इसमें साइंस कहाँ है? साइंस तो कहता है कि हर घटना के पीछे कोई कारण है। तो अब साइंस की बात माने या ऐसे ही आंख मूंद के मान ले? अगर साइंस हमें कोई चीज बता दे कि सूर्य भी ऐसे ही स्वयंभू है, चांद भी ऐसे ही स्वयंभू है, तो हम तो उसकी भी बात नहीं मानेंगे ना। हमें तो साइंस ये बता रहा है कि हर घटना के पीछे कोई कारण है, तो जरूर इसके पीछे कोई कारण है सर, आप पता लगाइए। नहीं पता लगा सकते हैं तो ये गलत, ये जो चीजें हैं हम लोग ऐसे कैसे मान सकते हैं सर? ये तो अनसाइंटिफिक हो गया ना फिर। देखिए प्रश्न तो आपको रखने पड़ेंगे, किसी की भी बात आप स-, सुन के बिल्कुल साइलेंट नहीं हो सकते अगर अनसाइंटिफिक बात है। कॉन्स्टिट्यूशन भी इस बात को, अ, कहता है कि आपको साइंटिफिक टेम्परामेंट प्रमोट करना है, और टीचर जब अनसाइंटिफिक चीजें प्रमोट कर रहा है तो ये बड़ी दुविधा का विषय है। साथियों इस चीज को समझना पड़ेगा। मैं तो कहूंगा कि इस पर सवाल खड़े होने चाहिए अगर कोई भी टीचर अनसाइंटिफिक चीजें प्रमोट कर रहा है तो। ठीक है सुपरमैन, ओके, शुक्रिया।
Okay sir.
हम्म। अच्छा, यहाँ पे सेम जो है ये कुछ लिख रहे हैं, sir aid me I can prove big bang theory is wrong. अच्छा, सैम प्रूफ करेंगे, बहुत बढ़िया जी, आ जाइए, आ जाइए सैम, खाली है बॉक्स खाली है, आ जाइए प्रूफ कीजिए, आपका हम लोग देखेंगे। लिंक भी शेयर कर देता हूँ।
चलिए, इसके बाद से और कौन आए थे? अच्छा, ये कुछ लिख रहे हैं, डार्क लून राइज लिख रहे हैं, अबे नीच पहले एस सी एस टी को बोल को बोल नोबेल प्राइज जीते। हाँ देखिए, ये ये इनकी भाषा सुनिए, इनकी डार्क लून राइज का है, ये धर्म के रखवाले हैं। ये बोल रहे हैं अबे नीच, पहले इन्होंने नीच बता दिया कि ये नीच लोग हैं। ये हमारे भारत का कल्चर है साथियों, ये समझना होगा। ये जो बाबा साहब ने कहा था कि हिंदू बन के मैं पैदा हुआ हूँ, हिंदू में जन्म भले लिया हूँ, लेकिन हिंदू बन के मरूंगा नहीं, वो दरअसल ऐसे ही धूर्तों के कारण उन्होंने ये बातें कही थी। क्योंकि ये हिंदू धर्म है, जितने भी दर्शक देख रहे हों, जितने भी भारत में धर्म मजहब के लोग देख रहे हों, दोस्तों ये समझिए, ये ये औकात है, ये हिंदू धर्म तथाकथित जो ब्राह्मण धर्म है, इसकी ये औकात है। ये जो है भारत में जो पिछड़े लोग हैं, जो अति पिछड़े लोग हैं, जो शूद्र हैं, अछूत हैं, आदिवासी लोग हैं, उनके लिए ये शब्द है दोस्तों, ये समझिए आप लोग। अब डिसाइड कीजिए खुद कि आपको क्यों हिंदू बने रहना है। मैं तो खुल के कहूंगा अब ये बात को, ये खुद ही खुल के कह रहा है ये बात कि ये हम लोग नीच हैं। फिर जो लोग जो भारत के पिछड़े वर्ग के लोग हैं, S C S T O B C जो लोग हैं, ये लोग अगर पिछड़े लोग हैं, नीच हैं, अगर अगर ये लोग नीच हैं, इनको हक नहीं दिया गया है, तो फिर जो है ये बंदा जो है ये का, किस बात के फिर ब्राह्मण धर्मी हो, समझना पड़ेगा। अच्छा, नोबेल प्राइज की भी बात कर लेते हैं। आ जा भाई डार्क लून राइजेस, आ जा यहाँ पे। अभी मैं गिनाता हूँ कौन कौन नोबेल प्राइज भारत में जीता है, कहाँ से जीता है, कौन भारत में रह के नोबेल प्राइज जीता है। आ जा डार्क लून राइजेस, आ जा भाई, ये इसी बात पर डिबेट कर लेते हैं ना, नोबेल प्राइज की बात कर रहे हैं ना कि कौन नोबेल प्राइज जीता है। आ जा भाई, अभी पता चल जाएगा कि कौन कौन नोबेल प्राइज जीता है। आ जाओ, बिल्कुल स्वागत होगा यहाँ पे। इनकी ये हालत है कि देश आज़ाद नहीं हुआ था, ब्रिटिश भारत जब आया हुआ था तब ब्रिटिश लोग, ब्रिटिश भारत में वो हुआ था, लोगों ने नोबेल प्राइज मिले था, वो भी भारत में इनके ब्राह्मण वेद पुराण पढ़ के नहीं मिले थे, लोगों ने विदेश में जाके पढ़ाई की थी, विदेश में पढ़ाई की है, विदेश में रिसर्च किया। भारत में तो कोई रिसर्च का साधन तक नहीं था। क्या हवन करते क्या हैं, गड्ढा खोद लेते, वहां पे ले आते चंदन लकड़ी, धूप अगरबत्ती, और वहां पे मार फूक देते, आग फूंक फूंक के, घी द, द, उसमें घी डाल डाल के, उससे क्या नोबेल प्राइज मिल जाता है क्या? हैं, गड्ढा खोद के फूकने से? नीच बता रहा है कि नोबेल प्राइज जीते, ये नोबेल प्राइज जीत लिया है हवन करवा करवा के, अब वेद पढ़ पढ़ के। हैं, नोबेल प्राइज जीतने के लिए पश्चिम, जो पश्चिम की साइंस है, जो मॉडर्न साइंस है, वो पढ़ना पड़ता है। जाके पता लगा लेना तुम्हारे कितने वेद और पुराण पढ़ के, तुम्हारे धर्म ग्रंथ पढ़ के कितने नोबेल प्राइज जीतते हैं, एक भी नहीं जीता है। जिसका नाम भी लोग है वो सब जाके विदेश में जाके नागरिकता ग्रहण किए हैं। टेक्निकल एक भी भारत का जो बंदा है टेक्निकली, जो तकनीकी क्षेत्र में नोबेल प्राइज जीता हो भारत में, बता दें आके ये।
सब जाके विदेश में जाके पढ़ाई किए हैं, विदेश से जाके नागरिकता तक विदेश की ले लिए हैं, वहाँ से जाके नोबेल प्राइज जीतता है। ये बंदा आ रहा है बताने एस सी एस टी से बोल के नोबेल प्राइज जीते। अरे वो खुद ही एस सी एस टी हो गया तुम्हारे धर्म ग्रंथ के अनुसार। जो विदेश का तुम्हारे धर्म ग्रंथ में लिखा है कि संस्कृत छोड़ के दूसरी भाषा नहीं पढ़नी है, वो नीच हो जाता है। तो खुद ही तुम्हारे कथन के अनुसार ही वो नीच हो गए जिन्होंने भी जीता है। नागरिकता तो खैर विदेश की ले लिए तो वैसे भी वो हो गए, तुम्हारे धर्म के अनुसार नीचे ही हो गए। आ जाना भाई यहाँ पे, आ जाए यहाँ पे, डिबेट कर लेते हैं, इसी पॉइंट पे डिबेट कर लेते हैं। आ क्यों नहीं रहा? दोस्तों खाली कर दीजिए अगर भरा हुआ हो तो। इनको बताते हैं अभी कि क्या नोबेल प्राइज कौन से एस सी एस टी जीता है, क्या जीता है। अच्छा जी, और कौन आए हैं, चलिए देखते हैं। हाँ, गॉड विथ अस आए हुए हैं, चलिए इनसे डिबेट करते हैं। बताएँ गॉड विथ अस क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर।
हम्म, नमस्कार, बताएँ।
हाँ, देखो सर दो वर्ल्ड भी होते हैं। मैं तो सर प्रभु यीशु में विश्वास रखता हूँ सर, आपको पहले भी, आपसे पहले मेरी बातचीत हो चुकी है।
अच्छा अच्छा, ओके।
मैं तो खुला बोल रहा हूँ सर, ठीक है, कोई इसमें छिपाने वाली कोई बात नहीं है।
हम्म हम्म।
बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, मैं बुद्धिस्ट क्यों नहीं बना या हिंदू क्यों नहीं बना, प्रभु यीशु पे क्यों मैंने विश्वास किया, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म हम्म।
क्योंकि सर कुछ रीजन है, अ, कुछ रैशनल माइंड है मेरा, मेरी कॉन्शियसनेस है, बहुत सारे रीजन ऐसे हैं सर।
अच्छा। अच्छा।
तो देखो दो व्यू हैं सर, अ, मैं तो अ, एक तो मेरा वर्ल्ड व्यू है, एक आपका वर्ल्ड व्यू है। मैं ईश्वर को मानता हूँ, आप ईश्वर को नहीं मानते हैं,
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ठीक है सर। या तो मैं गलत हूँ आप सही हो, या आप गलत हो मैं सही हूँ, एक ही हो सकता है। या एक शब्द आता है इसमें बेटर, अच्छा किसका है, जीने की राह किसकी अच्छी है, जो ईश्वर को मानते हैं उनकी है या जो आप हैं उनकी है। मेरा
अच्छा, गॉड विथ अस ठीक है, आपने जो कहा वो ठीक है, लेकिन एक चीज़ बताइए मुझे इसमें कि आप इतनी सारी बातें कह रहे हैं, मैं इसमें कोई कमी नहीं निकाल रहा हूँ।
जी
आप मुझे एक बात बताइए कि आप गॉड को मानते क्यों हैं?
ए, मेरी कॉन्शियसनेस और मेरे रीजन बताते हैं सर। मेरी कॉन्शियस मुझे बोलती है कि गॉड एग्जिस्ट है।
क्या बताते हैं?
मेरी कॉन्शियसनेस और मेरी रीजन, मेरी रीजनिंग मुझे बताती है कि गॉड एग्जिस्ट, इसलिए मैं मानता हूँ।
अच्छा अच्छा। हम्म। इसमें बाइबल, अच्छा, इसमें बाइबल का क्या रोल है या क्रिश्चिय क्रिश्चियनिटी का क्या रोल है इसमें?
आप क्यों नहीं मानते सर? बाइबल क्या है सर
मान लीजिए कि आप जो है, रुक जाइए, प्रश्न सुन लीजिए पहले।
इसमें सर?
मान लीजिए कि आप ईश्वर को मानते हैं या गॉड को मानते हैं, आप ये मानते हैं कि कोई एक सुप्रीम पावर है, तो है तो है, वो तो बहुत सारे रिलीजन मानते हैं ना, उसमें आपके क्रिश्चियनिटी या बाइबल का क्या रोल है?
जी यस सर,
आप क्रिश्चियनिटी ही क्यों चूज किए हैं? कौन सा क्रिश्चियनिटी ने ऐसा आपको मार्ग बता दिया गॉड का, या क्या चीज बता दिया है बाइबल ने जिसके कारण आप उसी के ही बताए हुए ईश्वर को मानने लगे?
ठीक है।
ये पहले बताएँ।
हम्म, मैं बता रहा हूँ सर। मान लीजिए सर एक मैथ का एक कॉम्प्लेक्स सवाल है सर, मैथ का बहुत ही कठिन सवाल है मैथ का।
उसके गलत उत्तर होने के कितने चांसेस हो सकते हैं?
मैं कह रहा हूँ कि आपने ईसाइयत का ही क्यों माना? क्योंकि ईसाइयत के बाद भी बहुत सारे तो आप बोलिए ना मैं सुनूँगा मैं सुनूँगा, आप बोलिए।
मैं बोल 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 रहा हूँ, बता रहा हूँ सर, बता रहा बता रहा हूँ।
हाँ, हाँ, बोलिए।
जैसे जिस तरीके से सर एक मैथ का एक उदाहरण मैं ले रहा हूँ, एक मैथ के सवाल के बहुत सारे गलत आंसर हो सकते हैं, बहुत मैक्सिमम हो सकते हैं। उस मैथ के सवाल का एक ही सही आंसर होगा, मानते हैं उस बात को? सभी क्लेम करते हैं कि मेरा गुड़ा मेरा खुदा अच्छा है, मेरा गॉड मेरा गॉड, सभी बोलते हैं, सभी ट्रूथ क्लेम कर रहे हैं सर, और उसके लिए एविडेंस क्या है? सभी ट्रूथ क्लेम कर रहे हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सभी झूठ बोल रहे हैं, नहीं, सभी ट्रूथ क्लेम कर रहे हैं, पर मैं जाऊंगा उसका लॉजिकल रीजन क्या है, एविडेंस क्या पॉइंट आउट करते हैं, क्या वो बोल रहे हैं वो सही है, तो हम उसको एविडेंस के ब्याह पे नापेंगे। मैंने जो क्रिश्चियनिटी में जो मैंने पाया, जो प्रभु यीशु में मैंने पाया, जो मेरी रीजनिंग मेरी कॉन्शियसनेस बताती है और धर्मों से क्या है बेटर है सर, और वही सत्य जीवन और मार्ग भी है सर। एविडेंस पॉइंट आउट करते हैं कि सर
अभी तक आप सुनिए गॉड विद अस अभी तक आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है मेरा। मैंने आप पूरी बात आपकी सुन रहा हूँ, लेकिन मेरा जो मूल प्रश्न है कि आप जो है क्रिश्चियनिटी ने क्रिश्चियनिटी तो कुछ बताएगा नहीं ऑफ़ कोर्स बाइबल ही आपका सोर्स है, तो बाइबल ने आपको क्या ऐसी चीज़ बता दी है गॉड के बारे में, जिसके कारण आप जो है क्रिश्चियनिटी के ही गॉड को प्रमोट कर रहे हैं या उसके अ, उसमें फँसे हुए हैं?
हम्म, हम्म,
आप बाइबल के हवाले से बताएँ ना।
मैं बता रहा हूँ सर, बिल्कुल बता रहा हूँ।
हुँ।
प्रभु यीशु की टीचिंग, उसकी लाइफ,
हाँ, क्या है टीचिंग बताएँ ज़रा? बताएँ क्या टीचिंग है उनकी?
जैसे कि अपने दुश्मन से प्रेम करो, अपने दुश्मन से अपने पड़ोसी से बढ़कर प्रेम करो।
अच्छा। अच्छा जी।
कौन ऐसा साइंटिस्ट है या कौन ऐसा दार्शनिक है या कौन ऐसा फिलोसफर है जो ये बता पाएगा अपने दुश्मन से प्रेम करो? कोई एक ऐसी टीचिंग बता दीजिए, किसी भी जितने भी कोई भी धर्म का कोई भी महापुरुष हुआ हो, कोई भी हो जिसने ये शिक्षा दी हो कि अपने दुश्मन से प्रेम करना, कोई एक किसी को जानते हो आप?
अच्छा, अच्छा। आप नहीं जानते हैं क्या?
नहीं, कोई एक आप बता दीजिए कि ये किसी ने बोला हो कि अपने दुश्मन से प्रेम करो।
अच्छा। अच्छा। अच्छा ठीक है, आपको क्रिश्चियन बने हुए कितना समय हुआ?
हम्म, चार साल हो गए सर।
4 साल हुआ है। 4 साल पहले आप क्या फ़ॉलो करते थे?
हम्म, मैं चार साल पहले हिंदुइज्म में था सर।
अच्छा, 4 साल पहले आप हिंदू में थे। तो 4 साल पहले आपको किसी ने बता दिया कि भई जो है प्रभु यीशु ने आपका बता दिया है कि दुश्मन से प्रेम करो, तो इससे आप जो है क्रिश्चियन बन गए, ये बात सुन के।
जी। हम्म, तो और कोई कोई और रीजन आपके पास? मैंने एक रीजन आपको बता दिया है, आपने एक पूछा, मैंने एक रीजन आपको बता दिया है।
नहीं, ये रीज़न कोई नहीं है ना, गॉड विद अस आपने इसका मतलब पढ़ा ही नहीं है। आपने इसका मतलब कि अ, जो है भारत में बौद्ध, जैन, श्रमण परंपरा का कल्चर ही नहीं पढ़ा है इसका मतलब।
आपने किसी हाँ, हाँ, बहुत अच्छा ये बताइए आपने कहा ना 1 मिनट रुक जाइए गौर आपने कहा कि आप कोई एक रिलिजन ए God God गॉड विथ अस आप रुकिए तो थोड़ा, सुन लीजिए मेरी भी बात सुनिए, आपकी बात तो सुन ही रहा हूँ मैं।
क्या बो बो बौद्ध जैन सर ठीक है। चलो ठीक है, मैं मैं, मैं मान लेता हूँ। मैं मैं तो जवाब दे रहा हूँ सर, आप मुझे रिफ्यूट कीजिए ना कि मैं गलत कहाँ हूँ उसमें।
आपने कहा एक कोई अ, श्रमण कल्चर ब एक कोई धर्म या मज़हब या रिलिजन बता दीजिए जो कहता हो कि दुश्मन से प्रेम करो। मैं तो आपसे कहता हूँ कि आप जाके देख लीजिए, आप जो है गूगल पे या कहीं पे भी सर्च कीजिए।
बताइए। आप बता आप बताइए ना, आपसे पूछ रहा हूँ ना, आप बताइए।
मैं बता रहा हूँ ना गॉड विथ अस आप सुनेंगे ए देखिए क्रॉस मत कीजिए 1 मिनट 1 मिनट फिर आप कहोगे कि म्यूट करना पड़ रहा है आपको।
नहीं रिसर्च नहीं, आप बताइए सर, नहीं या तो बताएँगे आप।
जब मैं कह रहा हूँ कि आपको आप जब बोल रहे हो बोलने दे रहा हूँ, तो जब मैं बोलूँ तो शांत रहा करो। मैं कहूँगा ना आपसे कि मैं बोल चुका हूँ, आप बोलो। डिबेट करने आए हो तो आप इस नियम का ख़्याल रखो। जब मैं बोल रहा हूँ तो क्रॉस मत किया करो। देखो एक चीज़ पहले आप सुन लो, आपने जैनियों को आपने सुना नहीं है। जैन मार्गी तो ऐसे होते हैं कि जो बेचारे रात को खाना तक नहीं बनाते हैं कि कोई जीव ना मर जाए। आप दुश्मन से प्रेम करने की बात कर रहे हैं। आपका जीसस जो है मछली खिला रहा है लोगों को। मछली जो है कहता है कि मछली खाओ, मछली में जीव नहीं होता है क्या? आप बताओ मुझे। जैन मार्गी ऐसे होते हैं कि जो नाक पर रुमाल बाँध के चलते हैं कि कोई जीव तक नहीं मर जाए। अब इनसे ज़्यादा प्रेम आपका मिल जाएगा क्या आपके जीसस में? आप बताओ मुझे इसी का पहले जवाब दो। फिर मैं कहता ये मत समझ लेना कि मैं जैनी हूँ या बुद्धिस्ट हूँ। मैं अभी आपने सिर्फ़ एक उदाहरण माँगा है कि कोई रिलिजन या मज़हब प्रेम करना सिखाता हो।
नहीं नहीं ऐसे नहीं होता, यहाँ पे टॉपिक टॉपिक चेंज नहीं होगा यहाँ रहते हो ना, यहाँ पे ऐसे टॉपिक चेंज, बेशक डिबेट से निकाल दो, मुझे बात नहीं, जो मेरी बात का, अपनी अपनी नहीं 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 ऐसा नहीं होगा, बेशक डिबेट
एक एक ए ए गॉड विथ अस फिर मैं एक दे फिर नहीं, नहीं गॉड विथ अस नहीं, नहीं, नहीं गॉड गॉड विथ अस ऐसे नहीं चलेगा, फिर रूल ब्रेक कर रहे हो। एक गॉड विथ अस ऐसे नहीं चलेगा। मैंने आपकी इत्मीनान से बातें सुनी हैं, आपको भी मेरी बात इत्मीनान से सुननी होगी और फिर जवाब देना होगा। मैंने यहाँ प्रश्न खड़ा किया है, आप लगे बौराने कि नहीं ऐसे नहीं चलेगा। अरे मैंने क्या कह दिया आपको? आपने एक प्रश्न खड़ा किया है कि आपके जीसस ने कहा है कि शत्रु से प्रेम करो, तो मैंने आपको प्रेम का परिभाषा बता दिया कि भाई भारत में ऐसे-ऐसे कल्चर हैं कि जो आपके जीसस से कहीं ज़्यादा अ, जीव-जंतुओं से प्रेम करने वाले हैं। अब आपको यहाँ पे उत्तर देना चाहिए था कि हाँ, आप गलत साबित हो गए, तो आप गलत साबित होने के बजाय बौरा रहे हैं। अ, कह रहे हैं कि मुझे निकाल दो, मैं निकालूँगा नहीं, आपको यहीं पे रखूँगा ना, मैं आपसे प्रतिक्रिया लूँगा। और हटाना इसलिए पड़ रहा है कि आप क्रॉस कर रहे हो। देखो ऐसे नहीं चलेगा डिबेट करने के लिए, आपको पूरा मौका दे रहा हूँ सुनने, तो आपको मेरी भी सुननी पड़ेगी और आपकी फिर मैं सुनूँगा। अब आपका टाइम है, आप बोलो। आइए इसका पहले क्लियरफाई करो जो मैंने आपको उत्तर दिया है।
ना मैं आपको भागने दूँगा इस चीज से,
चलिए। फिर रोने लगे। आप जवाब दो ना, आपने कहा कि प्रेम करना आपके जीसस ने सिखाया है।
इस इस चीज से नहीं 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 देखो मैंने मैंने जवाब
गॉड विथ अस मैंने फिर फिर वही बात।
दिया,
आपसे मैंने कहा आपने कहा था ना।
आपको जवाब देना भैया, आपको जवाब देना साहब, कौन है वो महापुरुष, आपको जवाब देना कौन है, कौन नाम, क्या नाम, नाम बताइए।
जवाब दिया नहीं? मैंने जवाब दिया कि नहीं दिया? मैंने जवाब दिया कि नहीं दिया? पहले ये बताओ।
क्या बकवास आदमी है यार, इस ये बंदा क्रिश्चियन है। <laughs> हँसी आ रही है ऐसे मज़हबी लोगों से। ये बंदे को ये भी नहीं पता है कि मैंने क्या जवाब दिया। ये बंदे इसने कहा कि इसके जीसस ने कहा है कि भई आपका जो है अ, दुश्मन से प्रेम करो, कोई एक रिलीजन का नाम बता दो। आप लोग रिपीट करके सुन सकते हैं। मैंने इसका जवाब दे दिया। भारत में श्रमण कल्प में बौद्ध जैनों में बहुत ज़्यादा अ अ, अहिंसा की बात है। जैनी तो बहुत एक्सट्रीम लेवल पे अहिंसा की बात करते हैं। वो तो जीव जंतुओं तक नहीं मारते हैं, जबकि इनका जीसस जो है मछली मारकर खाने की बात कर रहा है। मछली खिलाया है उसने, पूरी भीड़ को मछली और रोटी खिलाया है उसने। तो यहाँ पे इनको इस बात का जवाब देना चाहिए था कि भाई अ, यहाँ पे प्रेम के मामले में तो जीसस फेल हो जा रहा है भारत के श्रमण कल्चर के आगे। तो इसका इनको जवाब देना है तो ये बंदा बौरा रहे हैं। मैं आपको फिर से स्क्रीन पे ले रहा हूँ। अब आपने उम्मीद है कि मेरी बातों को ध्यान से सुना होगा। आपने जो प्रश्न किया था उसका उत्तर दिया है। अगर आप इस बार भी नहीं जवाब देते हैं तो मुझे लगता है कि आप डिबेट करने में इंटरेस्टेड नहीं हैं और शायद आप डर रहे हैं क्योंकि आप डिबंक हो रहे हैं। जी, गॉड विद अस आपका समय है। हम्म, बोले।
देखिए, डिबंक तो आप हैं क्योंकि आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया।
हाँ, तो आप जवाब दिए ना।
मैंने तो खुले तौर पे बोला है।
अच्छा, क्या आपका सवाल था?
देखिए, सुन सुन लीजिए, आपने मेरे से सवाल, मैं रिपीट कर रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ।
क्या सवाल था आपका कि मैंने जवाब नहीं दिया? नहीं, आप क्या क्या हाँ, रिपीट करें तो थोड़ा।
आपने पूछा कि आप किसने टी- और भी तो धर्म,
हम्म, नहीं, मैंने नहीं पूछा, आपने कहा। एक मिनट, आपने कहा कि आप आपने कहा कि आपका जीसस जो है वो प्रेम करना सिखाता है।
हाँ? वो
आप एक भी उदाहरण दीजिए कोई दूसरा सिखाता हो, तो मैंने वो आपको जवाब दे दिया है। दिया कि नहीं दिया?
नहीं, गलत गलत गलत, सॉरी सर, आप झूठ बोल रहे हो सर।
अच्छा, क्या गलत दिया? अच्छा, क्या जव क्या जवाब दिया मैंने?
आप प्यार करने की बात नहीं हुई, आपने बोला, सुन लीजिए मेरी बात ध्यान से।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, रुके रुके, गॉड विद अस, रुक जाए, रुक जाए।
अब
इस तरह से भागने से काम नहीं चलेगा, आप भाग रहे हो। आपको नहीं लग रहा है कि आप जो डिबेट का पॉइंट है उससे भाग रहे हो? आप इस तरह से डिबेट करने आते हो? इस तरह से ईसाई लोग डिबेट करते हैं क्या?
सर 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 नहीं नहीं नहीं, जो पता है क्या है सर, सुनिए, मैं, मैं बता रहा हूँ,
इस तरह से डिबेट करते हैं क्या? नहीं, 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 क्या क्या है क्या है क्या है क्या है? नहीं, नहीं सुनूँगा ना मैं, फिर सुनूँगा भी नहीं। जब आप मेरी नहीं सुनोगे तो मैं सुनना छोड़ दूँगा, मैं बता देता हूँ। अगर आप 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 शुरू से बात करते हैं ना, तो पहले आप बताओ कि आप ये बात कहे थे कि नहीं कहे थे कि भैया गॉड ज अ, जीसस जो है हमको दुश्मन से प्रेम करना सिखाता है, कहे थे कि नहीं कहे थे?
शुरू से बात करते हैं।
बताओ आप।
आप अपने दुश्मन का नाम लिए, ये मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, पर आपने बोला था प्यार करना नहीं सिखाता। दुश्मन में और प्यार में फर्क है। आप आ गए ना अपनी बातों पे आप,
अरे भाई साहब, नहीं, मैं फिर फिर वही बात आप कर रहे हो बेव देखो देखो एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
इसलिए बोला था झूठ बोल रहे हो। इस,
मैंने कभी ऐसा कुछ कहा नहीं जो आप कह रहे हो वही मैं बात कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ आपने आप मैंने कहा कि जो प्यार वाली बात कह रहा हूँ ना, मछली पर कही थी मैंने आपको, कि मछली जो है मछली खाने की आपकी सलाह दे रहा है ना आपका जीसस। आपका जीसस ये बताओ कि मछली और रोटी भीड़ को खिलाया था कि नहीं खिलाया था?
तो मैं तो टॉप, मैं तो टॉपिक चेंज,
पहले ये बताओ।
टॉपिक नहीं चेंज करने दूँगा साहब, ऐसे नहीं होगा यहाँ पे।
नहीं, टॉपिक नहीं चेंज कर रहा हूँ।
आप बं, बं, बंदर की तरह उछल कूद नहीं करने दूँगा मैं आपको।
नहीं, मैं टॉपिक नहीं चेंज हो रहा, मैं आप ही से पूछ रहा हूँ। आपने कहा है कि दुश्मन से एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप भाग रहे हो टॉपिक से। गॉड विद अस, आप भाग रहे हो टॉपिक से। आप अभी टॉपिक है, आपने कहा कि दुश्मन से प्रेम करना सिखाया, ये कहा कि नहीं आपने? कहा ना?
ये तो है, बिल्कुल बिल्कुल है।
हाँ, तो कहा, फिर आपने ये भी कहा ना साथ में कि कोई एक मज़हब बता दो कि जो अपने दुश्मन से अ, मोहब्बत करना सिखाता हो।
हम्म,
आपने कहा था कि नहीं कहा था?
बता दीजिए, अब बिल्कुल बात बता दीजिए आप।
हाँ, तो आप बता दो मुझे जैन और जो बौद्ध हैं, वो कहाँ कहते हैं कि भई अपने दुश्मन स को अ, वो मौत दो? कहीं कहे हैं क्या ये दोनों?
प्रूफ और बर्डन आपके ऊपर है, मेरे ऊपर नहीं, आपको बताना है ये।
अच्छा, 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 अच्छा। तो आप सबूत दीजिए ना पहले कि आपका जीसस कहाँ पे कहता है कि दुश्मन से प्रेम करो? चलो।
लिख लीजिए, लिखो साहब।
हुँ, बताएँ। हुँ, बताओ, बताओ।
वाह भाई वाह, वाह वाह। मैं आपको बाइबल, आप डाउनलोड है बाइबल आपके पास में?
हुँ, बताओ। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं डाउनलोड नहीं है, मैं ले लूँगा ना।
ले लो, ठीक है, मैं बता देता हूँ।
ले लूँगा। हुँ, बताओ। अब मछली वाला भी निकालना कि मछली के साथ जो है वो खाने की बात क्यों कर रहा है?
ओ रुको रुको, एक one by one, one by one by one by नहीं तो टॉपिक चेंज नहीं करने दूंगा मैं आपको।
वहाँ से दोनों चीज़ क्लियर करूँगा ना मैं, दोनों पॉइंट दिखाऊँगा। हुँ, हुँ। अरे मैं टॉपिक ही टॉपिक वही है, आपने जीव जीव पे बात आई है ना दुश्मन की।
नहीं नहीं नहीं, मछली पे आ गए आप तो भैया, प्यार से मछली पे आ गए हो।
नहीं, नहीं तो क्यों क्यों आप द बाकी जीव को 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट मछली से आप प्यार नहीं करोगे?
रुको रुको,
बाकी के जीव क्या दुश्मन हो गए क्या? मछली आपकी दुश्मन हो गई क्या? हैं जी भाई साहब, मछली क्या है आपके लिए? मछली को मार के खा जाओगे? अ, दुश्मन आपका कौन हुआ? बताओ भाई साहब।
को पहचानने की।
God with God with us मछली पूछ रहा हूँ, मछली क्या है?
हाँ हाँ, रुको रुको, नहीं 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 नहीं, क्या क्या मछली में रीजनिंग है दुश्मन को पहचानने की?
क्या रीज़निंग है? 1 मिनट 1 मिनट अच्छा, अच्छा, अच्छा मतलब आप मछली मारना मछली मार के खाना सही है, आप ये कह रहे हो?
क्या वो लॉजिक लगा सकती है? बताइए। नहीं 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 नहीं, अ, देखो बंदर, बंदर की तरह नहीं उछलने।
नहीं, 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 भाग क्यों रहे हो? अभी अभी प्रेम अभी आप दुश्मन से प्रेम करने की बात कर रहे थे ना? दुश्मन से प्रेम करने की बात कर रहे थे। अब मछली मार के खाना जीव प्रेम में आप कहाँ भाग रहे हो भाई साहब? गॉड विथ अस जीव प्रेम जीव प्रेम में आपके जीसस को दिक्कत है क्या? जीव से प्रेम करो ये आपको दिक्कत है क्या? गॉड विथ अस ये बताएँ।
अच्छा, तो मतलब कहने का मतलब है इंसान
ये आप आप God with us God with us पहले ये बताएँ आप कि आपका ईश्वर जो है बाकी जीव को बनाया है कि नहीं बनाया है? जितने भी जीव हैं, चाहे साँप हो, चाहे जो है मछली हो, ये सब आपका जीसस बना आपका गॉड बनाया है कि नहीं बनाया है? पहले ये बताएँ।
बना नहीं, टॉपिक नहीं चेंज करूंगा मैं। पांच का चवालीस पढ़िए, मछली
न नहीं टॉपिक चेंज कर रहा हूँ ना, प्रेम की बात कर रहा हूँ मैं। बिल्कुल टॉपिक नहीं चेंज हो रहा है गॉड विथ अस बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पे बिल्कुल भी टॉपिक नहीं आप भाग रहे हो आप भाग रहे हो आप भाग रहे हो, गॉड विथ अस आप भाग रहे हो।
भागने नहीं दूंगा आपके बट को मैं ना मंकी की तरह रेड बता
यहाँ पे चिल्लाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको सबूत दिखाने हैं, सबूत की बात हो रही है। स्क्रीन से मुझे बार-बार हटाना पड़ेगा क्योंकि आप बेमतलब का जो शोरगुल कर रहे हो, मैं डिबेट में चाहता नहीं हूँ। मुझे आप लोग इस तरह का वो करते हो बार-बार शोरगुल, मैं बार-बार कहता हूँ कि डिबेट में आपकी बात मैंने शुरू में ब बाकायदे से सुनी, जब मैं अपनी सुनाने गया आप लगे शोरगुल करने। तो दिक्कत क्या है आपको इतनी इनसिक्योरिटी क्यों फ़ील हो रही है? हारने का इतना ज़्यादा डर है क्या आपके अंदर कि आप हार जाओगे? आपने कहा दुश्मन से प्रेम, मैंने कह दिया दुश्मन से प्रेम, मैं एक कदम आगे बढ़ा आपसे कि भाई जीव प्रेम जीव प्रेम पे आप बौरा गए बिल्कुल। तुरंत ही लग रहे हो शोर मचाने। अरे आपका जीसस जो है दुश्मन से प्रेम आपका दुश्मन कौन है? साँप। साँप को मारना सिखाया है कि नहीं सिखाया है? साँप को कुचलना सिखाया है कि नहीं सिखाया है जीसस? बताओ तो हमें ज़रा ज़रा अभी ये क्लियर हो जाएगा यहीं पे।
हैं जी?
हाँ जी।
अब बताओ मुझे साँप साँप को मारने के बाद साँप से प्यार करने की सिखाया है कि नहीं?
मैं तो टॉपिक चेंज नहीं करने वाला कुछ भी। देखो दर्शकों, दुश्मन से मछली पे आया, मछली से जीव पे आ गया, जीव से सांप पे आ गया।
गॉड विद अस साँप से प्यार करना सिखाया है कि नहीं पहले ये बताओ? अ, दुश्मन हाँ, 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 स साँप आपका दुश्मन है कि नहीं है? पहले ये बताओ? आप इतना इतना इनसिक्योर क्यों हो भाई साहब? दुश्मन आपने क आप कैसे समझ सकते हो कि दुश्मन आपका सिर्फ़ इंसान है?
इन इनसिक्योर नहीं हूँ मैं साहब, बिल्कुल भी नहीं हूँ।
ये बताओ पहले। नहीं इनसिक्योर हो इनसिक्योर हो इनसिक्योर हो, बिल्कुल इनसिक्योर हो। अगर आप इनसिक्योर नहीं होते ना तो आप हर पॉइंट पे कहते कि मैं हर पॉइंट पे जवाब दूँगा, भागते नहीं, आप भाग रहे हो। गॉड विद अस आप भाग रहे हो, आप हर पॉइंट पे कहते हैं, आप ये भी कहते हैं ना कि मैं जीव प्रेम पे भी बताऊँगा कि आपके जीसस ने जीव प्रेम करना सिखाया है। आप बताओ आपके अ, जीसस ने जीव प्रेम करना सिखाया है कि नहीं सिखाया? जीवों से बाकी के गॉड विद अस मैं सुनूँगा, चलो सुनाओ मैं सुनूँगा।
जर्नी साहब मेरी बात सुनिए, सुन लीजिए, एक बार सुन लीजिए, एक एक मैं मिनट में बोल, देखो साहब ऐसा होता है सर, फ्रूटफुल डिस्कशन हो जाए ना, आप चिल्लाए मैं ना मैं चिल्लाए, एक टॉपिक कोई भी आप, आप जो आपको पर आपको जो फिर नहीं तो उसके लिए सुनिए, नहीं ऐसे, ऐसे नहीं, फिर एक मैं भी टॉपिक दूंगा आपको।
मैं सुनूँगा। हुँ, हुँ, हुँ। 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 हम इसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे। हम हम प्रेम हम प्रेम पे ही चर्चा करेंगे। हम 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 अ, आपने टॉपिक बताया है ना, टॉपिक आप ही ने बताया है।
नहीं तो टॉपिक अभी तो आपका चूज, जो टॉपिक आपने चूज किया मैं उस पर बात करूंगा। जब मेरा टॉपिक खत्म हो जाएगा तो मैं आपकी, आपके जो आपका जो फेथ है उस पर विश्वास, उस पर बात करूंगा। करोगे आप?
नहीं, मेरा कोई फ़ेथ नहीं है। मैं किसी भी अनर्गल चीज़ पे फ़ेथ ही नहीं रखता हूँ। मेरा टॉपिक बिल्कुल क्लियर है। मैंने आपसे कहा कि गॉड पर आप क्यों बिलीव करते हैं और क्रिश्चियन के ही गॉड पे क्यों बिलीव करते हैं?
बता, मैंने ब-, बता दिया।
तो आपने ब बता दिया बता दिया तो मैंने एक सवाल खड़ा किया, तो उस सवाल से आप भाग गए।
बिल्कुल नहीं बताया तो आप बताओ, सभी के सामने नहीं बताया।
नहीं तो अ, उस सवाल से आप भाग गए ना जब मैंने प्रश्न खड़ा किया तो, क्रॉस क्वेश्चन से आप भाग गए ना, आप क्रॉस क्वेश्चन से भाग गए ना।
नहीं नहीं नहीं, भागना नहीं, टॉपिक चेंज, आपने टॉपिक चेंज कर दिया।
आप जैसे मैंने क्रॉस क्वेश्चन किया तो आप भाग गए। आपने कहा प्रेम करना सिखाया शत्रु से, मैंने पूछ दिया आपसे कि भैया उसने बाकी के जीव-जंतुओं से प्रेम करना सिखाया, आप बौरा गए। आपको बताना चाहिए ना, आप ये बताओ कि वो बाकी जीव-जंतुओं से प्रेम करता है कि नहीं आपका ईश्वर? ये बताओ मुझे, बस इसका उत्तर दो, आगे बढ़ जाऊँगा मैं।
ठीक है, अच्छा क्रॉस क्वेश्चनिंग में नहीं नहीं, रुको रुको, देखो दर्शकों, क्रॉस क्वेश्चनिंग खाली मेरे से होगी, इनसे ना करो क्रॉस क्वेश्चनिंग।
आप जो कहोगे उस टॉपिक पे करूँगा। आप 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 इसका बस जवाब दे दो मुझे।
अच्छा ऐसा नहीं होगा।
नहीं करो आप, मुझसे भी करो मुझसे भी करो ना। नहीं, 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 मुझसे भी करो मुझसे भी करो।
चलो चलो ठीक, ठीक है।
पहले आप लेकिन जवाब दो पहले लेकिन आप जवाब दो।
क्या टॉपिक तो चेंज नहीं करो, टॉपिक तो चेंज नहीं करोगे?
पहले आप जवाब दो। टॉपिक बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। आप बताओ कि जीव-जंतुओं से प्रेम करना आपका जीसस सिखाया है कि नहीं सिखाया है?
देखिए मैं बता रहा हूं अभी,
हुँ, हुँ।
एक इंसान को और एक पशु को क्या चीज ऐसी है जो अलग करती है?
हुँ।
उदाहरण के तौर पर सुन लीजिए आप, मान लीजिए एक नदी में एक बच्चा डूब रहा है और एक बिल्ली का बच्चा डूब रहा है, एक आदमी का बच्चा डूब रहा है, एक बिल्ली का बच्चा डूब रहा है, आप किसको बचाओगे?
हुँ। हुँ। अब बताओ मुझे उस समय से मुझसे बोल रहे हो उस समय से आप मुझसे बोल रहे हो 1 मिनट रुक जाओ आप।
हाँ नहीं, आप देखो, आप क्रॉस क्वेश्चनिंग
उस समय से आप मुझसे बोल रहे हो कि नहीं टॉपिक नहीं बदलने दूँगा टॉपिक नहीं बदलने दूँगा। यहाँ पे मेरा सीधा-सीधा सा एक प्रश्न था कि जीव-जंतु से प्रश्न क अ, प्रेम करना सिखाया है कि नहीं सिखाया? आज तुरंत मुद्दा बदल के आप लगे एग्ज़ाम्पल एग्ज़ाम्पल खेलने। ऐसे आप डिबेट करोगे?
आप सीधे बताओ ना, आप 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 अपने तरीके से जवाब देना, लेकिन आप सीधे-सीधे एक बात बताओ ना यहाँ पे पहले कि आपका जीसस जो है प्रेम करना सिखाया है कि नहीं सिखाया है?
तो मेरा वे है, मैं मैं तो अपने तरीके से जवाब दूँ। नहीं नहीं है, आप कम्युनिकेशन को कंट्रोल नहीं कर पाओगे।
इसका उत्तर दो पहले, हाँ या ना?
जो मैं जैसे जैसे मैं जवाब दूँगा ऐसे सुनना पड़ेगा ना आपको।
न गॉड गॉड विद अस गॉड मैं सु उम, हूँ, ऐसे नहीं चलेगा, नहीं चलेगा ऐसे, ऐसे नहीं चलेगा ऐसे नहीं चलेगा ऐसे नहीं चलेगा।
ऐसा थोड़ा कि आप जो आप जो बोलोगे मैं जवाब दूँगा, ऐसे नहीं दूँगा मैं जवाब। ऐसे नहीं चल, ऐसे ही चलेगा। अब ऐसे नहीं होती डिबेट, ऐसे ही होती है साहब।
नहीं, नहीं, फिर डिबेट नहीं कर पाओगे।
आप जो बोलोगे वो थोड़ा मैं,
फिर डिबेट नहीं कर पाओगे गॉड विद अस, फिर नहीं डिबेट कर पाओगे।
मेरी रीजनिंग बोलेगी वो मैं बात करूँगा।
नहीं, फिर नहीं डिबेट कर पाओगे। फिर मैं ऐसे बंदों को ज़्यादा झेल नहीं पाऊँगा। जो बंदे जो हैं डिबेट भी करना चाहते हों और जब मेरी क्रॉस क्वेश्चनिंग हो तुरंत बौरा जाए। अभी तक आपने इतनी देर मेरा समय खा गए या सिर्फ एक प्रश्न मैंने पूछा है, आपने कहा था कि दुश्मन से प्रेम करना, मैंने पूछा कि भाई जीव-जंतु से प्रेम करना सिखाया कि नहीं सिखाया? आपको हाँ या ना कहने में इतनी तकलीफ हो रही है, यहाँ पे आधा घंटा आप समय बर्बाद कर दिए, 10-15 मिनट पता नहीं कितना समय बर्बाद कर दिए। एक शब्द आपको बोलने में इससे तो यही पता चल रहा है कि या तो आपका जीसस जो है वो प्रेम करना सिखाया ही नहीं है जीव-जंतु से। इसका तो वो मतलब यही निकल रहा है। आप हाँ या ना में जवाब दोगे मैं आगे बढ़ूँगा। गॉड विद अस मैं फिर से आपको जोड़ रहा हूँ। आप इतने डर क्यों रहे हो? अरे मान लेते हैं कि आपका जीसस जो है मछली मार के खाता था। कह दो ना कि हाँ उसने अ, दुश्मन से इंसानों से प्रेम करना सिखाया, जीव-जंतुओं को मारकर खाने की बात करता था, साँप कुचलने की बात करता था, मछली मार के खाता था, दूसरों को भी खिलाता था, पूरी भीड़ को मछली और रोटी खिलाया था। ये कहने में आपको डर क्यों लग रहा है? आपका गॉड इतना बड़ा है, उसको मछली मार के खाने की पड़ रही है और दूसरी तरफ दावा ठोक रहे हो कि पूरी दुनिया जीसस बनाया है। भाई साहब आपका ईश्वर जो है जिस जीव को बना रहा है उसी को मार के खाने की ज़रूरत पड़ रही है और भीड़ को खिलाने की ज़रूरत पड़ रही है। आपको जवाब देना होगा गॉड विद अस, आप ऐसे आगे भाग नहीं सकते हो चीज़ों से। प्रेम करने की बात कर रहे थे ना, जीव से प्रेम करने की मैं बा, बात कर रहा हूँ। चलो इसके बाद से आप फिर आऊँगा, इसका हाँ या ना में जवाब दो, देन मैं फिर अगले पॉइंट पे आऊँगा। चलिए, तो जीव जंतुओं से प्रेम करना सिखाया है कि नहीं सिखाया आपका जीसस?
तो सर एक्सप्लेनेशन किसी चीज की हाँ या ना में उत्तर नहीं होता किसी भी चीज का। अगर डिबेट कर रहे हो तो करो, वरना छोड़ दो साहब,
प्रेम आज नहीं, आप ही अभी तक तो आपने जब दुश्मन दुश्मन की जब बात आई थी तो उसमें तो एक तरफा बोल दिए कि भाई गो- उसने दुश्मन से प्रेम करना सिखाया, इसमें तो बड़ा तुरंत ही टपक के बोल दिए थे।
छोड़ दो।
जीव जंतु में बोलने में आपको क्यों इतना लाग लपेट आ रहा है, ये बताइए।
चलो मैं मैं बाइबल के आधार पर उतार देता हूँ। डायरेक्ट डायरेक्ट इस, इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया गया बाइबल में।
हम्म।
अब बताओ,
अच्छा, नहीं जवाब दिया। अच्छा, मछली खाते थे कि नहीं?
नहीं दिया गया।
जीसस मछली खाए हैं कि नहीं खाए हैं?
हाँ खाए हैं।
मछली खाते थे ना, क्यों खाते थे मछली?
बिल्कुल।
क्यों खाते थे मछली? जब वो जीसस गॉड के बेटे थे, उनको जिस जीव को गॉड ने बनाया है उसको मछली खाने की क्यों जरूरत पड़ रही थी?
हाँ इंसान थे इसलिए खाते थे, भूख मिटाने के लिए खाते थे।
भूख में तो इसका मतलब कि वो जीव जीव को मार सकते थे अपने फायदे के लिए, किसी जीव जंतु को मार सकते थे अपने फायदे के लिए, अपने पेट भरने के लिए।
तो उसमें गलत क्या है?
हाँ, एक्ज़ैक्टली यही पॉइंट, यही तो गलत है दरअसल। इसी इससे पता चलता है कि वो गॉड नहीं थे, वो इंसान थे।
बस।
इससे ही पता चलता है।
क्या रीज़
क्योंकि एक इंसान जो है वो अपनी भूख मिटाने के लिए भूख मिटाने के लिए तो जानवर भी दूसरे जानवर को मार के खा जाता है, फिर उसमें गॉड कहाँ रह गया?
हुँ।
गॉड जो होगा वो तो सुप्रीम होगा ना, उसको भूख और दूसरे जीव उस जीव को मार के खाने की ज़रूरत पड़ेगी।
ठीक है। हुँ।
इससे पता चलता है कि वो इंसान थे, आपने फर्जी में उन्हें गॉड बना रखा है। अच्छा बाइ अच्छा बाइ अच्छा अब दूसरा अब अब हाँ, सुनूँगा।
नहीं तो आप क्या क्या रीज़ आप नहीं सुनिए नहीं, नहीं अब अब आप सुनिए तो सर क्या आपके क्या रीज़न है कि आप क्या समझते हैं, कैसे समझते हो वो वो गॉड नहीं थे, कैसे समझा आपने उनको?
हुँ, हुँ। हाँ, मैं समझ लिया ना वो मछली मार के खाते थे।
क्या क्या क्रिश्चियनिटी का क्या कांसेप्ट नहीं, नहीं क्रिश्चियनिटी का क्या कांसेप्ट है गॉड का?
हुँ, हुँ।
जीसस को हम क्या मानते हैं, क्या नहीं मानते, कैसे मानते हैं हम?
आप अ हुँ।
क्या कांसेप्ट है हमारा?
हुँ, हुँ। अब चलिए बता दीजिए बाइबल बाइबल किसने लिखा है?
बताओ। अरे! अब बता दीजिए, अब आपको खुद नहीं पता।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, तो नहीं पता है तभी तो पूछ रहा हूँ ना, बताओ ना मुझे बाइबल अभी तभी तो प्रश्न का जवाब दूँगा ना। जवाब अगर मुझसे लेना है तो आपको बताना पड़ेगा ना कि आपका बाइबल किसने लिखा है? तभी तो मैं जवाब दूँगा ना। बताओ पहले बाइबल किसने लिखा है? जीसस ने लिखा है क्या बाइबल?
नहीं, आपको बताना पड़ेगा ना क्यों नहीं मा क्यों मानते हैं प्रभु यीशु को गॉड?
हाँ, तो बाइब- अब मैं बोल रहा हूँ ना कि आपका फर्जी है, फ़ाल्स है। आपका बाइबल जो सोर्स है ना गॉड जानने का, वो जीसस ने नहीं लिखा है। कह दो कि लिखा है। कह दो कि जीसस ने नहीं लिखा ना, तो इसी इसी से पता चलता है कि आपका पूरा जो मज़हब है वो फ़ाल्स है।
किसने? नहीं लिखा। नहीं लिखा है। हाँ। हाँ। मतलब कि मतलब प्रभु यीशु ने किताब नहीं लिखी तो फ़ाल्स हो गया, ऐसा आपका ये एविडेंस है, ये आपका रीज़न है।
फ़ाल्स क्लेम पर आधारित है। हाँ, क्योंकि जो हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, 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 हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। दोनों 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 चीज़ अब मैं बता देता हूँ कैसे, कैसे भी बता देता हूँ।
कैसे थोड़ा
सबसे पहला चीज़ कि अगर आपके जीसस गॉड होते, तो वो इस चीज़ को जो बाइबल आप लोगों ने परोसा है, जो पब्लिक को परोसा है बाइबल, वो जीसस परोसते हैं कि ये हमारी बुक है, ये हमारे रूल्स हैं और ये चीज़ें हैं। वो खुद परोसते हैं, उन्होंने नहीं परोसा। दूसरी बात कि वो जब मर गए, मरने के बाद से उनकी इतनी बुरी तरह से मार-पीट के पता नहीं क्या-क्या करके उनको किसने धोखा दे रहा है, क्या कर रहा है, सारा इंसानी तो गुण है, कोई भी तो ईश्वर वाला गुण नहीं है उनमें। सारा सारा जो है कोई धोखा दे रहा है, कोई पकड़ के ले जा रहा है, कोड़ों से मार-मार के सूली पर टाँग के चिल्ला चला रहा है, खून बह रहा है, कोई भाले से घोंप रहा है, मर जा रहे हैं। मरने के बाद से जो है उनके जो अनुयायी हैं, वो बेचारे जो जाके लिखते हैं वो आपका बाइबल लिखते हैं, बाइबल लिख के वो प्रचारित कर रहे हैं। उसमें भी 4 तरह, 5 तरह, कितने तरह की बाइबल आ गई है। उनमें भी अलग-अलग वेरिएशन है जो ऑलरेडी इसी पे, इसी चैनल पे ऑलरेडी पड़ी हुई है वो। और ये हम लोगों का दावा नहीं है, ये अ, जो एक्सपर्ट्स हैं उनका दावा है।
हुँ। हुँ।
तो सुनते जाइए थोड़ा-सा। तो इससे भी पता चलता है कि ये उनके अनुयायियों ने नहीं सुनूँगा ना, कंप्लीट तो होने दीजिए मेरी बात।
नहीं, मेरी तो सुन लीजिए अब।
मेरी बात तो कंप्लीट होने दीजिए। इससे भी पता चलता है कि बाइबल उनके अनुयायियों ने कंपाइल करके पब्लिक पे थोपा। अच्छा दूसरी बात कि अगर अनुयायी लिखता है, तो अनुयायी क्या लिखा है इसको वेरीफाई करने के लिए उस समय जीसस नहीं थे।
हुँ।
अगर जीसस उस समय होते हैं और वो कहते कि हाँ यार, ये जो तुम लोग लिखे हो ना, एग्ज़ैक्टली यही मैं तुम लोगों से कहना चाह रहा था।
हम्म। हम्म।
तो वो वेरीफ़ाई करने के लिए नहीं थे।
हम्म।
इसका मतलब ये है कि उनके अनुयायियों ने जो लिखा है वो वेरीफ़ाइड नहीं है। उनके अनुयायी कुछ भी लिख सकते हैं, इसीलिए तो अलग-अलग बाइबल में अलग-अलग बातें आ जाती हैं।
हम्म।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप जिस जिस ईश्वर को मान रहे हो बाइबल का, वो पूरी तरह से सत्यापित नहीं है आपका।
ठीक है। हम्म।
हाँ, अब बोलें।
बोल दिया आपने।
हाँ, बोल दिया मैंने, बोलें।
जब एक मर्डर मर्डर करता है तो जज वहां पे होता उसको पॉइंट आउट करने के लिए इसने मर्डर किया है।
हुँ। हुँ। हाँ, जज ईश्वर है क्या? जज ईश्वर है?
नहीं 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 नहीं, एनालॉजी है ये, ठीक है ना?
नहीं है ना?
आप तो जवाब नहीं दोगे ना, ठीक है ना?
हाँ, तो नहीं एनालॉजी है ना? नहीं, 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 गॉड विथ अस भागो मत आप ऐसे नहीं भाग सकते। आप जो है इंसान से ईश्वर की तुलना करने लगे।
अब देखो बार बार म्यूट कर रहे हैं, वहां पे जज नहीं होता, वो एविडेंस पे काम करता है।
आप नहीं बार-बार नहीं 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट 1 minute 1 minute 1 minute God with God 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 with us God with us God with us God with us with us ऐसे नहीं चिल्लाए चिल्लाने से चिल्लाने से काम नहीं चलेगा चिल्लाने से काम नहीं चलेगा।
evidence बता दीजिए जो इस इनको इस, इसको इनकार evidence कोई भी हिस्टोरिकल रीजनिंग है जी, भौतिक भौतिक तौर पे खत्म कर दूंगा मैं आपके।
नहीं, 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 गॉड विथ अस आराम से बोलें। जब मैं आपको समय दे रहा हूँ कि आप आराम से बोलिए, तो चिल्ला क्यों रहे हैं? ऐसा लग रहा है कि भई आपको अ, डंडा चला रहे हो। अरे आपको समय दे रहा हूँ ना, आप क्लियर बोलिए। जब आप स्टेटमेंट रख रहे हो ना, तो आरोप मत लगाइए, अपना स्टेटमेंट रखिएगा तो आपको स्क्रीन से भी हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जब आप आरोप लगाइएगा ना, फिर वहीं पे मुझे क्रॉस करना पड़ेगा कि ये आरोप गलत है। फिर आप कहोगे कि आप या तो म्यूट कर रहे हो या फिर हटा रहे हो। आप जब अपने स्टेटमेंट रखो, यहाँ पे आपको क्या करना था, आपको सबूत देना था कि हाँ भाई मैं गलत तुलना कर दिया कि ईश्वर अगर वो ईश्वर है तो ईश्वर की तुलना इंसान, मजिस्ट्रेट और चोर से कैसे हो सकती है। आपको अपना स्टेटमेंट देना था, आप आरोप लगाना शुरू कर दिए। आप कौन-सी डिबेट खेलते हो आप लोग? पता नहीं मैं तो सोचता था कि ईसाई लोग जो हैं वो थोड़े से अ, सभ्य होते होंगे, थोड़ा अच्छा डिबेट करते होंगे, कम से कम जो ब्राह्मणिकल सिस्टम वाले आते होंगे उनसे तो अच्छा डिबेट करते होंगे, आप तो उनसे भी अ, आगे निकल गए 2 कदम, डिबेट करने में इतने पीछे हो गए आप। अरे भैया आपको अपना स्टेटमेंट देना है, आरोप प्रत्यारोप बीच में मत करो, मैं बता रहा हूँ। नहीं हटाऊँगा मैं स्क्रीन से। आप अपना स्टेटमेंट दोगे, मैं नहीं हटाऊँगा बिल्कुल भी। चलो अपना स्टेटमेंट दो आप, कि कैसे आप साबित करोगे कि जो आज का बाइबल है वो किसी गॉड का बुक है? पहले यही सत्यापित करो मुझे। God with us.
Ignatius, Ignatius, Antioch, यरूशलेम, जितने भी आपकी हिस्टोरिकल साइट है, कोई एक आप एक बंदा हिस्टोरिकल ये बता दीजिए ये नहीं हुआ था।
हुँ। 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 हुँ।
चैलेंज आपको, और बताइए।
हुँ। हुँ। इससे ये कैसे साबित ये कैसे साबित हो जाएगा कि बाइबल जो है वो गॉड की बुक है?
चैलेंज है। बाइबल गॉड की बुक नहीं, आप ये बोल रहे थे किसने लिखा, किसने वेरीफाई किया, जीसस तो थे ही नहीं, ठीक है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
मैं इग्नेशियस का नाम ले रहा हूँ, ठीक है जी, एंटीओक का नाम ले रहा हूँ, मैं हिस्टोरियन के नाम ले, नहीं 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 सर, हिस्टोरियन है सर, हिस्टोर नहीं नहीं, मैं बाइबल गॉड का बुक नहीं, आपने बोला कि कौन जस्टिफाई करेगा, कौन वेरीफाई करेगा?
हुँ। हुँ। जगह के नाम लेने से तो जगह के नाम लेने से ये कैसे साबित होगा कि बाइबल गॉड का बुक है? ये कैसे साबित होगा? हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। तो थोड़ा-सा न नाम बताएँ नाम बताएँ, थोड़ा स्पेलिंग बताएँ तो कौन अ, इग्नेशियस हुँ, नाम स्पेलिंग बताएँ थोड़ा-सा, 1 मिनट नाम बताएँ, स्पेलिंग बताएँ।
इग्नेशियस, इग्नेशियस, इरेनियस, आप आपको आप, आप आपको नहीं पता,
अरे भाई साहब, आप एक्सपर्ट हैं, आपको अ, स्पेलिंग तक नहीं पता है।
ये देखिए ये देखिए, अब देखा मैंने बताया ना इनको।
एक ये बस यहीं पे आपकी पकड़ गई। एक 1 मिनट 1 मिनट गॉड विद अस। साथियों ये देखिए, 1 मिनट थोड़ा-सा समझिए गॉड विद अस को। गॉड विद अस से मैंने स्पेलिंग पूछा, जिन-जिन हिस्टोरियन का ये नाम बता रहे हैं, उसका इनको स्पेलिंग तक नहीं पता है। ये ये है आपकी इस पर आप डिबेट करने आए हैं, गॉड विद अस। आपको स्पेलिंग तक नहीं पता आपके हिस्टोरियंस की। मैंने आपसे पूछा इसलिए कि आप अपने हिस्टोरियन का स्पेलिंग आप मुझसे कह रहे हैं कि मैं आपके अ, जो आप क्लेम कर रहे हैं उसका सबूत मैं खोज के दूँ। अरे भाई साहब, आप क्लेम कर रहे हो, आपको स्पेलिंग पता नहीं है ना? या फिर आप पीडीएफ शेयर करो, यहाँ दिखाऊँगा सबको मैं। कौन हिस्टोरियन आ गया आपका, जो जीसस के समय का बाइबल खोज के जीसस से लिखवा के लोगों को दे रहा है। ये आपको देना था गॉड विद अस। चलिए बताएँ मुझे, अब से भी ये स्पेलिंग बताएँ, कौन से हिस्टोरियन की आप बात कर रहे हैं। ये आपकी ज़िम्मेदारी है ना, अभी शुरू में आप क्या बोल रहे थे? रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होनी चाहिए, तो भाई ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? प्रूफ देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? ज़िम्मेवारी किसकी है? आप भाग नहीं रहे हैं?
कावर्ड हो आप।
हाँ, तो बताएँ, बताएँ क्या स्पेलिंग है?
कावर्ड हो।
कावर्ड आप हैं, आप कावर्ड है ना? कावर्ड आप हैं।
नहीं, गलत। भाई वो
जो आप जो है आप आप सबूत जब स्पेलिंग पूछा मैंने तो आप भागे क्यों? आपको नहीं स्पेलिंग पता था क्या? अगर स्पेलिंग पता होता तो इतना भड़कते नहीं आप। आपको स्पेलिंग पता था?
ठीक है, अगर मुझे स्पेल इस अगर मुझे स्पेलिंग नहीं पता इसका मतलब क्या स्टोरी वो गलत हो गया?
हुँ, बताएँ। हाँ, तो कोई बात नहीं कोई बात नहीं, आप बोल देते ना कि मुझे स्पेलिंग नहीं पता है, तो आप भड़के क्यों?
ये आपके भी
ये बताएँ आप भड़के क्यों? कि अरे आपको नहीं पता, आपको नहीं आप क्यों भड़के पहले? ये बताइए।
तो मैं मैं बता रहा हूँ, जब मैंने इग्नेशियस का नाम लिया मैंने, जब मैं इग्नेशियस का नाम ले रहा हूँ, ठीक है, चलो ठीक है मुझे स्पेलिंग नहीं आती, एग्री।
मैंने आपसे हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हुँ। ठीक नहीं है, कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं। Okay okay, God with us okay. मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है कि आपको स्पेलिंग नहीं आती है। मैंने आपसे सिंपली ये पूछा कि अगर आपसे स्पेलिंग इसलिए मैं पूछ रहा था कि मैं सपोज़ दैट उस नाम से कोई फ़ाइल खोल दूँ, किसी और का खुल जाए, आप वेरीफ़ाई करोगे ना कि वो क्या चीज़ है।
हुँ। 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 हुँ।
वैसे तो आपकी ये रिस्पांसिबिलिटी थी कि आप अ, पीडीएफ शेयर करें यहाँ पे या वो जो भी बुक है वो आपको शेयर करनी चाहिए थी, क्योंकि ये आपका क्लेम है।
हुँ।
आपने नहीं किया।
हुँ।
तो इसलिए मुझे आपसे स्पेलिंग पूछने की ज़रूरत पड़ रही है।
हुँ।
ख़ैर, आगे बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
मैंने बता दिया, अब देखो मे मेरी टॉपिक की बात होगी और मैं आपसे बात
क्या बताया आपने क्या बताया आपने क्या बताया? आपने तो 2-4 लोगों का नाम गुजारा नाम गुज़ारा।
आपने बोला कि किसने वेरीफाई किसने वेरीफाई किया?
आपने नाम ही तो बताया ना 2-4।
मैंने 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 बंदों के नाम बता
अच्छा कौन-सी सदी का कौन-सी सदी का हिस्टोरियन है वो बताएँ आप?
ये सर है सेकंड सें Second, third, fourth.
इग्नेशियस कौन-सी सदी का है? Second, third, fourth century का है।
हाँ सर।
हाँ, तो इसे अ, इ जीसस कब हुए थे?
First century.
First century में जीसस हुए थे।
हुँ।
भाई साहब फर्स्ट सेंचुरी में जीसस हुए थे, अ, ये सेकंड, थर्ड सेंचुरी का आप इग्नेशियस को बता रहे हो।
हुँ।
इस पे आप वो दोगे, सबूत दोगे इससे आप?
हुँ। बिल्कुल।
कैसे सबू ये कैसे सबूत क्लियर हो जाएगा?
52 बा 52
जीसस जीसस जेस 1 मिनट, वो जो वो बंदा ज़िंदा था क्या जीसस के सामने? जब जीसस ज़िंदा थे तब वो था क्या उनके सामने?
कौन बंदा?
उनसे पूछ-पूछ के लिख रहा था क्या?
आई विटनेस थे सर,
क्या थे?
आई विटनेस।
आई विटनेस खुद से देखे थे जीसस को?
मैंने नहीं, आई बहुत सारे आई विटनेस थे। एक चैन ऑफ नरेशन होती है ना।
अरे भाई साहब, अरे महोदय कहाँ आप दूर पहुँच गए, इतना थोड़ा रुक जाइए, अब मुझे कुछ बोलने दीजिए। सबसे पहले तो एक बात आप समझिए, क्लास में जब एक टीचर पढ़ाता है तो वहाँ पे 50 बच्चे होते हैं। वो 50 बच्चे एग्जैक्टली जो टीचर पढ़ाता है वो तो समझ नहीं पाते हैं। उनके भी मार्क्स जो है टीचर चेक करता है, पता लगाता है तो किसी के कम आते हैं, किसी के ज़्यादा आते हैं। तो एक बच्चा जो डायरेक्ट टीचर से सीख रहा है वो तक गलती कर देता है। यहाँ आप बता रहे हैं कि 200-300 साल का गैप है, वो बंदा एग्जैक्टली वो बातें कैसे लिख सकता है जो जीसस की बातें हों, जो गॉड की बातें हों? ये तो सबूत ही नहीं हुआ ना। ये पूरी तरह से इलॉजिकल चीजें हैं जो आप सोच रहे हैं, इसमें बहुत ज्यादा एरर होने की संभावना है। अरे एक जो डायरेक्ट एक बंदा होगा ना, आप भी अगर जीसस के साथ होते या जीसस जो जो बातें बोलते हैं आप लिखते हैं, उसमें भी एरर की संभावना थी, उसको भी बार-बार चेक होता। यहाँ तो लोग किताब छपवाते हैं तो बार-बार दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा संस्करण निकालना पड़ता है, गलतियाँ दूर करनी पड़ती हैं। आप बोल रहे हैं कि 200-300 साल बाद आया, उसने सबूत दे दिया जीसस का। कतई पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल इलॉजिकल है। अपनी बात कहें, गॉड विथ अस। अपनी बात कहें, माइक अनम्यूट करें।
मैं क्या, आपने बोला कि 200 साल बाद, एक छोटा सा देखते हैं आप में इंटेलेक्ट है कि नहीं, थोड़ा सा भी होगा तो बता देंगे आप।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
क्या ट्रूथ को टाइम की जरूरत पड़ती है?
अच्छा। बि-, बिल्कुल पड़ती है।
ट्रूथ डिपेंड होता है टाइम के ऊपर। टाइम को, ट्रूथ को टाइम,
बिल्कुल, बिल्कुल ज़रूरत पड़ती है, बिल्कुल ज़रूरत पड़ती है। और आपको ये भी बात याद रखना पड़ेगा यहाँ पे एक, एक
ओके ठीक है, नहीं कैसे एक्सप्लेन कीजिए, थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए ट्रूथ को कैसे टाइम की डिपेंड जरूरत पड़ती है, क्या ट्रूथ टाइम पे डिपेंडेंट होता है? थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए कैसे है, बताइए
अच्छा, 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 ये बताइए, आइंस-, आइंस्टीन ने जो थियरी दी थी, फिर, फिर भागने लगे, फिर भागने लगे, जैसे मैं जवाब देता हूँ आप तुरंत रोने क्यों लगते हैं?
बताइए। हाँ अब ये बताइए, मैंने पूछा था ना, अगर थोड़ी
गॉड विथ अस पूरे इस डिबेट में मैं देख रहा हूँ, जैसे आप कुछ पूछते हैं, मैं जैसे जवाब देने जाता हूँ तुरंत आप बोरा जाते हैं। अरे इतने आप डरे हुए क्यों हैं भाई साहब? क्वेश्चन भी पूछते हैं, मैं उत्तर देने जाता हूँ, बोरा जाते हैं तुरंत। ऐसे आप डिबेट करेंगे? अरे भाई साहब, यहाँ पे आपने प्रश्न पूछा कि टाइम की जरूरत, मैं कह रहा हूँ कि आइंस्टीन अगर कोई थियरी दिए हैं तो आइंस्टीन की जो बात है वो अगर बाद में भी कोई बंदा लिखेगा ना, कोई भी लिखेगा तो वो सोर्स देगा कि आइंस्टीन ने किस रिसर्च पेपर में लिखा था, उस रिसर्च का पूरा रेफरेंस देगा, उनकी हर बात का देगा। यहाँ पे आपका जीसस ने कोई चीज लिखा उसका कोई सबूत नहीं है। आपका जो है, अ, ये क्या नाम है, जीसस का कोई एक सिंगल दस्तावेज नहीं है। दूसरे बंदे उनके मरने के बाद एक किताब कंपाइल कर रहे हैं, उसमें भी आपस में अंतर है। चार-चार बंदे हैं, चारों में आपस में भी अंतर है, चारों चार जगह के हैं या जैसे भी जि-, जहाँ के भी हों। तो इनमें जो है आपस में ही कंट्राडिक्शन है। आप क्लेम कर रहे हो कि ये सत्यापित चीजें हैं, कि जीसस की बातें हैं।
हैं? ये ये इस पर आप डिबेट करोगे? आपको प्रूफ देना पड़ेगा, ऐसे हल्के बात आप नहीं खेल सकते हो कि टाइम का डिपेंडेंट है। आपसे मैं सीधा बात कर रहा हूँ, आप उल्टा घुमा के बात कर रहे हो। चलो, अब बताओ इस पे अपना स्टेटमेंट दीजिए। गॉड विद अस साबित करें कि बाइबल कैसे आपके ईश्वर का बुक है।
अब जस्टिफिकेशन से बाइबल के ऊपर आ गए, अब जस्टिफिकेशन अब भूल गए आप।
नहीं, मेरा वही प्रश्न है वही प्रश्न है मेरा, अभी भी वही प्रश्न है। देखिए मैंने आपसे यहाँ पे 2-3 ही मुद्दे रखे हैं, मैं सुन लीजिए इस बात को क्रॉस मत कीजिएगा। यहाँ पे 2-3 ही मुद्दे रखे हैं आपसे मैंने पहला मुद्दा ये था कि आप गॉड को सत्यापित करें, जिस पे आपने कहा प्रेम की, जीव-जंतु पे आया तो भाग गए आप। दूसरा मुद्दा उठा कि भैया जीसस जो है वो गॉड हैं कैसे? वो उस पर अभी डिबेट होनी बाकी है। तीसरी पॉइंट थी कि बाइबल जो है वो गॉड की बुक है, वो जिस पर अभी डिबेट चल रहा है, उसका आप समुचित उत्तर नहीं दे पा रहे हैं कि गॉड की ही बुक कैसे है। आपने एक इंसान का नाम लिया, वो इंसान जो है जीसस के काफ़ी समय बाद हुआ है, वो नहीं मैच कर कर रहा है। तो ये अगर मान भी लेते हैं एक पल के लिए कि जीसस भी बाइबल को लिखे होते, तो भी ये कैसे साबित होता कि ये ईश्वर की बुक है? यही बता दीजिए मुझे। इसका तो जवाब दीजिए कम से कम। अगर जीसस ही खुद लिख के जाते हैं बाइबल को, तब भी कैसे सत्यापित होता है कि वो गॉड की किताब है? बताएँ गॉड विद अस।
हर दो मिनट में तो म्यूट कर दे रहे हो, भगा दे रहे हो, कोई ये डिबेट चल फालतू में।
नहीं म्यूट किया हूँ मैं, बिल्कुल नहीं म्यूट किया हूँ, झूठ बोल रहे हो आप। गॉड विद अस मैं बिल्कुल झूठ बोल रहे हो।
अब आपको
देखो ये ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद करें। गॉड विद अस ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद करें। मैं आपसे बार-बार कह रहा हूँ कि ज- आप प्रश्न खड़े कर रहे हो, अब मैं जब बोल रहा हूँ तो आप क्रॉस कर रहे हो, बार-बार बौरा जा रहे हो। मैं आपको स्क्रीन से इसलिए हटा रहा हूँ कि आप क्रॉस कर रहे हो। जब मैं बोल रहा हूँ कि आप इसका जवाब दीजिए, तो जब मैं आपको मौका देता हूँ तो आप विक्टिम कार्ड खेलने लगे कि आपको म्यूट कर रहा हूँ। मैं म्यूट कतई नहीं कर रहा हूँ। मैं सीधे या तो स्क्रीन से हटा रहा हूँ आपको, कि क्योंकि आप बीच में डिस्टर्ब करते हैं। आपसे मैं यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा हूँ, आप विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दिए। ये मैं देख रहा हूँ सारे कॉलर्स का यही हाल है। आप लोग क्या करते हो कि जब मैं बोलता हूँ बीच में क्रॉस करते हो, जिससे कोई फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं निकलता, पब्लिक को भी दिक्कत होती है। मैं कहता हूँ कि जब मैं बोलूँ शांत रहा करो, जब मौका दूँ तब बोलो ना, पब्लिक भी तो सुननी चाहिए ना, वो तो जस्टिफिकेशन करेगी। आपको मेरे बोलने के बीच में ही क्यों बोलना है? यहाँ पे मैंने मौका दिया, विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दिया कि आपको म्यूट किया जा रहा है। अरे भाई मैं बोलने का मौका दे रहा हूँ आपको, म्यूट नहीं कर रहा। चलिए बोलिए गॉड विद अस। बताइए, सवाल आपको सुना कि या फिर से रिपीट कर दूँ, पहले ये बताएँ।
दो दो मिनट का टाइम रखो सर, ऐसे नहीं बात करूंगा मैं।
हाँ तब चलो 2 मिनट का टाइम रहेगा ना, बोलो अब 2 मिनट मैं आपको बोलूँगा।
दो दो मिनट का टाइम रखा है, ऐसे नहीं बात करूंगा।
हाँ 2 मिनट का टाइम है, 2 मिनट का टाइम है, बोलो आप।
दो मिनट आप बात करेंगे, दो मिनट मैं बात करूंगा।
अरे मैं बोल दिया ना कि 2 मिनट का आपका टाइम है, बोलो ना आप, मैं तो सुन तो रहा हूँ।
चलो ठीक है, क्या सवाल आपका, पहले आपका ही सवाल ले लेते हैं, बताइए।
पहला तो सवाल ये है कि बाइबल गॉड की बुक कैसे है, ये सत्यापित करें। दूसरा सवाल ये है कि अगर जीसस ही अगर बाइबल को लिखे होते तो भी
ठीक है। एक एक सवाल एक बार, एक सवाल, एक सवाल एक बार, एक सवाल एक बार।
सुन लीजिए ना मैं, क्या पता आपको दूसरा ही सवाल देने की ज़रूरत पड़ जाए ना।
नहीं, एक सवाल एक बार, एक सवाल एक बार।
नहीं, सुन लीजिए तो दूसरा सवाल मैं पहला सवाल बना देता हूँ ना। आप यही साबित कर दीजिए कि मान लेते हैं कि जीसस ही अगर बाइबल लिखे होते, तो क्या गारंटी है कि वो ईश्वर की बुक है?
हम्म। हम्म।
ये बताएँ।
हम्म।
हुँ।
ठीक है, पहला पॉइंट सर मेरा, अगर प्रभु यीशु ने किताब नहीं लिखी, इसका मतलब ये नहीं है कि गॉड एग्जिस्ट नहीं है, सबसे पहला पॉइंट।
हुँ, बोलिए।
दूसरा पॉइंट, अगर उन्हें उ, उ, उसके अनुयायियों ने लिखी है तो एक चेन है फर्स्ट सेंचुरी से लेके अभी तक, उस पर हिस्टोरिकल वर्क हुआ है, स्कॉलरली वर्क हुआ है, इग्नेशियस है, अर्नेशियस है, ठीक है, हमारे पास डेड सी स्क्रोल है, एपोक्रिफिक स्क्रिप्चर है, बावन सौ ग्रीक मैन्युस्क्रिप्ट उनकी कॉपी है, उनके फ्रेगमेंट्स हैं, इतनी सारी चीजें हैं जो डिक्टो कॉपी होती हैं जो आज की जो बाइबल है, ठीक है। अगर प्रभु यीशु ने ये नहीं लिखी, अगर मैंने कोई किताब नहीं लिखी, मान लीजिए अब एरिस्टोटल ने है, उन्होंने कोई किताब लिखी है, कोई किताब नहीं लिखी, उसको जो चेला बाद में आया था उसने किताब लिखी, इसका मतलब ये थोड़ा ना हो गया एरिस्टोटल वहां पे थे ही नहीं, उनकी कोई टीचिंग ही नहीं थी, इसका इसका मतलब ये तो नहीं हुआ ना कि वो एग्जिस्ट करती थी या नहीं करती थी। ये तो बेसलेस बात हो गई कि अगर जीसस ही लिखता तब ये ट्रूथ होती, वरना नहीं होती। इतने सारे आई विटनेस है और कोई भी एक दूसरे से क्या है डिफर नहीं करता, कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता। जितने भी मैन्युस्क्रिप्ट है, ग्रीक है या डेड सी स्क्रॉल है या एपोकैलिप्टिक है या बर्मिंघम यूनिवर्सिटी में रखी हुई है, जितने भी मैन्युस्क्रिप्ट है आपस में मैच करते हैं। तोरा है, हिब्रू की बाइबल है, एरामेक की बाइबल है, ट्रांसलेट हुई है यहाँ से वहाँ। कोई भी एक एरर बताओ, हिस्टोरिकली बता दीजिए। जोसेफ अरिमथिया है, डॉक्टर बार्ट अरमन है, मैं कितने साइंटिस्ट कितने हिस्टोरियन के नाम आपको बता रहा हूँ। एक को भी रिफ्यूट कर दोगे मैं मान जाऊंगा आपको कि नहीं ये नहीं लिखी गई है। अगर प्रभु यीशु ने नहीं लिखी तो नहीं लिखी, उसमें क्या है सर? फैक्ट तो फैक्ट है ना। अब मान लीजिए कोई बंदा दो जमा दो चार बोलता है, वो दस साल बाद भी बोलो, बीस साल बाद भी बोलो, चार ही रहेगा। आप बोलो कि नहीं वो बंदे ने लिखा नहीं इसलिए चार नहीं है, ये कोई लॉजिक नहीं बनता ना आपका। मेरा पॉइंट हो गया, आपके सवाल का जवाब दे दिया मैंने। अब मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, बस आपको दिया मैंने बाकी का time.
Okay, God with us मैंने आपकी बात सुनी। आपने यहाँ पे जो मेन पॉइंट रखा था, पहला आपने पॉइंट ये रखा कि अगर जीसस ने बाइबल नहीं लिखा तो तो इसका मतलब ये नहीं है कि गॉड नहीं है। और दूसरा स्टेटमेंट आपने रखा कि आई विटनेस हैं और बहुत सारे आपके डॉक्यूमेंट्स हैं जो सबूत के तौर पे, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल अलग-अलग थे, दोनों में कुछ लेना देना ही नहीं था। पहला जो आपका स्टेटमेंट था कि गॉड के प्रूफ का, तो वो मैंने बार-बार आपसे जो प्रश्न रखा था, मैं जानता था कि दोनों प्रश्न में आप अ अ, कन्फ्यूज हो जाएँगे और आप हुए भी, दोनों कन्फ्यूज। पहला का आंसर मैंने पूछा तो आप दूसरा का दे रहे थे, दूसरा का पहला, दोनों आपने मिक्स कर दिया। आपको ये चीज़ आपको ये नहीं पता थी पहली चीज़ कि जैसा गॉड का प्रूफ जो है बाइबल नहीं है, कतई भी नहीं है।
अगर नहीं है तो फिर आपका गॉड है क्या? जो मेरा मूल प्रश्न है। आपका गॉड फिर बनता ही नहीं है। अच्छा दूसरा जो बात आप कह रहे हैं कि बहुत सारे आई विटनेस है, कुछ भी आई विटनेस नहीं है, कोई भी एक सिंगल सबूत नहीं है आपका कि बाइबल में जितनी बातें लिखी हैं वो गॉड की बातें हैं। अरे कोई बंदा बाद में लिखेगा भी ना तो वो अपनी एम, एस, याद करेगा, कहेगा कि अच्छा जीसस ने ये कहा था। फिर जो दूसरा बंदा होगा वो कहेगा अच्छा जीसस ने ये कहा था। आपने कहा कि कोई कंट्राडिक्शन नहीं है, आप इतने झूठ बोल रहे हो। इतने सारे आर्टिकल हैं, इतने सारे स्कॉलर्स हैं जिन्होंने लाइन से डिबंक किया है क्रिश्चियनिटी को। सबसे ज्यादा वर्ल्ड में अगर किसी ने डिबंक किया है क्रिश्चियनिटी को तो वो एक्स क्रिश्चियंस हैं। सबसे ज्यादा एक्स क्रिश्चियन जो है उन्होंने ही बाइबल को डिबंक किया है। आपको यही पता नहीं है। आपके बाइबल में चपटी धरती की बातें आती हैं, आपके बाइबल में जो है इतनी अनसाइंटिफिक बातें लिखी है, ईश्वर इस तरह की बातें लिखता है। आपके गैलीलियो को आप लोगों ने नज़रबंद किया था, आपके पोप लोगों ने, क्यों माफी मांगा उन्होंने? क्यों माफी मांगने की जरूरत पड़ी थी? क्यों उनको महसूस हुआ कि उस समय उन्होंने गलत किया था और अब बाद में उन्होंने माफी मांगी? इससे भी ये पता चलता है कि आपका जो क्रिश्चियनिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बैकवर्ड था, बिल्कुल अनसाइंटिफिक था। हालांकि बाद में उन्होंने ये रियलाइज किया कि हाँ यार हम लोग बाइबल ही गलत था, अब हम लोगों को आधुनिक मॉडर्न साइंस आगे बढ़ रहा है इसके अनुसार बदलना चाहिए, तो फिर उनको माफ़ी भी मांगनी पड़ गई। इससे भी ये पता चलता है कि आप लोग जो है ऑलरेडी गलत साबित हो चुके हैं और साइंटिस्ट ज़्यादा सही थे आपसे। तो यहाँ पे जो दो बातें थी, आई विटनेस वाली आपकी जो बात थी वो कहीं से भी सत्यापित नहीं होती है। आपने उसका कोई प्रूफ नहीं दिया है, सिर्फ एक स्टेटमेंट दिया कि आई विटनेस है, ये दो चार हिस्टोरियन का नाम दिया, वैसे पचासों हजार सैकड़ों हजारों नाम भरे पड़े हैं जिन्होंने डिबंक किया हुआ है। ऐसे लिस्ट गिनाने की जरूरत नहीं है, मैं यहाँ पे आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे देखिए ये एक आर्टिकल है top ten attacks against the Bible historical reliability. इसमें पूरा जो है टॉप टेन पार्ट जो है पीएचडी ये स्कॉलर्स हैं आपके यूएस के स्कॉलर हैं जिन्होंने टॉप टेन पॉइंट्स दिए हैं कि इसका जो हिस्टोरिकल दिखाया जाता है रिलायबिलिटी, हिस्टोरिकल जो रुक जाए रुक जाए हिस्ट, हाँ ठीक है, हिस्टोरिकल रिलायबिलिटी है, इसको चैलेंज किया है।
टाइम हो गया सर, टाइम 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 हो गया, टाइम दो मिनट, दो मिनट हो गए, नहीं दो मिनट हो गया।
चलिए आप बताएं मुझे, सबूत दीजिए आप मुझे, सबूत देवे।
ठीक है, आपने बोला, आपने बोला कोई आई विटनेस नहीं है, ठीक है, तीन के नाम गिना रहा हूं, नोट कर लेना, मती, यूहन्ना, मरकुस,
हम्म। हाँ कुछ भी नहीं है। हम्म, को रुक, स्पेलिंग बताते जाए, स्पेलिंग बताते जाए।
Matthew, M A T H E W, या अभी पता लग जाएगा आपको।
हम्म।
अभी मैं अपना पॉइंट रख रहा हूँ, रुको आप बोलो मत।
हम्म, हम्म।
देखो साहब, मैं मैं तीन के नाम गिना रहा हूँ जो प्रभु यीशु के चेले थे, जो आई विटनेस थे, मती, मरकुस और यूहन्ना, ये तीनों के तीनों प्रभु यीशु के चेले थे और आई विटनेस थे।
हाँ, हाँ। हम्म, अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
उसकी माता मरियम, ठीक है जी।
हम्म। हम्म, हम्म।
और जो एक बहुत तगड़ा रोमन अंपायर में बहुत तगड़ा पॉलिटिकल फिगर था अरमितिया, पॉलिटिकल लीडर था रोमन साम्राज्य में सबसे बड़ा, उसी के टूम्ब में प्रभु यीशु को रखा गया था, ठीक है। ये अब मैंने आपको क्या दे दिया, आपको एविडेंस दे दिया। आपने बोला कि कोई भी नहीं है, एक भी नहीं है, ठीक है।
उम, अच्छा, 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 अच्छा।
अब, अब रुकिए, अब आता हूं, अब आप बोल रहे हैं कॉन्ट्राडिक्शन, देखो अब, अब बीच में नहीं, आप बीच में बोल रहे हो आप।
बाइबल बाइबल की बात कर रहा था, आप कुछ और का दे रहे हैं। आप बोलते जाएँ बोलते जाएँ आप बोलते जाएँ, आप गलत क्रॉस कर रहे हैं इसीलिए बोलना पड़ रहा है। आप समझ नहीं पा रहे हैं इसीलिए मुझे बोलना पड़ रहा है। आप बोलते जाएँ, अपना स्टेटमेंट रखें, मैं रोक नहीं रहा हूँ आपको, आप बोलते जाएँ।
नहीं, मैं थोड़ा बीच में बोल रहा था सर।
मैं सिर्फ़ इसलिए बोला हूँ कि मैंने बाइबल का पूछा है, आप जो है जीसस का आई विटनेस बता रहे हैं।
नहीं, ए, ए।
आप खुद ही गलत टाइम दे रहे हैं। बोलें, कंप्लीट करें, अपना टाइम लीजिए अपना।
नहीं
टाइम लीजिए।
ठीक है, मेरा टाइम होल्ड कीजिए भैया, एक मिनट अब हुआ नहीं, चालीस सेकंड हुए मेरे, ठीक है।
हुँ, हाँ, हाँ, टाइम टाइम लीजिए अपना। हुँ।
ये तो हो गया सर एक पॉइंट। अब इन्होंने बोला कॉन्ट्राडिक्शन, अब इन्होंने बोला कि वो तो इतने सारे रिफ्यूटेशन है, सभी क्रिश्चियनों ने नहीं बने हैं, क्रिश्चियन को बैकवर्ड बता रहे हैं।
हुँ। हुँ। अच्छा।
क्या बोलते हैं, उन्होंने एक शब्द बोला क्रिश्चियन बैकवर्ड हैं। आपकी सावित्री बाई फुले को क्रिश्चियन ही आके पढ़ा के गए थे जी, कैसे बैकवर्ड हो जाएंगे? उन्होंने स्कूल कॉलेज चालू किए थे साहब यहाँ पे, कैसे बैकवर्ड हो जाएंगे? आज जो जितना भी सारी चीजें कर रहे हैं, बोलो मत सर आप।
टाइम खत्म हुआ आपका। टाइम खत्म हुआ आपका।
अच्छा चलो, चलो मुझे तो एक मिनट भी नहीं दिया आपने, चलो आपको दिया सारा टाइम।
टाइम खत्म हुआ आपका। नहीं, पूरा टाइम टाइम आपका ले लिया ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप जो है पूरी तरह से फँस गए हैं।
नहीं।
एक चीज़ देखिए, पहला आपने कहा आई विटनेस, मेरा सवाल था, उस सवाल का आपने जवाब न देते हुए टॉपिक ही बदल दिया। मेरा सवाल था कि बाइबल गॉड का बुक है कैसे? आप क्या आई विटनेस दे रहे हैं कि मैथ्यू है, ये है, मरियम है। अरे आप किसका प्रूफ दे रहे हैं? आप जीसस का बता रहे हैं ना कि जीसस के ये आई विटनेस है और उसका आधार क्या है? बाइबल है। तो एक तो बाइबल ऑलरेडी फर्जी किताब है, उसके आधार पर आप प्रूफ दे रहे हैं कि वो उनके यहाँ, मेरा वो प्रश्न ही नहीं है। मेरा प्रश्न है कि ज- जो बाइबल है वो गॉड की बुक कैसे है? उसका आई विटनेस कौन है? कैसे गॉड, कौन गॉड को देख लिया जिसने कहा कि ये गॉड की ही बुक है, उसमें जितनी बातें लिखी है वो गॉड की बुक है। ये मेरा प्रश्न था जिसका जवाब अभी तक आपने नहीं दिया, ना पहले स्टेटमेंट ना दूसरे में, भटक गए, दूसरी बातें करने लगे। दूसरा आपने कहा बैकवर्ड का, क्रिश्चियनिटी बैकवर्ड, वो मेरा सवाल ही नहीं था, उस पर मैंने कोई बात ही नहीं की। मेरा पूरा का पूरा प्रश्न जो है अभी भी वही पे है कि भैया बाइबल जो है वो गॉड की बुक है कैसे, ये सत्यापित कीजिए। आप बार-बार मुद्दा बदल रहे हैं, अलग-अलग बातें कर रहे हैं। आपका टाइम स्टार्ट होता है। चलिए, सवाल अभी भी वही है, बोले।
ओके, इन्होंने कहा कोई चीज नहीं दिखती तो वो हो ही नहीं सकती। ठीक है साहब, प्रभु को किसने देखा, गॉड को किसने देखा? तो साहब प्रेम है, जजमेंट है, लड़ाई है, झगड़ा है, ठीक है, जस्टिफिकेशन है, बहुत सारी चीजें हैं, ये हमें नहीं दिखती, हमसे विश्वास करते हैं ना, मानते हैं ना, ये चीजें होती हैं। या तो आप मुझे बताइए स्पेस के किस कोने में मुझे प्यार मिलेगा, किस कोने में मुझे लड़ाई मिलेगी, किस कोने में मुझे दंगा मिलेगा, अच्छा बुरा कहाँ मिलेगा? कोई वस्तु तो नहीं है ये।
स्पेस के किस कोने में क्या मैटर है, क्या एनर्जी है, ये दिखाई तो नहीं देती, विश्वास करते हैं ना हम लोग। तो ये तो आपका फेक आर्गुमेंट है, किसी ने नहीं देखा तो हम कैसे मान ले। तो अपने प्यार को भी नहीं देखा, बिलीव करते हो, यस। आपकी ग्रैंड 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 मदर आपकी बहुत सदियों साल पुरानी मर गई है, है वो, पर विश्वास करते हैं आपने नहीं देखा। ये तो हो गया आपका इसके ऊपर कि भैया परमेश्वर ईश्वर को नहीं देखा। अब आते हैं किताब के ऊपर कि कैसे प्रूव करोगे। हाँ ठीक है, मैं ये किताब है पर परमेश्वर की तरफ कोई भी दुनिया में कोई भी इंसान प्रूव नहीं कर सकता कि ये किताब परमेश्वर की तरफ से है, पर हाँ उसके लिए कुछ एविडेंस मैं आपको दे सकता हूँ, एक आर्गुमेंट मैं आपके सामने ला, ला सकता हूँ, जैसे कि मोरल आर्गुमेंट। अगर मैं अच्छा बुरा कहता हूँ, मैं अच्छा इसलिए कहता हूँ कि मैं ईश्वर में विश्वास रखता हूँ, पर आपकी अच्छा आप बोलते हो कि नहीं ये बुरा है और ये अच्छा नहीं है, तो आपकी क्या, कौन सी साइंटिस्ट की कौन सी ऐसी किताब आपको ये बताती है, कौन से पहरे में कौन सी एक किताब का नाम बता दीजिए जहां पे ये लिखा हो कि प्यार लड़ाई करना बुरा है। कोई एक किताब बता दीजिए। मैं अपनी धार्मिक किताबों से आपको बता दूंगा कि बुराई करना, लड़ाई करना बुरा है, पर आप किसी भी एक साइंस की बुक से ये नहीं बता सकते कि किसी भी साइंस की बुक में लिखा होगा कि लड़ाई करना बुरा है। एक का नाम बता दीजिए, कोई भी एक, आपको चैलेंज है इस बात का, क्योंकि बगैर मोरल वैल्यू के, गॉड के बिना कोई भी मोरल वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती है। अगर गॉड नहीं है तो कोई भी मोरल वैल्यू नहीं है। आप मुझे ये नहीं बोल सकते कि सुनील बुरा है ना अच्छा है, टेस्ट की बात है ये तो। मुझे कॉफी पसंद है, आपको चाय पसंद है, विदाउट गॉड ये होता है। कोई भी मोरल ऑब्जेक्टिव एग्जिस्ट नहीं करते विदाउट गॉड। अगर आपका कोई मोरल वैल्यू नहीं करता।
चलिए आपका टाइम हो गया, टाइम हो गया, टाइम हो गया। देखिए, सबसे पहले तो अभी भी मेरा अभी भी वही एग्ज़ैक्टली वही सवाल था कि ये कैसे प्रूफ होगा कि आपका बाइबल जो है वो गॉड की बुक है, उसका जवाब आपने नहीं दिया। बहुत सारी अनर्गल बातें कर ली और लेकिन आपने जो मूल प्रश्न था उससे आप कभी भी उस पर थे ही नहीं। आप समय खा रहे हैं, समय बर्बाद कर रहे हैं, अब आपको समय भी मैं नहीं देने वाला हूँ। ये आपका आखिरी समय था। तो आप मूल जो प्रश्न था उससे भाग गए। दूसरा आपने क्या कह दिया, प्रेम की भावना कह दी। अरे आपका जीसस जो है वो खुद ही जीव से प्रेम नहीं करता है, मछली खाता है। आपने कहा कि कौन-सी किताब है जो आपको ये कहती है कि भैया प्रेम भाव जो है वो <clears throat> सिखाता है, गॉड अ, जो गॉडलेस अ, कोई रिलीजन मजहब हो या फिर कोई साइंस हो जो बताता हो कि भैया दूसरे से अ, प्रेम करो या हिंस हिंसा मत करो या झगड़ो मत, इस तरह की बातें कर रहे हैं। आपको पता ही नहीं है, पता नहीं कौन-सी दुनिया में रह रहे हो, कहाँ पे रह रहे हो भाई साहब? ये आप पढ़ो ये क्या लिखा हुआ है, इसको ध्यान से पढ़ो ये क्या लिखा हुआ है। ये मैं आपको एक सैंपल दिखा रहा हूँ, ये मत समझना कि मैं रिलीजन मजहब फॉलो करता हूँ। ये लोग गॉड को नहीं मानते, बुद्धा रिलीजन गॉड को नहीं मानते। इनका ये पंचशील सिद्धांत है, इसमें देखिए ये क्या लिखते हैं, ये abstain from killing, not to indulge in violence. ये क्या बता रहे हैं, वायलेंस में इन्वॉल्व ना होने की बातें कर रहे हैं। ये not to steal, चोरी करना करने की बात कर रहे हैं, not to speak the untruth. इसके लिए क्या ईश्वर की जरूरत है इन सब छोटी-छोटी बातों के? टू शो फिडेलिटी, Not to indulge in substance abuse. तो ये ये चीज़ें जानने के लिए आपको गॉड की ज़रूरत पड़ रही है। ये सब नॉन नॉन गॉड वाले ये रिलीजन वो हैं। मो, मोरल आप कह सकते हैं कि धर्म मजहब कह सकते हैं, ये लोग हैं। तो इसके लिए किसी गॉड की ज़रूरत नहीं है। आप उस समय से कर रहे हैं कौन सा वो जो है साइंस की बुक या कौन सिखाता है कि प्रेम मत करो, ये बहुत छोटी बात आप कर रहे हैं। गॉड के लिए ये सब कुछ ज़रूरत ही नहीं है, ये नॉर्मल मोरालिटी की बातें हैं जो इंसान सिखाता है। इसके लिए आपके किसी क्रिश्चियनिटी की या क्रिश्चियनिटी गॉड की ज़रूरत नहीं थी। और ये तो वो पॉइंट था जो आप कह रहे थे उसको मैंने कह दिया। दूसरा बात कि नहीं दिखता है कोई चीज़, इसका मतलब गॉड है, ये आपने कहा ना, ये बिल्कुल आपकी वो बातें हैं कि कोई चीज़ नहीं दिख रहा है तो गॉड ही है, ये हम क्यों मान लें, ये पॉइंट होना चाहिए था, उसका भी आपने जवाब नहीं दिया। तो जो मेरा बेसिक प्रश्न था जो अभी तक चल रहा था कि बाइबल कैसे गॉड की बुक है, उसका आपने जवाब नहीं दिया है। और ये इसलिए मैं 3-4 बार आपको मौका दिया और अब मैं आपको नहीं मौका दे पाऊंगा। इसके साथ ही मैं आपको यहाँ पे इस डिबेट को एंड, एंड करता हूँ। अगर आप इसको जवाब दिए होते तो फिर मैं आपसे आगे कंटिन्यू करता और मेरा ये नियम भी है, मैं समय देता हूँ, बहुत समय दिया आपको, लेकिन आप जो है जो, जो प्रश्न था मैंने 7 बार 8 बार रिपीट किया, लेकिन आप उसको देने में असमर्थ रहे, इसीलिए मुझे अब इस डिबेट को यहाँ पे एंड करना पड़ रहा है। नेक्स्ट टाइम आप आए, सबूत लेके आइएगा। प्रश्न अभी भी मेरा वही है कि क्या, कैसे आप साबित करोगे कि बाइबल जो लिखी हुई है ये गॉड की बुक है, ठीक है ना। और आई विटनेस वाली जो आप बात कह रहे थे उसका कोई मतलब नहीं, वो आप जीसस की आई आई विटनेस की बात कर रहे थे। बाइबल की मैंने पूछा है, बाइबल के बारे में, जीसस का नहीं। जीसस को तो अरे उसका माँ बाप होगा वो देखा होगा ना, जो राजा होगा जिसने मारा पीटा होगा उसने भी देखा होगा, उसमें कौन सी बड़ी बात है। जहां आई आप आपको यहाँ पे जवाब देना चाहिए था कि बाइबल में जो बातें लिखी हैं वो गॉड के ही वर्ड्स हैं, इसका आपको सबूत देना था, जो आप बिल्कुल नाकामयाब रहे इस डिबेट में, और बार-बार पूछने पर भी आप टॉपिक बदलते रहें, तो इसलिए मुझे एंड करना पड़ रहा है। ये मैं 2-3 बार रिपीट कर चुका बात को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कौन आए हुए हैं। चलिए यहाँ पे गालिब जी आए हुए हैं। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये चले गए क्या? कहाँ हैं आप? ये शायद चले गए। आप अगर मेरी बात को सुन रहे हैं तो आ जाइए आप। गालिब जी आए हुए हैं, आपकी मैं यहाँ डिबेट करा देता हूँ। कहाँ गए आप? मैं आपको फिर से रिपीट करता हूँ। एक मिनट, क्या नाम था इनका, मैं नाम नहीं देख पाया।
सर कैसे हैं आप?
जी जी जी, बढ़िया बढ़िया हूँ जी।
आदाब मेरी तरफ से जय भीम।
जय भीम, जय भीम। ये अभी कोई एक कॉलर आए थे।
वो सर अगर ये हैं तो इन्हें बुलाएं, इनसे बात करते हैं।
हाँ हाँ, मैं आप
वो सुन रहा था, मैं कोशिश कर रहा था एंटर होने की, पता नहीं कोई स्ट्रीम यार्ड का एरर था वो, पहले वो एरर नहीं जा रहा था, फिर जब वो एरर खत्म हुआ तो वो आ, क्या है कि ये ये भाई तब तक जा चुके थे।
अच्छा अच्छा, ओके।
मगर ये कह रहे थे कि जी Matthew, Mark, Luke, Matthew, John, जो Joseph of Arimathea, Mary mother of Jesus, ये सब आई विटनेस थे।
हुँ, हुँ।
हाँ, हो सकता है वो आई विटनेस हों, मगर मसला ये है कि आपके पास उन आई विटनेस से आने वाला कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये जो चार गॉस्पेल्स जिनके नाम ये ले रहे थे ना, इन ये उन जॉन, मैथ्यू, मार्क और लूक ने नहीं लिखी जो कि शायद जीसस के डिसाइपल रहे होंगे, ठीक है।
हुँ।
तो ये जो किताबें हैं, पहली तो बात यह है कि जीसस के जितने भी डिसाइपल थे वो एक जुबान बोलते थे जिसे एरामिक कहा जाता है। यसू जो था वो खुद भी एरामिक जुबान बोलता था वो, और उसके जो डिसाइपल थे या उसके जो शागिर्द थे या जो उसके फॉलोअर थे वो भी सारे बारह के बारह जो थे वो अरमिक बोलते थे।
हुँ। हुँ, हुँ।
अब ये जो गॉस्पेल्स जो इन भाई के पास आज न्यू टेस्टमेंट में हैं या हमारे पास जो न्यू टेस्टमेंट में हैं, वो सब की सब अरमिक में नहीं, ग्रीक में लिखी गई थी, ग्रीक जुबान में।
हुँ, हुँ।
तो इससे हमें ये पता चलता है कि और जब शुरू शुरू में ये गॉस्पेल्स मिलनी शुरू होती हैं पहली सेंचुरी के एंड पे और दूसरी सेंचुरी के शुरू में, तो उनके ऊपर किसी का नाम नहीं लिखा हुआ था।
जी।
फिर कोई दूसरी सेंचुरी के एंड के ऊपर जाके, second century of common era या सेकंड सेंचुरी एडी के एंड पे जाके लोगों ने इनके ऊपर मैथ्यू, मार्क, लूक और जॉन के नाम चिपका दिए। अब पहली तो बात यह है कि अरमिक में नहीं लिखी गई, ये ग्रीक में लिखी गई। दूसरी बात है कि जब ये शुरू में लोगों के सामने आई, जब सबसे पुराने हमें इनके मैनुस्क्रिप्ट मिलते हैं जो उनके ऊपर कोई मैथ्यू, मार्क, लूक और जॉन नहीं लिखा हुआ।
ओके।
लोगों ने बाद में इन चीजों को अथॉरिटी देने के लिए क्या किया, उन्होंने इनके ऊपर जो जीसस के डिसाइपल्स जिनके नाम लोगों को पता थे, उन्होंने उनके नाम चिपका दिए ऊपर कि हाँ जी ये जॉन की लिखी हुई है, ये मैथ्यू की लिखी हुई है, ये। और इधर से फिर आगे लोगों ने वाकई ये समझ लिया, क्योंकि पुराने वक्तों में तो नहीं पता चलता था कि उनको क्या पता, किसी ने किसी को लिखना पढ़ना नहीं आता, जिसको उसको कैसे पता लगेगा कि भाई ये जो लिखा हुआ नाम ये तो हो ही नहीं सकता। तो फिर बाद में जब तकरीबन सत्रहवीं और अठारहवीं सदी में जब रिसर्च होनी शुरू हुई गॉस्पेल्स के ऊपर, तो तब ये बातें फिर सामने आई कि अच्छा जो सबसे पुराने मैनुस्क्रिप्ट मिलते हैं वो तो सिर्फ ग्रीक के मिलते हैं और उनके ऊपर कोई नाम भी नहीं लिखा। फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर लोगों को ये बात समझ आई और लोगों को समझ आ गया बात कि ये, और ये जो कहते हैं ना कि जीसस के आई विटनेस है थे, नहीं जीसस के आई विटनेस कोई नहीं थे, कोई भी आई विटनेस नहीं है, कोई हमारे पास कोई आई विटनेस टेस्टिमोनी जीसस के बारे में नहीं है। जितने भी लोग हैं ये second hand, third hand, fourth hand information है जो उन्होंने किताबों में लिख ली, जिनको इन्होंने गॉस्पेल मान लिया, उन किताबों को मान के ये समझते हैं कि जी हमारे पास कोई बड़ा जबरदस्त फर्स्ट हैंड अकाउंट है जीसस के बारे में, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, तो एक ए गॉड विथ अस अगर आप हमें सुन पा रहे हैं, जो आप बता रहे थे, तो यहाँ पे हमारे साथ एक्सपर्ट भी हैं गालिब कमाल, आप आ जाएँ, मैं आपको यहीं पे क्लियरफाई हो जाएगा।
हाँ, आ जाइए, आ जाइए, हम्म, आ जाइए, अगर हैं तो आ जाएं।
हुँ, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो आप आ जाइए।
हम्म, अगर हैं तो आ जाएं तो ज़रूर हम इनसे बात करेंगे कि भाई हम्म, इनको इनको पास जो इन्फॉर्मेशन है वो कितनी ठीक है या कितनी गलत है।
पूरा क्लियर हो जाएगा। जी।
तो मुझे तो यही लग रहा था कि इन भाई को बिल्कुल भी पता नहीं है कि असल में स्टोरी क्या है।
नहीं था।
इनको इनसे मेरा एक ही सवाल था, शुरू से मैंने एक ही सवाल इनसे पूछा कि बाइबल में जो लिखा है वो कैसे वेरीफाई होगा कि गॉड का वर्ड्स है? उसके लिए उन्होंने 50 चीज़ें बताई लेकिन एग्ज़ैक्टली उसका उत्तर नहीं दे पाए। अंतिम तक भी उत्तर नहीं दे पाए।
हमारे पास कोई कोई वेरीफाई नहीं कर सकता और कोई वेरी बल्कि इसके उल्टा वेरीफाई किया जा सकता है कि गॉड का वर्ड नहीं है। गॉड का वर्ड वेरीफाई नहीं हो सकता, उल्टा बिल्कुल वेरीफाइड है कि ये गॉड का वर्ड नहीं है।
नहीं है। हुँ, हुँ। अच्छा एक नए बंदे आए हैं, ये जो है अ, बिग बैंग को गलत साबित करना चाहते हैं, इनको मैं जोड़ रहा हूँ।
चलें उनको जोड़ लीजिए।
सेम आए हुए हैं। जी सैम बताएँ आप बिग बैंग को कैसे गलत साबित करना चाह रहे हैं? बताएँ।
हेलो सर, आवाज आ रही है मेरी?
आ रही है, आवाज़ आ रही है।
हेलो सर, पहले तो मैं ये बता दूं, मैं कोई मतलब एथिस्ट वगैरह नहीं हूँ। ये मैं भी एक साइंटिफिकली बात कर रहा हूँ।
कोई बात नहीं।
असल में जो बिग बैंग की थियरी है वो ऐसा कहते हैं कि ब्रह्मांड पहले एक मतलब शून्य में केंद्रित था, मतलब एक डॉट पे, और उस पे फिर जो विस्फोट हुआ उससे पूरा ब्रह्मांड निकला। अभी हम जब ब्लैक होल को देखते हैं, मतलब किसी भी या छोटा हो बड़ा हो, लेकिन ब्लैक होल का एक रूल है कि जब वो बनता है तब उससे ज्यादा उसको कंप्रेस नहीं किया जा सकता। ब्लैक होल को कभी, मतलब वो बड़ा हो सकता है, ब्लैक होल कभी कंप्रेस नहीं हो सकता। मतलब कोई भी ऐसी फोर्स नहीं है जो ब्लैक होल को कंप्रेस कर सके। तो फिर ये इतने सारे ब्लैक होल है, वो जो बने, तो फिर वो जो पहले डॉट था वो तो कभी होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि कोई भी ब्लैक होल को कंप्रेस नहीं कर सकता। तो फिर उस डॉट की होने की मतलब कोई संभावना ही नहीं है वहां पर। वो पूरी तरह से गलत है ना? तो इसका सर जवाब दीजिए।
आपका पॉइंट आ गया?
कहाँ से पढ़ के आए हैं? कहाँ से पढ़ के आए हैं सैम जी?
अच्छा चले मैं आपसे
<chuckles> अच्छा बोले
हम्म?
हाँ, कहाँ से पढ़े?
गालिब कमाल जी आप बोलाएँ बताएँ।
हाँ जी, तो आपको ये किसने कहा आपको ये किसने कहा कि जो बिग बैंग के वक़्त जो प्राइमेवल डॉट था वो एक ब्लैक होल था, आपको किसने कहा ये?
नहीं नहीं, ब्लैक मैंने ऐसा नहीं कहा कि वो ब्लैक होल था। मैं ये कह रहा हूँ कि ब्लैक होल जब अस्तित्व में आता है, मतलब
यार वो आपकी बात नहीं, नहीं, 1 मिनट 1 मिनट समझ सब्र करें, आपकी बात हमें समझ आ गई है।
हाँ हाँ।
आप इस बात को इससे रिलेट कर रहे हो कि क्योंकि कोई भी ब्लैक होल कंप्रेस नहीं हो सकता, इसलिए बिग बैंग वाला डॉट नहीं आ सकता था।
हाँ
यानी आप ये समझते हो कि बिग बैंग वाला डॉट जो था वो ब्लैक होल से बना था?
हाँ हाँ हाँ। नहीं नहीं नहीं, मतलब वो जो एक डॉट था, डॉट मतलब बहुत छोटा था ना वो, मतलब ब्रह्मांड तो कितना बड़ा है, डॉट तो बहुत छोटा होगा।
फिर क्या समझते हैं?
तो अभी हम जो ब्लैक होल।
यार आपकी बात हमें समझ आ गई है मेरे भाई, आपकी बात हमें समझ आ गई है। आप मुझे बताएँ कि आप ब्लैक होल वाली लॉजिक बिग बैंग वाले प्राइमेवल डॉट पे कैसे अप्लाई कर रहे हैं? आप ये बता दें। क्योंकि वो नहीं होती अप्लाई। क्योंकि हम कोई भी नहीं है आपके पास इस बात का एविडेंस क्या है कि वो जो वो जो पहला बिग बैंग वाला जो डॉट था वो एक ब्लैक होल था। क्योंकि अगर वो ब्लैक होल नहीं था तो फिर आप ब्लैक होल वाली लॉजिक नहीं लगा सकते। इसका मतलब है आप गलत बात कर रहे हैं।
नहीं सर, यो वो इसलिए होता है क्योंकि जिस चीज से जिसका जन्म हुआ, मतलब अगर डॉट था तभी तो मतलब ब्लैक होल आया, अगर डॉट ही नहीं होता तो ब्लैक होल भी नहीं आया।
नहीं तो अगर भाई आपको ये किसने कहा कि वो डॉट जो था वो ब्लैक होल था?
नहीं, मैंने कब ये कहा कि वो ब्लैक होल था, मैं ये कह रहा हूँ।
तो फिर जब आपने कहा नहीं है ये, तो फिर आप लॉजिक कैसे अप्लाई कर रहे हो?
अच्छा, किसने किसने सैम सैम आपको कहाँ से आप लोग ये पढ़ के आते हो कि एक पॉइंट था, विस्फोट हुआ, then big bang हुआ, कहाँ से आप लोग पढ़ के आते हो?
और विस्फोट तो हुआ भी नहीं भाई, विस्फोट तो हुआ भी नहीं, आपको किसने कहा विस्फोट हुआ है?
<laughs> ये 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 क-
विस्फोट मतलब मैं विस्फोट नहीं,
ये कोई धमाका नहीं था भाई, ये कोई धमाका नहीं
कहाँ से कहाँ से
वो
था। नहीं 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 नहीं, ये धमाका था ही
पढ़ के आते हो आप सैम?
नहीं नहीं, वो मैंने गलत हो सकता है गलत वर्ड यूज कर लिया मैंने।
नहीं। नहीं, आपने पहली बात भी गलत ही की है।
विस्फोट मतलब उसका जो प्रचार हुआ त, मतलब तब स्पेस टाइम ऐसा कुछ भी नहीं था।
और यार एक मिनट, यार एक मिनट, एक मिनट बात तो सुनो ना भाई।
हम्म।
हाँ हाँ बोलिए।
पहली बात तो ये है कि आप जो ब्लैक होल वाला कनेक्शन बना रहे हो वो बिग बैंग वाले प्राइमीवल डॉट पे लगता नहीं, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि वो ब्लैक होल है। ठीक है, समझ गए हो?
हम्म, तो
आपके पास ना तो इसका कोई, यहाँ तो पहले ये साबित कर दो कि बिग बैंग वाला जो प्राइमीवल डॉट था वो ब्लैक होल था, तो फिर हम ब्लैक होल वाली लॉजिक आपकी को कंसिडर कर सकते हैं। मगर यहाँ पे तो भाई बिग बैंग वाली लॉजिक, बिग बैंग के ऊपर ब्लैक होल वाली लॉजिक लगाने की कोई वजह ही नहीं है। ये तो आपकी बस आपके जहन में एक ख्याल आ गया, आपने कहा कि ये यूं होगा, बस है तो नहीं है वो।
नहीं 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 सर, चलिए मान लेते हैं कि वो बिग बिग बैंग,
चले शुक्र है आपने माना तो सही।
हाँ मतलब वो चलो ब्लैक होल से हम रिलेट नहीं करते हैं।
<laughs>
तो मतलब आप ये तो मान सकते हो ना कि इतना सारा जो मैटर अभी मतलब जितना भी हम लोग देख रहे हैं या फिर जो भी मैटर नहीं है, जो भी बिना मैटर के बना है, वो सब इत- एक डॉट में मतलब कैसे आ सकता है? ये तो इम्पॉसिबल है ना।
नहीं, क्यों इम्पॉसिबल है? इम्पॉसिबल वो चीज होती है जो कभी हो ही नहीं सकती। आपको पता है कि एक एटम में कितना मैटर होता है और कितना स्पेस होता है?
क्या?
एटम जो होता है ना, एटम वो पूरा खाली होता है, खाली, ठीक है, वो खाली होता है सब, उसमें कुछ भी नहीं होता, सिर्फ
हाँ
उसके भीतर काफी स्पेस होता है, हाँ।
हाँ हाँ, वो तो न्यूक्लियस नहीं होता है।
सारा 99, 99.9999 कोई 10 के 15 नाइन है एंड पे, वो सारा एम्प्टी स्पेस ही होता है, ठीक है।
पॉइंट नाइन नाइन। हम्म हम्म।
तो ये सारे के सारे जो, जो सारा जो मैटर है ना, ये थ्योरेटिकली 100% पॉसिबल है कि ये एक, एक डॉट के ऊपर या एक प्रोटॉन से भी छोटे मास में जमा हो सकता है, ठीक है।
अच्छा। हम्म हम्म।
थ्योरेटिकली ये पॉसिबल है और साइंटिस्ट इस बात को मानते हैं कि थ्योरेटिकली ये बात पॉसिबल है कि ये सारा यूनिवर्स का मैटर एक जर्रे के अंदर जमा, जमा हो सकता है, ठीक है। और वो जर्रे में विस्फोट नहीं हुआ, फिर उसके बाद कोई पटाखा नहीं था जो चल गया, ठीक है, कोई द-, दिवाली वाला पटाखा नहीं था ये, सही है। ये क्या था?
हाँ मतलब वो तो मैं समझ गया मतलब।
नहीं सुने तो सही ना, सुने तो सही ना आप।
हाँ।
तो ये दिवाली वाला पटाखा नहीं था, ये स्पेस और टाइम की एक्सपेंशन है। और इसको आपको पता है किसी साइंटिस्ट के सामने अगर आप ये कहें कि बिग बैंग, तो वो बिग बैंग को लफ्ज को बुरा मनाते हैं, वो कहते हैं ये क्या जाहिलों वाली बात कर रहे हो, ये हम आम अवाम है जो उसको बिग बैंग कहती है, वो उसे कॉस्मिक इन्फ्लेशन कहते हैं।
ओके।
इन्फ्लेशन क्योंकि उस वक्त टाइम और स्पेस जो है वो एक बड़े ही डिफरेंट तरीके से बिहेव कर रहा था, ठीक है।
हम्म,
तो उस वक्त जो टाइम था वो डिफरेंट था, इसलिए एक सेकंड के billionth into billionth into billionth part के अंदर ही जो है वो यूनिवर्स जो है वो एकदम फैल के या एकदम एक्सपैंड कर गया, वो फटा नहीं है, कोई धमाका धमुका नहीं हुआ, ठीक है। तो साइंटिस्ट इस बात को मानते हैं, मगर आप क्योंकि कोई नई साइंसदान है तो फिर अब आपके बारे में क्या कहा जाए।
अच्छा। अच्छा, सैम सैम से मेरा भी कुछ सवाल है।
नहीं सर मैं
सैम मेरे आपसे सवाल है, आपने तो अपना सवाल रख दिया और वो बहुत ही ऐसा लगा कि क- पता नहीं कहाँ से आप पढ़ के आए हैं। एक सवाल ये बताइए, आपने आते ही ये बात कहा कि आप एथिस्ट वगैरह नहीं हैं। तो अच्छा, जो अ, एथिस्ट नहीं होते हैं, जो अपने को थाइस्ट बोलते हैं, वो अक्सर हाँ उनके साथ ये प्रॉब्लम क्यों होती है कि जो साइंटिफिक रूप से जो अ, वेल एस्टेब्लिश्ड चीज़ें हैं, उन पे ही वो क्वेश्चनिंग करते हैं, लेकिन जो रिलीजियस टेक्स्ट होते हैं या जो अ, जो आप कह सकते हैं कि जो अ, सुपरस्टिशियस या जो अंधविश्वासी चीज़ें तो उन पर वो टारगेट नहीं करते।
हाँ हाँ, मतलब उन ऐसा होता है कि उनके मतलब जो बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं।
आप गॉड को मानते हैं सैम? आप गॉड को मानते हैं? अच्छा, गॉड को नहीं मानते। अच्छा, तो गॉड को नहीं मान अच्छा, आप इस आप सोल को भी नहीं मानते?
नहीं नहीं, मैंने पहले ही बताया ना सर, क्योंकि मैं नहीं कोई किसी भी चीज को नहीं मानता सर।
तो फिर आप एथिस्ट ही तो हुए, आप कैसे कह रहे हैं कि अब मैं एथिस्ट नहीं हुआ?
क्या?
आप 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 एथिस्ट क्यों नहीं हुए फिर?
गॉड को नहीं मानते तो फिर एथियस्ट क्यों नहीं है आप?
अच्छा, मैं मतलब बिलीव नहीं करता सर, मैं ऐसा रखता हूँ कि इतना बड़ा मतलब जो
मतलब आप एथिस्ट नास्तिक ही तो है ना आप? नास्तिक है ना?
हाँ नास्तिक, हाँ नास्तिक है।
तो आप शुरू में आकर बोले थे कि आप मैं एथिस्ट नहीं हूँ।
अच्छा अच्छा सर, मैंने बोल दिया होगा मतलब जल्दबाजी में।
अच्छा, अच्छा।
ऐसा नहीं, मैं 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 किसी भी मतलब बिलीव नहीं रखता। ये तो मैं भी समझता हूँ कि भाई मतलब कोई भी इन्वेंशन होता है तब तक।
हाँ, तो ठीक है, ठीक है, ओके, ओके, ओके।
हाँ
तो सैम आप जो है ना पहले तो एक सही सोर्स से आप लोग पढ़ के आया कीजिए। मैं देख रहा हूँ कि इस, अ, बहुत सारे ऐसे वाइट ट्यूबर्स हैं जो बहुत सी फेक वीडियो बना के लोगों को भ्रमित करते हैं और अक्सर हाँ लोग उसी से ही रेफरेंस लेकर आते हैं। आप लोग उन लोगों को क्यों नहीं देखते हैं या उन लोगों को क्यों नहीं पढ़ते हैं जो ऑलरेडी इस पर बहुत अच्छा काम करते हैं, स्कॉलरी काम किए हुए हैं?
हम्म,
उनको आप देखेंगे तब तो एग्जैक्टली आपको पता चलेगा ना कि इसमें क्या चीज़ है। आपने ये कहा कि आप आकर डिबंक कर देंगे, जबकि आपके प्रश्न से ही पता चला कि आपको एग्जैक्टली बिग बैंग के बारे में भी नहीं पता है, जिसको आप बिग बैंग कह रहे हैं। चलिए सैम, चलिए।
ये तो ये तो सर मैं समझ गया, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये मतलब मैं ये प्रूव करना चाहता था कि जब मतलब जो ब्लैक होल होता है उसका जब जन्म होता है, चाहे मतलब वो जितना भी छोटा हो बड़ा हो, मतलब जो स्टार में सुपरनोवा होता है उसके बाद उसका जन्म होता है ब्लैक होल का, या तो मतलब वो न्यूट्रॉन स्टार बनेगा या तो फिर वो ब्लैक होल में बदल जाएगा।
हाँ, बताइए। बोले, बोले।
तो जब वो बनता है तब उसका जो शेप होता है, मतलब जिस जो उतना आकार होता है उसको मतलब कोई भी ऐसी फोर्स नहीं है जो उसको कंप्रेस कर सके, मतलब वो, वो नामुमकिन है, वो अभी तक हुआ है, मतलब बड़ा हो सकता है लेकिन कभी वो छोटा नहीं हो सकता। तो मेरा
इन दो बातों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है असल में ना, वही तो मैंने आपको बताया।
नहीं नहीं, मैं रिलेशन नहीं कर रहा हूँ सर, मैं ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपको।
सैम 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 हो गया क्वेश्चन आपका?
हाँ। नहीं नहीं, अभी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि मेरा मतलब जो क्वेश्चन।
नहीं एक्सप्लेन क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन क्या करना है?
यार आपने पहले भी किया एक्सप्लेन और हमें समझ आ गई थी पहले भी, ऐसा नहीं है कि हमें समझ नहीं आई।
हम्म हम्म।
शायद आपको बात समझ नहीं आई मगर हमें तो बात समझ आ गई थी उस टाइम कि आप क्या कह रहे हैं।
हम्म ठीक है सैम, फिर आप हाँ, आपका जवाब भी दे दिया गया था।
ठीक है, और आपका जवाब दे दिया था आपने, आप दोबारा वही बात रिपीट कर रहे हैं, कोई नई बात नहीं आप कर रहे।
हम्म हम्म। ठीक है, चलें चले सैम, ओके। अच्छा, गॉड विथ अस, आप जो हैं, जो क्रिश्चियनिटी के आप दावेदार थे, आपको आ, पुनः आपको इनवाइट किया जा रहा है, आप आ जाएँ, आपके पास समय है। आपके मन में ये मलाल न रह जाए कि भाई आ, कोई पॉइंट मिस कर गया हूँ डिबेट के लिए, क्योंकि अब हमारे पास एक्सपर्ट भी हैं इस चीज़ के और वो खुद ही एक्स क्रिश्चियन हैं, तो इसलिए उनसे ही आप बात सुने, उनकी ही बात सुने।
हम्म।
आप मुझे कह सकते हैं कि अरे ये गैर मजहबी है तो ये नहीं जानता है, लेकिन यहाँ पे आप उनसे ही सुनेंगे। आप आ जाएं, मैं इनवाइट करता हूँ, या आपसे भी कोई अच्छा एक्सपर्ट हो क्रिश्चियनिटी का वो आ जाए यहाँ पे, मैं एज ए मॉडरेटर आप लोगों की डिबेट करा दूंगा, आ जाएं आप। तो देखें, ये पता नहीं दिख तो नहीं रहे हैं, लिंक भी आपको बॉक्स भी खाली है, आप आ जाएं।
हम्म।
अच्छा, तब तक एक आध कॉलर ले लेते हैं।
ले लीजिए सर, ले लीजिए।
जी सर, आपके पास समय है ना अभी कि बिजी तो नहीं है?
जी जी सर, जी सर, जी सर, मेरे पास है अभी वक्त है।
अच्छा ठीक है, ओके ओके। अच्छा, अर्चना जी आए हैं, इनसे थोड़ी बातें करते हैं। जी अर्चना जी बताएं।
अ, हेलो सर जी।
जी जी बताएं।
हेलो। हाँ, एक्चुअली मुझे जो पूछना था वो कुछ अलग था। ये अभी ये जो क्रिश्चियन वाला जो बंदा था उसके बारे में नहीं, मेरा खुद का एक सवाल था। अ, अ, ये जो ब्राह्मणिकल सिस्टम में जो ये करते हैं तो डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को वो क्या बोलते हैं पता है कि अ, उन्होंने जो कुछ भी डिग्रीज लिए हैं अभी तक जितना भी उन्होंने पढ़ा है, तो ये सब बोलते हैं कि ये सब फेक है।
हम्म।
आप इसको कैसा हो सकता है कि हाँ एक्चुअली मेरे साथ हुआ है वो। अ, जब भी अभी मैं उसको कैसा उनको ये कर लूं, क्योंकि मैं किस तरह से उनके उनको बताऊं कि एक्चुअली अभी अ, जो कुछ भी उनके सामने है उसको वो गलत साबित कर रहे हैं और जो नहीं है उसको वो सही साबित कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों होता है?
ये द्वेष के कारण होता है। भारत में जो लोगों में इतना ज़्यादा द्वेष है, भारत के एससी एसटी वर्ग के लोगों का, चाहे उनके महापुरुषों से, इस द्वेष के कारण वो लोग जो है इस तरह की बातें करते हैं।
हाँ हाँ।
देखिए, बाबा साहब का अपमान करने का या उनकी डिग्री का अपमान करने का मतलब है कि आज पिछले 74 सालों में 74 इयर्स में जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है, जिन जो उनके आधार पर चल रहा है, जो भारत का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही उन्हीं की देन है, उनका अपमान करना है।
हम्म।
दरअसल वो बाबा साहब के पढ़ाई पे सवाल उठाने वाले, डिग्री पर सवाल उठाने वाले कॉन्स्टिट्यूशन पे सवाल उठा रहे हैं कि एक अ, जो व्यक्ति है, ऐसा व्यक्ति अ, एक कॉन्स्टिट्यूशन ही खराब है, वो ये कहना चाहते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशन खराब होने का मतलब वो ये कहना चाहते हैं कि वो भारत देश से को ही गाली दे रहे हैं।
हम्म,
भारत देश के पूरे सिस्टम को गाली दे रहे हैं, वो बाबा साहब को फिर नहीं दे रहे हैं।
हाँ।
ये बात आपको समझना होगा। तो इनकी जो द्वेष है हाँ, द्वेष के कारण ये लोग ऐसा करते हैं।
और हाँ,
जी।
और दूस, दूसरी एक बात है अ, अ, जब भी कुछ अगर बात होती है ना तो एक बात सामने आती है कि वो कहते हैं कि नहीं हम अ, किसी भी मतलब लॉस को मानते नहीं है।
हुँ।
अगर कुछ होता है तो हम उसमें से कैसा निकलना हमें पता है। और वो बिल्कुल भी डरते नहीं इस बात से। तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसा अ, उनको मतलब वो उसको डिनाई कर देते हैं कि हम ये लॉज मानते ही नहीं है। और इसी वजह से वो उसको पूरी तरह से डिनाई कर देते कि नहीं हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता है, हम मानते ही नहीं तो उसमें क्या। एक्चुअली मेरा खुद का जब शादी हुआ था तो वो भी मैं, मेरा अ, ये हुआ है तो अ, मतलब कोर्ट में किया था मैंने शादी। लेकिन उस वक्त भी मुझे ऐसा लगता था कि कुछ तो भी मतलब नहीं मानते हैं ये लोग, क्योंकि लॉज जो है वो एकदम फुल प्रूफ होता है, ये उन्हें मतलब ये अ, वो यही नहीं करते उसको, मतलब एक्सेप्ट ही नहीं करते ये इस बात को कि फुल प्रूफ लॉ होते हैं।
ओके। हुँ, हुँ।
वो कहते कि उसमें से हम कैसे भी निकल सकते हैं, हमको पता है उसमें से कैसे बाहर निकलना है, उसको कैसा तोड़ मरोड़ के रखना है, तो हम हम क्यों माने आपका लॉ। आप आपके इसने किया है तो आप मानोगे, हम क्यों मानेंगे।
हुँ, हुँ, हुँ।
यहाँ तक उनकी बातें चलती है। तो ये ऐसा क्यों, ऐसा क्यों?
जी, जी। हाँ, इसका इसका कारण द्वेष है। इनके अंदर नफ़रतें भरी जाती हैं। भारत में अभी भी मैं बार-बार कहता हूँ कि भारत में जो पेरेंटिंग हो रही है बच्चों की, उसमें सब लोग बच्चों को मोरालिटी सिखाते हैं, अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, लेकिन भारत में जो तथाकथित अपने को सबसे अ, टॉप क्लास के लोग मानते हैं, बुद्धिजीवी अपने को मानते हैं, इंटेलेक्चुअल मानते हैं, वो अपने बच्चों को नफ़रत करना सिखाते हैं भारत के जो एससी-एसटी वर्ग है उससे।
हाँ।
और यही कारण है कि वो बच्चों की परवरिश ही शुरू से ऐसी हो जाती है कि वो बड़ा होकर भी गाली देता है। वो बचपन में भी गाली देता है एससी-एसटी वर्ग को, उनके हर महापुरुष को, उनके इंटेलेक्चुअल को हमेशा गाली देते पाया जाता है।
हम्म।
कारण इसका ये है कि उसको घर से ही वही चीज़ सिखाई जाती है। तो ये भारत में एक बहुत बड़ा अ, संकट है ये कि भारत के जो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल अपने को बनते हैं, वो अपने बच्चों की इस तरह की पेरेंटिंग कर रहे हैं। तो ये ये इस कारण है, इसका रीज़न है।
ये अच्छा।
अदरवाइज़ बाकी दुनिया को आप देखिए ना, अंग्रेज़ हो गए हैं, चाहे दुनिया के बाकी दूसरे वो बाबा साहब को क्यों नहीं गाली देते? वो तो उनको अच्छा मान रहे हैं।
हाँ वही उल्टा ब- बाहर आ- हाँ आउट ऑफ कंट्री मतलब इंडिया के आउट बाहर साइड में तो उनको बहुत सम्मान मिलता है, लेकिन अपने ही देश में उनका इतना क्यों अपमान होता है ना, वो एक मतलब थोड़ा सा गलत लगता है
इन्हीं को क्यों दिक्कत है? जी। हुँ, हुँ।
क्योंकि ये क्योंकि ये कास्टिस्ट है ना इसलिए।
वो ये सब।
सिंपल सी बात।
हाँ, हाँ।
और हाँ, और दूसरी और एक बात है, कभी कभी तो ये लोग ये भी कह देते कि नहीं वो आपका नहीं थे, आपके इसके नहीं थे, वो ब्राह्मण थे। मतलब यहाँ तक उनकी हद जाती है कि वो ब्राह्मण थे इसीलिए वो इतने स्कॉलर थे।
हाँ।
अरे ये भी बोलते हो, और उनकी पढ़ाई मतलब उनकी जो डिग्रीज है वो अ, झूठी है ये भी बोलते हो। मतलब चित भी आपकी और पट भी आपकी, ऐसा हो गया ना वो। मतलब अगर आप उनको, हाँ।
अ, तो वो इस इस लेवल तक गिरे हुए हैं वो लोग, इस लेवल तक गिरे हैं कि कभी अगर उनको डिबेट में ऐसा पॉइंट दिखेगा कि इस बंदे को अपने तरफ म अ, कह दूँ कि ये मेरा ही है, तो वो अपने तरफ कह लेंगे। और कभी उनको ज़रूरत पड़े कि इसको मैं नीच कह दूँ, शूद्र कह दूँ, अछूत कह दूँ, तो वो भी कह लेंगे। तो वो कुल मिला के धूर्तता है और उनकी पेरेंटिंग धूर्तता अ, की तरह से की जा रही है, इसीलिए वो ऐसा कर रहे हैं और कोई चक्कर नहीं है।
हम्म,
ठीक है, ठीक है अर्चना जी, ओके।
चलो चलो, ओके thank you.
जी। हाँ। अच्छा जी, अच्छा यहाँ पे पंकज कुमार कुछ लिख रहे हैं, जीसस की कहानी तो बुद्ध के जैसी है, जैसे बुद्ध के अनुयायी इनके सगे संबंधित हैं। अच्छा जी, ओके। अच्छा इसके बाद से विनय सिंह क्या लिख रहे हैं? अच्छा इनका सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। अ, गॉड विद अस आप मेरी बात सुन नहीं पा रहे हैं या आप आना ही नहीं चाहते, हम लोग इसका क्या मतलब समझें? नहीं आ रहे हैं। और कोई हो अगर अ
चल है अब मर्ज़ी है उनकी कहाँ है अब हो सकता है कि बिज़ी हो गए हों, हो सकता है वो जीसस से मिलने चले गए हों, क्या पता?
<laughs> क्रिश्चियनिटी नहीं वो ये लोग बाद में अभी स्ट्रीम हो जाएगी ना हाँ, हाँ, अभी स्ट्रीम हो जाएगी अभी स्ट्रीम हो जाएगी तो फिर ये मैसेज करेंगे ना, कमेंट करेंगे उसमें नीचे, कि देखिए हमें समय नहीं दिया गया, ये नहीं किया गया, इसलिए मैं इनको बार-बार दे रहा हूँ समय।
जीसस से मिलने चले गए हों। हाँ।
अच्छा और भी कोई क्रिश्चियनिटी से हों, जिनके पास समा अ, सवाल हो वो आ सकते हैं। राशिद जमाल आए हुए हैं, इनसे बातें करते हैं। बताएँ राशिद। हाँ, बोलें। क्या आप मेरी आवाज़ आ रही है? नहीं, आवाज़ कट रही है आपकी।
उनकी आवाज़ कट रही है।
ब टेक्निकल प्रॉब्लम आपकी बहुत ज़्यादा कट रही है। और कौन है? स्प्रिट आए हुए हैं, इनसे बातें लेते हैं। बताएँ स्प्रिट क्या कहना चाहते हैं?
जी नमस्ते, मैं रोहन सक्सेना हूँ।
अच्छा जी, रोहन सक्सेना, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
आ, सर ये अब बार बार बोलते रहते हैं वो उपनिषद और वेदों और सब बुद्ध के भग, भगवान की सॉरी हाँ बुद्ध भगवान के बाद ही आ गया है। ये कहाँ से रे पड़ा सर ऐसा आप?
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा। आप सबूत कोई दे दीजिए हमें, कोई सबूत आप दिखा देखिए 2 तरीका होता है ना, एक तो होता है कि आपको दूसरे का पता है कि दूसरा क्या क्लेम किया है, तो एक तरीका ये होता है कि आप अपना क्लेम लाकर दिखा दीजिए सबूत, आप एविडेंस दे दीजिए।
नहीं सर।
कोई ऐसा मैन्युस्क्रिप्ट मिला हो, कोई अ, उपनिषद वगैरह का, वेद वगैरह का मैन्युस्क्रिप्ट जो मिला हो, जो बुद्ध से पहले का, वो दिखा दीजिए यहाँ पे, तो वो हम लोग मान लेंगे आपकी बात कि आप सही हैं।
नहीं नहीं सर, मैं ये पूछ रहा हूँ, आप कहाँ से पढ़ा सर ऐसा चीज़?
नहीं। स्पिरिट आप मेरी बात समझे कि नहीं समझे? बहुत ही स- अ, सरल शब्दों में मैंने आपको बताया।
चलिए सर ठीक है। मैं इसलिए अ, अंबेडकर ने एक बुक लिखा है सर, बुद्ध और इसका धम्म, आप पढ़ा है सर कभी?
स्पिरिट आप मेरी बात सुन रहे हैं? स्पिरिट आपने मेरी बात सुनी कि नहीं सुनी?
हाँ।
मैंने आपसे क्या कहा?
सुन रहा हूँ सर।
मैंने आपसे कहा कि कोई आपके पास अ, प्रूफ है, कोई सबूत है, तो वो आप लाके दे दीजिए हमें।
हाँ।
आप जो गिना रहे हैं बाबा साहब की बात, बाबा साहब ये बताइए कि बाबा साहब जो हैं हिस्ट्री के स्कॉलर थे क्या वो?
नहीं सर, वो क्या वो क्या बताना
अब नहीं थे ना, वो सामाजिक थे ना वो सामाजिक थे ना?
वो हिस्टोरियन था सर, वो ड-
हिस्ट्री के स्कॉ- अच्छा वो पीएचडी पीएचडी किस सब्जेक्ट में किए थे? हिस्ट्री में किए थे?
सर जब कोलंबिया में किए थे वो इकोनॉमिक्स में किए थे।
मैं पूछ र- हाँ त- इकोनॉमिक्स में किए थे ना, तो वो सामाजिक मुद्दों पे बात लिखे हैं ना। तो आप जो है आपको जब मैं सबूत मांग रहा हूँ, तो आपको जो जो वेल अ, ऑलरेडी जो स्कॉलर्स हैं, जो रिसर्च किए होंगे, जो कुछ सबूत दिए होंगे कि उपनिषदों का ये-ये सबूत मिला है, उपनिषद के ऋषियों के सबूत मिले हैं, उपनिषद किस ऋषि ने लिखा था, उस ऋषि का अ, स- मिल गया है।
हाँ, हाँ।
जैसे बुद्धा का बुद्धा का बात आता है ना, जैसे बुद्धा की बात आती है कि बुद्धा का जन्म का बोन्स मिल गए हैं, उनके जगह मिल गए हैं, तो फिर त्रिपिटक की बात आती है।
ठीक है, देता हूँ सर, देता हूँ। देता हूँ सर।
तो उसी तरह से आप कौन ऋषि ने लिखा उपनिषद को, कब लिखा, किस भाषा में लिखा, किस लिपि में लिखा, इसका आपको सबूत देना पड़ेगा ना, वो आप दीजिए हमें।
देता हूँ सर वही। हाँ, च- हाँ, चलिए सर।
हाँ, मैं देखूँगा, दीजिए। हुँ, दीजिए।
हाँ, दो, दो, दो बात रखते हैं सर, थोड़ा सुन लीजिए। पहली ये बात है।
उम, सुनूँगा नहीं मैं, सबूत चाहिए मुझे, मुझे सबूत चाहिए। सुनने के लिए तो रोज़ सुनता हूँ मैं, कमेंट में तो आप लोग रोज़ सुनाते हो।
ज़रूर सर, ज़रूर। नहीं, नहीं।
आप मुझे सबूत दिखाइए बस, सबूत दिखाएँ बस।
हाँ, इसीलिए इसीलिए डि- इसीलिए डिबेट पे आया है, थोड़ा सा शांति रखिए।
हाँ। हाँ।
दो बात बोलता पहले अ, जो अब आप बाबा साहब जो बोलते हैं उसको आप नहीं देखना चाहते हैं।
मैं फिर आप फिर फिर स्पिरिट आप फिर वहीं पे पहुँच गए।
नहीं, नहीं।
मैंने आपको क्लियर कर दिया ना कि मुझे सबूत चाहिए। आपको जब मैं एक रुकिए, स्पिरिट आप एक बात रुकिए।
नहीं अ, सबूत देता
आप अभी मैं बार-बार कहता हूँ कि जब सबूत की बात आती है तो हम कोर की बात करते हैं, कि भैया जो उस चीज़ का एक्सपर्ट हो, जो उस फ़ील्ड में हो, जैसे आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, उसका काम ही हिस्ट्री पे काम करना है।
ज़रूर।
उसने कुछ फाइंडिंग्स की हो, उसका आप बताइए, कोई मैन्युस्क्रिप्ट मिल गई हो, ओल्डेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट वो चीज़ आप दिखाइए, कोई फ्रेगमेंट्स मिले हो वो दिखाइए।
हाँ, हाँ। ज़रूर। ज़रूर सर, ज़रूर, थोड़ा सुन लीजिए।
तो आप आप जो है बार-बार यहाँ पे पहुँच रहे हैं 19वीं 20वीं सदी में, वो भी बाबा साहब पे पहुँच रहे हैं जो सामाजिक मुद्दों पे बात रखते थे। आप किसी फिर आप किसी किसी का नाम लेंगे कि उन्होंने ये कह दिया, ये कह दिया।
नहीं सर, ठीक है। नहीं सर, आप नहीं।
अरे उन्होंने क्या कहा है वो एक अलग मैटर है, वो सामाजिक रुकिए मेरी स्पिरिट आप मेरी बात सुनिए।
नहीं सर, सुन लीजिए थोड़ा।
मैंने आपसे सिर्फ़ सबूत माँगा है और फिर से कह रहा हूँ आप सबूत दिखाइए, सबूत ये बहसबाजी से हाँ, दीजिए, दीजिए, शेयर कीजिए, मैं शेयर करूँगा, शेयर करें, शेयर शेयर करें।
सबूत देता हूँ मैं, सबूत सबूत देने सबूत दे सबूत देने नहीं, नहीं, सबूत देने के लिए ही य- सबूत देने के लिए यहाँ पे आ गया हूँ। लेकिन अब जो बाबा स-
हुँ, सबूत दीजिए।
फिर अब बाब फिर ए ए स्पिरिट आपसे इतनी बार मैं इसके पहले भी आप आए थे और आपने ज मैंने 50 बार आपको मना किया था कि जो टॉपिक पे बात चल रही है उसी पे बात कीजिए।
बाबा साहब को आप
मैंने अभी आपको 2 बार मना किया ना कि आप बाबा साहब, बाबा साहब के आप इसी तरह से दूसरी बार आप बुद्ध बुद्ध का रट लगाए थे, 50 बार आपने बुद्ध का नाम लिया था, जब मैंने मना किया था। इस बार फिर मैं मना कर रहा हूँ, मैं सबूत माँग रहा हूँ, आप बाबा साहब, बाबा साहब कर रहे हैं।
नहीं क्यों मना कर रहा है बता दीजिए।
आपसे कह दिया ना नहीं कि आप मैंने कहा आपसे कि बाबा साहब का सबूत दीजिए, आपसे क्या सबूत माँगा मैंने?
नहीं नहीं थोड़ा सा रुकिए सर थोड़ा सा नहीं सर नहीं नहीं
आपसे सब किस चीज़ का सबूत माँगा? मैंने किस चीज़ का सबूत माँगा आपसे? नहीं, किस चीज़ का सबूत माँगा मैंने? पहले आप ये बताइए। स्पिरिट आप ये बताइए मैंने आप तो डिबेट है न नहीं नहीं डिबेट नहीं है ना ये, आपको सबूत दिखाना है यहाँ पे।
ये डिबेट है ना ये डिबेट है ना।
आप सिर्फ सिर्फ सबूत दिखाना है।
टॉपिक पर है ना, टॉपिक पर है, टॉपिक।
टॉपिक पर रहिए ना। हाँ, टॉपिक पर रहें।
नहीं नहीं सर टॉपिक टॉपिक पे ही रह रहा हूँ।
नहीं। स्प्रिट स्प्रिट यहाँ पे देखिए गालिब कमाल जी भी हमारे साथ हैं, वो भी बात सुन रहे हैं और उन्होंने भी ये बात आपको टोक दिया कि आप टॉपिक पर हैं, इसका मतलब आप भाग रहे हैं टॉपिक से। आपको सबूत दिखाना है ना, आप सबूत क्यों नहीं दिखा रहे हैं? आप बार-बार बाबा साहब, बाबा साहब रट रहे हैं।
चलिए सर चलिए चलिए दिखाता हूँ चलिए दिखाता हूँ।
हुँ, दिखाएँ।
ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में बुद्धिस्ट स्टडीज का डिपार्टमेंट है उसका मानते हैं आप?
हुँ।
ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का बुद्धिस्ट डिपार्टमेंट
आप आपको उपनिषद 1 मिनट 1 मिनट स्पिरिट आपको मैंने उपनिषद का माँगा है, उपनिषद हिंदुइज़्म जो शाखा है आपकी ब्राह्मण धर्म उसमें आती है। आपका हर प्रमाण जो है बुद्धिस्ट बाबा साहब भी बुद्ध मार्गी थे, उनका आप उठा रहे हैं।
अरे थोड़ा सा नहीं अभी क्या
आप बुद्धिस्ट 1 मिनट 1 मिनट रुके, रुके, रुके स्पिरिट रुकें। आप ये कहना चाहते हो कि आप लोगों के पास अपना कोई सबूत नहीं है? हर बात में आप लोग बुद्धिस्ट में क्यों घुसते हैं मुझे ये नहीं समझ में आता। अभी देखो गॉड विथ अस आया था, उसने एक बार भी आपका नाम लिया कि मैं हिंदुइज़्म से प्रमाण दिखाऊँगा या इस्लाम से दिखाऊँगा? आप लोग ही हमेशा बुद्धिज़्म में क्यों घुसते हैं कि बुद्धिस्ट की बात करूँगा मैं, बुद्धिज़्म में दिखाऊँगा?
सर नहीं नहीं थोड़ा सा थोड़ा सा सुन लीजिए आप
नहीं, नहीं सुनूँगा मैं, नहीं सुनूँगा, बिल्कुल नहीं सुनूँगा मैं आपकी बात।
नहीं नहीं इतना ये देखिए सबूत ही सबूत ही दे रहा हूँ सबूत
आपको सबूत माँगा हूँ मैं, आप सबूत माँगा हूँ मैं। आप शेयर करें, यहाँ पे शेयर करें शेयर करें यहाँ पे, शेयर करें, फ्रेगमेंट शेयर करें, कौन-सा उपनिषद का फ्रेगमेंट मिला है आपको?
सबूत सबूत दे रहा थोड़ा सा सुनना पड़ता है ना सुनेंगे तो नहीं तो
हुँ। तो स तो मेरी बात सुनें, तुम भी फिर मेरी बात सुनें। आप ये पहले ए अ, नहीं, नहीं सुन रहे हैं, आप नहीं सुन नहीं सुन रहे हैं, आप मेरी बात सुनिए, जो पूछ रहा हूँ पहले उसका जवाब दीजिए।
इतना सुन रहा है ना अभी तो इतना
इतना देर समय खा गए मेरा अ, लेकिन सबूत नहीं दिखाया।
<laughs>
अब मेरा सवाल सुनें, पहले ये बताइए कि मैन्युस्क्रिप्ट कोई ओल्डेस्ट मिला है उपनिषद का आपको?
अरे जो हिस्ट्री है सिर्फ मनुस्क्रिप्ट मनुष्य मनुष्य अरे हिस्ट्री हिस्ट्री वही जवाब दे रहा हूँ ना वही जवाब दे रहा हूँ।
पूछ रहा आप मैं पूछ रहा हूँ, वो जवाब देंगे आप? मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब देंगे आप? कहाँ जवाब दे रहे हैं? हाँ, तो बताएँ मैन्युस्क्रिप्ट मिला है?
हाँ हाँ वही वो मैं बोल रहा हूँ इस इसमें
कोई मैन्युस्क्रिप्ट मिला? अरे यार क्यों क्यों समय खाते हो यार? मैं पूछ रहा हूँ सिंपल नहीं समय खराब नहीं, नहीं आप भाग रहे हो।
अरे अरे खराब नहीं कर रहा हूँ आप भाग रहा है डर के भाग रहा है डर के भाग रहा है।
आप डर के भाग रहे हो ना? आप डर के नहीं भाग रहे हैं?
नहीं नहीं आप डर रहा है।
नहीं तो फिर मैं हटा दूँगा फिर, मैं इ इतना अ, बकवास चीज़ें नहीं करता मैं फिर। यार इत एक सिंपल सी बात है कि अगर आप लोगों को लगता है कि अ, साइंस जर्नी ने कोई क्लेम किया है, तो मैं सिंपल सा एक बात कहता हूँ, यार आप लाओ सबूत दिखा दो, यहाँ पे पेज शेयर करो, मैं दिखा दूँगा सबके सामने आप कैसे सही हो। तो आप आके टाइम काटते हो, ये करते हो। मैंने पूछा ओल्डेस्ट कोई मैन्युस्क्रिप्ट नहीं है, तो अरे नहीं है तो फिर तभी तो आगे पूछूँगा ना कि भाषा विज्ञान पे आऊँगा मैं और आर्कियोलॉजी पे आऊँगा।
आप उसी पे इधर-उधर ये वो है वो, फिर कभी बुद्धिस्ट का नाम ले रहे हो, कभी बाबा साहब का, बाबा साहब बुद्धिस्ट, ऐसे थोड़ी होता है डिबेट यार। मैं फिर से आपको जोड़ रहा हूँ। आप सवाल का जवाब दें। आप मनुस्क्रिप्ट कोई ओल्डेस्ट मिला है म- अ, उपनिषद का? इसका जवाब दें पहले।
उस समय का इंस्क्रिप्शन नहीं था, समझ गया?
हाँ, चलिए ठीक है, ठीक है।
हाँ।
तो एक-एक करके पूछ लेते हैं ना, एक-एक करके तभी तो क्लियर होगा पब्लिक को।
हाँ।
मगर साइंस जर्नी ये बताएं कि उस टाइम के बुद्धिस्ट के मैन्युस्क्रिप्ट और उनकी तो इंस्क्रिप्शंस है ना,
आ हाँ, उनके मिलते हैं ना, यही तो हाँ, हाँ, इनकी क्यों नहीं है वो अभी आते हैं, उस पे भी आ जाएँगे ना।
तो इनकी फिर क्यों नहीं है?
इनको यही तो मैं पूछ रहा हूँ इनसे स्पिरिट से। तो इनको एक चीज़ देखिए गालिब जी, आपको भी एक चीज़ क्लियर हो गया होगा कि ये कह रहे हैं कि इनका नहीं मिलता है, लेकिन उस समय बुद्धिस्टों का मिलता है। अ, सम्राट अशोक के इतने सारे इंस्क्रिप्शन रिच मात्रा में मिलते हैं। अब ये बताइए स्पिरिट की आपकी जो उपनिषद है किस अ, लिपि में लिखी गई है?
नहीं, थोड़ा सा सुन लीजिए, लिपि नहीं था उस समय, उस समय लिपि नहीं था, ओरल ट्रांसमिशन था, ओरल ट्रांसमिशन था।
आपकी आ, नहीं था, नहीं था। कब? अच्छा, ओरल ट्रांसमिशन था। कब, कब ओरल ट्रांसमिशन था?
हाँ।
तो साइंस जर्नी मेरा एक
कब था ओरल?
जब जब जब
मासूमाना सवाल है कि चले एक मिनट साइंस जर्नी मैं भी एक क्वेश्चन कर लूँ ना यहाँ पे।
हाँ, हाँ।
मेरा साइंस जर्नी आपसे एक मासूमाना सवाल है कि संस्कृत का लिपि नहीं थी तो बुद्धिस्टों की लिपि थी उस टाइम?
जी, जी। हम्म। <laughs> बिल्कुल, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
हाँ, मैं बता दे हाँ।
स्पिरिट ये बताएं कि भारत में, भारत में कोई उस समय लिपि थी कि नहीं थी?
नहीं, मैं ओरल ट्रांसमिशन में वेदास को हाँ।
ठीक है, स्पिरिट आप, स्पिरिट आप ये बताएं, भारत में उस समय कोई लिपि थी कि नहीं थी?
मुझे पता नहीं है, मुझे पता नहीं है, नहीं पता है।
आपको नहीं पता है? आपको ये नहीं पता है कि भारत में कोई लिपि थी कि नहीं लि- लिपि थी? सन 2000 से पहले, एक मिनट बताएं, सन 2000 से पहले, आ, मतलब 2000 नहीं, ईसा से पहले, ईसा से एग्जैक्टली पहले भारत में लिपि थी कि नहीं थी?
नहीं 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 मुझे
कोई लिपि में कोई इंस्क्रिप्शन मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं?
मुझे मुझे पता नहीं है। मैं ये रेफर मैं नहीं नहीं जर, जरूर जरूर करेंगे, जरूर करेंगे।
आपको नहीं पता है, आपको नहीं पता है। आप इस पर डिबेट करेंगे? आप डिबेट करेंगे? सम्राट अशोक का नाम सुना है? सम्राट अशोक का नाम सुना है?
सम्राट अशोक बुद्ध के कॉन्टेम्पररी था क्या वो?
हम्म। आज मैं पू-
बुद्ध के भाईचारा था क्या वो?
को, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
नहीं था।
मैं पूछ रहा हूँ सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन मिले हैं?
कि कितने साल बाद आ गया वो सम्राट अशोक बुद्ध के?
मैं अरे उससे क्या मतलब है, मैं पूछ रहा हूँ ईसा से पहले था ना वो?
नहीं, कितने साल कितने साल बाद आ गया वो?
अरे एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैं ईसा से पहले पूछा हूँ। रोहन सक्सेना, आप कुछ दिक्कत आ रही है आपको, मुझे लग रहा है। मैं पूछ रहा हूँ ईसा से पहले, तो क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं?
दिक्कत क्यों आता है?
स- सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन मिले हैं?
कि, कि वो बुद्ध के कितने साल बाद आ गए बताओ।
नहीं, वो इनको नहीं पता साइंस जर्नी, इनको नहीं पता, इनको नहीं पता, इनको लगता है नहीं मिले।
अरे यार ये <laughs> ये
अरे
इनको ये लग रहा है कि बिल्कुल भी नहीं थे।
ये <laughs>
इनको ये लग रहा है कि जब तक ब्राह्मणों ने लिखना नहीं सीखा था तब तक हिंदुस्तान में किसी को लिखना आता ही नहीं था। इनको ये लगता है जब तक ब्राह्मणों ने लिपि ईजाद नहीं की थी किसी को भी नहीं पता था कि लिखते कैसे हैं हिंदुस्तान में।
हम्म, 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 हम्म,
मतलब इनको ये लग रहा है, मुझे मुझे कुछ ऐसा शक पड़ रहा है, पता नहीं शायद मैं गलत हूँ।
जी। जी, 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 एग्जैक्ट एग्जैक्टली आपने ठीक पकड़ा है। इनको ऐसा भ्रम हो गया है कि जब से ब्राह्मणों ने लिखा है तभी से दुनिया स्टार्ट हुई है, और ब्राह्मणों ने लिखने से इनकी जो देवनागरी स्क्रिप्ट आई है उससे पहले भारत में कोई लिखता पढ़ता ही नहीं था, इनका ये कहना है।
तो इससे ये भी पता चलता है कि ये देखिए इन्होंने कितना झूठ बोला। एक सम भारत का एक बच्चा-बच्चा भी जानता है कि सम्राट अशोक जो हैं, उन्हीं की सरहदें अ, ईरान तक थीं और सबसे बड़ा भारत का प्रतापी राजा वही है।
अरे नहीं नहीं सर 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 इधर इधर क्या?
ए 1 मिनट आप आपको जब बोलने को कहा जाएगा तब बोलिएगा, ठीक है ना? अभी आप शांत रहें जब मैं बोल रहा हूँ। तो बच्चा-बच्चा भी जानता है, ये भी जानता है कि भारत का पूरा इतिहास जो है ओल्डेस्ट इतिहास सम्राट अशोक के 35 इंस्क्रिप्शन मिले हैं। गालिब कमाल जी याद रखिएगा, एक इंस्क्रिप्शन नहीं, मोर देन <laughs> जी।
सर मैंने खुद देखे हैं पाकिस्तान में स्वात में मैंने सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन तीन जुबानों में लिखे हुए मैंने देखे हैं।
हाँ, हाँ।
उधर उस वक्त मैं इब्रानी में भी यानी हिब्रू लैंग्वेज में भी मैंने लिखा हुआ उनका देखा है।
हुँ, हुँ।
मैंने खुद पाकिस्तान में देखा है स्वात के अंदर। मैं खुद आई विटनेस हूँ, मैंने खुद देखा। बहुत बड़ा एक पत्थर था, उस पत्थर के तीन तरफ तीन डिफरेंट लैंग्वेजेस में अशोका ने इंस्क्रिप्शन लिखवाई हुई, मैंने खुद देखी,
मतलब म मतलब भारत में ईसा से भी 250-300 साल पहले 3 ज़बानें कम से कम तो थी। लिखित प्रमाण तो इसका मिल रहा है गालिब जी। क्यों?
लिखी हुई, लिखी हुई सर, तीन जुबानें लिखी हुई थी।
लि लिखिए। जी, जी। अच्छा तो भारत में जो इंटेलेक्चुअल वर्ग होगा ईसा से 300 साल पहले वही तो लिखता-पढ़ता होगा?
सारी बात है, अगर अगर हिंदुस्तान में लोग लिख रहे थे जो ईसा से पहले लिख रहे थे, अशोक जो है वो ईसा से पहले ही है ना।
जी। जी।
अशोक मेरे ख्याल है कि ईसा से सौ साल है या दो सौ साल पहले, मुझे अब सही पता नहीं है, वो आप बताएंगे।
जी, जी। ईस अ, ईसा से दो स 250 साल पहले, टू 250 से 300 साल पहले, जी, 250 से 300 साल पहले।
हाँ तो लगा लें फिर आप। हम्म।
अच्छा, एक प्रश्न और है मेरा, भारत की जो ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी बताई जाती है, वो तक्षशिला बताई जाती है जो कि पाकिस्तान में है और चूँकि आप पाकिस्तान से अ, ताल्लुकात रखते हैं, तो आप हमें बताएँ कि इन लोगों का दावा है कि पाकिस्तान में इनके ब्राह्मण पढ़ाते थे। अब आप बताइए कि प वो पाकिस्तान का जो तक्षशिला है उसमें ब्राह्मण पढ़ाते थे, चाणक्य पढ़ाता था। आप हमें बताएँ कि क्या वहाँ पे किसकी मूर्तियाँ मिलती हैं तक्षशिला में?
मैंने खुद टैक्सिला देखा है जी, और टैक्सिला मैंने, मैं जब पाकिस्तान छोड़ने वाला था, जब मैंने छोड़ा, जब मैं एक्साइल में आया, उससे एक माह पहले मैं टैक्सिला गया था, ठीक है।
जी। जी। ओके।
और मैंने बुद्धा का स्तूप जो कि टैक्सिला म्यूजियम में रखा है वो भी देखा है, इवन के मेरी उसका तस्वीरें भी हैं, जब मैं अपने आप को पब्लिक करूंगा तो मैं आपको तस्वीरें भी दिखा दूंगा, स्तूप के साथ तस्वीरें। मैं सिरकप गया हूँ, सिरकप सिटी, ठीक है, जहाँ पे बहुत ज्यादा बड़ा एक स्तूप है जिसके गिर्द उनके पास कोई वहां पे उस वो जो बहुत बड़ा एक स्तूप है, मुझे नहीं पता उसको क्या कहते हैं, उसके अंदर बहुत से बुद्धिस्ट मोंक्स की इकट्ठी वो है।
ओके।
फिर मैं जोलियां गया हूँ, जोलियां वो जगह जहाँ पे जहाँ पे एक पहाड़ी के ऊपर एक बुद्धिस्ट टेम्पल है। फिर इस तरह टैक्सिला में बहुत सारे बुद्धिस्ट टेम्पल हैं और सिटीज हैं पूरे पूरे।
जी, जी।
और वहां पे सारा कुछ आपको दिखाई देता है।
जी, तो देखिए यहाँ पे देखिए ग़ालिब जी एक बात समझिए कि इंस हाँ, इंस्क्रिप्शन भी है।
इंस्क्रिप्शंस भी हैं सर, इंस्क्रिप्शंस भी हैं, इंस्क्रिप्शंस भी हैं, बुद्धा की लाइफ की स्टोरी और इवन के एक जगह पे और भी कुछ मॉन्क्स हैं उनकी लाइफ की स्टोरी तस्वीर की शक्ल में पूरी जो स्तूप होता है उसके गिर्द बनाई होती है।
हाँ, जी। जी, जी। अच्छा अब एक और एक और आपसे प्रश्न पूछूँगा मैं, एक और प्रश्न पूछूँगा।
समझे
मान लीजिए कि जो बंदा लिखता ही नहीं हो, वो बंदा क्या पढ़ सकता है? ग़ालिब जी बताएँ।
नहीं सर, कैसे पढ़ सकता हूँ, कैसे पढ़ सकता?
हाँ, अ, बिल्कुल एक्ज़ैक्टली तो जो बंदा लिखता ही नहीं हो या कभी लिखा ही नहीं हो, वो पढ़ेगा क्या? तो उसको तो हम लोग अनपढ़ कहते हैं ना, जिसको लिखने-पढ़ने नहीं आता, जो सिर्फ़ बोल पाता है लेकिन लिख-पढ़ नहीं पाता तो?
हाँ, वो मतलब जो मतलब ऐसा हो सकता है कि एक आदमी पढ़ सकता हो मगर उसे कोई लिखी हुई चीज होनी चाहिए तो वो तब पढ़ेगा।
ग़ालिब जी।
मगर मगर ऐसा नहीं हो सकता कि जो आदमी लिखता है वो पढ़ नहीं सकता।
नहीं, जिस जिस जिसका ये क्लेम हो कि हम लोग हम लोग कभी लिखे ही नहीं हैं। नहीं, जैसे जिसका ये क्लेम हो कि हम लोग कभी लिखते ही नहीं थे, हम लोग सिर्फ़ जो है ओरली लेकर आते थे, तो वो बंदा कभी लिखा ही नहीं हो, तो वो पढ़ेगा कैसे?
हाँ, फिर ज़ाहिर बात है जो सिर्फ जिसको जो सिर्फ जिसने कभी लिखा नहीं है वो ओरली अपनी चीजें ट्रांसमिट कर रहा है, तो फिर वो अपनी पढ़ भी नहीं सकता, ज़ाहिर बात है।
हाँ, हाँ। पढ़ भी नहीं सकता क्योंकि क्यों
उसको वही चीज जो चीज वो ओरली बोल रहा है अगर उसको लिखी हुई भी नजर आ जाए तो वो पढ़ तो नहीं पाएगा।
जी, जी, क्योंकि लिखने के लिए तो लिपि की ज़रूरत है, इनके पास तो लिपि है नहीं।
हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
तो लिपि लिपि का ज्ञान होगा तभी तो वो लिख पाएगा ना, तो इससे ये पता चलता है कि ये खुद ही अपने सवाल में ही फँस गए कि इन्होंने कहा कि ये लोग लिखते-पढ़ते नहीं थे और भारत में जबकि उस समय लिखाई-पढ़ाई होती थी, तो ये कैसे इंटेलेक्चुअल लोग थे? ये कैसे दावा ठोकते हैं कि ये भारत के सबसे इंटेलेक्चुअल लोग ह रहे हैं? जब ये लोग लिखते-पढ़ते ही नहीं थे, भारत में लिखने-पढ़ने की इवन इंडस वैली civilization में लिखित चीज़ें मिल रही हैं, भले हम लोग नहीं पढ़ सके हैं, लेकिन भारत में तो 4 साढ़े 4000 साल पहले भी लिखावट थी।
हम पढ़ नहीं सकते पर लिखी हुई हैं, वो हायरोग्लिफिक्स की तरह पिक्चर लैंग्वेज है।
लिखी हुई हैं। जी, जी। अच्छा, दुनिया में भी 4 साढ़े 4000 साल पहले की ओल्डेस्ट लिखावट इंस्क्रिप्शन मिली है, तो पूरी दुनिया भी पढ़ती थी इसका मतलब। इसका मतलब तो पूरी दुनिया भी पढ़ती थी, मेसोपोटामिया में भी इंस्क्रिप्शन मिला है।
हाँ, तो वो तो देख लें आपके हिब्रू लैंग्वेज जो है वो 2600 साल पहले यानी 600 बीसी में, तकरीबन 600 बीसी से लेकर 200 बीसी के दरमियान में उन्होंने अपना सारा लिटरेचर लिखा है ओल्ड टेस्टमेंट का, ठीक है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो उन्होंने लिखा है और उससे पुरानी भी किताबें हैं जैसे कि अर्दा विराफ निमंग वगैरह जो पर्शियंस ने लिखी थी।
तो
तो अगर पर्शिया में लोग लिख रहे थे तो ये बात मानना जो है ना, ये माननी ही नहीं जा सकती। अगर ईरान में लोग लिख रहे थे तो ये मैं नहीं मानूंगा कभी कि हिंदुस्तान के लोग नहीं लिख सकते थे, क्योंकि ईरान के लोग लिख रहे थे ना।
हाँ, एक्ज़ैक्टली, एक्ज़ैक्टली, एक्ज़ैक्टली। अच्छा ईरान में भी इंस्क्रिप्शन मिले हैं ये देखिए और इन लोगों का दावा है कि 11वीं 12वीं सदी तक 11th-12th century तक इन लोगों ने वेदा लिखा ही नहीं था। ये अल-बरूनी भी ये बात वेरीफाई करके गया है, वो भी लिख के गया है अपने नोट्स में।
और और अब ये बताइए कि क्या ऐसे लोग भारत के निवासी हो सकते हैं कि जो भारत में जो तकनीक ऑलरेडी अवेलेबल हो, इनके बड़े-बड़े क्लेम हो कि इनके ऋषि मुनि आज से ईसा से अ, 3000 साल पहले, 4000 साल पहले बैठ के अ, ये मंत्र लिखते थे, वो रचते थे, ये किताबें लिख दिए, वो लिख दिए, वाल्मीकि ने रामायण लिख दी, वेद व्यास ने महाभारत लिख दी, क्या लिखने की बात चल रही है? उपनिषद ईसा से 600 साल पहले लिख दिए, जब इनको लिपि नहीं पता है, वेद नहीं लिख सकते, तो ये सारी किताबें कैसे लिख सकते हैं? ये तो सवाल उठता है ना?
सर यही तो बात है ना, ये आर्कियोलॉजी इनको समझ नहीं आती ना। मैं क्रिश्चियंस और मुसलमानों को यही बातें समझाता रहता हूँ, आप इनको ये बातें समझाते रहते हैं, इनको ये बातें समझ नहीं आती कि भाई
जी, आपकी आपका आपकी वो हो गया म्यूट अच्छा म्यूट हो गया।
आवाज आ रही है अभी? हाँ, वो लिखा हुआ कुछ दिखाओगे तो तभी बात बनेगी, लिखे के बगैर बात नहीं बन सकती।
अब आ रही है अब आ रही है।
अगर आप ये कहो कि तीन हजार साल हम अपनी ओरल ट्रांसमिशन करते रहे तो इससे बड़ी बेवकूफी की बात कोई भी नहीं है, क्योंकि ये है ही बात सीधी स्टूपिड बात है।
नहीं बनेगी। जी।
मान कोई बंदा जो जरा भी मैन्युस्क्रिप्ट और लैंग्वेज लिंग्विस्टिक्स को, पुराने आर्कियोलॉजी को जानता हो, वो इस बात को हंस पड़ेगा, इस बात पे वो कभी मानेगा ही नहीं, जो जरा भी जानता हो, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है। दो तीन सौ साल कोई ओरली ट्रांसमिट कर लेना तो वो भी बड़ी बहुत बड़ी बात है, और ओरल ट्रांसमिशन में हर चीज बदल जाती है। फर्ज करो जी तीन हजार साल, थ्री थाउजेंड बीसी में किसी ने वेद लिख लिए थे ना, और इन्होंने तेरह सौ एडी में आके उन्हें लिखा है, तो इसका मतलब है ये वो वेद ही नहीं है जो तीन हजार बीसी में किसी ने लिखे थे, ये हो ही नहीं सकते वो, क्योंकि पॉसिबल ही नहीं है कि तीन हजार साल तक without any error oral transmission के थ्रू आप किसी नॉलेज को लेके आगे आ जाएं, पॉसिबल ही नहीं है, इम्पॉसिबल बात है, <clears throat> stupid बात है, बल्कि झूठ है सीधा सीधा।
और और 3000 साल पहले इनके पास तो कोई लिपि ही नहीं है ना, इनके पास अगर भाषा है तो लिपि भी तो होनी चाहिए थी, अगर ये लिखे होते तो वो ज़रूर लिपि भी लेकर आते, सिखाते अपने बाल-बच्चों को।
हम्म एग्जैक्टली एग्जैक्टली
तो इससे भी ये पता चलता है कि इन लोगों के पास कुछ भी नहीं है।
हाँ
चलिए आपका रोहन सक्सेना आपको बहुत हम लोगों ने समय दिया, आपकी बातें हम लोग सुने और थोड़ा ज्ञान बढ़ाया करें, इस तरह से आके समय ना खराब किया करें। अच्छा, बी सिंह टुडू जो हैं ये लिखते हैं, S J Amit and Ghalib sir, you all are doing great job for social reform, I literally appreciate and thanks you all. Thank you, thank you B Singh Tudu. और यहाँ पे आर एस
चलें सर, कोई कोई मोमिन या कोई अ, अ, ऐसा बंदा है जो कि मुझसे कोई क्वेश्चन करना चाहता है तो ठीक है, वरना फिर सर मैं मैं आपसे इजाजत लूंगा, ठीक है?
अच्छा, अच्छा, जी।
तो फिर जरूर आपसे बात करेंगे। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, काम करते रहें, बस हम आपका जितना भी शुक्रिया अदा करें वो कम है, ठीक है सर।
जी। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया गालिब जी। एक राशिद जमाल आए हैं, अब देखता हूँ इनका अगर हाँ, इनका टाइम
चलें कर लें बात, अगर अगर हाँ अगर इनका कोई इस्लाम से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्रिश्चियनिटी से, तो
जी, जी, जी।
हेलो हेलो सर.
जरूर करेंगे, साइंस से रिलेटेड।
हाँ, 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 राशिद बताएँ, बताएँ राशिद।
Hello सर, आवाज आ रही है?
जी, जी, आ रही है, बताएँ।
हाँ जी सर, साइंस जर्नी सर, मुझे आपसे एक बात पूछनी थी कि बुद्धा के बारे में।
पूछें।
कि
राशिद जमाल, आप एथिस्ट हैं?
जी हाँ, मैं एथिस्ट हूँ, एग्नोस्टिक हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा। इस्लाम से भी अगर, अच्छा चलिए पूछ लीजिए, पूछ लीजिए, पूछ लीजिए।
नहीं, इस्लाम से मुझे नहीं पूछना है। मुझे बुद्धा के बारे में जानना था कि बुद्धा के बारे में सबूत क्या मिलते हैं?
इस पर तो बहुत सारे मैंने बताया है ना आपको, बहुत सारे मैंने स्ट्रीम में बताया है, बुद्धा के बहुत सारे सबूत हैं। बुद्धा के जितने सबूत हैं पूरी दुनिया में आज तक कितने ईसा से पहले के सबूत नहीं मिले हैं।
जैसे नहीं नहीं मतलब जी जी, बुद्धा बुद्धा के सबूत है, ठीक है, लेकिन बुद्धा एथिस्ट थे, इसका क्या सबूत है?
हम्म, हम्म। उस पर मैंने स्ट्रीम की हुई है। आप इसी चैनल पे जाएंगे ना तो आपको, आप जो है SJL88 देखें, SJL89 देखें, 90 देखें और साइंस जर्नी पे S J L six seven eight है, ये सब देखें।
eight nine नाइनटी सिक्स सेवन ठीक।
इतना मैंने सबूत दिखाया है आपको, इतने ज़्यादा। और मैंने ये सबूत दिखाए हैं जो नालंदा यूनिवर्सिटीज थी और उनके जो प्रोफेसर्स थे, जैसे धर्मकीर्ति, धर्मकीर्ति का क्या कहना था, उनकी जो किताब थी प्रमाणवर्तिका, उनमें उन्होंने ईश्वर आत्मा का कैसे खंडन किया है पूरा दिखाया है मैंने।
जी जी। जी जी। जी जी। हम्म,
शांत जो शांति देव है प्रोफेसर विक्रमशिला यूनिवर्सिटी के, बौद्ध महाविहार के, उन्होंने गॉड और आत्मा को कैसे डिबंक किया है पूरा उनका स्क्रिप्ट दिखाया है मैंने।
जी जी। जी।
अच्छा, बुद्ध के त्रिपिटक में गॉड और आत्मा पर क्या विचार है उसको पूरा मैंने दिखाया है। तो ये तीन चार स्ट्रीम में मैंने दिखाया है, इसलिए दिखाना पड़ा कि अक्सर हाँ ये सवाल मल्टीपल लोग पूछ रहे थे, स्पेशली एथिस्ट लोग।
जी। हम्म।
उनको किसी ने बता रखा है कि बुद्ध जो है वो ये लोग गॉड को मानते हैं या सोल को मानते हैं, क्योंकि हिंदुइज्म ने उनको गॉड मान रखा है, तो ये क्लेम था उनका, इसीलिए मुझे दिखाना पड़ा।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी जी।
जी।
अच्छा, मैं एक बात पूछना, जैसे आपने जिस प्रोफेसर का नाम लिया,
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, तो वो मतलब वो बुद्धा के एरा के बाद वो कितने साल के बाद थे?
जी। जी अ, देखिए प्रोफेसर्स तो आते जाते रहे हैं। जैसे मान लेते हैं कि बुद्ध हैं, बुद्ध के बाद से जो त्रिपिटक के सबूत कहे जाते हैं कि ईसा से पहली दूसरी सदी में उनके अनुयायियों ने कंपाइल किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो त्रिपिटक का एक आप 400, 300, 400 मान लीजिए।
माने कितने सालों बाद? तो तो मेरा वही फिर इस्लाम और क्रिश्चियनिटी जैसे बात आ जाती है। जैसे मैं इस्लाम का
नहीं तो राशिद जमाल यहाँ पे सुनिए, राशिद जमाल एक बात सुनिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको दो तीन बात नहीं, नहीं सुनिए, रुकिए, राशिद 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 जमाल आप एक बात समझे यहाँ पे, आप समझे नहीं, बीच में क्रॉस कर दिए।
हम्म, नहीं नहीं, कहने का मतलब है कि जैसे मैं इस्लाम का हदीस को नहीं मानता हूँ। हम्म। हम्म हम्म,
इस्लाम में जब आप जाएंगे तो उसमें का हर बंदा जो है अल्लाह को मानेगा, चाहे वो अ, वो हो शिया हो या सुन्नी हो।
जी जी। जी। जी।
आप जब उसमें जाएंगे, क्रिश्चियनिटी में जाएंगे, तो उनके जो तीन चार पांच जितने भी ब्रांच है सब जो है गॉड को मानेंगे।
जी जी।
लेकिन जब आप बौद्ध मार्ग में, अच्छा हिंदुइज्म में जाएंगे तो वो भी गॉड को मानेंगे, लेकिन जब आप बुद्ध मार्ग में जाएंगे तो गॉड को और सोल को कोई नहीं मानता।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
अगर अगर कोई बाद में मिलावट करता ना कि कुछ लोग एथिस्ट बन गए, तो कम से कम बाकी लोग तो गॉड को मानने चाहिए थे ना।
ओ, जी जी।
तो इसमें जो है हाँ, इसमें एक सिंगल सबूत ही नहीं है।
हाँ हाँ, कुछ तो सबूत मिलना चाहिए था।
इनमें पहली बार जो गॉड किसी ने बुद्ध को ही गॉड कहा, वो 12th century में कहा इसने रामानुजाचार्य ने, जो स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जिनकी बनी है।
जी जी जी। ओहो। हम्म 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 हम्म,
इनने अपना उन्हीं को भगवान कह दिया 12th century में।
जी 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 जी।
चलें सर मैं निकलता हूँ सर thank
हाँ, तो ये हुआ है। जी।
चलिए, मेरी बात
जी।
you thank you मैं ठीक है sir
माइंड क्लियर हो गया sir, thank you. Thank
ठीक है,
thank you
you sir ji.
okay. Okay, thank you.
Thank you बहुत बहुत sir.
मैं भी निकलता हूँ Thank you फिर करेंगे बात sir
Ji.
चलिए।
thank you okay
Okay, okay Kalik ji, thank you, thank you.
चलिए, मैं भी जाता हूँ sir.
okay bye bye.
मेरा डाउट आपने क्लियर कर दिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये मेरा डाउट था, मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं कैसे यकीन करूँ इस पे।
अच्छा।
जी।
तो ये चीज़ थी। अच्छा इसके बाद से जो है और कौन आए हुए हैं देखते हैं। अच्छा, यहाँ पे राम मोहन जी आए हुए हैं, इनसे बातें करते हैं। जी।
अ, जय भीम सर।
जी, जय भीम।
अ, सर इससे पहले हमारी आपसे बात हो भी चुकी है सर, आप पहचान रहे होंगे।
जी।
अ अ, सर एक थोड़ा-सा वर्ण व्यवस्था के बारे में थोड़ा-सा कुछ बात करनी थी कि जैसे कहा जाता है कि वो धर्म को नहीं मानते और लोग धर्म को प्रेरित करते हैं। तो सर जो हमारे ऊपर के 3 वर्ण जो हैं, वो खुद ही वर्ण व्यवस्था को नहीं मानते हैं। क्योंकि सर मैंने ये देखा है कि जैसे हमारे यहाँ वर्ण व्यवस्था में वर्ण व्यवस्था की जाती है, लेकिन वर्णाश्रम की बात नहीं की जाती। और वर्णा वर्ण व्यवस्था है ना सर और वर्णाश्रम में सर 25 साल अ, ब्रह्मचर्य, 25 साल गृहस्थ, 25 साल वानप्रस्थ और 25 साल संन्यास।
हुँ, हुँ।
सर वर्णाश्रम की वर्ण व्यवस्था की तो बात सब करते हैं कि जिसका जो काम हो उसको उसी को करना चाहिए, ये हमारे शास्त्र में लिखा है, भगवान बना हुआ है। लेकिन कभी सर वर्णाश्रम की बात कोई भी नहीं करता, जबकि 25 साल अ, ब्रह्मचर्य, 25 साल गृहस्थ का जो 25 साल जो वानप्रस्थ होता है, तो जो भी 50 साल से ऊपर के हों, वो तीनों वर्ण वाले घर-द्वार छोड़ कर के उन्हें तो सर आश्रम बना के रहना चाहिए और 75 साल के बाद तो जो है संन्यास लेकर के जो है जंगल में प्राण त्याग देना चाहिए। लेकिन सर दूसरों को तो शिक्षा देते हैं, लेकिन खुद अपने आप इस चीज़ पर अमल नहीं करते, तो क्या वो ये लोग सब धर्म विरोधी हैं सर? कुछ आप बताइए।
<laughs> ये लोग तो अपना अब कुछ नहीं मान रहे हैं ये, ये सिर्फ़ इनका एक ही उद्देश्य था। देखिए इन्हीं इन्होंने अपनी धर्म पुस्तकें जो लिखी, वो भारत के जो मूल निवासी हैं, इनके शोषण करने के लिए लिखी थी।
जी।
तो अब अब क्या किए हैं ये लोग ना कि अपना अ, क- पढ़ने तो दूसरों को नहीं देते थे क्योंकि जब वो पढ़ता तो अब जानता ना कि उसके बारे में क्या लिखा हुआ है, तो फिर वो विद्रोह करता।
जी, जी, जी। जी, जी। जी। जी, जी।
तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका था कि उसको पढ़ने ही मत दो, नहीं पढ़ेगा संस्कृत, ना ही हमारी किताबों को जानेगा, ना अपने बारे में जान पाएगा।
जी। जी।
तो ये काम किया।
जी।
अब क्या हुआ अंग्रेज़ आए हैं तो नौकरी की बात आ गई, जॉब की बात आ गई, तो उसने तो अपने को पहले पहले इसका काम था भिक्षा माँगना, भिक्षा माँग-माँग के खाता था।
हुँ।
तो इसने पूरे मनुस्मृति में भीख माँगना ही सिखाया है, जो बच्चा पढ़ने जाता था उसको भीख माँगना सिखा देता था, कि तुम वैश्य हो तो ऐसे भीख माँगना, तुम क्षत्रिय हो ऐसे भीख माँगना, तुम ब्राह्मण हो तो ऐसे भीख माँगना।
जी। जी।
तो इसका गुज़ारा भीख माँग से चल रहा था।
जी।
अब क्या होता है कि जैसे ही औद्योगिकरण आता है, अंग्रेज़ आते हैं तब जॉब की बात आती है, तो ये अपना पूरा धंधा छोड़ देता है। अभी तक इसका काम था भिक्षा माँगना, दान देना, दान लेना, नहीं दान देना तो नहीं था, दान लेना इसका काम था और यज्ञ करना, यज्ञ हवन करना यही इसका काम था। तो अपना ये कर्म छोड़ चुका है ना ये, ये अपना कर्म छोड़ चुका है, तो जब अपना कर्म ये छोड़ चुका है, तो अब इसका जन्म जो है इनके धर्म ग्रंथों के अनुसार, इनके गुण स्वभाव जो रहा, अब जैसे कोई ब्राह्मण है वो मान लेते हैं कि सेना में गया, तो उसको अब ब्राह्मण नहीं कहना चाहिए, अब उसको या तो अपने को क्षत्रिय कहना चाहिए था कि अब हम क्षत्रिय हो गए।
जी। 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 जी।
तो जो क्षत्रिय लड़की है या जो क्षत्रिय परिवार है उनमें शादी-विवाह करना चाहिए, उसमें नहीं करता है ये।
जी।
ये क्या करता है ब्राह्मण है तो ब्राह्मण में ही करता है। तो इनका इन इनमें ये कहा गया है ना कि जो कर्म करने लगोगे उसके अनुसार अगला जन्म होगा।
जी।
अच्छा मान लेते हैं कि चपरासी का पोस्ट देखिए जाके, चपरासी पोस्ट पे ब्राह्मण भी खूब जॉब कर रहा है, तो कर रहा है तो क्या वो अब शूद्र के यहाँ शादी कर रहा है? क्योंकि सेवा वाला काम तो शूद्र को दिया गया है।
सर हमारा ड्राइवर भी ब्राह्मण है। सर हमारा ड्राइवर भी ब्राह्मण है।
हाँ, बताइए। बताइए, तो क्या अब वो अपनी बेटी जो है वो शूद्र से करेगा? क्योंकि सेवा का काम तो शूद्र का है। तो ये हर तरह से नंगे हो चुके हैं, ये लोग हर तरह से नंगे हो चुके हैं, ये कोई भी अपना धर्म ग्रंथ नहीं मानते हैं, ना उसको फ़ॉलो करते हैं। ये सिर्फ़ सिर्फ़ धर्म ग्रंथ जो है, जो भारत के पिछड़े वर्ग हैं, जो अति पिछड़े हैं, इनको आपस में लड़ाने के लिए परोसे हैं इन लोगों ने। उनको पकड़ लिए हैं कि ले बेटा तू इसमें फँसा रह अ, तू दिन भर हिंदू-मुसलमान कर या फिर दान पुण्य हमको दे, आपस में लड़ता रह। इसके लिए धर्म है, ये खुद नहीं फ़ॉलो करते धर्म को।
खुद नहीं करते सर, यही मैं कहना चाहता सर एक चीज़ और है सर क्या है कि मैं थोड़ा GST, income tax, account type का काम करता हूँ, तो सर हमारा सीए लोगों से संपर्क रहता है।
जी। हुँ।
तो हमारे यहाँ क्या हुआ है कि हमारे यहाँ कई सीए मुस्लिम हुए हैं।
जी। हुँ, हुँ।
और सबसे बड़ी बात ये है कि हमारे जो पुराने वर्चस्व जिनका सीए का था, उनके बच्चे सीए नहीं बन पाए, जो हिंदू सीए थे। और अ, सबसे बड़ी बात ये है सर कि ए आरक्षण की बार बात चली, तो मैंने कहा कि देखो अ, सीए में आरक्षण नहीं है सर अगर आपको जानकारी हो और उसमें क योग्यता के आधार पर ही जो है वो होता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैंने कहा देखो अपने शहर में तो अ, जितने सीए जो है हिंदू बन के आए, उससे ज़्यादा तो मुस्लिम बन के आए। तो अगर सभी नौकरियों में आरक्षण खत्म हो जाए, तो हो सकता है सारी नौकरियाँ दूसरे के धर्म के पास चली जाएँ। और जिनका आज तुम विरोध कर रहे हो कि वो मुस्लिम खा जाएगा मुस्लिम खा जाएगा, तो सारी नौकरियों पे तो बस जो मुख्य पद हैं तो वो तो अ, आपके मुस्लिम और जैन और बौद्धों के पास चले आएँगे तो वो तो ज़्यादा तेज़ निकल रहे हैं।
हुँ, हुँ।
बोले तो इसमें क्या हुआ वो तो जो है वो जो योग होगा वो बनेगा। तो उन्हें इ- इस बात की चिंता है कि एससी, एसटी, ओबीसी ना बन जाए अ, भले ही जो है दूसरा धर्म का व्यक्ति बन जाए।
हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, उन्हें मुस्लिम विरोधी नहीं है।
उनकी मूल समस्या एससी-एसटी से ओबीसी से है। उनकी मूल समस्या जो है एससी, एसटी, ओबीसी आगे ना बढ़ जाए ये है।
जी। जी।
इसी के लिए उन्होंने धर्म ग्रंथ रचे हैं।
ये है।
हाँ, और इसी वो आके बार-बार गाली देते हैं।
जी, जी, जी। और जी।
ये आप देखेंगे ना भीमटा-नीलटा जो करते रहते हैं, ये गाली-वाली क्यों देते हैं?
जी, जी। जी, जी। जी।
इसीलिए देते हैं कि इनको नहीं सुहाता है कि ये लोग आगे बढ़ें। जी।
और सर मैंने ये भी देखा है कि अ, आज मैं कभी गालिब कमाल जी से बात करना चाह रहा था, हालाँकि वो चले गए हैं। तो अ, मैं एक हाँ, तो अ, मैं असल में क्या है कि हमारा तो सभी तरह के लोगों से काम है, हमारे मुस्लिम भी ए, हमारे क्लाइंट हैं, तो मैं आज उनके यहाँ बैठा हुआ था, तो चूँकि मैं अ, प्रयास ये रहता है कि ए, सबके आगे साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात रखो, लेकिन धर्म विरोधी बात ना आ पाए।
अच्छा, ओके। जी।
और मैंने देखा है कि जैसे मैं वहाँ जाता हूँ, तो वो क्या होता है उनकी जैसे अज़ान होती है, तो वो अगर वो अपना कोई अ, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, तो अधूरा छोड़ के भाग खड़े होते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ, हाँ। और कई बार तो ऐसा होता है कि अगर हम 2 घंटे बैठे तो उतने में 2 बार जो है नमाज़ पढ़ने गए।
<chuckles>
तो हम उस चक्कर में क्या होता है फिर हम बैठे रहते हैं कि भैया तुम नमाज़ पढ़ के आ जाओ क्योंकि उ- हम कहते हैं हाँ, ठीक है मैं बैठा हूँ।
हुँ, हुँ।
और वो आते हैं तो फिर अधूरा बात को जो है वो बताते हैं और अगर उसी बीच में कहीं दोबारा हो जाती है, तो वहाँ पर फिर भाग खड़े होते हैं। तो आज ऐसे ही सर बात चल रही थी तो मैंने जो है अ अ, वो क्या अ, मैंने जो है अपनी जो साइंट- अ, साइंटिफिक थ्योरी रखा है, इवोल्यूशन थ्योरी रखा और मैंने कहा कि इस-इस तरीके से तो बोले कि ऐसा वो नहीं अपने आप कैसे हो सकता है वो क्रिएटर है, वो फलाना है, तो मैंने कहा उनसे आप गालिब कमाल जी को देखिए। तो जब उन्होंने 2-4 वीडियो देखी, उन्होंने देखा ये एक्स हैं तो थोड़ा-सा बोले नहीं अरे ये तो कोई ऐसा ही है, तुम ऐसा करो तुम उनकी देखो वो हमें दूसरों की वीडियो दिखाने लग गए।
हुँ।
और वो उस वीडियो में भाई अपना जो राग अलापने लग गया कि वो 1400 साल पहले आए थे ब- ऐसे, तो हमने उससे कुछ प्रश्न रखे, मैंने ये बताओ कि आपके जो है सबसे पहले जो आए थे, उन्होंने जो कुछ भी बोला था, कौन-सी भाषा में बोला था?
<chuckles>
बोले अरबी में। तो हमने कि फिर जब सबसे पहले वाले ने अरबी बोली थी, फिर तो पूरी दुनिया में अरबी होनी चाहिए थी।
हुँ, हुँ।
है ना? सर हमसे मानिए कोई भी धर्म का भी ह- सभी धर्म ये कहते हैं कि स- तो मतलब जो है कि अ, मतलब अ, हमारा पहले हुआ, तो उस हिसाब से वो भाषा जो भी है, वो सबसे पहले जो वो पूरी इंडिया में होनी चाहिए, पूरे वर्ल्ड में होनी चाहिए।
हुँ, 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 हुँ। जी, जी।
तो हाँ, तो अ, तो बोले हाँ, हाँ, तो हाँ।
बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही कहा ये लोग भागते हैं ना जब इनसे सबूत जैसे माँगिएगा तो भागना शुरू कर देंगे ये।
हुँ। हाँ, तो तो बोले कि भाषा बदल गई, हमने कि इसका क्या प्रमाण है बदल गई?
हुँ।
हमने कि अगर बदल गई तो उसका पिछला जो है उसमें वो शिलालेख भी निकल रहे होंगे पुराने वाले। तो वो फिर कुल मिलाकर के जो है अ, वो फिर बात आ ही गई होगी क्योंकि मैंने ज़्यादा उस चीज़ को नहीं बढ़ाया।
हुँ, हुँ।
तो इस तरीके से अच्छा एक चीज़ और सर ये जो हवन करने वाली बात आती है कि हवन करने से जो है वो अ, मतलब अ अ, अ अ, उससे वातावरण शुद्ध होता है।
जी।
तो मैंने सर नेट पे किया तो उसमें लिखा था कि अ, कई जगह सर्च किया तो उसमें पाया कि हवन कर फ्रांस के वैज्ञानिक ट्रेले फ्रांस के वैज्ञानिक ट्रेले ने हवन में रिसर्च की है कि जो है वो अ, उसे एक फॉर्मिक एल्डिहाइड नामक गैस उत्पन्न होती है जिससे खतरनाक बैक्टीरिया और जीवाणु को हाँ, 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 को मारती है।
हुँ, हुँ। जी। फॉर्मल्डिहाइड। हुँ।
तो फिर मैंने क्या किया वो ट्रेले को सर्च किया, जब ट्रेले को सर्च किया तो ट्रेले नाम का कोई वैज्ञानिक ही नहीं है।
हुँ, हुँ। <laughs>
तो अ, ना जाने कितनी ऐसी वीडियो पड़ी हुई हैं कि जो है वो उसमें ट्रेले का नाम दिया हुआ है और फिर ट्रेले की जो है अ, नाम का कोई भी वैज्ञानिक नहीं है। अब आप ये देखिए कि इतनी सारी वीडियो जो हैं बना दी जाती हैं और किसी भी वैज्ञानिक का नाम दे दिया जाता है, वैज्ञानिक जो है वो वैज्ञानिक का अता-पता ही नहीं है।
जी, जी। वो वैज्ञानिक को खुद ही नहीं पता होता ना, ये खुद ही क्लेम कर लेते हैं। अच्छा ठीक है, ठीक है, ओके।
हाँ, अपने में हाँ, हाँ, हाँ।
ओके राममोहन जी, ओके।
और सर एक चीज़ एक चीज़ और सर बताऊँ कि हमारे कुछ क्लाइंट ऐसे हैं कि जिनके पिता के नाम के आगे जो है वो सरनेम कुछ है और उनके उनके नाम के आगे सरनेम कुछ है।
हुँ। अच्छा।
जैसे वो बात आती है ना कि वो अ, मतलब अपना जो बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
जी, जी।
आप समझ रहे हैं ना बात को कि जैसे जो नीचे से ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं तो सरनेम बदलना शुरू कर दिया।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब एक ही पैन कार्ड पर सर जो है तो मालूम पड़ा पिता का नाम कुछ है और उसमें उनका नाम कुछ है।
जी, ओ ठीक है, ठीक है।
हाँ, और अगर ज़्यादा कुछ तो है। ठीक sir, thank you sir, okay.
ji, ji. Okay, okay Ram Mohan ji, शुक्रिया, शुक्रिया आपके बात शेयर करने के लिए। आप लोग आते रहें और समय थोड़ा कम है तो और भी कॉलर्स हैं तो सबको थोड़ा-थोड़ा समय देना चाहता हूँ मैं। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिखते हैं, सुन्नियों और टुन्नियों ने <laughs> एरोप्लेन, स्पेस, प्लास्टिक सर्जरी सब टेक्नोलॉजी डेवलप कर लिया था, बट ये ट्वेंटीथ सेंचुरी तक इलेक्ट्रिसिटी के बिना रह रहे थे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये तो टट्टी करने भी जाते थे, दिन में ही खेत में दौड़ जाते थे लोटा लेके, वॉशरूम तक नहीं बना पाए थे, जबकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में वॉशरूम थे, जबकि जो बुद्धिस्टों के जो ये मिल रहे हैं, जो आर्कियोलॉजी के मिल रहे हैं, महिला भिक्षुनियों के मिल रहे हैं, उसमें टॉयलेट तक के वॉशरूम मिल रहे हैं, उसमें सबूत मिल रहे हैं, और ये हाल फिलहाल तक अभी जो है खेतों में दौड़ते थे। तो ये तो इनका वो था, इनका एंशिएंट साइंस था। अच्छा, और कौन आए थे? और भी काफ़ी लोग आए थे, प- जारविस शायद चले गए। चलिए, और कौन आए हैं? अमित कौशिक आए हैं, इनसे थोड़ी सी बात लेते हैं। बताएं अमित, क्या कहना चाहते हैं?
हाँ हाँ मैं ना इसको आत्मा को मानता हूँ क्योंकि मैंने ना यूट्यूब पे दो चार वीडियो देखे थे इसके नियर डेथ एक्सपीरियंस के।
अच्छा, अच्छा।
उस पे एक अनी- अ- अ- अली सीना है, एक्स मुस्लिम, तो वो पहले एथीस्ट था, फिर उसने कुछ रेफर किए थे नियर डेथ एक्सपीरियंस पे।
हम्म हम्म।
उसमें उसने बताया जब पेशेंट मर रहा होता है कि वो कैसे अपने आप को देखता है डॉक्टर, उसको यूट्यूब पे वीडियो पड़े हुए हैं।
हम्म।
तो मैंने भी वो वीडियो देखे तो मुझे भी भरोसा हो गया, हाँ आत्मा जैसी कोई चीज होती है। और कुछ रिपीट है वो आत्मा को फ्लोइंग बोलते हैं, ओशो भी बोलते हैं कि बुद्धिज्म में।
आवाज़ आपकी बहुत कट रही है, आवाज़ सही करें, आवाज़ सही करें। अरे आवाज़ सही करें, आवाज़ कट रही है आपकी।
आ, यार इधर नेटवर्क ही ऐसा है, क्या करें।
तो चलिए नेटवर्क सही नहीं है तो फिर बाद में आइएगा, नेटवर्क सही करके आए।
कट गई आवाज।
आवाज़ ही नहीं आएगी तो कैसे बात होगा। दूसरी बात कि अली सीना जो है वो एथिस्ट थे नहीं, एथिस्ट हैं, वो एक मुस्लिम हैं और वो आत्मा उत्मा की बात नहीं मानते और यूट्यूब देख के आत्मा सत्यापित नहीं होती, उसके लिए ठोस सबूत लेकर आना पड़ता है। तो अमित कौशिक अगली बार जो है सबूत लेकर आए। आप लोग ऐसे गप कितना भी हाँक दोगे उससे थोड़े कुछ प्रूफ हो जाता है, कुछ भी नहीं प्रूफ, सबूत देना पड़ता है। अच्छा जी, और कौन आए हुए हैं? एडी आए हुए हैं, इनके कुछ प्रश्न हैं, इनसे ले लेते हैं। बताएं एडी क्या कहना चाहते हैं?
Hello sir.
हम्म हम्म बोलें।
सर मेरा एक क्वेश्चन है। अ, आपने एक अ, मतलब दूसरे एथिस्ट चैनल में गए थे एक बार, ह्यूमन विद साइंस शायद, उधर आपने एक बात अ, मतलब वो नालंदा के बारे में कुछ आप बोल रहे थे, मतलब एक सीरीज किए थे नालंदा के बारे में।
हम्म हम्म।
तो उधर आपने बोला था कि नालंदा में मतलब सब अ, संस्कृत पढ़ाया जाता है। तो मैंने आज एक चैनल देखा, मतलब वो चैनल मैं बहुत दिन से फॉलो भी कर रहा हूँ, तथागत लाइव I think वो चैनल। तो उन्होंने एक चाइनीज मूवी का शायद मतलब वो रिव्यू किया है, उसमें भी चाइनीज जो लोग हैं उन्होंने भी वही दिखाया कि जो I think huensung या फाहेन के स्टोरी दिखाया कि वो जब फाइनली नालंदा में पहुंचा तो नालंदा का जो गुरु है वो संस्कृत में बात कर रहे हैं। और फाहेन या शायद huensung, huensung ही शायद जो पी, हाँ जो आपने शायद वही स्ट्रीम किया, तो संस्कृत में बात कर रहे हैं। तो मैं वही मतलब मतलब कंफ्यूजन वही हो रहा है कि संस्कृत लैंग्वेज क्या नालंदा में डेवलप हुआ, फिर उसको फिर लोगों ने उसका मोनोपोलाइज करके फिर उसको अपने तरीके से ऐसा लैंग्वेज बना लिया कि वो सिर्फ कुछ ही लोग पढ़ सकते हैं। मतलब यही डाउट मेरा था।
देखिए आप एडी जो भी हैं, आप लोग ना थोड़ा सा तैयारी करके आया कीजिए। आप लोग प्रश्न तो लेकर आ जाते हैं लेकिन नाम भी गलत बताते हैं। सबसे पहले बात की आपने जिस चैनल का नाम लिया उस पर यह बात नहीं हुई थी। देखिए आप साउंड क्यों डबल हो रही
नहीं नहीं नहीं, मैं वो वो बात नहीं बोल रहा कि आपने क्या बोला।
है? एक मिनट रुके रुके, डाउन साउंड क्यों डबल हो रही है?
हाँ ठीक है ठीक है।
आप म्यूट करें अपने को।
ओके।
हाँ हाँ, तो अब जो वो जो बात हुई थी वो निष्पक्ष आवाज़ चैनल पे बात हुई थी, नालंदा का जो सीरीज किया था उसमें मैंने दिखाया था। दूसरी बात कि वहाँ पे जो मैंने दिखाया था उसको कोई भी देखेगा तो उसको पूरा क्लियर हो जाएगा। अगर आपने वो देखा होता तो आपको क्लियर हो जाता कि वहाँ पे क्या बातें चल रही थी। अब मैं आपको ने चूंकि प्रश्न उठा दिया है, कंफ्यूज हैं, पता नहीं देखा है कि नहीं देखा है, तो मैं क्लियर कर देता हूँ कि वहाँ पे क्या बातें चल रही थी। दरअसल वहाँ पे जो संस्कृत कहा गया है वो संस्कृत जो है, जो बौद्धों की जो उस समय की भाषा थी उसको संस्कृत कहा गया है।
जैसे मान लीजिए कि रोमन कल्चर है, तो रोमन में जो स्वर्ण मुद्राएँ होती थीं, उसको दिनार कहते थे। तो अगर आप यहाँ पे अ, अरब में जाएँगे और सोने की जो अ, जो सिक्के होंगे उसको असरफिया कहेंगे, तो आप असरफिया कहेंगे आपके देश की हो सकती है, वो दिनार कह रहा है। भारत में भी गुप्त वंश, कुषाण ये सब भी उसको दिनार कहते थे। ठीक है ना? इस चीज़ को थोड़ा समझना होगा आपको कि क्या बातें चल रही हैं। तो हो सकता है कि कॉइन्स जो है ना अलग-अलग हो, इनके अपने राजा उस पे अंकित हो, उनके अपने राजा अंकित हो, उनके अपने हो, भाषा लिपि भी अलग हो, लेकिन होगा वो होगा वो सोने का ही। तो जब सोने का होगा तो अलग-अलग जगह पे उसका अलग-अलग नाम हो जाता है। तो उसी तरह से जो संस्कृत आज जो ब्राह्मणों ने कब्जा करके रखी है, वो संस्कृत उस समय नहीं था। उस समय जो संस्कृत था, जो लैंग्वेज थी, उस समय जो पढ़ाई होती थी, उसको संस्कृत कहते थे। जिसको हाइब्रिड संस्कृत कहा है, जो बहुत सारे स्कॉलर है, लेकिन हाइब्रिड संस्कृत भी सही नाम नहीं है। उसको पाली संस्कारित संस्कृत लोग कहते हैं, पाली संस्कारित भाषा कहते हैं कि पाली को थोड़ा-थोड़ा संस्कारित किया गया, थोड़ा-सा मिक्सअप हो रहा था, वो एक नई भाषा बन रही थी। तो कभी-कभी लोग क्या करते हैं ना कि भा-, भावावेश में आके, जैसे आप देखिए 1903 में जो राइट्स बंधु ने जो, अ, उड़ाया था, वो क्या उड़ाया था? ग्लाइडर उड़ाया था। वो बहुत प्रोटोटाइप का था, लेकिन लोग क्या कहते हैं 1903 में राइट बंधु ने प्लेन उड़ाया था। आज के प्लेन में और उस ग्लाइडर में कितना डिफरेंस है, फिर भी उसको लोग क्या बोल देते हैं, प्लेन उड़ाया था। तो एग्जैक्टली यही बात थी। नालंदा में उस समय जो भाषा चल रही थी वो पाली जो थी, उसी का थोड़ा संशोधन किया जा रहा था, मिक्स था पाली, उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में थी, थोड़े-थोड़े कुछ शब्दों के चेंज थे, उसको ही संस्कृत कहा जाता था। तो जो फाहियान ने लिखा है ना कि वहाँ पे मैं संस्कृत जो है 3 साल तक सीखा, और 3 साल तक संस्कृत क्यों सीखा? क्योंकि विनय पिटक पढ़ना था। और वहाँ पे उसने बताया कि 18 तरह की विनय पिटक थी उस समय। तो संस्कृत सीख रहा है विनय पिटक पढ़ने के लिए। अब विनय पिटक की लैंग्वेज क्या है, सोचिए जरा, क्या लैंग्वेज है विनय पिटक की? विनय पिटक की लैंग्वेज है पाली। तो इसका मतलब ये है कि जो बौद्धों की उस समय पाली या पाली हाइब्रिड पाली जो भी थी, उसी को संस्कृत वो कह रहे थे। कोई स्पेशल संस्कृत इस तरह की चीज नहीं थी। ये फाहियान कह रहा है फिफ्थ सेंचुरी में। जब आप उससे भी आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ सेंचुरी में जाते हैं, जब इत्सिंग के समय में जाते हैं, तब तक जो है ग्रामर भी, ग्रामर की बात आने लगती है कि अब जो है एक ग्रामर बना लिया गया है, पाणिनि का ग्रामर बना लिया गया है। तो पाणिनि का ग्रामर लोगों ने प्रचारित कर रखा है ईसा पूर्व का है, नहीं, वो भी बौद्धों ने ही बनाया है। और वो जो है सेवेंथ सेंचुरी तक अपने आधे अधूरे फॉर्म में आना शुरू हो गया था। तो उस समय भी संस्कृत पूरी तरह से डेवलप नहीं थी, लेकिन वो बौद्ध उसका इस्तेमाल कर रहे थे।
तो मैंने भी वहाँ पे यही बताया था कि बौद्ध ही उसकी पढ़ाई करते थे और उन्हीं विरासतों को आज के ब्राह्मणों ने हड़पा है और ये दूसरी तरह से अ, विकसित किया है। चूँकि बौद्ध ये विश्वविद्यालय नष्ट हुए हैं, तो नष्ट होने पर पब्लिक का नाता अपने स्कूल से, कॉलेज से टूट गया और ब्राह्मणों ने क्या किया कि जो थोड़े बहुत उन लोगों ने संस्कृत वगैरह सीख ली, उसको किसी पब्लिक को दिया नहीं, सीखने नहीं दिया बाकी पब्लिक को। मौके का फ़ायदा उठाया, लिपि को नष्ट कर दिया। धम्म लिपि को नष्ट करके उन्होंने देवनागरी लिपि जो नागरी आ रही थी, वही देवनागरी को उन्होंने कंटिन्यूट कर लिया, बाकी पब्लिक को पढ़ने नहीं दिया। तो इस तरह से भारत की जो मूल भाषा थी, अपनी पाली जो संस्कारित हो रही थी, वो ही इनसे गायब हो गई। ये चीज़ मैंने वहाँ बताई थी। जी, एडी।
हेलो सर।
हाँ, सुना आपने कि नहीं सुना?
नहीं नहीं, मैंने पूरा सुना, मैंने मतलब मेरा कंफ्यूजन था, आप मुझे शायद टुन्नी समझ बैठे इसलिए मैं बोल रहा हूँ।
न-
अ, मैं टुन्नी नहीं हूँ। मतलब मेरा मतलब मैंने पह- पिछली बार भी आपसे बात हुई थी, मेरा दो दिन मतलब दो आई थिंक एपिसोड पहले, मैं 2000 मैंने पहले भी बोला था, I read annihilation of caste in 2013, तब से मेरा सब कुछ मतलब क्लियर हो गया है। मेरा संस्कृत को लेके थोड़ा डाउट था, इसलिए मैंने आपसे पूछा, क्योंकि वो शायद निष्पक्ष आवाज था, क्योंकि मैं ऐसे सभी एथिस्ट चैनल को सबको ही फॉलो करता हूँ, सबको ही देखता हूँ, तो मुझे कंफ्यूज था कि ह्यूमन विद साइंस था कि शायद मतलब मैंने वो स्ट्रीम देखी है, मैंने वो पूरा स्ट्रीम पूरा देखा था।
चले चले चले, ओके एडी, ओके।
सर सर एक लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। एनसीईआरटी बुक्स में मैं दो नाम बहुत बार देखता हूँ, क्ला, मतलब क्लास नाइन, मैं पूरा बोल रहा हूँ, class nine quadratic equation chapter में एनसीईआरटी बुक में दो मतलब व्यक्तियों का नाम आता है। एक का नाम है ब्रह्मा गुप्ता और दूसरा का नाम है श्रीधर आचार्य। ये दोनों को ही ऐसा क्रेडिट दिया जाता है कि ये दोनों ने क्वाड्रेटिक का जो फॉर्मूला है वो इन्होंने ही डिस्क मतलब तैयार किया है। तो ये इसमें क्या मतलब व्हाट इज द बैकग्राउंड, इसका बैकग्राउंड क्या है?
जी, एडी अपने माइक अनम्यू म्यूट कर लीजिए, आपका डबल साउंड आ रहा है। देखिए, एक चीज़ आप समझिए इस बात को कि ब्राह्ममिहिर का कोई नाम ले ले या श्रीधराचार्य का नाम ले ले, आप जब मैथमेटिकल मॉडल बनाओगे तो उसमें किसी न किसी
सर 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 ब्राह्मीर नहीं, वो ब्रह्मा गुप्ता, ब्रह्मा गुप्ता।
हाँ, ठीक, कौन सी सदी के, सदी बताएँ, कौन सी सदी?
सर एनसीईआरटी में उस उतना नहीं, आप एनसीईआरटी का क्लास नाइन का मैथ्स बुक डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, उधर लिखा हुआ है कि द श्रीधर आचार्य ने क्वाड्रेटिक फॉर्मूला दिया है, जो क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला इक्वेशन का सॉल्व करने के लिए जो फॉर्मूला है रूट निकालने के लिए, और ब्रह्मा गुप्ता भी को क्रेडिट है क्योंकि उसने भी क्वाड्रेटिक का और कुछ दूसरा भी कुछ मतलब एनसीईआरटी क्रेडिट दे रहा है, मुझे पता नहीं है, बच्चों को भी यही पढ़ाना पड़ता है कि इन्होंने क्रेडिट दिया है, डिटेल्स बैकग्राउंड हमको भी नहीं पता होता।
ओके, ओके। देखिए ब्रह्मा गुप्ता जो है वो है सिक्स्थ सेंचुरी का, सिक्स्थ और सेवेंथ सेंचुरी का। और श्रीधराचार्य जो है उसका देखना पड़ेगा कि ये कब का है। तो एक चीज़ तो आप ये समझिए कि इनको इस्तेमाल करने के लिए उस समय कोई ना कोई सिंबल तो यूज़ ज़रूर करना पड़ा होगा। सिंबल जब तक यूज़ नहीं करेंगे, जैसे मान लेते हैं कि हम लोग एबीसीडी इस समय इस्तेमाल करते हैं, तो उसी तरह से उनको भी कुछ ना कुछ उस समय का इस्तेमाल तो ज़रूर करना पड़ा होगा। अगर नहीं इस्तेमाल करेंगे तो कैसे फिर वो बता पाएँगे। और उस समय चलती थी धम्मलिपि। अगर धम्मलिपि में इन्होंने कोई क्वाड्रेटिक फार्मूला लिखा हुआ है तो फिर ये चीज़ें जो हैं ये सबको पता होनी चाहिए। अच्छा, भारत में सेवेंथ सेंचुरी में किसका शासन था और कौन से विश्वविद्यालय थे और कहाँ पे कौन पढ़ाता था, ये पहले क्लियर करें कोई। अगर कोई ये चाहता है कि हम भारत के मैथमेटिक्स का क्रेडिट लें तो आप भाई श्रीधराचार्य को स्थापित कर दीजिए सिक्स सेंचुरी में, सेवेंथ में आप स, स, उसको ब्रह्मगुप्ता को भी रखिए, ठीक है, लेकिन आप बताइए तो सही कि वो कौन से गुरुकुल, कौन से यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, ये तो बताना पड़ेगा ना। भारत में उस समय यूनिवर्सिटीज थी तो ऑफ कोर्स किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में थे, तो ब्राह्मणों की कौन सी यूनिवर्सिटीज थी ये उसमें से थे। आप क्रेडिट दे रहे हैं तो आप सबूत भी दीजिए ना, नहीं तो क्लियर क्लियर बताइए कि ये बौद्धों की किताबों से आपने चुराया हुआ है, बौद्धों की किताबों के हैं ये सारे बुद्धिस्ट थे, ये बताइए ना। आप लोगों को शांतिचार्य और वो धम्मकीर्ति, इन लोगों की इतनी सारी किताबें आपको मिल जा रही है, हैं? आपको गुप्त जो है प्रज्ञा गुप्त उसकी किताबें मिल जा रही है जो नालंदा विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की है। आपको इन सब की किताबें कहाँ से मिली, श्रीधराचार्य का और ब्रह्मगुप्त का, ये बताना पड़ेगा ना इनको कहाँ से इनकी किताबें मिली, मैथमेटिक्स मॉडल मिले। तो ये लोग जो है क्रेडिट तो दे रहे हैं लेकिन आधी अधूरी क्रेडिट दे रहे हैं। मैं इन पर रिसर्च करके लाता हूँ अभी कि ये कहाँ से चोरी करके लाए हैं ये चीज़ें।
ठीक है सर, लास्ट एक क्वेश्चन सर पूछ सकता हूँ क्या?
हम्म, जी पूछें।
सर लास्ट क्वेश्चन मतलब हिस्टोरिकल नहीं है, वो प्रैक्टिकल है। सर हम जब बात करते हैं तो हम मतलब अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज देखेंगे वहाँ पे सब मतलब जिसको ही बोलना है हम यू बोलते हैं, जो you did this, you did that.
हम्म।
मैं इफ मैं मैं अपने पिताजी से भी बात करता हूँ तब भी यू ही बोलता हूँ, अगर बेटे से बात करता हूँ बेटी से तो भी यू ही बोलता हूँ। पर इंडिया में जब जब हिंदी लैंग्वेज या बंगाली लैंग्वेज, जो मैं बंगाली हूँ तो उसमें हिंदी में जैसे आप, तुम, तू, मतलब ये तीन क्यों, मतलब जे- मतलब किसी को मैं अगर तुम ब तू बोल दूं वो बुरा मान जाता है, मतलब उसको आप सुनना है। मैंने एक वीडियो देख रहा था जिसमें एक आई आईएएस ऑफिसर को एक शायद कोई धरना दे रहा था, उसने तुम बोल दिया, वो छटाक से बुरा मान गया, तुमने तुम क्यों बोला, तुम आप क्यों नहीं बोले। तो ये डिफरेंस क्यों होता है कि आप है तो एक क्यों नहीं है, मतलब मतलब वही वही पूछना था आपसे सर।
देखिए एडी, एक चीज़ आप समझें कि ये लैंग्वेज का फ़र्क है। हाँ, इंसान तो कोई भी है, लेकिन एक इंसान जब अपने को कहता है कि हम इंसान में ब्राह्मण है, तो लोग उसको रिस्पेक्ट देने लगते हैं। और जब वही कहता है कि इंसान में वो शूद्र है, तो लोग उसको जो है डिसरिस्पेक्ट या उसको नीची दृष्टि से देखने लगते हैं। तो ये शब्दों का जो खेल है ना, वो इसलिए है कि उसने पैदा किया हुआ है 2-3 वैरायटी। ये भारत में ही पाया जाता है, भारत के कुछ लैंग्वेज में पाया जाता है। आप जब इंग्लिश में यू है, आप बड़ा हो छोटा हो सबको यू बोलिए। आप इंग्लिश में किसी को लिखिएगा ना यू, बड़ा हो छोटा हो, नहीं बुरा मानेगा वो, क्योंकि इसलिए बुरा नहीं मानेगा क्योंकि उस यू का मतलब वो तुम समझता ही नहीं है, यू का मतलब आप ही समझता है। लेकिन जब भारत में देखिएगा तो यहाँ पे आप और तुम कहने की प्रथा चलाई गई, चलाई गई है, तू कहने की। ये दिखाने के लिए चलाई गई है कि हम भेदभाव भेदभावी लोग हैं या भेदभाव करते हैं, इसलिए ये लोग जो है करते हैं। जब तुम का, आप कहेंगे तो रिस्पेक्टफुल माना जाता है, तुम कहेंगे तो फिर खराब माना जाता है। तो खराब माना जाता है तो जब कहिएगा तो, तो खराब ही मानेगा। या तो ये भाषा ही हटाइए, ये लैंग्वेज हटाइए जो डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है। तो ये भाषा का चक्कर है। आप सोचोगे कि आप किसी को डिसरेस्पेक्ट, अच्छा जिसको हिंदी पता है <clears throat> वो किसी को तुम क्यों कहेगा? कहेगा नहीं ना, उसको पता है ना कि रिस्पेक्ट की भाषा आप होती है, वो तुम नहीं कहेगा। तुम जब कह रहा है तो मत समझिए कि उसकी भाषा फिर उतर रही है, ये चीज होती है।
नहीं सर, मैं एक बीच में बोल रहा हूँ सर। जैसे बंगाली में भी है, जैसे हिंदी में आप बोलते हैं, बंगाली में अपनी बोलते हैं।
हम्म।
हिंदी में तुम बोलते हो, बंगाली में तुम ही बोलते हैं। और हिंदी में तू बोलते हैं, बंगाली में तू ही बोलते हैं। अभी इधर जो है, अगर मैं किसी डॉक्टर, प्रोफेसर या कोई सर्विसमैन से बात कर रहा हूँ तो मैं आप बोलूँगा। जब कोई रिक्शा वाला, कोई ठेला वाला, पान वाला से बात करूँगा तभी मैं तू बोलूँगा, बस तुम बोलूँगा। तब तो मैं ऐसे उसको डायरेक्टली तू ही बोलता हूँ, क्योंकि उसका प्रोफेशन, उसका काम देख के मैं डायरेक्ट तू तुम में आ जाता हूँ। आप तो नहीं, मुँह से निकलता ही नहीं किसी को। रिक्शा वाला को तो कोई आप बोलता ही नहीं है, मतलब मैंने तो कभी सुना ही नहीं है किसी ने आप बोला है।
नहीं, बोलते हैं लोग, बहुत से जगहों पे बोलते हैं।
मैंने बोल मैंने मैं वो डिनाई नहीं कर रहा हूँ, बट खूब बहुत- मैंने बंगाल में जब देख, मैंने बंगाल की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे लोग खूब बहुत ही कम लोग आप बोलते हैं रिक्शा वाले को। वैसे ही वही।
हाँ, तो ये यही तो पेरेंटिंग है ना, ये पेरेंटिंग यही तो सिखा रही है ना कि जो जिनके जिनकी सैलरी कम है, जो कम आय वाले हैं या जो निचले तबके हैं, उनको डिसरिस्पेक्ट करना है, इसीलिए तो ये भाषा बनाई गई है ना।
हाँ।
नहीं तो इसमें आप और तुम की जरूरत ही नहीं थी, या तो आप ही रहने देते या तुम ही रहने देते। इतने जो डिस्क्रिमिनेशन किया गया है भाषा में, ये भेदभाव झलकाता है ना कि भेदभाव जिस भाषा भी बनाया उसने ये मान के चला कि हाँ मैं किसी को रिस्पेक्ट दूँगा उसी वर्ड से, या उसी वर्ड से मैं किसी को डिसरिस्पेक्ट भी करूँगा, नीचा दिखाऊँगा, तो ये भेदभाव का जरिया है। चले ओके एडी, काफी आपसे बातें हो गई।
ठीक है sir, thank you sir, Thank you sir.
Thank you.
अच्छा जी, जार हाँ, अंधा कुटिल साँप आए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें करते हैं। बताएँ अंधा कुटिल साँप क्या कहना चाहते हैं?
सर जय भीम सर।
हुँ, हुँ, जय भीम।
सर बहुत दिनों से ट्राई कर रहा था सर आपसे बात करने। सर आपकी वीडियो मैं बहुत पहले से देख रहा हूँ और मतलब मैंने आपसे बहुत नॉलेज ली है और आपने मतलब मेरा पूरा पर्सपेक्टिव चेंज कर दिया है क्योंकि पहले मैं मानता था कि जो है धर्म गलत नहीं होगा इंसान गलत है।
ओके।
लेकिन अब जो है मेरे को पता लगा आपने जो नया पर्सपेक्टिव दिया नहीं धर्म ही गलत है मतलब सॉफ्टवेयर है जो वही गलत है इंसान तो हार्डवेयर है जो उसको इंस्टॉल कर रहा है अपने तो वही गलत है।
हुँ, हुँ। जी।
तो सर अ, मेरे को एक आध थोड़ा छोटा सा सवाल पूछना है कि जैसे सर ये साउथ इंडिया में अब अभी ये बोला जाता है कि तमिल जो है ओल्डेस्ट लैंग्वेज है।
जी।
तो साउथ इंडिया में तमिल या फिर और कोई जो लैंग्वेज है वो मिलती है? क्योंकि सम्राट अशोक के टाइम पे मेरे को तो नहीं दिखी है इसका कुछ एविडेंस वगैरह।
किसकी किसकी आपको नहीं दिखती है सम्राट अशोक के समय?
अ, सर तमिल का क्या ये प्रेजेंट थी उस टाइम पे या नहीं थी?
नहीं, उसका तमिल जो है ना, तमिल भाषा जो है वहाँ की, सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन तो मिले हैं। सम्राट अशोक के जो इवन अ, जो वहाँ पे इनके तो कई 4-4 इंस्क्रिप्शन मिले हैं। और तमिल में और भी बहुत सारे पहली दूसरी सदी के भी इंस्क्रिप्शन मिले हैं बहुत सारे, लेकिन तमिल का जो लिखावट की बात आ रही है ना, वो खेजरी जगह है जिसका इन इंस एक्सकवेशन हो रहा है, जो मौर्य काल से पहले की बताई जा रही है।
अच्छा।
तो वहाँ पे कुछ लिखावट मिली है, उसके आधार पर उसको लोग पुराना ठहराने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी उसमें बहुत कुछ सर्च होना बाकी है।
अच्छा जी सर एक छोटा सा और था सवाल कि जैसे अ, अगर हम इस्लाम को देखते हैं या क्रिश्चियनिटी को देखते हैं तो वो थ्रू आउट दी मतलब कॉन्टिनेंट जैसे यूरोप में है तो वो लगभग लगभग सेम ही है वो।
हुँ, हुँ।
अ, या इस्लाम को हम देखते हैं तो एक जो इंसान होगा वो अल्लाह की पूजा या जो भी इबादत कर रहा होगा तो पाकिस्तान वाला भी वही कर रहा होगा इंडिया वाला भी वही कर रहा होगा बट हिंदुइज्म जो है वो जगह जगह डिफरेंट डिफरेंट 200 किलोमीटर बाद ही चेंज हो जाता है। तो कोई किसी की पूजा कर रहा होगा तो कोई किसी की। तो क्या ये साथ में इवॉल्व हो रहा था या मतलब इसका रीजन क्या है?
इसका रीज़न सिर्फ़ एक है क्योंकि इसका जो मूल है ना, पूरे भारत का जो मूल है, वो बुद्ध मार्ग से निकल कर आया है। उससे पहले श्रमण कल्चर थी, लेकिन बुद्ध मार्ग ने यूनाइट किया पूरे भारत को। तो जो रेशनल होते हैं ना, जिनकी थिंकिंग रेशनल होती है, वो क्या करते हैं कि थोड़ा-सा फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं, अपनी थिंकिंग इंडिपेंडेंट थिंकिंग देते हैं। रिलीजन कभी इंडिपेंडेंट सोच नहीं देता है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देता है। तो इन लोगों ने फ्लेक्सिबिलिटी दी कि आप जो है ना अपना दीपक भी बन सकते हैं, मतलब आपको कुछ अच्छा लग रहा है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरे नाम पर कुछ लिखा हुआ है, उसके आप लकीर के फ़कीर बने।
तो बाकी लोगों ने क्या किया ना, अपना-अपना विनय पिटक भी बना लिया। जैसे मैं बार-बार कहता हूँ कि सम्राट अशोक के समय ही 16 तरह के अ, विनय पिटक बना लिए गए थे। 16 तरह के विनय पिटक का वेरिफिकेशन फाहियान भी अपने लेख में किया है कि अलग-अलग इतने विचार हो गए थे। तो इससे ये पता चलता है कि भारत के लोग हमेशा से ही, शुरू से ही जो इनकी छवि थी रैशनैलिटी की, वो अलग-अलग शिफ्टों में बटे हुए थे। तो लोगों में बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी थी एक दूसरे को मानने की। आज जो अ, जो आज का हिन जो आप कह सकते हैं ब्राह्मणिकल सिस्टम में जो लोग फँसे हैं, ये किसी भी देवी-देवता को मान लेते हैं, ये ब्राह्मणवाद ने थोड़े सिखाया है उनको। ब्राह्मण तो हमेशा उनको तो वेद ही नहीं पढ़ने दिया है। उनको तो सिर्फ हिंदू मुसलमान सिखा रहा है, कट्टर बना रहा है। इससे पहले वो किसी को भी मान लेते थे। ये उनकी जो छवि है ना, श्रमण परंपरा के कारण आई हुई है। किसी को भी मान लेना, एक्सेप्ट करना, किसी से भी प्रेम से रहना, ये जो लोग दिखाते हैं वसुदेव कुटुंबकम, ये इनकी थोड़ी देन है। ये कभी वसुदेव कुटुंबकम किए हैं, हमेशा हिंदू मुसलमान किए हैं, दंगा फसाद किए हैं। ये श्रमण परंपरा की कल्चर थी। तो इसीलिए भारत में हर कहा जाता था कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बाणी। लोग बाणी भी बदल जाती थी, पानी बदलता था, बाणी बदल जाती थी, अलग-अलग चीजें मानने को स्वतंत्र थे, क्योंकि ये रेशनल विचारधारा जो इनकी थी, इनकी जो फ्लेक्सिबिलिटी थी कि आप कुछ अलग भी मान सकते हैं हमसे, कट्टर नहीं है कि आपको बुद्ध को ही मानना है या महावीर को ही मानना है, कट्टर नहीं है, थोड़ा सा आपको अलग लगता है वो मान लीजिए। यानी महायानी सर्वस्तिवाद, वो क्या नाम है इनका, सौतांत्रिक, मध्यम मार्ग, योगाचार, जो मन करे वो मान लो, कुछ भी मान लो, फ्लेक्सिबल पूरा। तो ब्राह्मण धर्म ने आज इनको समेट कर एक में लिया है, इसलिए ये लोग इस चीज का क्रेडिट दिखाना या वो करना चाहते हैं, लेकिन इनका जो पहले से जो डिवीजन था वो कहीं और से आ रहा था। होप है कि आप अ, समझ गए होंगे इस पॉइंट को।
जी सर, जी सर, जी sir.
Okay.
Okay sir, thank you.
ठीक है, ओके ओके अंधा कुटल। नाम बड़े खतरनाक रखा था इन्होंने, आके पता नहीं क्या रखा था, मैं तो ठीक से पढ़ भी नहीं पाया। अच्छा जी, प्लासिबो इफेक्ट आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें लेते हैं। बताएं प्लासिबो इफेक्ट क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर।
जी नमस्कार।
सर मैं अभी लाइव स्ट्रीम में था, एक सवाल आया दिमाग में, तो मुझे लगा मुझे आपसे पूछ लेना चाहिए। जैसे कि अ, बचपन से हमें बचपन से जैसे हमें बड़ा किया जाता है और बचपन से ही थोड़ा फोर्स भी किया जाता है कि घर में कोई अगर बड़ा आया हुआ है, रिश्तेदार आया हुआ है या कोई जान पहचान वाला भी आया हुआ है, तो बच्चों को ना इशारों से या अ, अ, मतलब एक तरीके से फोर्स करते हुए बताया जाता है कि आप इनके पैर छूइए।
जी पूछें।
कि बचपन से उनको लगता है ये संस्कार होते हैं कि किसी कोई उम्र में बड़ा है, केवल उम्र में बड़ा है इसलिए उसके पैर छूने हैं, भले ही वो कैसा भी व्यक्ति हो, बुरे से बुरा हो, अच्छे से अच्छा हो, जैसा भी हो, केवल उम्र में बड़ा है तो उसके पैर छूने। ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये अपनी सोसाइटी में कब आया है, कैसे आया है, मैं इसका थोड़ा बैकग्राउंड जानना चाह रहा था, बस इतना सा ही सवाल था और कुछ।
देखिए, रिस्पेक्ट करने की बात तो उम, अ, पहले से भी देखने को मिलती है और अ, अगर हम हिस्टोरिकली वैसे बात करें तो ये भी देखने को आया है कि भारत में जो अपने से छोटे थे उम्र में, उनको भी बड़े लोग जो है उनको अपना शिष्य बनाए हुए हैं। अ, इसका साक्षात एग्ज़ाम्पल बुद्ध हैं। उनसे बड़े-बड़े जितने भी थे, अजित केशकाम्बली, चाहे कश्यप हो, महावीर हो, निगंठनाथ पूत, मेखल गोस्वाल, ये सब लोग उम्र में इनसे बड़े थे। इन सभी लोगों ने उनको अपना गुरु माना है। तो हमारे यहाँ ये जो परंपरा थी ना कि अपने से छोटे हैं उनको भी वो लोग मानते थे। बड़े होने की बात जो है ये तो एक प्राकृतिक रूप से देखने को मिलती है, चाहे वो जीव-जंतु हो, जानवर हो, वहाँ पे भी ये बात देखने को मिलती है कि जो अपने से बड़ा होता है उसको नीचे वाला रिस्पेक्ट देता ही है, चाहे अ, डर कर देता हो या फिर उसकी ताकत से देता हो या उससे कमज़ोर हो इस कारण देता हो। लेकिन ये पाया गया है, हमेशा ही नेचुरली पाया गया है। जी, प्लेसिबो इफ़ेक्ट।
तो सर इसमें जो आपने छोटे वाले का एग्जाम्पल दिया ना, वो तो मुझे समझ आ रहा है कि उसकी अ, बुद्धिमत्ता, श्रेष्ठता, ज्ञान की वजह से उसको रिस्पेक्ट दी जा रही है बड़ों द्वारा। लेकिन अगर कोई छोटा व्यक्ति उम, जिसकी श्रेष्ठता शायद किसी और से ज्यादा हो, जो कि उम्र में उससे बड़ा हो, उसको फोर्स जब किया जाता है सोसाइटी में उसके पैर छूने के लिए, रिस्पेक्ट देने के लिए, उस पे अपना क्या स्टैंड होना चाहिए?
ये पैर छूने का तो वैसे भी अब अ, प्रचलन कम होते जा रहा है और वो सही भी नहीं है। मैं नहीं मानता हूँ कि किसी का पैर छू के प्रणाम करना अ, बहुत ज़्यादा सही है। आपको अगर रिस्पेक्ट भी देनी है तो आप जो है किसी को अभिवादन कर सकते हैं, हाय हेलो बोल सकते हैं, उससे प्रेम कम नहीं होगा। ये जो पैर छुला के और नीचा दिखाने की जो पद्धति थी, ये कई स्टेट में पाई गई है और इसको लोगों ने वो मान लिया है, अपना अनुशासन मान लिया है। कोई भी आता है तुरंत बच्चे को पैर छू, पैर छू, पैर छू प्रणाम कर, और बेचारा पैर छू के प्रणाम कर रहा है। तो उसको किसी के पैर पर गिरा देना, तो ये अनुशासन में लोग मान लिए हैं, लेकिन ये तरीका सही नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि किसी को भी आप अभिवादन कर सकते हैं, रिस्पेक्ट ही तो देना है ना सामने वाले को। सामने वाला इंसान है, आप भी इंसान हैं, टाइम जो डिफरेंस होता है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है कि कोई आपसे 50 साल पहले आ गया या 20 साल पहले आ गया, तो इसका मतलब ये है कि आप आप उसका पैर ही छुएँगे तो आपका जीवन धन्य होने वाला है। ऐसा कुछ नहीं है। रिस्पेक्ट ज़रूर दीजिए।
रिस्पेक्ट का तरीका पैर ही छू के दिया जाए ये कोई ज़रूरी नहीं है। विभिन्न देशों में अलग-अलग प्रणाली है, जापान में जाएँगे वो सर झुकाते हैं। आप और भी कहीं जगह जाइए तो सर झुकाते हैं, हाथ झुकाते हैं, कई जगह हैंडशेक करते हैं, अलग-अलग अभिवादन का तरीका है। जी, प्लेसिबो इफ़ेक्ट, ओके। चले।
जी अ, बस मैं मैं जाना चाहूँगा और मुझे मेरी मैं अपने मेरा एक आइडिया बस ये था कि मुझे लगता है कि ये जो अ, अ, जो उम्र में बड़े हैं उनको रिस्पेक्ट देने की जो अपनी प्रथा बनी है ना, ये भी मुझे लगता है कि जैसे विहारों में अपने जो इनके आचार्य हुआ करते होंगे बौद्धों के, उनको उनके स्टूडेंट्स रिस्पेक्ट देते होंगे।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
सुबह जैसे वंदना होती थी, आरती होती थी, उस टाइम पे उनको रिस्पेक्ट देते होंगे, फिर अपने दिनचर्या शुरू करते होंगे। ब्राह्मणवाद ने ये चीजें भी कॉपी की है, मुझे ऐसा लगता है। बस मेरा आइडिया ये था और कुछ नहीं।
हाँ, तो आप सही हैं सही हैं, ये पॉइंट पर सही हैं। ये तो बहुत जगह उल्लेख आया है ना कि बौद्ध वो तो मैंने उसमें भी दिखाया है, फाहियान और huensung में भी कि बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे बौद्ध भिक्षुओं की। ठीक है, okay अ, placebo effect.
Okay sir, okay sir, good night.
Hmm, okay, good night. तो दोस्तों काफ़ी समय हो गया है और 1-2 साथी छूट जाएँगे। राहुल राल काफ़ी देर से आए हैं, इनको चलिए जोड़ लेता हूँ। बताएँ राहुल जी, क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? राहुल रॉय, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? तो
जी हेलो।
हाँ, हाँ, बोलें, बोलें राहुल जी।
हाँ सर, आ, मैं आपका सबसे बड़ा फैन हूँ सर। मेरे सच में बहुत दिनों से ट्राई कर रहा था आपको साथ जोड़ू जोड़ू जोड़ू, लेकिन आज मौका मिला सर।
ओके।
सर बस मेरा सर एक एक सिंपल क्वेश्चन है, मैं एसटी कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ सर।
जी।
ये भारत का संविधान अपना अपना जो संविधान है उसके अंदर कोई ऐसा तीन सौ तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस के आर्टिकल के तहत कोई ऐसा पर्टिकुलर वर्ड्स यूज किया है कि ये हिंदू नहीं है?
जी। हुँ। वो तो आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं ना, कौन-सा आर्टिकल आप बता रहे हैं बताइए?
ये तीन सौ तीस, तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस, तो वो एक्चुअली मैंने सर सर्च किया तो वहाँ पे क्या लिखता है कि हिंदी जब करते हैं ना तो विकिपीडिया दिखाता है कि ऐसा कोई क्लेम नहीं है।
हुँ।
बस मैंने सर
नहीं, आप किसको मतलब किसको दिखाना चाहते हैं?
एक्चुअली क्या है सर, हमारे गांव में क्या है, अभी दो संप्रदाय जैसे हो गए, एक हिंदू वाला अलग है और जो काफी एस टी एस करते हैं ना वो बंदे क्या है कि वो क्रिश्चियन की ओर मतलब कन्वर्ट हो गए अभी।
हुँ, हुँ।
अच्छा।
तो वहाँ पे सर हम लोग जैसे हम लोग दोनों में मानते नहीं, तो एक्चुअली सर इन लोगों को कैसे हम समझाएँ कि ना तो आप हिंदू हो ना ही आप क्रिश्चियन हो, आप अपने, हाँ अपनी मन की मर्जी है कि आप कुछ भी संप्र कहीं भी जा सकते हो, लेकिन एक्चुअल जो आप मूल निवासी हो भारत के, तो आपको एक प्रकृति पूजा करते थे पहले के जमाने में सर।
हम्म हम्म।
तो हमारा यही कह, हम लोगों को यही कहना है कि आप दोनों संप्रदाय लेकिन आपस में झगड़ो मत। वो अभी क्या करते हैं सर, जब भी क्रि, अ, क्रिसमस वगैरह रहता है तो वो जोर जोर से अपना प्रोग्राम चालू करते हैं, तो इन लोगों को बुरा लगता है। फिर जब यहाँ पे कुछ प्रोग्राम आता है तो उन लोगों को चढ़ाने के लिए बहुत ऐसा करते हैं, तो ये- ऐसी चीजें होती रहती है हमारे यहाँ पे गाँव में। बस हम लोग ऐसा सोचते हैं कि जो जि- जितने भी हमारे जैसे पाँच छह लोग हैं जो हम गाँव में ऐसा बताते हैं कि नहीं, ये एक्चुअली हम जो हम जो भारत के निवासी हैं, मूल निवासी बोलते हैं उनको ज्यादातर, तो तो ऐसी बातों को जो नहीं इग्नोर करो और अपना जो है पहले से चला आ रहा है उसको बस फॉलो करो, हम ये कहना चाह रहे हैं सर। तो उसके लिए कुछ प्रूफ जैसा है क्या कर कहीं?
नहीं देखिए, आपने जो आर्टिकल बताया है वो आर्टिकल ये चीज़ दिखाती है कि वो रिजर्वेशन और रिप्रेजेंटेशन है शेड्यूल कास्ट का और शेड्यूल ट्राइब का, उसके बारे में वो बात कर रहा है।
जी सर।
लोकसभा में जो रिजर्वेशन और रिप्रेजेंटेशन है उसके बारे में वो बात कर रहा है आर्टिकल। तो किसी आ, वैसे भी रिजर्वेशन और रिप्रेजेंटेशन जो है वो हिंदू या धर्म के आधार पर नहीं दिया जाता है, वो जाति के आधार पर दिया जाता है।
जी।
तो कोई, हाँ, तो जो कास्ट बेस्ड जो है ना, कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन है, क्योंकि ये बात ऑलरेडी पता है कि वो कितना भी धर्म का चोला बदल लें, हर जगह उनको नीचे ही समझा जाएगा।
जी सर।
अ, चाहे वो इस्लाम में इस्लामिस्ट ही क्यों ना बन जाए, जाके देख लीजिए ना, इस्लाम में जो इस्लाम बन गए उनमें आज भी जो उनके ऊपर का जो है शेख सैयद और ये सब है, वो उनको नीचा ही समझते हैं, नहीं अपनी बहू बेटियाँ अ, नहीं शादी करते हैं, उनको नीचा ही समझते हैं।
बराबर सर।
तो आप कितना भी चोला बदल लीजिएगा, आप उ- उसी के उसी में रह जाइएगा। तो इसी तरह ईसाई में भी बन जाइएगा, ईसाइयों में भी जाकर देख लीजिए, केरल वगैरह में कास्टिज्म आ गया है, वो उसमें भी ऊँचा नीचा की बात कर रहे हैं सब। तो इसीलिए आप कितना भी चोला बदलेंगे ना, नहीं फर्क वो पड़ने वाला है कि आपका जाति हट जाएगा। आपको रिप्रेजेंटेशन ही इसीलिए दिया गया है कि आपके जाति पर तोहमत लगी है ना, इसलिए रिप्रेजेंटेशन और रिजर्वेशन दिया गया है। ओके राहुल रॉय, चलिए।
जी ए- एक question sir, sorry sorry sir. Sir ये जो अभी क्रिश्चियन जो है क्रि- मतलब जो क्रिश्चियन में कन्वर्ट हो गए अभी, जो एसटी हमारे भाई है, तो उन लोगों को जो रि- मतलब ये क्या भी रिजर्वेशन का भी फायदा ले रहे हैं, ऐसा लोग बताते हैं कि इन लोगों को जब ये इन्होंने धर्म परिवर्तन कर दिया है तो इन लोगों को रिजर्वेशन में नहीं आना चाहिए, वो ओपन कैटेगरी में चले गए, ऐसा बोलते हैं।
हम्म हम्म।
तो सर ये बात कितनी वैलिड है?
नहीं, जो जो वो ले सकते हैं ना, जिन्होंने कोई भी धर्म परिवर्तन किया हुआ हो, अब उनके पास दो कोटा होता है, एक माइनॉरिटी कोटा होता है और दूसरा होता है कास्ट सर्टिफिकेट। तो जाति तो बदलती नहीं है, जाति तो बाई बॉर्न होती है ना, ये तो ब्राह्मणिकल सिस्टम ने बाई बॉर्न बनाया है।
या सर।
तो ज- जाति सर्टिफिकेट वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट बना सकते हैं, धर्म चाहे जो भी हो। आप देख लीजिए ना, ईसाइयों में बहुत सारे एससी लोग हैं।
सर
जब ईसाइयों का आप देखेंगे तो उसमें एससी भी आएगा, ओबीसी भी आएगा और जनरल भी आएगा। उसी तरह से मुस्लिम में भी आता है, जनरल भी आता है, ओबीसी आता है और एससी एसटी भी आता है इसमें मुस्लिम में भी, लेकिन उसमें एससी कम है। तो हर धर्म में ये तीनों चारों क्राइटेरिया है कि जनरल भी होगा, ओबीसी भी होगा, एससी एसटी भी होगा। वो कितना भी चोला बदल ले कोई भी, लेकिन वो हर दूसरे भी धर्म में जाके उसको वो ही चीज कहा जाएगा कि एससी हो then SC हो, ये चीज है। इसीलिए रिप्रेजेंटेशन उनको देना पड़ गया है कि इन लोगों को किसी भी धर्म में जाएंगे हर जगह इनका शोषण ही होगा।
जी सर।
ओके, ठीक है Rahul, okay.
Okay sir, thank thank you sir, good night.
hmm, okay. Hmm. Live program हम लोग लेकर आए। एक्चुअली कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है आज, आ, आउट हो जा रहा है, बीच में भी आउट हो जा रहा था, अभी आउट हुआ है। तो सैटरडे को मैं भी हो सकता है कि सैटरडे को भी हम लोग एक छोटा सा प्रोग्राम रखें शाम को ही। और बाकी जो है मिलते हैं हम लोग थर्सडे को मिलते हैं होली स्पेशल सेशन के साथ इसी Rational World पे ही। बहुत शुक्रिया आप सभी का।